हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? हो कैसे वो तो हम समझ सकते हैं, क्योंकि आप इस क्लास में आए हो तो बड़े ही दुख दर्द के साथ आए हो कि आपको ganit नहीं आती है, है ना? तो पहले तो आप अपने दिमाग से ये सारी जो भी टेंशन वाली बातें उनको निकाल दीजिए, क्योंकि आज PVR study की आप स्पेशल क्लास में आ चुके हैं। यहाँ पर हमको सिर्फ और सिर्फ धोबी का गधा नहीं बनना है। जैसे होता नहीं दिन भर सुबह से लेके शाम तक काम, शाम से लेके सुबह तक काम, ऐसा नहीं करना है। आज ये पहली क्लास है तो हम पढ़ेंगे कम, पहले हम ये चीज़ देखेंगे कि आज ये क्या हम लोग तैयारी की रणनीति बनाएं, कैसे ganit आए। बहुत से हमारे पास मैसेज आते हैं, ईमेल आते हैं, ऐसे ऐसे मैसेज होते हैं काफ़ी इमोशनल होते हैं, मतलब दिल को छू जाते हैं। सर मेरी एज जो है वो 28 ईयर हो चुकी है, मेरी एज 25 ईयर हो चुकी है। ऐसी ऐसी गर्ल्स के मैसेज आते हैं, बॉयज़ के मैसेज आते हैं, घर वाले शादी करवाना चाहते हैं, बिना जॉब के हम कुछ करना नहीं चाहते हैं, और मेरी बड़ी सबसे बड़ी कमजोरी ganit है। और ऐसे बहुत से बच्चों के मैसेज आते हैं कि सर हम दुकान पे रहते हैं, हमारे घर मतलब बिजनेस का काम चलता है, दुकान का मान लो किराना की दुकान है, और उस पर हम अगर बैठते हैं तो हम थोड़ी थोड़ी मात्रा में वस्तुओं का हिसाब नहीं कर पाते। जैसे मान लीजिए बादाम अगर सात सौ रुपये किलो बिक रहा है, अगर कोई आया पचास ग्राम लिया तो हम जोड़ नहीं पाते, पापा बड़ी गाली देते हैं, कहते हैं तुम का पढ़ा लिखा है। मतलब समझ रहे हो ना कितनी दर्द छुपा इसमें। वो बच्चे नहीं हैं, वो बच्चों के मम्मी पापा हो चुके हैं अधिकांश इनमें से। तो पूरा देखिए इसे, लेकिन पहले मतलब समझिए, क्योंकि आज से आप ganit सीखने का बिल्कुल प्रण कर चुके हैं, क्योंकि आप पेड करके कोर्स में आए हैं तो आपकी पूरी उम्मीदें पूरा हों, हम इसकी भरपूर कोशिश करेंगे। और आपका विश्वास हमारे साथ PVR study online institute के साथ हंड्रेड परसेंट बना रहे, हमारी भरपूर ये कोशिश होगी। आप किसी भी तरह से असंतुष्ट ना हो। इस समय अगर हम बात करें तो रिकॉर्डिंग जब हो रही है रात्रि के बारह बजकर पाँच मिनट और अठारह सेकंड हो रहा है। ऐसा टाइम मैंने क्यों चुना? बहुत सारे भाग दौड़ होते हैं दिन में, आपको मालूम है ना, सबकी ज़िंदगी में होते हैं। एक्चुअली इस टाइम क्या बहुत ही माहौल शांत होता है, मतलब सब सो रहे हैं, जितने भी अच्छे बुरे लोग हैं सब सो रहे हैं। आप अपने कमरे में, अपने घर में आराम से प्यार से कुछ भी कर सकते हो, चाहे अपनी ज़िंदगी बना भी सकते हो, बिगाड़ भी सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, है ना। तो वो सब बात तो किनारे रख दो। अब हमें ganit कैसे सीखना है। देखिए ganit या maths ये कोई मतलब खतरनाक जानवर का नाम तो है नहीं कि जिसे हमें कब्जा करना है, काबू में करना है। भाई वो भी तो इंसान कर लिया है, दुनिया के जितने बड़े से बड़े डेंजरस प्राणी हैं उनको भी इंसान अपने कब्जे में रखा है। तो ganit कौन सी बहुत बड़ी बात है भाई। ये दो लाइनें मैं बार बार बोलता हूँ ना आपसे, कौन सी सुने हो कि नहीं? हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, और हार जाना चाहे सब कुछ ज़िंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। बिल्कुल उम्मीद के ही दम पर दुनिया टिकी है। आप जरा एक मिनट सोचो, हमारी उम्मीदें होती हैं, विश्वास होता है। अगर हम घर से कहीं निकलते हैं, मान लो बाइक लेके जा रहे हैं या कार लेके जा रहे हैं, हमें ये विश्वास होता है कि हम उस स्थान पर सुरक्षित पहुंचेंगे। नहीं तो क्या भरोसा, कार में बैठे हो रास्ता में पहिया निकल के चला गया गड्ढा में और तुम चले गए नार में, गड्ढा खड्डा नदी में पहुंच गया। सोचो, होता है ऐसा कभी कभी। लेकिन अगर हम निकलने से पहले ही सोच लें हमारा एक्सीडेंट हो जाएगा, बड़ा भीषण, हम चटनी बन जाएंगे, तो जाओगे नहीं जाओगे ना। लोग जहाज में ऊपर उड़ते हैं आसमान में, विमान में, उनको विश्वास होता पंखों पर कि भाई ये घूमता रहेगा जब तक उतरेगा नहीं। उनको क्या पता लास्ट में पता चले अगर विश्वास ना ऊपर रुक जाए, थम जाए तो क्या होगा, नीचे ज़मीन पे आ जाएंगे, जल जाएगा जहाज़ ऊपर ही। तो विश्वास बहुत बड़ी चीज़ होती है और विश्वास के दम पर ही दुनिया टिकी है। ये दोनों एग्जाम्पल हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि आपको खुद पर विश्वास करना है कि मुझे मैथ आएगी। उसी तरह से जैसे आप किसी कार, बाइक या जहाज़ से यात्रा करते हो तो आपको उस पर विश्वास होता है कि मुझे ये सुरक्षित छोड़ेगा, लेकिन आप उसके बारे में तो कभी नहीं सोचोगे। भाई क्या भरोसा है इस ज़िंदगी का, ये गाना तो सुने हो ना, भरोसा तो नहीं है, लेकिन हाँ खुद पर विश्वास हम लोग करके चलते हैं। आप कहोगे कि ये पाँच मिनट से कौन सा लेक्चर चल रहा है, कुछ पढ़ा ही नहीं रहे, क्योंकि ये पहला क्लास है, इसमें जोड़ घटाना गुणा भाग पढ़ाना भी मैं वो बता दूंगा, आप सबको आता भी होगा, नहीं आता तो कोई टेंशन नहीं, उसे पढ़ लेना, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है जो मैं बता रहा हूँ। इसके पहले अभी और भी बहुत सारे वीडियो आप देखोगे जिसे अपडेट किया जा रहा है। पुरानी क्लासें हैं जब सेटअप थोड़ा कम था, बहुत ही मोटिवेशनल वाली कहानी उसको मैं बताया हूँ यूट्यूब पर। तो कई स्थितियों से गुजरे हैं हम। आज जो देख रहे हो ये सेटअप दूसरे हिसाब से बना है। तो वीडियो जो है पहले के पुराने हैं उनको सब हम अपडेट कर रहे हैं। हमारी कोशिश है जल्दी से जल्दी सब अच्छी क्वालिटी में अपडेट हो जाएंगे। तो साथियों विश्वास अपने ऊपर आपको रखना है। दूसरा नंबर आपको क्या करना है, निरंतर पढ़ना है, कंटिन्यू, मतलब समझ रहे हो, स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू। ये नहीं कि एक क्लास देख लिया एक दिन, जैसे होता नहीं है। बहुत से ऐसे भी हमारे स्टूडेंट हैं, ये बहुत जाहिल स्टूडेंट हैं, मालूम है कैसे हैं ये, यूट्यूब पे आते हैं, हमारी क्लासों में जुड़ते हैं। भाई कोई वर्ड अगर बुरा निकले तो माफ़ी चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे समझना है क्योंकि हम हैं, आप हैं और तीसरा नहीं सुनने वाला ना तुम इस वीडियो को शेयर कर पाओगे कहीं, है ना। तो गाली तो नहीं दे रहे ना, हमारी कोशिश होगी कुछ बुरा बोलेंगे, लेकिन हाँ मतलब आपको क्लास में जोड़े रहें, आपको क्लास थोड़ा अच्छी लगे, समझ में आए, हमारी ये कोशिश है। तो वो क्या करते हैं ना, जैसे यूट्यूब पे हम पढ़ा रहे हैं भाई, लाइव चलता है, बच्चे बड़ा मोटिवेट हो जाते हैं, अरे अब तो हम मार देंगे, आसमान नीचे आ जाएगा। और वो क्या करेंगे, उसी जोश में आकर के क्लास ज्वाइन कर लेंगे। क्लास ज्वाइन कर लिए, फिर क्या हुआ, अब सारा जोश ठंडा हो गया शाम होते होते।
अब फिर उनको क्या करना है, नहीं पढ़ना है। मैं देखा हूँ बहुत से स्टूडेंट पेड कर देते हैं, लास्ट में तीन महीना छः महीना के बाद मैं चेक करता हूँ सबकी रिपोर्ट, मैं चेक कर सकता हूँ कौन कितना पढ़ा है, एक घंटा पढ़े हैं, दो घंटा पढ़े हैं। फिर वो अगले एक साल डेढ़ साल बाद जब कहीं कुछ नहीं होगा तो फिर आएंगे, सर मैंने तो ज्वाइन किया था पिछले साल आपका क्लास, लेकिन मुझे आया ही नहीं। हम कहते बेटा तुम अपनी ईमेल आईडी बता दो जो रजिस्टर किए थे, मैं देखूँ तुम कितना पढ़े हो जो तुम्हें नहीं आया। देखने के बाद मैं उनको जब रिकॉर्ड बताता हूँ तो कहते सर आपको पता कैसे चल गया। हम कहते हैं बच्चा हम ऐसे नहीं इतने लोगों को मैनेज कर रहे हैं, हमें सब पता होता तुम क्या कर रहे हो, बस हम बताते नहीं, समझ रहे हो ना। तो आपको क्या करना है, पढ़ना है, कोर्स को पूरा पढ़ना है और नोट्स बनाने हैं, स्टेप बाय स्टेप नोट्स बनाने हैं। एक और भी इस समय हम ऑफर आपको दे रहे हैं, जब तक ये वीडियो जब आप रिकॉर्ड हो रहा है आज के दिन तो है, कब तक रहता मुझे नहीं पता है, कि अगर आप जो भी कोर्स ज्वाइन किए हो, चाहे वन से एट तक वाला या वन से टेन तक वाला, अगर आप उसे कम्प्लीटली लिख करके अच्छी तरह से हमें फ़ोटो क्लिक करके देते हो तो हम उसकी पीडीएफ भी स्टूडेंट को उपलब्ध कराएंगे और इसके लिए आपको वन थाउजेंड प्लस का पेमेंट भी मिलेगा इनाम स्वरूप, जो भी समझ लो। मतलब आपका नोट्स भी बन जाएगा, आपको मैथ भी आ जाएगी, प्लस आपने जितना पेमेंट किया होगा उसका दो गुना रिटर्न भी हो जाएगा, समझ रहे हो ना। इसलिए आपको एक ये भी प्लस पॉइंट है भाई, किसी भी तरह से आप पढ़ो। देखो पढ़ाई कई तरह से होती है, एक तो लोक लज्जा देश समाज की शर्म से होती है कि भाई ज़्यादा बड़े हो गए, शादी ब्याह होने वाला है, पढ़े लिखे नहीं है, बड़ी बेइज्जती होगी, है ना। दूसरा एक गर्ज से होती है, मतलब जिसे बोलते हैं कि जैसे नौकरी की चाहत है, गर्ज है कि बिना नौकरी ज़िंदगी चलने वाली नहीं है, बिना पैसे की दुनिया में कुछ है नहीं, पानी नमक कुछ नहीं मिलता बिना पैसे के, है ना, मिट्टी नहीं मिलती शहर में। तो <clears throat> आप ये समझ लो, ये चीज़ हो गया। तीसरा एक चाहत होती है, एक जुनून होता है अंदर में, एक मतलब तूफान सा होता है कुछ भी करने का कि नहीं मुझे इसको करना है, करना है। अब आप आज ही देख लो, PVR study में जब ये क्लास रिकॉर्ड हो रही, दो लाख साठ हज़ार से अधिक सब्सक्राइबर हैं, बीस हज़ार से पचास हज़ार तक डेली व्यूअर हैं। अगर बात करें महीना में तो दस से पंद्रह लाख व्यूअर हैं। टोटल अगर ऑडियंस की बात करें तो लगभग दो करोड़ से ज़्यादा है। लेकिन हमने एक छोटी सी मोबाइल फ़ोन से इस सफ़र की शुरुआत किया था, क्योंकि हमारे अंदर में एक तूफान था, एक जुनून था, एक जोश था कि मुझे लाखों लोगों को, करोड़ों लोगों को अपनी बात सुनानी है, रखनी है, उन्हें कुछ अच्छा करना सिखाना है। नहीं तो यूट्यूब पे पैसे कमाने के लिए या फिर और भी पैसे कमाने का बहुत सारा साधन है। इस कम्युनिटी को जोड़ने के लिए मैंने एक छोटी सी सिंपल सी कुर्सी पर दस से आठ घंटे नहीं तो लगभग बारह बारह घंटे तक कभी-कभी बैठे रहते थे लगातार। लेकिन वो शहर में एक अकेले कमरे में, घर पे होता तो मम्मी जीने न देती ऐसे बैठने, लगातार कहती पागल हो जाएगा तू, मतलब समझ रहे हो आप बात।
इस क्लास को थोड़ा स्किप कर लो अगर लोगों को बोरिंग लग रही है, लेकिन ये सुनना ज़रूरी है। तो आपको क्या करना है, आपको तो सिर्फ ganit सीखना है ना, तो भाई होगा क्यों नहीं, आप ये बताओ, आखिर कोई चांस है कि नहीं होगा? सीखने की कोई उम्र नहीं होती। आपको मालूम है, एक एग्जाम्पल माननीय प्रधानमंत्री जी का है, भले लोग उनकी कई बातों से जलते हैं, बहुत सारी कमियां हर किसी में होती हैं, हम में भी हैं उनमें भी हैं, लेकिन उन्होंने बहुत सारी लैंग्वेज सीखा जब वो प्रधानमंत्री बने। आप देखे होंगे कई देशों की यात्रा करते हैं, कहते हैं ना अब तक का सबसे ज़्यादा यात्रा करने वाला प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी हुए हैं। तो उन्होंने ये सब गुजरात में मुख्यमंत्री के पद पर रहते हुए नहीं सीखा था। ये सारी लैंग्वेज, बहुत सारी चीज़ें जो उन्होंने सीखा वो बुढ़ापे में सीखा है, तो आप भी सीख सकते हो भाई, ठीक है। तो ये दस मिनट का बातें आपके लिए उम्मीद करते हैं काम की होंगी। अब चलते हैं, बढ़ते हैं आगे mathematics में। देखिए, जब कोई भी बच्चा स्कूल जाता है, आपको मालूम है, हो सकता है इसमें से अधिकांश लोगों के भी छोटे बड़े बच्चे होंगे जो भी अभी कुछ लोगों के अभी रेडी हो रहे होंगे, तो भाई वो सीखता क्या है? भाई स्कूल जाता है अगर छोटा सा बच्चा तो क्या पढ़ता है, ज़रा सोचो। अब आप उससे तो बड़े हो, छोटा सा बच्चा तो हो नहीं, क्योंकि हमारा दिमाग भी जैसे जैसे हम बड़े होते हैं ना वैसा तेज़ी के साथ काम करता है। तो उसको गिनती याद कराया जाता है, यही तो होता है ना, पहाड़ा याद कराया जाता है, वस्तुएं दिखाई जाती हैं विजुअल तरीके से, है ना। जैसे भैया ये स्याही है, ये मार्कर है, तो वो बच्चा समझ जाता है कि हाँ ये पेंसिल है, ये कॉपी है, मतलब चीज़ों को देखता है। तो आप इतने छोटे तो हो नहीं कि मैं आपको पेंसिल, पेन और मार्कर और आ, सारा सामान ला के दिखाऊं कि हाँ ये भैया ये ये है। हाँ आप तो बड़े हो। तो हम चलते हैं, मान लो क्लास वन, वो प्रेप प्ले के जी एल के जी क्या होता है वो सब छोड़ दो उसके ऊपर, क्योंकि आप लोग कहते हो सर मुझे बिल्कुल जीरो से सीखना है। हाँ एक बात और सुन लीजिए, जिनको ये छोटा छोटा बेसिक चीज़ें आती हैं वो कक्षा छः से वैसे पढ़ें, क्योंकि कक्षा छः से जो mathematics होगी, जैसे L C M, H C F, percentage, profit loss, topic topic, ये सारे आपके काम की चीज़ें मिलेंगी। कक्षा पाँच तक ये तो मैं स्टूडेंट की रिक्वेस्ट पर वीडियो बना देता हूँ, पढ़ा देता हूँ, बाकी कुछ होता नहीं विशेष सीखने वाला, ठीक है, पाँच तक। चलो तो हम विशेष रूप से इसमें जो कवर करेंगे आज वो क्या क्या होगा। आ, देखो अगर थोड़ा कम दिखेगा तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना, मैं इसे अभी आ, चमक थोड़ा कम कर दूंगा। हाँ पहले मुझे टॉपिक लिख लेने दीजिए, आज क्या क्या पढ़ेंगे इसमें इस पूरी क्लास में। जोड़, घटाना, गुणा और भाग, ठीक है। अब सबको मालूम है ये सब तो भैया, थोड़ा ज़्यादा ही चमक रहा है कुछ, मुझे लग रहा है क्यों लप दप हो रहा है का ये, आ, ठीक है। तो चलो अब हम इसका थोड़ा सा ब्राइटनेस कम कर देते हैं, मुझे लग रहा है ज़्यादा है। जिन लोगों को हिंदी लैंग्वेज नहीं समझ में आ रही होगी वो बिल्कुल हैरान नहीं होंगे, देखेंगे अभी सब आएगा, ठीक है। आ, तो जोड़ को भाई एड भी बोलते हैं, आप शॉर्टकट में समझ लो। उसके बाद क्या पढ़ेंगे, घटाना। आ, देखो मेरी राइटिंग बहुत अच्छी नहीं बनती है, इसे सब्सट्रैक्शन या सब्ट्रैक्ट भी बोलते हैं, और गुणा।
मल्टीपल। क्लास को पूरा देखना अगर आपको बिल्कुल बेसिक नहीं आता तो, ठीक है। और अगला फिर क्या पढ़ेंगे हम लोग, भाग पढ़ेंगे, मतलब डिवीजन। देखिए इसमें मूल रूप से हमें पढ़ना क्या है, बिल्कुल हम छोटे लेवल से बात करेंगे क्योंकि आप लोगों की चाहत होती है, रिक्वेस्ट होती है कि सर बिल्कुल जीरो से पढ़ना है, है ना। तो अगर हम पहला बात करें जोड़ की, तो साथियों ये सबसे छोटा जो जोड़ होता है वन डिजिट का होता है। हाँ, अगर हम इसके पीछे भी थोड़ा सा चलें तो इसके पीछे होता है अंक और होती है संख्या। अब इसमें ये सब आपको पढ़ाया जाएगा विस्तृत, लेकिन आप जब ऊपर क्लास में जाओगे, अभी आगे बढ़ते जाओगे तब, क्योंकि छोटा सा बच्चा जाएगा तो उसको अंक और संख्या की अगर परिभाषा बताएंगे तो कुछ समझेगा नहीं। वो इतना जानता है कि हाँ ये गिनती होती है तो होती है, बस कैसे होती है ये क्या है इससे नहीं मतलब है। तो इसके बारे में हम बात अभी नहीं करेंगे, आगे आपको बताएंगे डिजिट और नंबर क्या होता है, इनकी डेफिनेशन वगैरह। तो ये सब जोड़ना आपको आता है, हाँ, इनको जोड़ लोगे सात तीन ये दस हो गया। जैसे अभी आपको चार में दो जोड़ना है तो आप सबको मालूम है ये चार दो छः हो गया। ये सब मैं आपको दिखा रहा हूँ सिर्फ ट्रेलर के रूप में, वैसे तो अधिकांश लोगों को ये पता है, मुझे भी मालूम है कि आपको आता है, लेकिन लोगों की रिक्वेस्ट होती है कि बिल्कुल मुझे शुरू से पढ़ना है, जहाँ से ganit जन्म लेती है बस वहीं से पढ़ना है, तो मैं इसलिए ये बता दे रहा हूँ। ये हो गया। अब इसमें भी अगर हम थोड़ा एक्सप्लेन करें तो ये कई टाइप का होता है। जैसे ये वन डिजिट का एड होता है, इसमें कोई भी हासिल नहीं आता है। और ये भैया दो ही डिजिट वाला है बचवा, इसमें भी बाबू क्या होता है, हासिल नहीं आता है। हाँ, ये दो एक तीन और ये तीन तीन छः, ये दो अंक का है, इसमें भी हासिल नहीं आता है। अब कुछ लोग कहेंगे का एक दो अंक में हासिल नहीं आता है उसके बाद हासिल आने लगता है, नहीं, हासिल आता है जब उसकी अलग कंडीशन होती है। ये तीन अंक का है, इसमें भी क्या है, हासिल नहीं आता है, है ना। देखो तीन दो ये पाँच, तीन एक चार और चार तीन सात। सही जोड़ रहा हूँ ना, रात बहुत ज़्यादा हो गई, कहीं हो सकता दिमाग फिसल गया, तो ये जोड़ना घटाना तो आप लोग जानते हो, बाकी कुछ गलत नहीं होने वाला, टेंशन मत लो। पाँच चार, देखो ये हो गया वही ना, चार तीन ये कितना होगा सात। ठीक है, आप लोग बिल्कुल भी चीज़ों को समझते चलिए, ये सब आप लोग जानते हो। इसके अलावा जो दो अंक का क्या होता है भाई, दो अंक का हो या एक ही अंक का हो, हासिल आने लगता है। हासिल कब आता है? जब कोई ऐसे डिजिट जुड़ रहे हैं जिनमें आप देखोगे कि ऐड करने के बाद टेन के ऊपर कंप्लीटली समा जाता है, मतलब उसका योगफल। जैसे हासिल की अगर हम बात करें तो मान लो चार और पाँच और इसमें छः और ये दो, अब ध्यान से देखना, ये सिक्स में फाइव ऐड करेंगे तो इलेवन होगा, होगा ना, छः पाँच ग्यारह। यहाँ पे ये वन हो जाएगा, चूँकि हम जानते हैं इलेवन ऐसे लिखा जाता है, इसमें दो गिनती होती है, तो इसका जो वन है वो यहाँ लिख दिया जाएगा, जो दूसरा वाला वन है ये क्या हो जाएगा, हासिल हो जाएगा, यही तो बोलते हैं ना। फिर चार दो छः यानी फोर टू सिक्स और वन ये क्या हो गया, सेवन। इस तरह से ये होता है। ये हो गया हासिल वाला, ये आप सभी जानते हो, इसमें कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं, मुझे लगता है कि कोई बहुत बड़ी मुसीबत है जो मैं समझाऊँ अलग से, है ना। ये हो गया। इसके अलावा प्यारे साथियों और क्या होता है, जैसे मान लो कोई भी नंबर हो गए, ये अगर तीन अंक का है तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं अगर हासिल आता है। ये देखो पाँच तीन आठ, ये दस के ऊपर नहीं गया तो इसमें कोई हासिल आएगा नहीं, अकेला है। ये नौ दो ग्यारह, हाँ इलेवन, इलेवन इसमें दो डिजिट आ गया तो वन यहाँ हो गया, वन एक क्या हो गया हासिल, इसके चुरकी पे लिख दो खोपड़ी के ऊपर, ठीक। और ये चार एक पाँच और ये के हासिल हो गया छः। इतना सबको आता है। ये हो गया जोड़ना आपका। इसी तरह से घटाना भी होता है, इसमें कुछ नया तो है नहीं, लेकिन कुछ और भी ऐसे भी हमारे साथी हैं जिनको इसमें मुसीबत होती है तो मैं उनको बता देता हूँ। देखो भैया घटाने में क्या होता है, ये कई तरह के घटाने होते हैं, कई तरह के होते हैं। देखो ठीक है, इनको आप सभी कर लोगे, कोई किसी को हैरानी परेशानी दिक्कत तो नहीं है ना। चलिए इनको नोट करिए फटाफट, आ, लिखते चलिए और वीडियो को रोक रोक के आप लिखते जाइए, ठीक है। हाँ कोई दिक्कत किसी को नहीं होनी चाहिए, ओके। आ, सब कुछ अच्छा चल रहा है ना? मुझे तो लग रहा है कि सब अच्छा चल रहा है। चलो तो ये हो गया आपका, इनको घटा लो। इसी तरह से हम क्या करेंगे, गुणा भी कर लेंगे और भाग भी कर लेंगे। तो अगली क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे पता है? अरे सब पता है, लेकिन पहले ये तो पूरा हो जाए। देखो ये चार में से तीन गया एक, तीन में से एक गया दो, ये आप सबको मालूम है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। ये आठ में से नौ नहीं घटेगा क्योंकि आठ छोटा है नौ बड़ा है। पड़ोसी से उधार मांग लाएंगे, जैसे आपके यहाँ होता नहीं है भाई, दाल फ्राई करना है, लहसुन नहीं है तो पड़ोसी के यहाँ से ले लेते हैं। हम लोग यहाँ रहते हैं तो बगल वाले दोस्तों के यहाँ से उठा लाते हैं, वो लोग आते उठा ले जाते हैं ना, होता नहीं, उधार बिधार मांग चलता रहता है। कहते हैं ना देश समाज में रहना है तो मिल बांट के खाना है। अच्छा सरकारी में होता है घूस पात चलता है तो बड़े से बड़े बाबू तक सब खाते हैं, छोटे से लेके बड़े तक। चलो देखो इसमें से उधार गया कितना हो जाएगा अठारह, अठारह से नौ गया कितना होगा ये नौ, ये कितना बचा है भाई, एक उधार दे दिया इसको, ऐसे समझ लो जैसे मैंने बताया अभी लहसुन प्याज उधार वाला जो भी चीज़, वैसे समझ लो। ये आठ नौ था, नौ में से एक उसको दे दिया तो कितना बचा, उसके पास तो आठ ही बचा, एक कम हो गया ना, तो अब उसमें से एक और घट रहा है तो आठ में से एक गया सात।
सबको समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं ना इतने में? ये वीडियो फुल एचडी में रिकॉर्ड हो रहा है, उन्नीस सौ अस्सी से एक हज़ार, उन्नीस सौ बीस, एक हज़ार अस्सी पे आप इसे देख पाएंगे। हो सकता है ऐप में वो सेटिंग ना हो अभी तो अपडेट हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। तो साथियों ये घटाना था बस, इसमें तो कोई बड़ी बात है नहीं। अगर आपको ये भी नहीं आता, बहुत डिटेल में और भी चाहते हो तो आप बताना, नंबर पे संपर्क करना, ये भी मिल जाएगा। मुझे नहीं लगता कि आपको ज़रूरी है और ज़्यादा, ठीक है। हाँ, जो लोग कहते हैं इसका अभ्यास प्रश्न एक्सरसाइज, भाई देखो दे देंगे लास्ट में कहीं, नहीं तो आप खुद भी बना सकते हो। अलग अलग गिनती लिखो, ऊपर नीचे अलग गिनती लिखो, घटाओ जोड़ो, कुछ ना कुछ तो होगा ही। तो आपका ये दो पॉइंट अगर क्लियर हो जाए तो फिर हम तीसरे की तरफ आगे बढ़ते हैं। आ, पहला हो गया आपका, दूसरा हो गया, तीसरा पॉइंट है गुणा, मल्टीपल। मल्टीपल क्या होता है भैया? जैसे देखो हर चीज़ अपडेट होती है और जो चीज़ अपडेट नहीं होती वो दुनिया से ख़त्म हो जाती है। ये जानते हो, फंडा पुराना है। आपको मालूम है इस समय स्मार्टफोन की दुनिया में आ, चाइना की कंपनियां वीवो, अप्पो वगैरह वगैरह जो भी सारी हैं, रियलमी, रेडमी जो भी होती हैं, शाओमी, जोमी, ये सब तहलका मचा के रखी हैं। इन्हीं में साउथ कोरिया की कंपनी सैमसंग, ये भी सीना तान के खड़ी है, ये भी पीछे नहीं है। PVR study में जितने डिवाइस यूज होते हैं मोबाइल फ़ोन में सैमसंग के ही होते हैं, ये एक गुप्त जानकारी बता रहे हैं। लेकिन हम ये बता क्यों रहे हैं, क्योंकि एक नोकिया कंपनी थी, आपने सुना होगा पहले बचपन में, हमारे घर में एक फ़ोन था जिससे भाभी लोग बिल्ली फेंक के मारती थी, मतलब ग्यारह सौ दस आई, आप जानते होंगे नोकिया में। इतने मजबूत बनाती थी वो कंपनियां भैया मोबाइल वगैरह कि उन्हें पटक दो, फोड़ दो, फेंक के मारो तो कोई दिक्कत नहीं होती थी। मतलब वो बॉडी मजबूत करती थी, सिस्टम पे ध्यान नहीं दी। आज देखो नोकिया स्मार्टफोन की दुनिया में कितना पीछे हो गई। मुझे तो नहीं लगता उसका स्मार्टफोन आता भी है, थोड़ा बहुत कहीं आता होगा तो आता होगा, है ना, लेकिन नाम नहीं है ना, क्योंकि वो अपडेट खुद को नहीं कर पाई। तो उसी तरह से हर चीज़ क्या होती है, अपडेट होती है, और अपडेट होना ज़रूरी भी होता है इस दुनिया में बने रहने के लिए। तो हम अपडेट की बात क्यों किए, क्योंकि हमें पढ़ना है गुणा। तो गुणा क्या है, इसी जोड़ने का जो भी पीछे पढ़े थे उसका अपडेट फॉर्म है, अपग्रेडेड नेक्स्ट फॉर्म है। कैसे, जरा देखो। आ, जैसे अगर हम एक क्वेश्चन की बात करें, मान लो कुछ भी मैंने नंबरिंग कर दिया, अगर मैंने आ, चार प्लस चार और प्लस चार इसे जोड़ा, ध्यान दो हमने four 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 three time add किया तो चार चार आठ चार कितना हो जाएगा, बारह। कितना हो गया, बारह। अब मुझे ये बताओ जो चार चार मैंने लिखा था कितनी बार था, कितनी बार था भाई? तो बाबू भैया ये एक दो तीन बार था। कौन था तीन बार? ये फोर था तीन बार। कितनी बार था? तीन बार। तो चाहे तो इनको जोड़ो या फिर इनको तीन से गुणा करो, आएगा वही। बोलो है कि नहीं है ना? कुछ लोगों को अभी दिमाग में कम घुस रहा है, कह रही है का बेवकूफ़ बना रहे हो, ऐसा तो होता ही नहीं है। चलो फिर और आगे देख लो, पहले देखो, देखते रहो बस।
कुछ समझ रहे हो कि नहीं? जो गुणा है वो इसी जोड़ का ही एक अपग्रेड फॉर्म है, एक प्रकार से ऐसे समझ लो। कोई भी मल्टीपल करना है, जितने से करना है, आप चाहो तो उसे उतनी बार जोड़ के प्राप्त कर सकते हो, लेकिन फिर वो तरीका बहुत पुराना हो जाएगा, बड़ा मुश्किल हो जाएगा उस तरह से प्राप्त करने में। आ, जैसे एक देखो, मान लो कि आ, छोटा ही लेंगे हम, बहुत बड़ा नहीं, नहीं तो मुसीबत हो जाएगी, यहाँ पे मेहनत कौन करेगा इतनी रात में। चलो आ, दिखेगा ना अभी इसके आगे, ठीक है। मैंने कितनी बार लिखा, एक दो तीन चार पाँच छः सात बार। अब आप इनको जोड़ो सबको, चलो जोड़ो जोड़ो, बिल्कुल रेडी हो जाओ, तैयार हो जाओ, टेंशन मत लो, जोड़ो। एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितनी बार? सात बार। तो भैया सात बार जोड़ो, तीन तीन में तीन जुड़ा छः, हाँ छः में तीन जुड़ा नौ, यानी इतना कितना हो गया नौ, ठीक है। अब ये तीन, ये जुड़ा कितना हो गया नौ, नौ नौ कितना हो गया अठारह, अठारह तीन कितना हो गया भाई साहब इक्कीस, कितना हो गया बाबू इक्कीस। सबको समझ में आया? इसमें किसी को कोई हैरानी नहीं ना। अब अगर हम इतना बड़ा लफड़ा ना करते, इतनी बड़ी ओझाई, तो इसको छोटे में भी कर सकते थे। कैसे समझो भाई, ये सात बार है ना, हम नंबर ले लें, कौन है तीन, कितनी बार है सात बार है, तो इनको सात से गुणा कर दिए, कितना हो गया इक्कीस। ये हो गया दादा के ज़माने का तरीका, हाँ, जब दुनिया अपग्रेड नहीं थी, और ये है जब दुनिया अपडेट हो गई तब उसके बाद की खोज है। तो ये कितना आसान था और उसको करना कितना मुश्किल था। समझ रहे हो ना, कुछ समझ रहे हो ना? अगर हम गुणा में एक और बात करें, इधर साइड में दिख तो रहा है ना, अगर 432 में हमें क्या करना हो भैया, गुणा करना हो दो सौ उन्नीस का, तो इनको भी हम जोड़ के प्राप्त कर सकते हैं। कैसे? 432 को 219 बार जोड़ना पड़ेगा। भाई साहब बोर्ड हमारा ये आठ बाई चार का है, छोटा पड़ जाएगा, 219 बार अगर हम 432 लिखेंगे। हाँ हाँ ऐसे भी कर सकते हो तुम, दो सौ उन्नीस बार ना लिखो तो 432 बार लिख दो 219 को, अरे तब तो इसका बड़ा दादा हो जाएगा, ये हो जाएगा कितना मुश्किल ना। लेकिन अगर इसे इसे से गुणा कर लें दो लाइन में हो जाएगा ना। बात समझ में आई ना? तो ये थी गुणा की प्रॉपर्टी, एक गुप्त जानकारी जो आपको आज समझ में आई। मुझे भी ऐसे आ गई एक दिन, बाकी कोई सिखाया नहीं था, वैसे जोड़ते जोड़ते आ जाता है, जानकारी हो जाती है। कोई भी चीज़ कहते हैं ना, करत करत अभ्यास से जड़मत होत सुजान, रस्सी आवत जात से सिल पे परत निशान। कौन कहा था ये जानते हो, सुने हो कहीं? हम भी ऐसे सुन लेते हैं तो आप लोगों को सुना देते हैं क्लास में, मालूम नहीं कहाँ से मिला। देखो लाइट कम हो गई है काफ़ी, मुझे लग रहा है। एक्चुअली क्या होता है ना, सामने से फोकस नहीं पड़ता लाइट का, तो या तो दिखता ही है और या तो यही दिखता है। हाँ समझ गए ना क्या कहना चाहते हैं। चलो ये हो गया। तो आप क्या क्या सीखे गुड़ा, लेकिन अभी मतलब की चीज़ तो हम सिखाए ही नहीं। देखो यार गुड़ा में क्या होता भाई, आ, जैसे अगर ये फोर है ना, ये थ्री, एक्चुअली ये कुछ क्लास हमारे ऐसे भी कैंडिडेट करते हैं जिन्होंने पढ़ाई दो चार दस साल पहले छोड़ दिया था, आज वो ज़माने को देख करके कहते हैं हम फिर से पढ़ेंगे। हाँ हाँ, मतलब भाई देखो पढ़ाई लिखाई ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं कि पढ़ाई का उद्देश्य सिर्फ नौकरी हो बस, ज़िंदगी जीना तब भी पढ़ाई ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम बिजनेस भी करते हैं, ज़िंदगी जीने के लिए सब्जी नून तेल हल्दी मिर्चा खरीदने जाते हैं, वहाँ भी हमें हिसाब किताब देना पड़ता है। महंगाई इतनी बड़ी है, लोग बीस ग्राम ला रहे हैं कोई चीज़, सौ ग्राम ला रहे हैं, दो सौ ग्राम ला रहे हैं, तो अगर कोई वस्तु बहुत ज़्यादा महंगी है तो उसका हिसाब कैसे कर पाएंगे, है ना। देखिए तो इनको कैसे करेंगे, एक्चुअली इनके लिए हमें टेबल आना चाहिए, ऐसा समझ लो। जैसे आ, इसका मतलब हम आपको समझाएं थोड़ा डिटेल में, इधर साइड में दिख तो रहा है ना, चलो भाई क्या है को याद आ रहे हो, चल नहीं रहा अच्छे से। देखो समझो, पहाड़ा हमें इसके लिए क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए। ये तीन छंग अठारह, तीन नौ सत्ताईस, तीन दहम तीस, पूरा दिख रहा है ना, सही लिखा हूँ कहीं गलत है? पहले देखो दस बार है, तीन तीन छः दो कहाँ है, हो गया पूरा, गलत है ना ये कि नहीं गलत है? देखो तीन दूना छः, तीन तिक्का नौ, तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, तीन छंग अठारह और तीन सते इक्कीस, तीन अठे कितना चौबीस और तीन नवा ये सत्ताईस और तीन दहम तीस। अब देखो समझो, मतलब धीरे धीरे आप लोग समझते चलो फटाफट, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग हम इसको समझेंगे, ठीक है। देखो समझो, जैसे ये तीन है ना, ये चार है, हमें क्या करना है, तीन का पहाड़ा चार बार पढ़ना है। कितनी बार पढ़ना है, चार बार। जिनको नहीं आती उनके लिए भाई सब कुछ करना पड़ता है, बिल्कुल टेंशन मत लेना, आप आएगी ज़रूर। ये पहला है, वन बार है, ये दो बार है, ये तीन बार है और ये चार बार है, ये पाँच बार है, ये छः बार है, ये सात बार है, ये आठ बार है, ये नौ बार है और ये दस बार है। मतलब आप पूरा समझते चलो, ठीक है। हमें कितनी बार पढ़ना है, चार बार पढ़ना है भाई, एक दो तीन चार, ये चौथा मिल गया, बड़े प्यार से मिल गया। देखो ये डबल है, सिंगल है भी नहीं है। कितना आया, ट्वेल्व ना। इसका यही मतलब होता है, अगर आपको टेबल आता है तो ऐसे जोड़ लेना, तीन त्रिका नौ, त्रिक सत, ये तो वर्ग हो गया, तीन दूना छः, तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह। बहुत दिन से टेबल नहीं पढ़ा इसलिए तरीका भूल गया। इंग्लिश में ऐसे बोलेंगे थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ये हो गया ट्वेल्व। ये होता बिल्कुल बेसिक फंडा, ठीक है।
आ, इस तरह से आप बहुत सारे कर ले जाओगे, इसमें कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं। जैसे मान लो नौ हो गया और इसका पाँच हो गया, तो भाई नौ पच्चीस कितना हो गया, पैंतालीस। कितना हो गया, पैंतालीस। कर लोगे, ये भी हो गया। अब इसमें क्या होता है, कभी-कभी दो अंक के आते हैं जिसे बोलते हैं दो डिजिट के, तो उनको कैसे करते हैं वो भी यहीं पे सीख लो, फिर काहे को देर। देखिए जो दो अंक के होते हैं ना साथियों, उनको भी करना ऐसे ही आसान ही होता है। उसमें हमें यही सारी चीज़ें दो बार करनी होती हैं। जैसे मान लो कि हमें टेबल नहीं आता बड़ा वाला, तो बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर कैसे याद करें। टेबल की ट्रिक भी आपको मिल जाएगी, आप लोग संपर्क करना, अगर नहीं आता आपको टेबल तो कोशिश होगी एप्लीकेशन में ही नेक्स्ट पार्ट में अपडेट कर दिया जाएगा। हाँ देखो यहाँ पे समझो, आ, जैसे मान लो कि नंबर थ्री टू है और यहाँ पर हमारा है ट्वेल्व। अब मानिए कि कोई भी स्टूडेंट है जिनको बारह का पहाड़ा नहीं आता है, तो इन्हें कैसे मल्टीपल करेगा। इसको दो पार्ट में करेंगे, पहले दो से करेंगे फिर वन से करेंगे, और दो और वन का टेबल तो सबको आता है। तो समझो दो दूना ये कितना हो जाएगा, चार, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और दो तिहाई छः, इतना हो गया। फिर क्या करते हैं प्यारे साथियों, दाएं वाले नंबर का हम एक नीचे का स्थान ऐसे क्रॉस कर देते हैं, इसे छोड़ देते हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना। इसके नीचे कुछ नहीं लिखना है। अब वन का टेबल पढ़ेंगे, वन टू जा टू और वन थ्री जा थ्री, ये एक गिनती जो है इधर आगे बढ़ जाएगी, ठीक है। अब इसको जोड़ देते हैं, कौन जोड़ेंगे, अरे भाई ये जो गुणा करने पे आया था ये, इसको जोड़ेंगे। तो चार के नीचे कुछ नहीं है, ग्राफ है तो ये चार ही होगा, ये छः और दो आठ होगा और ये तीन होगा, तीन सौ चौरासी आया। अब ये सही है कि गलत है, इसको हम अलग से गणित लगा के आपको दिखा देते हैं। देखो हमें बारह का पहाड़ा याद है, हो सकता है आपको भी याद हो, जिनको नहीं याद था उन्होंने ऐसे निकाला। अब हम इसे चेक करेंगे कि ये गलत निकाला कि सही निकाला है। तो भैया हो बारह दूना चौबीस का चार हाफी लावा दो और बारह तिहाई छत्तीस, छत्तीस दो अड़तीस, तो three eighty four is correct answer, इसका मतलब सही है। तो ये हो गया आपका अगला तरीका। बात समझ में आई ना। इसी तरह से अगर ये तीन अंक हो जाएगा तो एक अंक और आगे खिसक जाएगा, उसमें क्या करोगे फिर यहाँ भी एक ठीक ग्राफ लगा दोगे, एक और आगे बढ़ जाएगा। लेकिन ऐसा कहीं मिलता है नहीं, आपको सिर्फ सीखना है। ये सब आप जानते हो लगभग, नहीं जानते हो तो बताना, बिल्कुल टेंशन मत लेना, ठीक है, समझ रहे हो ना। बता ही देता हूँ, काहे को कसर रह जाए कोई। ये लो, आ, ये लो, चलो अगर इनको ऐसे गुणा करना है तो कैसे करेंगे ना, ये आप लोगों के दिमाग में रहा होगा, बाद में आप लोग संपर्क करते हो फिर काफ़ी परेशान होते हो, ज़िंदगी बहुत बिजी है, हम लोग भी बिजी रहते हैं, फिर नहीं हो पाता है। तो कोशिश ये रहे कि यहाँ पे कुछ भी गुंजाइश ना छूटे, क्योंकि हम इसीलिए सीना ठोक के कहते हैं ना हर जगह कि भाई गणित सिखाने की गारंटी है, तो गारंटी तभी पूरी होती है जब सारी चीज़ें आपको मिले ना। देखो छः पंचे तीस, हासिल कितना आया? तीन, तीन इसके खोपड़ी पे लिख दो, ठीक है। अब छः त्रिक अठारह, अठारह तीन इक्कीस, अठारह दो बीस एक इक्कीस ना, हासिल आया दो, और छः चौक चौबीस, चौबीस दो छब्बीस, ये पहला हो गया। इसके नीचे क्रॉस करो, अब तीन का गुणा करो, तीन पचे पंद्रह, हासिल आया एक, और ये अब फिर मिटा दो भाई, एक हो गया ऊपर वाला, अब इनको आगे फिर बढ़ाओ, समझो। तीन का गुणा करेंगे, पाँच, तीन पचे पंद्रह का पाँच हासिल आया एक, और तीन त्रिक का नौ, नौ में एक जुड़ा हासिल कितना हुआ? दस का जीरो हासिल आया एक, एक इसके ऊपर लिखो। अब तीन चौक बारह, बारह और एक तेरह, ध्यान रहे इधर एक अंक बढ़ जाएगा, ठीक है, मतलब एक के ऊपर कुछ नहीं याद रहे। अब अभी एक और भी अंक बचा था, इसलिए इसके नीचे भी अब क्रॉस करेंगे नेक्स्ट टाइम में। अब दो का गुणा करो, फिर से इसको मिटा दो, इसका काम खत्म हो गया, समझो। दो का गुणा पाँच में करेंगे तो टू फाइव जा टेन, जीरो कैरी आया वन, ओके। टू थ्री जा सिक्स, सिक्स हुआ ना, और वन जो कैरी आया था कितना हो गया? सेवन। अब भाई सेवन में तो कोई कैरी बचेगा नहीं, कोई हासिल बचेगा नहीं, बेचारा अकेला खुद ही है, हाँ खुद ही सिंगल है, तो ये ख़त्म हो गया यहीं पे। और दो चौक आठ, हाँ इधर नहीं बढ़ा क्योंकि इसमें हासिल नहीं आया, डबल नहीं हुआ, नहीं तो ये अंक भी एक इधर और बढ़ जाता, समझ रहे हो ना। अगर यहाँ पर कोई और गिनती होती जैसे जो दस के ऊपर जाता तो इधर और बढ़ जाता। इनको जोड़ देंगे, ये जीरो हो गया, पाँच एक छः हो गया, ये छः और ये तीन और दो पाँच, चाहे तो ऐसे जोड़ लो, सात तीन दस, दो बारह, हासिल एक, आठ एक नौ एक दस, तो कितना हो गया ये? क्या पढ़ेंगे इसको आप लोग बताओ, क्या पढ़ेंगे भैया? हाँ इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख ना, एक लाख दो हज़ार छः सौ साठ। समझ में आया? लिख लो इसे फटाफट, उसके बाद फिर आगे बात करते हैं। जल्दी करो भाई, जल्दी लिखो। तो ये आपका हो गया। इस तरह से आपने जोड़ घटाना गुणा देख लिया। भाग आपको थोड़ा डिटेल में बताना पड़ेगा, कई प्रकार की भागें होती हैं छोटी छोटी में।
ग्यारह प्रकार के विभिन्न भाग के बारे में बात करेंगे, division and terminating and non terminating, decimal expansion भी इसी में आता है, ठीक है। दो प्रकार का होता है, एक टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग तो अलग चीज हो गया, एक इसमें रिपीटिंग या नॉन रिपीटिंग भी होता है। मैं आपको इसको भाग के उद्देश्य से बताऊंगा, छोटी बड़ी भाग हर प्रकार के, ठीक है। सेशन को पूरा एंड तक देखना, बिल्कुल बीच में कहीं छोड़ के जाने का नहीं किसी को। ओके, आगे बढ़े, चलो आ जाओ फटाफट। सबसे पहले टाइप वन की भाग क्या होगी?
चाहो तो आप हेडिंग लिख लो, पहली प्रकार में क्या है भैया, मैंने कई कंटेंट नोट करके रखा है। जब एक बार में पूरा पूरा भाग चला जाए और शेषफल शून्य आए, सुना आपने? जब एक बार में पूरा पूरा भाग चला जाए और शेषफल शून्य आए। चलिए जैसे एग्जाम्पल मान लेते हैं, हमें बिल्कुल जीरो से सिखाना है तो आठ में अगर हम दो का भाग करेंगे तो क्या होगा? दो चौका आठ ना, टू फोर जा एट। इसमें पूरा पूरा भाग चला जा रहा है एक बार में और रिमाइंडर जीरो आ रहा है, है ना। जिससे भाग करते हैं इसको भाजक बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में इसको डिवाइजर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिवाइजर बोलते हैं। जिसमें भाग जाता है मेरे भाई इसको भाज्य बोलते हैं, इंग्लिश में इसको डिविडेंड बोलते हैं। ऊपर जो जाता है इसको भागफल बोलते हैं, इंग्लिश में इसको क्वोशिएंट बोलते हैं। नीचे जो बचता है इसको शेषफल बोलते हैं, इंग्लिश में इसको रिमाइंडर बोलते हैं। ठीक है, लिख लोगे ना सभी, डिविडेंड एंड क्वोशिएंट। ओके, चलो इसको नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जल्दी लिख लीजिए, मैं हट गया हूं सामने से, जल्दी नोट करिए इसको फटाफट। अब इस तरह के और भी ढेरों एग्जाम्पल देखेंगे जिससे कि आपका बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। ठीक है, जैसे 17 से हमें भाग करना है 85 में, 17 से 85 में भाग कितनी बार जाएगा आप मुझे जल्दी से बताओ। चलो कोशिश करो कितनी बार जाएगा, एनीवन? मैं बता देता हूं, चलो देखो देखो और समझो। आइए, कितनी बार जाएगा? 17 का भाग मैंने पूछा कि भैया 85 में कितनी बार जाएगा, ये आपको टेबल आना चाहिए। पता है 17 फाइव जा एट्टी फाइव होता है, सत्रह पचे पचासी, घटाओगे जीरो आएगा। अपने मन में सोचो कि इसमें जो डिविडेंड है वो कितना है, डिवाइजर कितना है, क्वोशिएंट कितना है, फट से बताओ। कुछ समझ में आ रहा है? ये फर्स्ट टाइप का भाग है जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है और शेषफल जीरो आता है, रिमाइंडर शून्य आता है। इस तरह के और भी बहुत सारे डिवी, डिवाइजर हो सकते हैं। मतलब ये देखो, इनको करके बताओ मुझे कितनी बार जाएगा, इनको करके आप लोग देखो कितनी बार जाएगा। ये फर्स्ट टाइप हो गए, ठीक है। सेकेंड टाइप में हम लोग आगे बढ़ते हैं। अभी हम आपको हर एक अलग अलग टाइप के डिवी भाग बता रहे हैं, जिन्हें डिवीजन बोलते हैं मतलब इंग्लिश में। आपको अगर ये आ रहा है तब भी पूरा देखना है, क्योंकि बीच में कुछ ऐसे भी चीजें मिलेंगी जो आपको नहीं आता है, तो बीच में वीडियो स्किप नहीं करना है। नेक्स्ट टाइप, अभी आपको बहुत छोटा छोटा लग रहा होगा, लेकिन अभी इसमें बहुत कुछ नया मिलेगा। अगला टाइप वो है मेरे साथियों, जब शेषफल आता है, मतलब भाग तो जाती है पूरा पूरा, लेकिन रिमाइंडर बचता है। जैसे 11 का भाग करिए 56 में, तो कितनी बार जाएगा। एक और जानकारी, इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी, इसका भी मतलब वही होता है। इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसका भी मतलब यही होता है, ठीक है। इसके अनु, इसको अनुपात के रूप में बोलते हैं, इसको भाग का चिन्ह लगा के लिखा गया है और ये भाग दिया जा रहा है लॉन्ग डिवीजन मेथड, ठीक है। तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, ग्यारह पचे पचपन ना, सबट्रैक्ट किया तो वन आ गया, ठीक है। ये वो भाग है जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है लेकिन फिर भी शेषफल बचता है। आप इसे लिख सकते हैं दूसरे टाइप के प्रकार में, आगे लिख लो, जब एक बार संख्या में भाग चला जाए, पूर्णतः भाग चला, मतलब पूर्णतः नहीं लिखोगे, भाग चला जाए लेकिन फिर भी शेषफल बचे, ठीक है। जैसे 14 का भाग आपको करना है 74 में, चलो बताओ फटाफट बताओ इसमें कितना शेषफल आएगा। सी नंबर में बताओ अगर इसमें ऐसे भाग किया। डी नंबर बताओ अगर 80 में भाग किया उन्नीस से। अभी अभी मैं बता चुका हूं कि इन सब का मतलब यही है, सभी कर लेंगे ना, बहुत आसान है। थर्ड टाइप अभी आपको इजी बताऊंगा क्योंकि आपका इसमें दिल लगना चाहिए, थोड़ा थोड़ा प्यार होना चाहिए ना इससे, नहीं तो ऐसे मजा नहीं आएगी। तीसरा टाइप देखिए, इसमें पूरा पूरा भाग जाएगा क्या? हाँ, इसमें जीरो शेषफल आएगा, लेकिन भाग एक बार नहीं, एक से अधिक बार जाएगा पूरा पूरा, ठीक है। चलिए लिखते हैं, कोई डाउट किसी को तो बता देना मुझे, टेंशन मत लेना, ठीक है। सब मस्त चल रहा ना एकदम? ओके चल भाई, एट टू जा सिक्सटीन, वन, ये घटाने पर आया, ऊपर से सिक्स उतार लिया, फिर एट टू जा सिक्सटीन, जीरो आया शेषफल, भाग पूरा पूरा चला गया ना। इस तरह से अगर 612 में 18 का भाग करेंगे तब भी ऐसे होगा, समझते चलना। 18 का भाग इकसठ में पड़ना है, कितना बार जाएगा? तीन बार जाएगा, पहले अठारह तिहाई चौवन। देखो ये नंबर ऊपर भी लिख सकते हैं, यहां भी लिख सकते हैं, यहां जगह कम है इसलिए ऊपर लिखा है, यहां पर ऊपर जगह भी थी, बगल में थी इसलिए बगल लिखा था। इसको घटाओगे एक में से तो चार घटेगा नहीं, इधर से उधार जाएगा, ग्यारह में से चार गया सात। वैसे भी आप जानते हो 54 में सेवन ऐड करते हैं सिक्सटी वन होता है, है ना। ऊपर से टू उतार लीजिए और अठारह चौक बहत्तर होता है, सबको पता है।
यानी एटीन फोर जा सेवेंटी टू। किसी को कोई डाउट्स? नो डाउट ना? आगे बढ़े, चलो। इस तरीके के और भी आप लिख लीजिए। जैसे अगर मैं देता हूं, आप इधर समझिए, नाइन से टू एट एट को भाग करके मुझे बताओ। चलो टू एट एट को भाग करो नाइन से, कितना भागफल आएगा बताओ, कोएफिशिएंट कितना आएगा जल्दी करके बताओ। सभी कर लोगे ना पक्का, एकदम ईमानदारी से? अगर आप इसे YouTube पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो आप नोट्स बनाएं और उसे हमें सेंड करें, ठीक है। चलिए, स्पेशली मैं ही चेक करता हूं जो बच्चे सब्सक्रिप्शन लिए हैं। और अगर इसे YouTube पे डेमो के रूप में देख रहे हैं तो फिर कमेंट करें, क्योंकि डेमो कुछ वीडियो मिल जाता है आप लोगों को। अगला, अगर सिक्स से भाग करना है फाइव थ्री फोर को, इसको करके मुझे आपको भागफल बताना है, ठीक है, बताना। साथ ही मेरे, अब हम देखने चल रहे हैं चौथे प्रकार का भाग। पहला प्रकार आपने देखा जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है और एक ही बार में जीरो शेषफल आ जाता है। दूसरा प्रकार आपने देखा जिसमें भाग तो चला जाता है लेकिन शेषफल बच जाता है। तीसरा प्रकार आपने देखा जिसमें एक से अधिक बार भाग जाता है लेकिन फिर भी शेषफल नहीं आता है। चौथा प्रकार आप देखेंगे जिसमें दो बार भी भाग जाएगा फिर भी शेषफल आएगा। हम्म, बहुत ही छोटी छोटी मैं बातें इसलिए बता रहा हूं कि जिससे आपको अच्छे से mathematics आने लगे। इसमें जैसे 12 का भाग 745 में, 745 में भाग करना है 12 से, ये आपका चौथे प्रकार के भाग में है। मुझे आप में से कोई भी इसका शेषफल बताएगा क्या? एक अच्छी बात है, ये कैलकुलेटर में नहीं होगा उतना आसानी से। चलो मैं बताता हूं, डोंट वरी। आओ देखो, चलो भाई आ जाओ, देखो देखो, ट्वेल्व का भाग करना है किसमें, सेवन फोर फाइव में। ओके, कितनी बार जाएगा देखो, बारह छंग बहत्तर, छह बार जाएगा, घटाओगे कितना आएगा दो, पक्का। ऊपर से पांच उतार लो, अब बारह दूना चौबीस, सब्ट्रैक्ट करोगे वन आएगा, यानी भागफल भी आ गया और शेषफल भी आ गया। किसी को कोई डाउट नहीं। आ, इस तरीके का अगर 16 से 8 7 9 में भाग करो, चल भैया इसको करके मुझे आप लोग भागफल बता सकते हो। देखो आसान है, आसान है, बहुत आसान है। देखो कैसे बता रहा हूं, समझो।
सिस्टम मुझे लग रहा है कुछ लैग कर रहा था थोड़ा बहुत। आइए देखते हैं। एटीन नहीं, सिक्सटीन, सोलह का भाग सतासी में करना है। पहाड़ा आपको नहीं आता तो आप मुझसे संपर्क करना, पहाड़ा की मैं ट्रिक बता दूंगा, ठीक है। पहाड़ा जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना याद हो जाता है। तो सोलह पंचे अस्सी ना, गुणा करके देख लो, पाँच छंग तीस, हाफिल तीन, पाँच एकम पाँच तीन आठ, इसमें से घटाओगे सात आएगा, सेवन, ठीक है। ऊपर से क्या करोगे आप, यहाँ पे नाइन उतार लो, नाइन उतार लोगे आप कितनी बार जाएगा, गुणा कर लो, सिंपल सा बात है। सोलह पंचे अस्सी तो जाएगा नहीं, अब सोलह चौका चौसठ, घटाओगे इसमें से तो पाँच आएगा, इसमें से घटेगा तो एक आएगा, यानी यहां पर क्या हुआ, पंद्रह शेषफल आ गया। क्यों, कोई डाउट्स किसी को नहीं? लिख लो जल्दी से। ये आपका हो गया चौथे प्रकार का भाग। इसमें कुछ होमवर्क ले लो, जैसे तेरह का चार सौ चार में भाग करना और फिर मुझे बताना, ठीक है, डन। और आगे अगला एक और ले लो, पंद्रह का नौ सौ छियालीस में करना, ठीक है। पंद्रह का भाग करना नौ चार छह में। चलो जल्दी लिखो इसे फटाफट। ये हो गया आपका चार प्रकार के भाग। अभी बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है, जाना नहीं कहीं, बने रहना हमारे साथ। अगला पांचवा प्रकार देखिएगा, जब कोई संख्या लास्ट में बच जाए और उसमें भाग ना जाए, ऐसी अवस्था में क्या करते हैं, ध्यान दीजिएगा। इसमें लास्ट में कोई नंबर बचेगा लेकिन उसके आगे फिर भाग नहीं जाएगा और फिर ऊपर कोई संख्या बची भी नहीं रह जाएगी। देखिए तरीका बताता हूं, ये एक नया टाइप है साथी मेरे। सबसे पहले आप ऐसे लिखोगे, ये फाइव टू फाइव है, ठीक है। इसमें तो आपका टेबल जाएगा सेवनटीन का कितनी बार, सेवनटीन थ्री जाना, यानी सत्रह तिया इक्यावन, तीन बार जाएगा। तो इसको आप घटाएंगे तो कितना आएगा, वन आएगा। क्यों, फिफ्टी टू से फिफ्टी वन सब्ट्रैक्ट करोगे वन आएगा। ऊपर क्या बच रहा है, फाइव। अब देखो सबसे पहले सिंपल सा बात यह है कि ये वन आ बचा, वन में इसका भाग जाएगा नहीं। अब ऊपर फाइव बचा, मैंने फाइव लिख लिया, लेकिन इसको उतारने के बाद भी इतना बड़ा नहीं हुआ कि इसमें भाग जाए, क्योंकि सेवनटीन और बड़ा है ना। तो अब क्या करेंगे, पहले तो ये नियम होता है कि शेषफल जो आया है उसमें अगर भाग नहीं जा रहा है, ऊपर कोई नंबर बचा है तो उसको नीचे उतार लेते हैं। लेकिन अगर फिर भी नहीं भाग जाता है तो भाग ले ही जाते हैं, ऐसा नहीं हो सकता है प्रॉमिस करके तोड़ दो, समझ रहे हो ना। उतारने का मतलब प्रॉमिस हो गया, आपको भाग ले जाना जाए या ना जाए। तो क्या करेंगे, जबरदस्ती तो करेंगे नहीं, जीरो बार हमेशा भाग जाता है, समझ रहे हो ना, जीरो सबका साथी है। तो वन बार ले जाएंगे ज्यादा हो जाएगा, जीरो बार जाएगा, तो यहाँ पे जीरो आएगा, इसको घटाओगे फिर से पंद्रह आ जाएगा, वो अलग बात है, लेकिन हमारे पास कहने का सबूत रहेगा हाँ मैंने कोशिश किया था। अगर तुम यहीं छोड़ देते ना, इसका मतलब ये भाग गलत हो जाता।
कैसे? देखो मैं प्रूव करके दिखा देता हूँ। एक्चुअली ये जो भाग का बेसिक सूत्र होता है, आप समझ लीजिए, इसको फार्मूला मान लीजिए, भाज्य यानी dividend equal divisor into quotient, भाजक गुणे भागफल। इंग्लिश मुझे बहुत अच्छे से नहीं आता, लेकिन फिर भी आपको सिखाने लायक आता है। अगर हम इस भाग को ट्राई करें रख के, भाज्य क्या है आप बताओ कमेंट करके फट से। डिविडेंड क्या है 525, डिवाइजर कितना है 17, क्वेश्चन 30 प्लस रिमाइंडर 15। इनको अगर आप देखो मगर प्यार से तो सत्रह तिया इक्यावन, अगर गलत हो जाएगा तो बता देना बिल्कुल। इनका गुणा करोगे 510 आएगा, 15 जोड़ दो तो भैया 510 15 कितना हो जाएगा, 525 हो जाएगा ना, यानी दोनों पक्ष बराबर हो जाएगा। इसका मतलब यह भाग सही है। लेकिन एक मिनट के लिए आप सोचिए, अगर इसको हम वहीं छोड़ दिए होते तीन बार भाग ले जाके, फिर यहाँ पंद्रह शेषफल बच गया था। इसको पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं वो बात बता देता हूँ, जल्दी करिए, तुरंत स्क्रीनशॉट लीजिए। हो गया? चलो मैं वो बात बताता हूँ जो आपको बताना चाहता हूँ। ये तो सही भाग है, हो गया, इसको लिख लो। मैं ये कह रहा था कि जैसे यहाँ पर वन बचा था ना भैया, वन बचा था, फिर फाइव मैंने उतार लिया था, ये पंद्रह ऐसे, अब इसमें सत्रह का भाग जा ही नहीं रहा था, यहीं छोड़ देते तो ये गलत था। ये गलत क्यों था? ये गलत इसलिए था कि अगर इस पर हम तीन रखते तो सत्रह तिया इक्यावन हो जाता, तीस तो रखते नहीं क्योंकि ऊपर तीन गया था। इक्यावन में पंद्रह आप जोड़ते तो कितना होता जानते हो? इक्यावन दस इकसठ पाँच छाछठ, यानी इधर पाँच सौ पच्चीस आता, इधर केवल छाछठ आता, दोनों पक्ष बराबर नहीं आते, मतलब ये भाग के इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग गलत था। समझ गए ना? चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। इस तरीके से आप भाग करिए फोर नाइन वन में बारह से, बारह का भाग करिए फोर नाइन वन, फट से करके मुझे बताइए कितना भागफल आएगा। बहुत जल्दी, कोई भी भाग सही है या नहीं सही है, इसके लिए जो अभी तरीका मैं दिया था ना नीचे, ये उसको करके वेरीफाई कर सकते हैं। बहुत जल्दी जल्दी करिए, डिजिटल बोर्ड बहुत जल्दी आने वाला है, फिर ये क्लास आपकी उस पर अपडेट कर दी जाएंगी डिजिटली वाले में। हमारी कोशिश है दिनों दिन कि आपको बेहतर सुविधा मिल पाए। साथियों ट्वेल्व का टेबल सबको आता है, नहीं आता तो टेबल याद कर लीजिए, टेबल याद करना बहुत ही जरूरी है। बारह चौक अड़तालीस, चार बार जाएगा ना, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, फोर टाइम जाएगा, वन आएगा, सब्ट्रैक्ट करो। अब देखो ट्वेल्व का टेबल वन में जाएगा नहीं, जीरो बार भी नहीं ले जाओगे अभी, क्यों? क्योंकि हमारा एक जो सिस्टम कहता है भाग भाग करने का, वो ऊपर जो नंबर बगल में बचा है उसको उतार लो पहले, तब वन मतलब अंतिम प्रयास तब करोगे। यहाँ पे वन बचा था, इसको उतार लिया, लेकिन फिर भी भाग नहीं जा रहा है। तो मैंने अभी अभी बताया था, अगर ऊपर से आप कोई गिनती उतारे हैं तो आपको भाग ले जाना ही पड़ेगा। जैसे कहते हैं ना जिंदगी में, जब तक शादी नहीं की हो ठीक है, रह लो, अच्छा है, लेकिन शादी कर लिए तो तुमको निभाना ही पड़ेगा। मतलब हैरान आत्मा जो इसको देख रही, गरिया रही मुझे इसको बोल के, उनके लिए मतलब झेलना पड़ेगा, समझ रहे हो? तो वैसे क्या है, इनको उतार लेने का मतलब मान लो कि अब शादी कर ही लियो, तो इनको भाग अब ले ही जाना है। वन बार जो जाएगा ज्यादा हो जाएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व ज्यादा हो जाएगा नीचे, ज्यादा का मतलब ये ऐसा नहीं हो सकता कि बेटा बाप से बड़ा हो जाए, यही से हो जा रहा है, तो वन बार नहीं जाएगा, जीरो बार ले जाओगे आप। कितनी बार? जीरो बार। तो जीरो बार ले जाओगे, यहाँ जीरो आएगा, चाहे एक जीरो लिखो चाहे दो, लास्ट में फिर वही आएगा घट करके जितना वहां पे लिखा था, लेकिन ये हो जाएगा आंसर। समझ में आया? एक और लिखिए, फोर्टीन का नाइन नाइन थ्री से, नाइन नाइन थ्री में फोर्टीन से, बात वही हुई। इनको करके मुझे भागफल बताना, ठीक है? सेवन सेवन एट में नाइनटीन से। चलो फट से करो और फिर मुझे बताओ, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना मेरे साथियों। अगर आपने PVR study को चुना है ना, तो हमारी कोशिश है math में आपको मास्टर बनाने की। बस थोड़ी व्यस्तता है, इस वजह से क्लासें अपडेट नहीं हो पा रही थी पुरानी वाली, इस बात का मुझे दुख है, लेकिन मैं बहुत जल्दी उन्हें आपको नई शकल सूरत में दिखाऊंगा। वो और दिन थे जो आप देख रहे हैं वीडियो में, हमारी शकल ना होता है, संघर्ष के दिन के वीडियो है, उनको देख करके भी आपको मोटिवेशन मिलना चाहिए कम से कम, जो पुराने वीडियो देख रहे हैं पहले वाले, है ना। इनको कर लीजिएगा दोनों को। नेक्स्ट छठवां टाइप देखिए, छठवां टाइप देखिए। उसके पहले आपको बता दें, अगर आप किसी इंसान को सफल देख रहे हैं या किसी भी क्षेत्र में कुछ बड़ा देख रहे हैं, तो वो उसकी एक दिन की मेहनत नहीं है। पर्दे के पीछे उसने बहुत मेहनत किया, बहुत प्रैक्टिस किया, बहुत धूल फांका है, तब जा करके वो आपके सामने ऐसे आया है। लोगों को लगता है कि ये तो चमत्कार कर दिया, बस प्रभु ने इसको आशीर्वाद दे के भेजा था, ऐसा नहीं है। बंद कमरे में जो मेहनत होती है ना, वो नहीं दिखती है, दिखती है जब उसका परिणाम आता है। आइए छठवां टाइप देखिए। जब भाग तीन से ज्यादा स्टेप में जाए और शेषफल शून्य आ जाए। अब तक आपने देखा दो बार में गया भाग, तीन बार में गया, ऐसे कुछ देखा था, लेकिन शेषफल शून्य नहीं आ रहा था ना, अलग अलग प्रकार देखा। अब तीन स्टेप में जाएगा, जैसे six eight five three nine, six eight five nine three, इसमें किससे भाग करना है? सेवन से। हम आपको अलग अलग चीजें सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें शेषफल जीरो आ जाएगा इतना लंबा जाने के बाद भी। देखिए कैसे, सेवन का सबको टेबल आता है, सिक्सटी एट में टेबल काउंट करना है, अड़सठ में, तो सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री और सेवन टेन जा सेवेंटी, मतलब सेवनटीन नहीं बोल रहा हूं, सेवनटीन मतलब सत्रह, सेवेंटी मतलब सत्तर, तो सेवेंटी ज्यादा हो जाएगा, नाइन बार जाएगा ना, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री। हिंदी भाषा में बोले तो सात नवैया तिरसठ, नहीं तो ये कहें तो इंग्लिश बुक रहा मास्टर तो बड़ा अंग्रेज होएगा, नहीं ऐसी बात नहीं, हम उतना जाने जितना आप जाना थे बस। इसको घटाएंगे, इसमें से कितना आएगा? पांच। देखो लिखना भी नहीं आया, इसको पोलियो मार दिया वैसे ही, जाने दो। अब क्या होगा, सात का भाग इसमें जाएगा नहीं, ऊपर पड़ोसी है इनको भी ले लो इनके साथ में। अब कितनी बार जाएगा? सेवन एट जा सात आठ छप्पन ना, ज्यादा हो जाएगा तो सात बार जाएगा। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, घटा लो भैया, वैसे भी जानते हो तुम उनचास में छह जोड़ोगे पचपन आएगा, तो छह लिख दो, बाकी कुछ मत लिखो, ठीक है, आधा काले से लिख लो। चलो अब ऊपर कुछ बचा था? हाँ बचा तो था, कहाँ ये नौ बचा था ना, ए भैया देखा ना राजा, या पांच को मैंने यहाँ लिखा था और नौ बचा है, नौ को यहाँ ला के लिख लो इसके नीचे। ये कितनी बार जाएगा? नौ बार जाएगा ना, हाँ। अब ऊपर क्या बचा है? कुछ और बचा है ऊपर? तीन बचा है ना, तो सात नौ तिरसठ, फिर से नौ बार जाएगा। देखो इस तरीके से भाग ये गया तो तीन चार स्टेप में, लेकिन लास्ट में जीरो आ गया। यानी कोशिश तो इन्होंने बहुत किया उटक पटक की, लेकिन लास्ट में सब शांत ठंडा। लिख लीजिए, हम आपको सिखा रहे हैं भाग, अलग अलग प्रकार के अलग अलग स्टेप में भाग कैसे करते हैं वो सब हम आपको सिखाएंगे। आप इस क्लास को पूरा एंड तक देखना। अगर आप इसे यूट्यूब पर देख पा रहे हैं तो PVR study channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, क्योंकि डेमो के रूप में बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर भी दिखा दिए जाते हैं, इसमें से उसमें कोई बुराई नहीं है। फुल कोर्स कम समय में बेहतरीन तरीके से और हमारे कांटेक्ट में डायरेक्ट दिल के संपर्क में रह करके सीखना चाहते हैं तो PVR study एप्लीकेशन में सब्सक्रिप्शन लीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चलिए इसमें और ले लीजिए एक अठहत्तर पंचानवे अट्ठासी, अठहत्तर, पंचानबे, अट्ठासी। चल भैया भाग करो इनको, फट से करके मुझे भागफल बताओ। कर लोगे सभी? ईमानदारी से बताना। देखो यार कोशिश करना चाहिए बस, जिंदगी में क्या होगा ये नहीं पता है, ठीक है। क्या सोचें जिंदगी में क्या होगा, क्या सोचें जिंदगी में क्या होगा। सफल ना हुए तो क्या हुआ, तजुर्बा तो नया होगा, ऐसे तो कुछ है ना। चलो ट्राई करो। आइए देखिए, बारह का भाग इसमें जाएगा, इसको मिटा यार, कितनी बार जाएगा, छह बार जाएगा, बारह छंग बहत्तर, क्यों सही, इसमें से घटाओगे कितना आएगा, छह। अब देखना, समझते जाना आगे फटाफट। आ, सात बार जाता तो सात दूना चौदह, सात एक कम सात एक आठ, चौरासी हो जाता, ज़्यादा हो जाता। अब ऊपर से नाइन उतार लो, कितनी बार जाएगा, सिक्सटी नाइन में ट्वेल्व का टेबल कितनी बार जाएगा, ट्वेल्व यानी बारह पंचे साठ, बारह छंग बहत्तर, पांच बार जाएगा ना। करके देखो भाई, पांचे बार जाएगा तो बारह पंचे साठ, घटाओगे नौ आएगा। ऊपर देखो और कुछ बचा है, सेवेंटी एट तक हो गया, ये नाइन यहाँ पर उतार लिया था, अब ये फाइव यहाँ उतार लो, कितनी बार जाएगा अब, कितनी बार जाएगा हो, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे ज्यादा हो जाएगा, सेवन टाइम जाएगा, बारह सत्ते चौरासी है ना। ये पंद्रह, पंद्रह में से चार गया कितना आएगा, अरे पंद्रह का करोगे वैसे सीधा तो घट रहा है, वन वन ग्यारह। हाँ देखो समझते चलो भैया, नौ यहां पर उतारा था, बचा हुआ पांच यहां पे उतारा था। अरे चाचा अबे तो ये निरहु घेरहु बैठे हैं दूजने, इनको भी उतारना पड़ेगा। काहे काहे ट्वेल्व का भाग अब इसमें नहीं जाएगा क्योंकि छोटा हो गया और बड़ा हो गया, तो ऊपर से सपोर्ट लेंगे यहाँ से। अब चला जाएगा ना, बारह दहम्मा एक सौ बीस ज़्यादा हो जाएगा, ट्वेल्व टेन जा वन ट्वेंटी ज़्यादा हो जाएगा, तो नाइन बार जाएगा, वन जीरो एट, एक सौ अट्ठारह है तो दस आएगा। क्यों, सही जा रहा है ना?
बारह नवैया एक सौ आठ, नौ दूना अठारह, हाँ फिर एक, नौ एक कम नौ एक दस। अभी देखो एक आठ तो यहाँ पे उतार लिया था ऊपर, फिर एक आठ अभी बचा था, इसको भी लिख लो, तो फिर नौ बार जाएगा, बस हो गया आंसर। नीचे लिख दो एक सौ आठ। समझ में आ रहा सभी को ना, कोई डाउट नहीं। भागफल कितना आया? Sixty five thousand seven hundred ninety nine, यानी पैंसठ हजार सात सौ निन्यानवे। चलो जल्दी लिखो। अगला नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट टाइप चलें और भी इसमें कुछ और क्वेश्चन आप लिख लीजिए। उनतालीस उन्यासी चौहत्तर, उनतालीस उन्यासी चौहत्तर, इनको आप छह से भाग करके मुझे भागफल बताओगे, जल्दी करो। एक और भी लिख लीजिए आप लोग, फट से लिखो। अठहत्तर पचास सोलह, इनको भी भाग करो फटाफट और मुझे भागफल बताओ। चलो बहुत जल्दी फास्ट। उम्मीद है कि आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं और देख भी पा रहे हैं और समझ भी पा रहे हैं। कुछ लोग तो नहीं समझ पा रहे होंगे क्योंकि अच्छी किताबें और अच्छे लोग बहुत देर में समझ में आते हैं, कभी-कभी देर भी हो जाती है समझने में, है ना। चलिए तो मेहनत करिएगा, कोशिश करिएगा, अगर कुछ अच्छा मिलता लाइफ में उसे समझने की। सतवां टाइप देखिए, इस तरीके से बस देखते जाइए, बहुत कुछ दिखाएंगे आपको। चल भैया सतवां देखो, सतवां टाइप में कहाँ है? सतवां टाइप कहाँ का हो? दशमलव वाली भाग। ये है दशमलव वाली भाग, चाहे तो लिख लो डेसिमल वाली भाग। जैसे दो का भाग करना है अगर, किसमें? ग्यारह में, कितना आएगा कंप्लीट। इसमें एक कंडीशन है कि आपको शेषफल बचाना ही नहीं है, शेषफल बचेगा तो, लेकिन आपको बचने नहीं देना है। सतवां, आप चाहे तो हेडिंग लिख लीजिए ऊपर, दशमलव वाली भाग। कितना बार जाएगा पहले? पांच बार जाएगा ना, दो पंचे दस, घटाने पर एक आया, लेकिन हमें शेषफल नहीं बचाना है, शेषफल खत्म कर देना है। तो क्या करेंगे, ले जाओ ले जाओ आगे देखो, ट्राई करके देखो। ऊपर दशमलव बढ़ा के यहाँ जीरो उतार लेंगे और फिर पांच बार जाएगा दस, इस तरह से जीरो शेषफल आ गया। ऐसे अगर हम आपको और भी दें तो कर लोगे ना सभी, हजम हो जाएगा ना। चलो चार से भाग करो इक्कीस में, ऐसे करते हैं इसको, इक्कीस में डिवाइड बाई चार। चलो भैया ऐसे लिखते हैं, ऐसे बस। चार पंचे बीस, घटाओगे एक आएगा, ऊपर दशमलव बढ़ाओ यहाँ जीरो, चार दूना आठ। कर लो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। घटाओगे दो आएगा, जीरो उतार लो, चार पंचे बीस, बस हो गया, डन। इस तरह से एक और लिखिए। किसी को कोई डाउट, कोई तकलीफ, कोई कंफ्यूजन तो बता दो भैया। कंफ्यूजन नहीं, कंफ्यूजन बोलते हैं वो, वो थोड़ा थोड़ा लुड़बुड़ा जाता है कभी कभी। चलो आ, एक और ट्वेल्व का फिफ्टी फोर में, अब इसको आप लोग करके मुझे बताना, क्योंकि अब मेरा मन नहीं इसके आगे कि मैं इसको करूं, और जिस चीज़ का मन ना हो उसे करना नहीं चाहिए। लिखिए फाइव थ्री चार सौ उनतालीस, इनको भी कर लेना आप लोग। तिरपन तिरालीस चौरानबे, इनको सबको करना है आपको, ठीक है, डन। ये था सातवां प्रकार का भाग, जल्दी करें। अब हम आप दिखाएंगे आठवां प्रकार की भाग, एट नंबर टाइप। चलिए आठवां नंबर के लिए रेडी। स्क्रीनशॉट ले लिया करिए या वीडियो को पुश करके लिखा करिए। कोई प्रकार की तकलीफ है तो नंबर ऊपर दिया गया उस पर मैसेज करिए। जो बच्चे सब्सक्रिप्शन लिए हैं उनको स्पेशली एक नंबर दिया होगा नाइन फोर से, उस पर वो मैसेज करेंगे तो उनको फास्ट रिप्लाई मिलेगा, ठीक है। आठवां टाइप, अगर आप इसे यूट्यूब या डेमो के रूप में देख पा रहे हैं, यूट्यूब या फेसबुक कहीं भी, तो PVR study app download करके आप कंप्लीट कोर्स अच्छे से ढंग से पढ़ सकते हैं। ये एप्लीकेशन का नाम है PVR study, okay भैया। ये है बड़ी बड़ी भाग। बड़ी बड़ी भाग मतलब ऐसा जिसका कोई अंत ना हो, बड़का बड़का भाग। आ, बड़का बड़का मतलब समझ रहे हो? इसके बारे में मैं बहुत विस्तार से बाद में बताऊंगा, पहले आप देख तो लो एक आध शकल सूरत इनकी कैसे है। इधर से शुरू करेंगे जिससे खत्म हो जाए उधर तक। जैसे सत्रह का भाग करना है 105 में, तो इनका ना आदि है ना अंत है, ये खुद है अनंत है। तो पहले कितनी बार जाएगा, सत्रह छक्का एक सौ दो, घटा लो भैया तीन आएगा। ऊपर दशमलव बढ़ाओ, सिलसिला शुरू, यहाँ पे जीरो उतारा, सत्रह एकम सत्रह, घटाओ इसमें से तेरह आएगा। कोई डाउट होगा तो बताया जाना। एक बार दशमलव बढ़ाया, बार बार जीरो उतार सकते हो। सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, घटाओगे ग्यारह आएगा। क्यों? एक बार दशमलव बढ़ा के रजिस्टर कराए हो, ज़ीरो उतार लो बार बार। सत्रह छक्का एक सौ दो हाँ? कितना आया? आठ आया। अब कोई डाउट इसमें, कोई तकलीफ़? नहीं ना। चलो, अब क्या करेंगे? फिर से ज़ीरो उतार लो, दशमलव बढ़ाया ऑलरेडी तो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, सात बार तो जाएगा नहीं, पाँच बार भी नहीं जाएगा, चार बार जाएगा। पाँच बार काहे नहीं जाएगा? क्योंकि एट्टी फाइव हो जाएगा। तो चार बार जाएगा, दस में से आठ गया दो, इसमें से उधार गया सात सात में से छह गया एक, ठीक है? फिर ज़ीरो उतार लो, फिर सात बार जाएगा, घटाने पर एक आएगा, है ना? अब क्या करेंगे भैया? ए बाबू, अब क्या करेंगे हो? अब हम एक ज़ीरो उतार लेंगे, फिर वो भाग नहीं जाएगा। अब गजब मुसीबत आई। एक ज़ीरो उतारा, फिर वो नहीं जा रहा है, फिर एक ज़ीरो और उतारेंगे, लेकिन यहाँ पर लिमिट पार हो रही है। अब एक बार दशमलव बढ़ाया तो बाप का बैनामा नहीं हो गया। आप बार बार ज़ीरो उतार सकते हो, लेकिन एक का ठीक, ये नहीं चाचा विधायक है, हम चाहे जितना उतारेंगे, ऐसा नहीं, एक ही उतारेंगे। लेकिन अगर हमने दो ज़ीरो लिया है एक साथ में, तो हम एक ज़ीरो इसको भी देंगे। जैसे आपने देखा नहीं है, आजकल हमारे देश में सबसे अच्छा एग्जाम्पल है भ्रष्टाचार का, घूसखोरी वाला। अगर छोटा सा चपरासी लेवल का भी कोई बंदा घूस ले रहा है ना, तो ऊपर साहब को भी खिलाता है, ऐसे अकेले नहीं खाता है। हम्म जैसे समझो कि ये लिया तो अकेले नहीं खाएगा, इसको भी देगा, तभी हजम होने वाला है। बात बराबर? चलो समझ रहे हो ना, छोटी बात समझ लीजिए। जैसे अगर गाँव में कॉलोनी आई है, ग्राम प्रधान खा रहे हैं, सड़क का पैसा आया खा रहे हैं, तो बीडीओ को भी खिलाते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, ऐसे कुछ होता है ना, उसके ऊपर डीएम, सब चलता है। चलो मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूं इसमें, गरियाना मत। चलो कितनी बार जाएगा आप यहाँ समझ गए, ज़ीरो बढ़ाया, यहाँ भी ज़ीरो उतार लिया, ये काम खत्म हो गया। अब इसमें सौ में कितनी बार जाएगा? छह बार तो जाएगा नहीं, पांचवें बार जाएगा। नीचे दिख रहा है ना, तो सत्रह पचे पचासी, घटाओगे पंद्रह आएगा ना मेरे भाई। अब पंद्रह कहाँ लिखोगे बाबुआ? अब पंद्रह यहाँ लिख लो, यहाँ लिखो पंद्रह, पंद्रह यहाँ लिखो, समझते चलना, यहाँ के बाद भाग यहाँ आ गई, ट्रांसफर हो गई। अब पंद्रह आया, पंद्रह में तो भाग जाएगा नहीं, फिर क्या करेंगे? ज़ीरो उतार लो। सत्रह का भाग डेढ़ सौ में कितनी बार जाएगा? सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन, आठ बार जाएगा, आठ फतेह छप्पन, आठ इक्कम आठ पाँच तेरह, घटाओ चौदह आएगा, हाँ ठीक है। फिर अब चौदह में तो भाग सत्रह का जाएगा नहीं, फिर ज़ीरो उतार लो। अब कहोगे कब तक जाएगा? जब तक तुम्हारी इच्छा हो तब तक करो ना। ये वही भाग है, जब तक मतलब अंतिम इच्छा तक करो, ये कटने वाली है नहीं, मुझे नहीं पता कब कटेगी। ऐसे तुम ले जाते रहो, तुम भी करोगे, आने वाली पीढ़ियाँ तुम्हारे लड़के बच्चे करेंगे, लड़के बच्चों के बच्चे भी करेंगे, तो तुम क्या बन जाओगे पता है? आ, क्या होता है यार, पापा के ऊपर जो होते हैं मतलब बाबा, यानी आपके क्या हो जाएँगे, नाती पनाती छनाती सब हो जाएँगे, और वो सब भाग करेंगे, यही यही भाग करेंगे, यही वाली कहेंगे हमारे आजा छोड़ के गए थे, खत्म नहीं होने वाली है। तो इन्हें क्या बोलते हैं, ये रिपीट भी नहीं हो रहा कुछ इसमें, इंग्लिश भाषा में इनको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिक्वायरिंग या नॉन रिपीटिंग, ठीक है, अनवसानी, अनावर्ती, अफांत दशमलव प्रसार, इनके ये सारे एडवांस नाम है जो आपके काम का है। चलिए एक आध बार और कर लेते हैं, थोड़ी और इच्छा पूरी कर लें। तो सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस घटाओ कितना आएगा, चार, फिर ज़ीरो उतार लो, फिर चालीस आ गया, देखो सौ के ऊपर गया था फिर छोटा आ गया, फिर सत्रह तिया सत्रह दूना जाएगा, चौंतीस घटाओगे फिर छह आ गया, फिर साठ बन गया, फिर ले जाओ, इसे जाता रहेगा। अब इसको छोड़ दो, बहुत हो गया। आप लोगों का सवाल होगा फिर गुरुजी अगर कहीं ऐसे आ गया करने को तो क्या करेंगे, अगर कहीं ऐसे आ गया, कहीं आंसर पूछा गया है ना, तो ये 6.17 आया है ना, इसके बाद 6 है ना, सार्थक अंक और कोटिमान में पढ़ा होगा वन सेवन, आप मैक्सिमम तीन अंक तक लिखा जाता है तो इसको सिक्स इतने छोड़ देंगे बस। यहाँ पे एक थोड़ा और काम की चीज बता दें, अगर कहीं आपको कंफर्म आंसर लिखना है, सिर्फ एक ही अंक में लिखना है, मान लो जैसे 6.1 6.2 ऐसे ही बताना है, उससे ज्यादा नहीं बताना है, तो आप इसको 6.2 लिखोगे। काहे को, देखो समझो, हमें जिस अंक तक लिखना है, अगर एक ही अंक तक लिखना था तो इसके बाद वाली गिनती देखते हैं। इसके बाद की जो गिनती है अगर वो जीरो से चार तक है, जीरो से चार तक है, तो हम उस गिनती को वैसे सेम टू सेम लिख लेते हैं, उसमें कुछ बढ़ाते नहीं है। जैसे इसको मैंने 6.1 को 6.2 कर दिया, अगर ये सात नहीं होता तीन होता तो इसको हम 6.1 ही लिखते। लेकिन अगर ये पांच से लेकर के नौ तक है, पांच से नौ तक है, तो इसकी जो गिनती है, जैसे वन था ना ये, इसके बाद में जो है अगर वो पांच से नौ के बीच का है तो इसमें एक बढ़ा देते हैं, जैसे इसमें बढ़ा दिया, ठीक। इसको ऐसे समझ लो आप कि अगर ये ऐसे होता वन थ्री और ये सिक्स, तो इसको हम फाइनल में लिखते तो सिक्स पॉइंट वन ही लिखते, टू नहीं करते। क्यों? क्योंकि वन के बाद का जो गिनती वो तीन है, तीन जो है जीरो से लेकर चार के बीच में आ रहा है। ये काम की बात थी, ठीक है। लिख लो भाई, लिख लो, लिख लो, आगे बढ़े, जल्दी करो, हो गया डन।
चलिए, नो प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन नहीं किसी को। चलो भैया आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए लाइफ में अगर कोई समस्या है तो उसे जरूर शेयर करो किसी ना किसी से। कभी कभी हम ना उसका समाधान होने के बावजूद भी नहीं शेयर करते किसी से, हल नहीं हो पाता, झेलते रहते हैं। एक ताज़ा एग्जाम्पल बताएं, जो टेक्निकल चीज़ें होती हैं आपकी क्लास रिकॉर्ड करने में, ओबीएस स्टूडियो से रिकॉर्ड होता है प्रायः, अगर आप जुड़े हैं कहीं इससे तो आपको पता होगा। जब मैंने मैकबुक लिया नया तो उसमें विंडो में तो हो जाता था, इसमें बड़ा झोला होता था यार, ये इतना महंगा लेने के बाद भी लैग करता था और सिस्टम सेटिंग नहीं हो पाती थी। मैं सोचता किससे पूछूं, तो हमारे दोस्त ही हैं सब, बातचीत होती थी ऐसे, लेकिन कभी मैं सोचा नहीं कि उनसे पूछ लूँ। अभी फ़ोन किया एक दिन, उसकी कुछ प्रॉब्लम थी उसी से संबंधित, तो मैंने कहा अरे यार ये तो मेरी भी प्रॉब्लम थी। कह रहा अरे तो फिर तो आपकी प्रॉब्लम क्या है, हमारी कुछ अलग थी उसकी कुछ अलग थी, मतलब मैं उसकी प्रॉब्लम का समाधान कर दिया वो मेरी, दोनों की बात बराबर। लेकिन वही मैं अगर कुछ दिन पहले अपनी समस्या शेयर किया होता तो हो गया होता और आपको क्लास और बेहतर अब तक मिल रही होती, लेकिन कहते हैं ना दबा के बैठे थे तो बैठे थे। तो शेयर करना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि आपकी वाली की लड़ाई हो गई है घर की बात तो उसको बता दो, नहीं, ये सब नहीं करना। क्योंकि जब किसी परिवार में निर्णय करने के लिए बाहर का कोई व्यक्ति आने लगे ना, तो परिवार फिर बहुत जल्दी बर्बाद हो जाता है, इसलिए ऐसी बातें नहीं बतानी चाहिए। चलिए अगला देखिए, सड़सठ छः सौ सत्तानबे, सड़सठ छः सौ सत्तानबे, इनमें भाग करना है। भाग करके मुझे भागफल बताना, चार पांच अंक में, सात अंक में, जितने में कर पाओ। हाँ अगला लिखो, एक सौ अठहत्तर सत्तानबे उनचास, सत्तानबे उनचास आठ सौ इकतालीस। इनको करना दशमलव के बाद सात अंक तक, सभी को सात अंक तक कर लेना। चार सौ साठ सात सौ बानवे, इनको सबको करना है, ठीक है। ये लॉन्ग डिवीजन है, बड़ी बड़ी भागे हैं जिनका कोई आदि अंत नहीं होता है। चलिए आगे बढ़े। तो ये हो गया साथी मेरे आठ प्रकार की भाग। अभी इसमें तीन चार प्रकार और भी देखना है। नौ नंबर में टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन देखेंगे अब, मतलब है यही सब चीजें समझाया भी हूं लेकिन उसको थोड़ा अलग तरीके से बताएंगे। नौ नंबर डालिए, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, क्या लिखेंगे? टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, ठीक है। चलो नौ नंबर लिखो, क्या मैंने बोला?
टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन समझना क्या करना है? नौ नंबर ना लिख दिया, ठीक है। इसमें क्या होता है, कुछ स्टेप बाद भागफल शून्य आ जाता है, ठीक है। चलिए टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, इसको मैं आपको थोड़ा सा अगर कहो तो विस्तार में बता दूं। वैसे भाग वाला ही कॉन्सेप्ट लेके चल रहे हैं तो जाने दीजिए, नहीं समझ ही लीजिए, ये भी इसी में काम का है। जैसे अगर मान लेते हैं कि हमें भाग करना है ऐसे 170 में 25 से, ठीक है, तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है या नहीं, इसकी पहचान क्या होती विशेष रूप से जानते हो? देखो जो हर है ना, एक चीज समझो पहले, इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। और इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसमें भी कोई बुराई नहीं है। इसका, इसका और इसका मतलब एक है, ठीक है। तो मेरे भाई यहाँ पे ये समझो कि इस 25 को हम क्या लिख सकते हैं, पता है आपको? इस 25 को हम लिख सकते हैं 100 मतलब 70 और 5 गुणा 5 लिख सकते हैं। यानी मोटा मोटा कहने का ये मतलब है कि जब हर यानी जो नीचे वाली संख्या है उसका क्या गुणनफल, गुणनफल तो कम सही रहेगा, उसका गुणनखंड फैक्टर, उसका फैक्टर या तो दो आए, सिर्फ और सिर्फ दो आए, या पांच आए, या दो और पांच दोनों आए, ठीक है। मतलब या तो दो आए या तो पांच आए या फिर दो और पांच दोनों आए, तब उसका दशमलव प्रसार शांत होता है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है,
अन्यथा नॉन टर्मिनेटिंग होता है, ठीक है।
तो इसमें क्या है, सिर्फ पांच आया है, तो ये क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है। यानी जब हम इसमें 25 का भाग करेंगे तो पूरा पूरा कट जाएगा, जीरो शेषफल आएगा कुछ स्टेप के बाद। आइए देखिए कैसे, समझने की कोशिश करिएगा पूरा भरपूर। समझ गए ना मेरी बात? इसको कुछ और भी बातों से समझ लो, पहले समझ लो फिर भाग करेंगे बाद में। जैसे एक दूसरा मैंने दिया, ये मान लो इसको ए मान लेता हूं, एक बी ले लो। मान लो कि 135 में हमने भाग किया पचास, ये भी क्या है, टर्मिनेटिंग है। काहे को, काहे को आप इसको ऐसा कर सकते हो, पचास को हम लिख सकता हूं दस गुणा पाँच, हाँ, और इसे और ज़्यादा तोड़ें तो हम ऐसा लिख सकते हैं, दस को हम लिख सकते हैं दो गुणा पाँच, और ऑलरेडी एक पाँच है, यानी ये दो और पाँच के रूप में आ रहा है, बाकी कोई और संख्या नहीं आ रही ना बीच में। तो ये क्या है, दशमलव प्रसार इसका टर्मिनेटिंग है ना। हम्म,
कोई डाउट?
नो डाउट। इस तरीके से साथी मेरे और भी चीजें कर लोगे आप लोग। जैसे मान लो अठारह सौ सत्तावन नीचे एक हजार दे दिया, ये भी क्या है, टर्मिनेटिंग है, क्योंकि इसको हम कैसा लिख सकता हूँ, अठारह सौ सत्तावन बटा इसको दस गुणा दस गुणा दस लिख सकता हूँ, और दस को दो गुणे पाँच लिख सकते हो। इस तरीके से इसके सारे फैक्टर दो और पाँच के रूप में आ जाएंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही ना? तो ये सभी क्या हो जाएंगे, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, यानी शांत दशमलव प्रसार। ठीक है, कोई समस्या नहीं किसी को, नहीं ना? चलो, तो अब इसको भाग अगर आप करोगे ना तो ये सारे भाग चले जाएंगे पूरा पूरा, शेषफल जीरो आएगा। करके देख लो चाहे, चलो करके दिखाता हूँ, आओ चलो लो समझो। चलो पच्चीस का भाग करो, पच्चीस का भाग करो, इसमें एक सौ सत्तर में करो एक बार देखो, करो। पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, घटाओगे बीस आएगा ना। देखो भाई इसमें अब आप क्या करोगे, आप ऊपर दशमलव बढ़ाओ, यहाँ पे जीरो उतारो, पच्चीस अट्ठे दो सौ। इस तरह से आपका पूरा पूरा ये कंप्लीट चला गया, जीरो आ गया शेषफल। इसके पहले आपने देखा था दशमलव बढ़ाने के बाद भी कोनो मतलब नहीं निकला ना। तो ये क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है। इस तरीके से जैसे आप कोई भी और देख लीजिए, मान लीजिए कि हमने कहा कि भैया चलो पांच का भाग करना है, हाँ कुछ भी नंबर हो, जैसे मान लो एक सौ अट्ठावन तीन दो, ये भी पूरा पूरा चला जाएगा। क्यों? क्योंकि जिससे भाग कर रहे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ पांच है। इसको हम ऐसा लिख सकता हूं one five eight three two upon five, चूंकि नीचे जो डेनोमिनेटर है वो सिर्फ और सिर्फ फाइव है, और अगर सिर्फ फाइव है या सिर्फ टू है या टू और फाइव में से दोनों है तो उसका पूरा पूरा भाग चला जाता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन कहलाता है। ठीक है, चलो भाग कर लो। इसमें ऊपर लिख देता हूं पाँच तिहाई पंद्रह, घटाओगे जीरो शेषफल, ऊपर से आठ उतारो, पाँच एक कम पाँच, घटाओगे तीन आएगा, ऊपर से दो उतारो, पाँच छंग तीस, घटाओगे दो आएगा। हाँ देखो यहाँ पर मैंने ऊपर से आठ उतारा था, यहाँ पर मैंने क्या उतारा था आठ के बाद, देखो भाई यहाँ पे तीन उतारना था, ठीक है, तो यहाँ पे तीन आता, उसमें क्या बुराई है। अभी दो उतारना है, अब पाँच छंग तीस, घटाओगे दो आएगा ना, ऊपर दशमलव बढ़ा लो मेरे भाई, यहाँ पे जीरो उतार लो, पाँच चौक बीस, देखो फाइनल में जीरो ही मिलेगा आपको शेषफल। ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी को, लिखो जल्दी, डन।
आगे बढ़े, चलिए। इस तरीके से आप और भी विभिन्न प्रकार के भाग कर सकते हैं। हाँ, पाँच चौक बीस, इतना ही था ना, लिख लो जल्दी से भैया, चलो फास्ट करो, आगे बढ़े, कोई डाउट नहीं, कोई परेशानी, कोई तकलीफ नहीं ना, ठीक है। अब क्या करना है, अब क्या करना है, खत्म हो गया। इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, आप लोग कर लेंगे अगर चाहें तो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे 200 का भाग 337 में करना है। कुल मिलाकर के ये कहने का है कि नीचे जो नंबर है उसका अगर फैक्टर करने पर, उसका अगर फैक्टर करने पर जो गुणनखंड है वो दो के रूप में आए या पांच के रूप में आए या सिर्फ दो और पांच दोनों के रूप में आए, तब वो टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है। दशमलव बढ़ाने पर पूरा पूरा भाग चला जाएगा, फिर जीरो से फल आ जाएगा, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, हिंदी में बोलते हैं अनावसानी अनावर्ती, ऐसे कुछ। हिंदी कम कंफर्म है, इंग्लिश कंफर्म है, ठीक है। इसके अलावा साथियों होता है नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल रिपीटिंग, यानी नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग या रिक्वायरिंग, टाइप नंबर टेन में है, टाइप नंबर टेन लिख लो, non terminating, non terminating and recurring, recurring decimal expansion, okay, यानी दशमलव प्रसार। इसमें एक का नंबर बार बार रिपीट होता है। जैसे देखो one upon three, so we can write as one ratio three, okay. साथ ही मेरे इसको ऐसे भी आप कर सकते हो, ऊपर पहले जीरो बार भाग जाएगा, यहाँ पर घटाओगे वन आएगा, दशमलव बढ़ाओ जीरो उतारो, थ्री बार जाएगा घटाओगे वन आएगा, एक बार दशमलव बढ़ाया फिर जीरो उतार लो, फिर थ्री बार ऐसे देखोगे फिर जीरो उतार लो, फिर थ्री बार ऐसे देखो, इसमें कोई राव रंग नहीं आने वाला, ये बार बार ऐसे जाता रहेगा, इसका कभी आदि अंत नहीं है। तो फाइनल में इसको क्या बोलते हैं, 0.33 के ऊपर बार, ऐसे एक लाइन खींच देते हैं, इसका मतलब है कि ये आदि अनंत तक गया है। लिख लो जल्दी, इसे ऊपर ऐसे भी लिख लो, एक लाइन लिख लो ये बस, यहाँ पर अनंत, जहां पे कोई अंत ना हो, ठीक है। कोई डाउट्स किसी को? नो डाउट। चल भैया आगे नेक्स्ट।
अगला इसमें लिखिए, नहीं देख पाए थे, नहीं लिखे थे तो वीडियो पीछे करके देख लीजिएगा। अगला जैसे तीन का भाग एक में करें, हो गया, अब बीस में तीन का भाग। बीस में तीन का भाग करके मुझे बताओ सभी। चलो गेट फास्ट। हम्म? इंग्लिश में ऐसे बोलेंगे? सी नंबर पाँच बटा नौ। चल भैया ये बताओ, ये कौन मुसीबत है? नौ का भाग पाँच में करना है। इसको ऐसे भी कर लोगे आप, नौ का भाग जाएगा कितनी बार? ज़ीरो बार पहले जाएगा, ज़ीरो घटाओ पाँच आया, दशमलव बढ़ाओ ज़ीरो उतारो, नौ नौ इक्यासी, नौ पचे पैंतालीस ना, घटाओगे पाँच आएगा, ज़ीरो उतारो, नौ पचे पैंतालीस, फिर घटाओगे फिर पाँच आएगा, फिर ऐसे ऐसे जाएगा, ये कटने वाला नहीं है। अब ये पाँचे पाँच जाएगा बार बार, चाहे जितनी बार ले जाओ तुम, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हो इसे zero point five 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 dot dot dot, ऐसे आनंद का चिन्ह बना दो, नीचे लिख दो जीरो पॉइंट फाइव के ऊपर बार ऐसे, मतलब ये बार बार रिपीट है। समझ में आया? कोई डाउट नहीं? नहीं ना? चलो अगला इसी टाइप का और भी आप कर लो भैया, तेईस में तैंतीस का भाग कर लो, तेईस में तैंतीस का कर लो। और बोर नहीं होना, मजा नहीं आ रही का? हाँ अभी अक्षरा का वीडियो थोड़ी देख रहे हो कि कुछ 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 हो रहा है, कुछ कुछ तो होगा नहीं। खेसारी का देखते हो तब वो कुछ कुछ होता है, अब वहीं कपिल शर्मा का कॉमेडी देखोगे तब भी होगा, अब हमको देख के किसी का होगा, है ना। चलिए तो थोड़ा थोड़ा होता रहे आपको, हमारी कोशिश ये है जिससे आप जागते रहो, सोना नहीं है। चलो बस खत्म हो गया, खत्म हो गया। जग रहे हो सभी ना? एक बार बताओ भाई कमेंट करके, मैं देख रहा हूं, सबको देख रहा हूं, सबको देख रहा हूं, जो मुंह धुल के बैठा है, जो वैसे बैठा है बुरी हालत में, उसको भी देख रहा हूं। चलो इनको भी ऐसे आप कर लीजिएगा, सेवन नाइन वाला भी कर लेना भैया, सेवन में नाइन का भाग करना है चाचा, ये ऐसे करना है। चलो ये था दस नंबर का भाग, मतलब टाइप नंबर दस। एक लास्ट टाइप है मेरे भैया, मेरे बाबू, आप इतना देर जब देखा ही लिए हो तो काहे को फिर। चलो लास्ट टाइप है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिक्वायरिंग। हम्म इसमें था नॉन टर्मिनेटिंग एंड रिक्वायरिंग, इसमें रिपीट हो रहा था बार बार। इसमें ना एकदम हट्ठी टाइप का, जिद्दी टाइप का, अरे वही जो लॉन्ग भाग अभी देखे थे बिल्कुल वही ये भी है, लेकिन एक बार और करवा दिया हूं बस।
Non terminating and non recurring, recurring या रिपीटिंग मतलब एक है। जैसे अगर आप देखो under root two, under root तीन, इनके मान जो है ना वैसे होते हैं। या आप एक और ले लो, दो बटा ग्यारह, दो बटा ग्यारह ले लो, चलो दो बटा ग्यारह, ये भी क्या है, इसी का एग्जाम्पल है। जैसे अगर ग्यारह का भाग करना है दो में, जीरो बार ले जाओ पहले जीरो, दशमलव बढ़ाओ, वन बार जाएगा, घटा लो नौ आएगा, जीरो उतार लो, ग्यारह अठे अठासी, घटाओगे दो आएगा, जीरो उतार लो, ग्यारह कम ग्यारह, घटाओगे नौ आया, जीरो उतार लो, ग्यारह अठे अठासी। ए चचा सुना ना, अब यही बार बार जाएगा, one eight one eight one eight one eight one eight, मतलब दिमाग का दही बन जाएगा एकदम, कभी कटने वाला नहीं है। तो क्या करोगे, मतलब यार ये कुछ टाइप क्या था, नॉन रिक्वायरिंग ना, क्यों ये इसका एग्जाम्पल सही नहीं है, ये इसमें का एग्जाम्पल है ये नहीं है, नहीं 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 नहीं, ये इसका एग्जाम्पल नहीं, ये तो रिकरिंग वाला हो गया ना, फिर ये रिकरिंग हो रहा है, बार बार रिपीट होगा। सॉरी, कुछ इसमें बुरा नहीं हुआ, इसको करने का कोई नुकसान नहीं है, लेकिन ये इसका एग्जाम्पल सही नहीं बैठ रहा है क्योंकि ये बार बार रिकरिंग हो रहा है, रिपीट हो रहा है इसमें, क्यों? लेकिन एक चीज और है, ये इसके अंतर्गत भी आ सकता है क्योंकि एक ही सेम नंबर रिकरिंग नहीं हो रहा है, अलग अलग बदल रहा है ना। फिर भी सही सही एकदम सटीक जो इस पे बैठता है वो ये है under root two, under root two और अंडर रूट तीन, इनके मान कुछ ऐसा ही होते हैं। जैसे ले लो जीरो पॉइंट तिहत्तर बीस पचास अस्सी, लेकिन इसको आप ऐसे नहीं पढ़ना, पचास अस्सी पचहत्तर, लेकिन ये ऐसे पढ़ा नहीं जाएगा, ठीक है, इसको ऐसे नहीं पढ़ते दशमलव के बाद, ऐसे पढ़ते हैं one point seven three two zero five zero eight zero seven five dot dot dot. यहाँ पे देखो कुछ रिपीट नहीं, सब अलग अलग ना, ऐसे ही। ये कैसे निकलता है, भाग विधि से, जिनको वर्गमूल नहीं आता है, आप आगे देखना मैं वर्गमूल सिखाऊंगा भाग विधि वाला, तो उसमें सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। क्या भाग विधि से वर्गमूल, हाँ इस तरीके से इसको भी कर लो अगर आप अंडर रूट तीन वाला, तो इसमें भी ऐसे कुछ आएगा। यार ये तीन का मान तो मैं लिखा हूं भाई, सॉरी, बस हो गया। अंडर रूट दो वाला देखो क्या आएगा, ऐसे कुछ आएगा ना, ऐसे कुछ आएगा। ये सभी क्या है, ये थे भाग के दस ग्यारह बारह प्रकार। अगला इसमें कुछ पॉइंट है, जैसे कि दशमलव का भाग और जोड़ घटाना और गुणा, ये सब डेसिमल वाले में होगा, जिसमें दशमलव से दशमलव वाली संख्या में भाग होगा। वहीं वेरिएबल एक्स और वाई का भाग जो है ये सब अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन वाले चैप्टर में होगा। लेकिन इस वीडियो में आपको मैंने भाग करना बिल्कुल सिखा दिया शुरू से अंत तक। इस तरीके से जो बड़ी बड़ी भाग होती हैं उनको भी ऐसे ही करते हैं। सारा कंसेप्ट बता दिया हूँ, बाकी इस पर और भी बहुत सारे क्वेश्चन हो सकते हैं जिन्हें आप खुद से करेंगे। किसी को कोई डाउट है, कोई तकलीफ है, कोई दुख दर्द तो मुझे बताओ। टॉपिक है पैटर्न। यहाँ से मान सकते हैं कि रीजनिंग की भी शुरुआत यहीं से होती है। क्या रीजनिंग की शुरुआत? पैटर्न में हम लोग पढ़ेंगे साथियों कि पैटर्न होता क्या है। हम्म पैटर्न आपने कहीं सुना होगा आज तक कि नहीं? पैटर्न कई तरह के होते हैं, नंबर पैटर्न, इमेज का पैटर्न, या बात करें तो कोई वस्तु का पैटर्न, और वो भी बहुत तरीके के होते हैं। जैसे मैं कुछ तरीके से स्टार्ट करता हूँ। आपके स्क्रीन पर आपको कुछ चीज़ें दिखेंगी, इन्हें थोड़ा सा समझना, बाकी चीज़ें तो मैं बताऊंगा। चलिए क्या कह रहा है इसमें, कह रहा है कि बिन्नी एंड गिन्नी, ये नाम है दोनों, are going home. On the way they saw some people making the payment, sorry payment नहीं है यार, क्या लिखा है, पेमेंट, ये कोई और चीज़ है, सुनना पहले। देखो भैया, पहले तो ये समझो कि मैं जो लिखा है हिंदी में इंग्लिश में, इसे मैं सब कुछ हिंदी में बताऊंगा तो आपका मन में ये शिकायत नहीं रहना चाहिए कि तो इंग्लिश में पढ़ा रहे हैं। मैं सब हिंदी में बोल रहा हूँ, इसमें आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको समझना है बातों को बस, ठीक है, लिखना नहीं है, हिंदी इंग्लिश से कोई मतलब नहीं है, समझ लेना। कह रहा है कि दो लड़के थे या लड़की जो भी है, बिन्नी गिन्नी, वो घर जा रहे थे, उन्होंने रास्ते में देखा कि कुछ लोग पेमेंट बना रहे हैं।
The tile used were of
Different colour and design, this is what they saw. Pavement मतलब क्या होता है आप बताओ मुझे। एक नक्शा की तरह कुछ दिख रहा है ना आपको, टाइल से बनाया जा रहा है, इसमें ये भी लिखा है। तो फिलहाल हमें उस वर्ड से कोई मतलब भी नहीं है अभी, मुझे उसकी हिंदी नहीं पता, आप लोग बताना क्या होता है। फिर आगे मैं दिखा रहा हूँ अभी इसके, इसमें क्वेश्चन का जवाब देना है, कहानी को पढ़ के आपको क्वेश्चन का जवाब देना है। आगे देखिए क्या कर रहे थे लोग, पेमेंट बना रहे थे। This is what they saw, उन्होंने क्या देखा ये बताओ, क्या था वो? पैटर्न की बात हो रही है, मत बात मतलब मत भूलना कि पैटर्न की बात हो रही है, ठीक है। तो देखो एक पैटर्न बना है इसमें, अगर आप ध्यान दो,
नहीं बना।
अभी थोड़ा कम समझ में आएगा, अभी आगे जब पकड़ पकड़ के दिखाऊंगा चीज़ों को समझ में आएगा। इस फिगर में भी एक पैटर्न बना है, इसमें देखिए, on reaching home they saw their mother sari hanging on a rope, it also had a nice design with different colour. घर पर आए, उन्होंने देखा कि मम्मी की साड़ी जो है छत पर टंगी है, वो भी एक अलग डिजाइन में है। इसमें देख रहे हो, एक तरफ जहाँ देखो एक लड़की रेड कलर की लगभग पहनी है सामने, उसकी तरफ देखो तो ऐसे लाइनिंग लाइनिंग तीन चार दिख रही ना, दिख रही ना, उधर साइड में एक, और उसमें जो फूल पत्तियां बनी है देखो कैसे कैसे बनी है। कुछ पैटर्न समझ में आ रहा है, एक ऐसे है, फिर एक ऐसे है, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे, पैटर्न है। अभी नहीं समझ में आया होगा, थोड़ा रुकना, सब आएगा, लेकिन हमारे साथ बने रहो तब। हम्म? इसमें देखो जो डिजाइन दिख रही है, इसमें एक पैटर्न बन रहा है कि नहीं प्लेइंग पार्क में, जो आपको दिख रहा है लोहे का। इसमें अगर आप एक चीज़ देखो तो ऐसे है, ये ऐसे बना है ना भैया, ऐसे बना है, फिर इधर साइड में भी ऐसे बना है, और ये रेगुलर बना है एक ही शेप पे ऐसे, पता बना है कि नहीं, नीचे भी ऐसे बना है, ऐसे बना है। तो कोई भी जो डिजाइन बने रेगुलर बने, एक सिस्टम से बने और वो बनता ही जाए, उसी में रिपीट हो, वो पैटर्न कहलाता है। जैसे पैटर्न का सबसे सस्ता एग्जांपल देख लो पहले, फिर मैं और महंगा महंगा दिखाऊंगा, पहले सस्ता और आसान। देखिए पैटर्न का सबसे अच्छा एग्जांपल इस सीढ़ी है जो आपको दिख रही है। इसमें क्या है ना भैया, इसमें अगर आप देखो तो जो डंडे लगे ना बीच में, वो बराबर बराबर दूरी पर है। जैसे अगर हम छत पे चढ़ने वाली लकड़ी की सीढ़ी को देखें तो इसमें जो ये डंडे बीच में लगे हैं, ये अगर पाँच सेंटीमीटर पर है ये दोनों, तो ये भी पाँच पर ही होता है। ऐसा सीढ़ी कहीं नहीं देखोगे कि एक डंडा यहाँ लगा, इतना बीच में है ही नहीं, इसका मतलब वो ख़राब है, ठीक है। नहीं बीच में चढ़ने वाला निपट जाएगा, यहाँ पे उसका पैर ही नहीं फट इतना लंबा जाएगा कि वो यहाँ से पैर उठा के ऊपर रखे। बात समझ रहे हो कि नहीं मेरा, समझ रहे हो ना भैया? तो ये क्या है, ये भी एक पैटर्न ही है, क्योंकि ये सीढ़ी के जो डंडे लगे हैं वो बराबर बराबर दूरी पर ही लगे होते हैं। मतलब समझ में आया, ये क्या है, पैटर्न आप सीख रहे हो, पैटर्न है सीख रहे हो आप। अभी आगे चलने तो बहुत कुछ सीखोगे। आइए अब आपको थोड़ा कठिन पैटर्न दिखाते हैं, बहुत आसान था जिसे मैं महंगा सस्ता बताया था अभी। तो हम ये देख रहे थे, ये भी क्या एक पैटर्न है। कह रहा है in the evening they were playing in a park, they saw iron grill on the boundary wall. Iron grill में भी क्या एक पैटर्न बना है, क्योंकि अगर आप ध्यान दो तो इनके बीच का जो ये वाला स्पेस है दोनों ग्रिल के बीच में सभी में, वो बराबर बराबर दूरी पे एक ही आकार का सब में है, पता है ना, वो भी क्या एक पैटर्न है। आगे देखते चलो, अभी कहानी क्या है देखते चलो, ये चीज़ें आपको समझना है, यही क्या है पैटर्न है, ठीक है भैया।
इसमें देखो we see many such pattern around on the clothes during. Bholu has cotton part of shawl the Binny's mother. Look at the picture and help Binny in the matching which piece of the same pattern. कहने की ये मतलब है जैसे कोई चीज़ टूट गया और टेढ़ा मेढ़ा टूटा है, जैसे देखो एक जहाँ चूहा काटा है, ये आपको रेड दिख रहा है, उधर साइड में चार टुकड़े हैं, तो क्या आप बता सकते हो इस पे कौन सा फिट बैठेगा? चारों तो नहीं बैठेगा ना। हम्म, उसमें देख के इस पे ला के एक एडजस्ट करो। ये क्या एक पैटर्न है। पैटर्न के बारे में थोड़ा आसान भाषा में समझ लीजिए, इसमें आपको कम समझ में आ रहा होगा, जिससे आपको समझ में आए। गिनती में नंबर पैटर्न बता दें तो ज़्यादा मज़ा आ जाएगी, एक बार फिर आगे बताएंगे। हाँ देखो भैया एक पैटर्न देखो, पहले रीजनिंग पढ़ रहे हो जान लो बेसिक एकदम। जैसे देखो मैंने चार लिखा, ये भी एक पैटर्न है। आप कहोगे इनमें कौन पैटर्न है? इनमें पैटर्न ये है कि चार में दो जोड़ने पर छः आ रहा है, इसमें दो जोड़ने पर आठ आ रहा है, इसमें दो जोड़ने पर दस आ रहा है। तो ये क्या एक पैटर्न है, समझ रहे हो? हम्म? जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, ये भी एक पैटर्न है। क्यों? क्योंकि देखो ये माइनस पाँच करने पर आ रहा है, ये माइनस पाँच करने पर आ रहा है, ये माइनस पाँच करने पर आ रहा है। ये क्या एक पैटर्न है, क्योंकि इनके बीच के जो सिस्टम हो रहे हैं एक बराबर बराबर हो रहे हैं। तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ अगर ऐसे बराबर होंगे तब पैटर्न बनेगा। पैटर्न बनने का एक और भी तरीका हो सकता है, बहुत सारे तरीके हैं, समझना। जो सारी चीज़ें आप सीख जाओगे तो आपको फिर कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि पैटर्न कैसे कैसे हो सकता है, समझ रहे हो ना। किताब वाला भी अभी दिखा रहा हूँ, पहले चीज़ों को क्लियर करना सीखिए कि कैसे कैसे हो सकती हैं सिचुएशन में, ठीक है। आइए देखिए अब आगे समझिए, आगे क्या है मेरे भाई, समझो। पैटर्न में अगर हम बात करें जैसे 85, 95, हाँ ठीक, ninety three, one zero three, one one three, समझना। ये क्या है, प्लस टेन है, ये क्या है, माइनस टू है, ये क्या है, प्लस टेन है, ये क्या है, माइनस, एक मिनट रुको, हाँ सही है, तो ये माइनस टू होना चाहिए तब पैटर्न बनेगा, माइनस टू है। देखो ये भी एक पैटर्न है, क्यों? क्योंकि दस जुड़ रहा है फिर दो घट रहा है, फिर दस जुड़ रहा है फिर दो घट रहा है। आप कहोगे फिर पैटर्न कौन सा नहीं है, जब तुम सब पैटर्न नहीं बता रहे हो तो आखिर एक ऐसा एग्जाम्पल दिखाओ जो पैटर्न नहीं हो। देखो जैसे ये देखना, इसमें देखो, इसमें भैया ये तीन जुड़ा ना, इसमें बढ़ा कितना, दस जुड़ा, इसमें एक घटा, इसमें आठ बढ़ा, इसमें कोई पैटर्न नहीं है। क्यों? देखो तीन आठ एक आठ सब अलग अलग जा रहा है, उल्टा पुल्टा, समझ रहे हो? देखो तीन जुड़ रहा है, दस जुड़ रहा है, एक घट रहा है, आठ बढ़ रहा है, कोई पैटर्न नहीं है। इसमें एक पैटर्न है, दस जुड़ रहा है, दो घट रहा है, दस जुड़ रहा है, दो घट रहा है, मतलब एक सिस्टम से एक निश्चित दूरी पर एक सिस्टमेटिक तरीके से होना चाहिए। अंतर आप समझ गए, ये क्या है, पैटर्न है। ठीक है, समझ में आया ना? तो आगे बढ़े, पैटर्न समझ गए ना बेसिक। सिर्फ कक्षा दो में हो आप तो दो में इससे ज़्यादा उम्मीद मत करना कि और हाई फाई समझाऊंगा मैं, हाई स्कूल या वो इंटर लेवल वाला, नहीं, ये दो क्लास का मैथ है। आगे क्लास में जाओगे तो और ज़्यादा लेवल बढ़ाया जाएगा। ठीक है, अब देखिए कुछ एग्जाम्पल में स्क्रीन पर आपको कुछ पिक्चर दिख रहे हैं, इनको देखिए मगर प्यार से और इसमें कुछ समझिए। क्या समझना है? अ, पढ़ो क्या लिखा है, मुझे अब मत देखो तभी ठीक है, स्क्रीन देखो केवल भैया। चलो, कह रहा है Madhav wants to make a pattern on gate using, can you guess which of these can be formed with this. मतलब Madhav wants to make pattern on a gate using उसकी ग्रिल, वहाँ पे लिखा गया है। इससे एक पैटर्न बनाना चाहता है वो। तो can you guess which of these can not be performed with this. तो इसमें से जो ये पैटर्न दिए गए हैं उसमें से कौन सा ऐसा है जो इसमें यूज नहीं हो सकता है पैटर्न बनाने में? बताओ कौन सी ऐसी जोड़ी है जो इसके पैटर्न क्रिएट करने में यूज नहीं हो सकती है? बताओ ना, नहीं बता पा रहे हो? देखो बहुत आसान है, अगर आप ध्यान से देखो इस फिगर में, अभी डिजिटल बोर्ड आ गया, अभी मैं इसके ऊपर ड्रा नहीं कर सकता हूँ जो दिख रहा है आपको, नहीं तो मैं पकड़ पकड़ के दिखाऊंगा इसे घुमा घुमा के लाइन की, हाँ यही है। इसमें देखो भैया दो तरह के आपको ग्रिल दिख रहे हैं, अगर आप स्क्रीन ध्यान से देखो तो दो तरह का दिख रहा है। एक में देखो घुमावदार कांटा टाइप का है जो पहला जहाँ शुरू होता है, देखो है कि नहीं है, जो पहला जहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये ग्रिल जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, उसमें एक में देखो घुमावदार है और एक में नहीं है। जैसे अगर हम बात करें जहाँ से ये ग्रिल शुरू हो रहा है आपको ऊपर, तो इसमें मेरे भाई ये ऐसे कुछ है, बोलो ऐसे कुछ है कि नहीं? ऊपर साइड में क्या है, ऐसे कुछ है, ऐसे कुछ है ना। लेकिन जो बीच में चारों तरफ से रखा गया, दूसरी लाइन में देखो, उसमें ये पतरका इसे कैंचा वाला नहीं है, नहीं है ना, तो वो इस पैटर्न में यूज नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो इससे रिलेटेड है ही नहीं। ठीक है, समझ में आया ना?
कोई डाउट बताओ, कोई कंफ्यूजन, कोई टेंशन, कोई लफड़ा तो बता दो मुझे। नहीं ना? नो डाउट। आगे बढ़ चले हम लोग। चलिए अगला कह रहा है कि भाई देखो मैसेज आ गया, digital board out for delivery हो चुका है, आपको नहीं दिख रहा होगा, digital board out for delivery हो चुका है। आज है इक्कीस नवंबर 2022 और मुझे उम्मीद है कि 25 तक ये इंस्टॉल कर देंगे आकर के। तो हम अब आपको डिजिटल बोर्ड पे पढ़ाएंगे, फिर इसके आगे के वीडियोज आपको बेहतरीन तरीके से उसमें मिलेंगे। अभी हो सकता है जब आप इस वीडियो को देख रहे हो, आगे वाला देख रहे हो, ना अपडेट हुआ हो, पुराना वाला वीडियो ही पड़ा होगा, तो टेंशन ना लेना यार, वीडियो कभी पुराना नहीं होता है। क्यों? क्योंकि मैं चीज़ें वही सिखा रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ टेक्नोलॉजी बदली है, इंसान मैं वही हूँ, आत्मा मेरे अंदर वही है, सिखाऊंगा मैं वही जो पहले सिखाता था, सिर्फ इसमें इस पर सिखा रहा हूँ, उसमें बोर्ड पे, बस बात तो वही हुई ना, चीज़ें वही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ थोड़ा अच्छा लगता है, अनुभव अच्छा होता है बस। अगला देखिए क्या कह रहा है, fill up the blank box to complete pattern. Okay, fill up the blank box to complete the pattern. Complete कर लोगे, भर लोगे इसको? देखो एक क्या है, रेड है, फिर बगल में येलो कलर है, फिर रेड है, फिर येलो है, फिर रेड है, फिर येलो है, है ना। उसी तरह से मेरे भाई अगर तीसरी लाइन आप देखो, दूसरी लाइन में देखो क्या है, त्रिभुज के आकार का एक येलो है, फिर एक ब्लू है ऐसे, जो बगल में दिख रहा है, चित्र नहीं दिख रहा है, नहीं समझ रहे हो? देखो देखो, समझो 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 मेरे भाई समझो। बस डिजिटल बोर्ड पे यही फायदा होगा कि मैं एक एक आपको पकड़ पकड़ के दिखा पाऊंगा। जैसे जो चरकोन्ना बना मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो ऐसे बना है, अगर ऐसे खाना बना है ऐसे, दूसरी लाइन की बात कर रहा हूँ, उसमें आधा वाला ये देखो क्या है, ये वाला आपका येलो रंग है, ये वाला क्या है, ग्रीन टाइप का ना, ये क्या है, ग्रीन है ना। तो वो तो पूरा कंप्लीट है पहली लाइन, दूसरी लाइन कंप्लीट है, तीसरी से आपको भरना है। तो तीसरी लाइन में पहले में क्या भरेगा, येलो कलर, फिर पिंक वाला या रेड जो भी आपको दिख रहा लग रहा हो, फिर अगले में येलो, ऐसे ऐसे होगा। हम्म? ओके, वैसे ही अगले में ही आप बना लोगे पैटर्न कि नहीं बना पाओगे? बना लोगे ना, जैसे ऊपर दोनों बने हैं वैसे नीचे के भी बन जाएंगे। नहीं समझ में आएगा मुझे बताना, इसका मैं अलग से एक आध वीडियो दे दूंगा आपको, समझने की बस कोशिश करो। आगे बढ़ें, कोई डाउट किसी को नहीं ना? जो भी बच्चे PVR study का कोर्स लिए हैं ये समझ लें कि उन्हीं की वजह से सब कुछ चल रहा है, उन्हीं की वजह से यूट्यूब पर भी क्लासें चल रही हैं। ये जितने भी गैजेट, जितने भी डिवाइस, यहाँ जो कुछ भी हम कर पा रहे हैं वही हमारी ताकत है, वही हमारी शक्ति है, वही हमारे सब कुछ है, नहीं तो हम कुछ भी नहीं है। हाँ, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है, तू जो कहे बस वही सही है, समझ रहे हो, वही हाल है। आइए अगले में पैटर्न देखिए।
देखिए इसमें इसमें क्या एक पैटर्न है। इसको तो छोड़ो, पहले मुझे एक बार देख लो, मैं भी एक पैटर्न हूँ। कैसे? मैं ऐसे खड़ा हूँ ना, फिर मैं ऐसे घूम गया, फिर मैं ऐसे घूम गया, और फिर मैं ऐसे घूम गया, समझना? ऐसे मतलब इधर को नहीं, इधर को, और फिर मैं ऐसे घूम गया। क्या हुआ? एक पैटर्न बनाना, एक पैटर्न बनाना। लेकिन अगर मैं ऐसे हूँ, फिर मैं ऐसे घूमा, फिर मैं ऐसे घूमा, फिर मैं ऐसे आ गया, फिर मैं ऐसे हो गया, फिर ऐसे हो गया, ये कोई पैटर्न नहीं है। समझ रहे हो? हम्म तो ज़िंदगी अगर आप एक पैटर्न पे चलोगे तो अच्छी चलती है, अगर ऐसे डगमग डगमग होती तो अच्छी नहीं होती। समझ रहे हो ना? बात समझ में आ रहा है? अब ये पान के पत्ते भी एक पैटर्न बना रहे हैं, इनसे कुछ सीख रहे हो आप? देखो इनमें क्या है, एक तरफ दिल के जैसे दिख रहा है ना, ये दिल वाले ही खाते हैं पान ना, तभी वैसे मैं नहीं खाता हूँ, ऐसा नहीं, फिर भी दिल है मेरे अंदर अच्छा सा। देखो ये पान का पत्ता मुझे बनाना आता है ऐसे, क्योंकि इसकी शक्ल किसी चीज़ से मिलती है। ए भाई गौर बेइज्जती ना करो यार, ऐसे नहीं बनता है, ये ऐसे बनता है ना। रुको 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 एक मिनट, ए या फिर भी जो भी बन गया बहुत अच्छा बन गया, मैं कभी कला नहीं बना पाया ज़िंदगी में। तो इसमें देखो एक का ये मुंडी नीचे को है पहला जहाँ शुरू है, फिर अगले को ऊपर को है, फिर नीचे को है, फिर ऊपर को है, फिर नीचे को है। बोलो है ना? तो क्या एक पैटर्न बनाना बनाना कह रहा है कि using one leaf we can make different pattern, see these five leafy pattern. इन्हें पत्ती पैटर्न बोलते हैं, लीफी पैटर्न। ठीक है मेरे भैया, ठीक है ना? हम्म कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं? देखिए सेकेंड लाइन देखिए पान की पत्तियों वाला, उसमें क्या पहले मुंडी नीचे को है, फिर इधर को हुई, फिर नीचे को हुई, और फिर इधर को हो गई, और फिर इधर को हो गई। क्या है, एक पैटर्न बन रहा है ना? मतलब एक पत्ती नीचे को, फिर एक इधर को, फिर एक नीचे को, फिर एक इधर को, फिर एक नीचे को, एक पैटर्न है। अगले में देखो तीसरी लाइन देखो, एक का मुंडी इधर को है, एक का नीचे को ऐसे तिरछा है, फिर इधर को, फिर इधर को, एक सिस्टम से है ना। अगर चौथी लाइन देखो उसमें दोनों का मुंडी इधर को है, फिर इधर को है, फिर इधर को है, इसे क्या बोलते हैं, पैटर्न बोलते हैं। समझ में आ रहा है ना? क्लास टू लेवल में हो आप, पैटर्न इसमें सीख लो, बस बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अभी आपका मैथ सीखने का लेवल बहुत छोटा है। साथियों सब कुछ सीख जाओगे, टेंशन मत लेना ज़िंदगी में यार कभी भी। एक बात और याद रखना, मुझे पता है आप जिस उम्र में हैं, जो दर्द है मेन इस उम्र का वो मुझे पता है। ये कक्षा दो के बच्चों को तो मैं बिल्कुल नहीं पढ़ा रहा हूँ। अगर दो के बच्चे पढ़ रहे हैं, किसी की गार्जियन ने कोर्स ज्वाइन किया है तो ठीक है, अच्छी बात है, मैं कुछ गलत नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन ये बड़े लोगों के लिए है स्पेशली, है ना।
तो देखिए एक क्या होता है इस समय, जो हमारे पास बहुत सारे बच्चों के मैसेज आते हैं, कॉल आते हैं, इतने हताश निराश होते हैं, लड़कों के लड़कियों के भी, ऐसा नहीं किसी के कम, दोनों के बराबर संख्या में, कि सर उसने मेरा दिल तोड़ दिया, अब मुझे पढ़ने में मन नहीं लग रहा, मैं क्या करूँ, मतलब किसी चीज़ में मन लग ही नहीं रहा है। तो भैया देखो मेरे पास अनुभव है इसका, मेरा भी टूटा है, बहुत बार टूटा है, लेकिन दिल नहीं टूटा है। वो तो कहने की बात है, लोग कहते हैं दिल टूट गया, दिल तो चौबीस घंटा काम करता है, कभी छुट्टी नहीं लेता है, वो टूट जाएगा ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। तो पहले तो ये समझो, साइंस के स्टूडेंट हो आप, मैथ के, कि दिल कभी टूटता नहीं है, वो हार्मोन्स एंड हमारी फीलिंग का कमाल है जो हमें लगता है कोई तोड़ दी। और तोड़ता कैसे है आप ऐसे समझो, जिसे आप परमिशन देते हो, है ना। मैं थोड़ी सी बात करूंगा आधा मिनट इसमें बीच में, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे लोगों की डाउट है, बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं, परेशान रहते हैं, क्लास अभी शुरुआत का है ये, तो इसलिए आपको पहले समझ जाएंगे तो आगे मन लगेगा आपका, ठीक है। आप रास्ते में जा रहे हो, हाँ रास्ते में जा रहे हो और कोई लड़की किसी लड़के के साथ बैठ के जा रही है, तो तुम्हारा दिल टूट जाएगा? नहीं टूटेगा ना। लेकिन अगर तुम्हारी वाली जा रही तो तब तो वहीं गड़बड़ हो जाएगा। ये लड़के के साथ भी हो सकता है भाई, किसी का लड़का किसी को लेके जा रहा है, मतलब फ्रेंड, तो उसमें भी गड़बड़ हुआ। तो कहने का मतलब ये कि आपने उसे परमिशन दिया है, इसलिए आपका उससे अटैचमेंट है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। लेकिन दूसरी बात और समझिए, ये तो भाई कहोगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो सिंपल सी बात है। दूसरा लॉजिक की बात समझिए, मतलब कि कभी कभी होता क्या है कि हम लोग बहुत ज़्यादा उम्मीदें पाल लेते हैं किसी से। अगर आप हाथी से उम्मीद करोगे पेड़ पे चढ़ेगा तो कभी नहीं चढ़ेगा, चढ़ेगा? हाथी पेड़ पे चढ़ ही नहीं सकता है। उसी तरह रिलेशनशिप में है, हम लोग कभी कभी ना किसी से बहुत ज़्यादा उम्मीद पाल लेते हैं तो पूरा नहीं होती है। उम्मीदें खुद से रखो, किसी और से नहीं कि हम जैसे कहेंगे वैसे करेगा, जो कहेंगे वही खाएगा। जैसे मूवी मूवी में हो जाता, गाने में, लाइफ में नहीं होता ऐसा। तू जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है रियल लाइफ में, समझ रहे हो ना। रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है कि तू जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है। अरे तेरे बिन तो सब कुछ है, पूरी दुनिया है, समझ रहे हो ना। तो ये बात समझो। दूसरी बात और, दूसरी बात और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, युवा बहुत परेशान है, हमें मैसेज फ़ोन करते हैं, इसी क्लास वाले ही होते हैं सर, कोर्स लेने के बाद भी नहीं पढ़ पाते हैं, इसलिए बोल रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनना, बस आधा मिनट बताऊंगा। मान लीजिए आप किसी ऐसे कमरे में बैठे हैं, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये, जो बिल्कुल बंद है, अंधेरा है एकदम, उसमें कुछ नहीं दिख रहा है, और आपको बिल्कुल आंख बंद करके उस कमरे में ले जाकर बैठाया गया है। आपको लग रहा है कि चारों तरफ सोफे लगे हुए हैं, बढ़िया टाइल लगी हुई है, महक रहा चारों तरफ से खुशबू आ रही और हम्म, खुशबू भी मान लो आ रही, चलो ठीक है मैं बोल ही दिया तो। और चारों तरफ गहने जेवरात, सोना चांदी, पैसा रुपया, और मतलब जो जो आप चाहते हो इस उम्र में सब कुछ है, चारों तरफ भरा पड़ा है। जो जो आपके दिल की इच्छा थी, आपके सपने थे, आपको लग रहा है कि इस कमरे में, बड़े से कमरे में सब कुछ है, अब मुझे लाइफ में कोई ज़रूरत नहीं है।
समझ रहे हो? लेकिन याद रखना कमरे में अभी अंधेरा है, आपको आंख बंद करके ही ले जाकर उसमें बैठाया गया है। आप अभी कोई चीज़ छू नहीं पा रहे हो, सिर्फ महसूस कर रहे हो ना, देख पा रहे हो, समझना। और अचानक लाइट जल जाती है, अचानक लाइट आ जाती है, देखते हो बगल में जो कमले रखे हैं उसमें सूखे फूल पड़े हैं, बिच्छू कोबरा अलमारी में बैठे हैं, हाँ? और मतलब ऐसे ऐसे खतरनाक प्राणी उसमें है कि अगर वो मौका मिल जाए तो आपको चट कर जाए कुछ देर में। अब ये बताओ सोच करके कि धोखा किसने दिया, इसमें धोखा कहाँ हुआ? आपने जो कल्पना कर रखा था वो गलत था या फिर जो लाइट जल गई ये गलत हुआ? बताओ, सोच के बताओ, और हमारे व्हाट्सएप पे भी मैसेज करके बताना, जो हमारा नाइन फोर वाला नंबर है पर्सनली स्पेशली, ठीक है? इस बात का जवाब, क्योंकि ऊपर जो नंबर है उस पर करोगे तो उसका रिप्लाई हमारे साथी लोग करेंगे, समझ नहीं पाएंगे क्या बोल रहे हैं, इस पर करना हम बताएंगे। हाँ? बताओ क्या धोखा कहाँ हुआ, गड़बड़ क्या था? जो आपने कल्पना कर रखा था वो कि जो लाइट जल गई? लाइट या आपकी इमेजिन इमेजिन यही होता रिलेशनशिप में। हम लोग किसी के साथ मिलते हैं, हाँ, टाइम स्पेंड करते हैं, ऐसा लगता है कि बस पूरी दुनिया मिल गई, पूरी जन्नत मिल गई, बस यही सब कुछ है और कुछ है नहीं। जब उसके बारे में बाद में पता चलता है तो वही कमरे वाली हाल होती है, लाइट जलती है जब। शुरू शुरू मिलते हैं तो हम लोग आंखें बंद करके मिलते हैं, आंखें खुली होती हैं लेकिन फिर भी दिखता नहीं उनसे कुछ कि अगला क्या है, कैसे है, क्या नहीं है। भाई कैसे मिल गए? सोशल मीडिया पे मिल गए, किसी के माध्यम से मिल गए, किसी के रिलेशनशिप के रिलेशनशिप से मिल गया, और क्या तुम साथ में पैदा तो नहीं हुए थे ना? यही इसकी सच्चाई है। हो सकता है कुछ लोगों को मेरी बात बुरी लगी हो दो चार मिनट के लिए, लेकिन माफ़ी चाहते हैं। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है युवाओं की, और वो काफ़ी संख्या में हमसे सजेशन लेना चाहते हैं। उनको लगता है कि बस ये हर चीज़ के बारे में एकदम एक्सपर्ट है। तो इस लाइफ से भी संबंधित थोड़ा बहुत मुझे अनुभव है, ऐसा बात नहीं है, क्योंकि हम भी हैं इंसान, दो हाथ पैर वाले, वही हार्मोन्स हमारे अंदर भी, वही आपके अंदर भी, तो होता है। ये अनुभव के बाद ही सारी नॉलेज उत्पन्न होती है, पहले नहीं होती है नए नए पर, समझ रहे हो ना? तो फिलहाल ये सिस्टम की बैटरी बहुत ज़्यादा लो हो गई है। पैटर्न का अगला टाइप देखिएगा साथियों, इसमें आपको मैं कई टाइप बता दूंगा जिससे आपका एकदम कंफ्यूजन ना रह जाए। जैसे आपको फिगर दिख रहा है ऊपर ना, उसमें एक रेड कलर का सर्कल दिख रहा है, एक येलो कलर का स्क्वायर दिख रहा है। इनका भी क्या है, अपना एक पैटर्न है। जैसे अगर एक सर्कल है, फिर एक ये स्क्वायर है, ठीक है, भले हमारा बहुत अच्छा नहीं बना लेकिन फिर भी ये क्या है, फिर एक सर्कल, फिर एक स्क्वायर, तो ये भी क्या है, एक प्रकार का पैटर्न है, ठीक है। लेकिन कोई भी पैटर्न एक दो बना लेने से नहीं होता है। जैसे देखो अभी मैं और आगे दिखाऊंगा आपको, फिर क्या है, एक सर्कल है, फिर एक क्या है, स्क्वायर है, ये एक पैटर्न है, circle square circle square circle square. लेकिन अगर एक सर्कल और इसके बाद में ऐसे हो जाता ये, फिर ये, हाँ दोनों में अंतर लग रहा है ना। आ, फिर मान लो ये हो जाता, फिर ये, और फिर मान लो कि कुछ नया ऐसे बन जाता, तो क्या ये कोई पैटर्न है? नहीं, ये कोई पैटर्न नहीं है, कोई समझ में आने वाली चीज़ नहीं है। हाँ, इतना लेकर के आगे पैटर्न बनाया जा सकता है। क्यों भाई? एक सर्कल, फिर एक आपका ये वर, आ, बात करें अगर इसे हम, क्या है ये, घन की तरह ना, अरे मतलब आयत की तरह, एक सर्कल, एक आयत, एक वर्ग, फिर दो सर्कल, फिर एक त्रिभुज, और फिर अगर ये सीरीज रिपीट करती है तो मान लो एक पैटर्न हो सकता है, मान नहीं लो हो जाता। लेकिन अगर केवल इतने की बात करें कोई पैटर्न है तो कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है इतने में, ये कोई पैटर्न नहीं है, ठीक है। लेकिन ये पैटर्न है, समझ में आया ना। प्रायः तीन या चार स्टेप में आप पैटर्न कह सकते हो कि वो पैटर्न है, उसको समझ सकते हो, ठीक है। अब अकेले अगर मैंने कहा कि भैया मैंने आई बना दिया, आई का पैटर्न है, तब क्या कहोगे हमें, बताओ। या फिर मान लो मैंने ऐसे बना दिया, क्या ये कोई पैटर्न है इतना? मतलब पैटर्न के लिए आपके पास कुछ होना चाहिए, ठीक है। इतने में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आया ना? आगे बढ़ें, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? तो इसको मिटा दें, इसको आप लोग नोट कर लीजिए, फिर आगे बात करते हैं, ठीक है। नोट करिए इसको, चलें आगे बढ़े। चलो, आवाज़ तो नहीं आ रही थी ना, ठीक है। अब देखो आ, एक ये हो गया, और कुछ तरह है क्या पैटर्न का? हाँ, एक देखिए ऊपर ऊपर को एरो बना है, तो एरो में क्या है? कुछ नहीं दिख रहा है ना, ऊपर ऊपर को एरो बना है, तो ये भी क्या एक टाइप है पैटर्न का। <clears throat> जैसे सब में एरो एरो ऊपर को बन गया, ये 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 क्या एक पैटर्न का टाइप है, <clears throat> ये भी क्या एक पैटर्न है, क्योंकि सब ऊपर को ही है। हुँ? साथ ही मेरे अगर तीसरी लाइन देखो आप, जो डाट डाट वाली है, उसमें देखो क्या है, तीसरा लाइन डाट डाट वाली में देखो क्या है, इसमें देखो एक पैटर्न टाइप का है कुछ ना, क्या है, पहले खाने में एक रेड बिंदी है, दूसरे में दो है, तीसरे में तीन है, चौथे में फिर एक है। हम्म यानी एक, फिर दो, फिर तीन, फिर एक। तो ये भी एक पैटर्न बनाया जा सकता है। आगे फिर कितना होगा, दो हो जाएगी, फिर तीन हो जाएगी, फिर एक हो जाएगी, फिर दो, फिर तीन, फिर एक, ऐसे ये भी पैटर्न हो सकता है, ठीक है। हाँ, अगला लाइन देखो, इसमें देखिए दो लाइन ऊपर को है, एक पिंक कलर की है है ना, और एक आपका ग्रीन कलर बोल सकते हैं या जो भी दिख रहा है ना आपको। अभी डिजिटल पैनल आ गया है, लग जाएगा कल परसों से उस पर चलेगा, तो मैं आपको अलग अलग कलर में भी दिखा पाऊंगा इसको, ठीक है। फिर नीचे को भी दो है, लेकिन ध्यान रहे पहले पिंक है फिर ग्रीन मान के चल रहे हैं उसको हम, फिर पिंक है फिर ग्रीन है, फिर पिंक है फिर ग्रीन है, और एक बार दोनों ऊपर को है फिर दोनों नीचे को है, फिर दोनों ऊपर को है फिर दोनों नीचे को है। ये क्या एक पैटर्न है, समझ में आया? अच्छा, अगर इसमें इसके आगे बचा हुआ जो खाना है उसको भरना है पैटर्न, तो कैसे रहेगा? एरो ऊपर को नीचे को? बता भैया, जो एरो डबल डबल एरो वाली कॉलम है ऊपर से देखो तो चौथा नंबर, उसमें आगे जो बचे हुए खाने उनको भरना है, किस तरह के पैटर्न होंगे बताओ, समझ रहे हो ना? वैसे अब हम बात करें ट्राइंगल वाला, जो ग्रीन कलर का ट्राइंगल दिख रहा है आपको नीचे से तीसरी लाइन में, नीचे फिर तीसरी लाइन देखो, उसमें एक ट्राइंगल है पहले ऐसे ग्रीन कलर का नीचे को, फिर ट्राइंगल के बाद क्या है, दो डॉट है, फिर ट्राइंगल है, हाँ ट्राइंगल फिर से है, फिर क्या है, दो डॉट है, ऐसे ऐसे है ना, है ना। वो भी क्या एक पैटर्न है, पहले एक ट्राइंगल है, फिर दो डॉट है, फिर ट्राइंगल है, फिर दो डॉट है, फिर अगले में अगर हमें पूरा करना हुआ तो फिर ट्राइंगल होगा, फिर दो डॉट, फिर ट्राइंगल। ये क्लास टू लेवल का मैथ है, ये मत सोचना इतना आसान का को बता रहे हो, क्योंकि यहीं से तो शुरू होता है ना भैया। हाँ चलो अगला में अगर देखो नीचे से सेकंड लाइन, तो इसमें जो बिस्किट जैसे बना है ना, उसमें अंतर है सब में। एक देखो पूरा पूरा डार्क कलर में है, दूसरे में देखो आधा डार्क है आधा हल्का कलर है, फिर डार्क कलर है फिर हल्का है। अगले में भरोगे तो क्या आएगा, डार्क या हल्का कलर वाला, मतलब आधा डार्क आधा हल्का है ना एक। तो बस उम्मीद है कि आप जब अगर सिस्टम समझ जाओगे तो फिर पूरा कर लोगे। और चूंकि अभी स्टार्टिंग है तो स्टार्टिंग में बड़ी तकलीफ होती है हर चीज़ में। हम्म आगे बढ़े, कोई कंफ्यूजन नहीं किसी को, नो डाउट, नो परेशानी। चलिए आगे बढ़ सकते हैं अब हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। Now you can also make pattern using different shape and show them to your friends. अब आप क्या कर सकते हो, बहुत तरह के पैटर्न बना के अपने फ्रेंड फ्रेंडी को दिखा सकते हो। और देखो इसमें एक अंडा अगर बात करें तो आधा कटा हुआ है, जो पहले इसे ऊपर से ढक्का है, फिर नीचे से है, फिर ऊपर से, फिर नीचे से। अगले में क्या होगा, लास्ट वाले में देखो ऐसे है, ऊपर को खुला है, अगले में क्या होगा, नीचे को खुला रहेगा, फिर ऊपर को खुला, फिर नीचे को खुला, ऐसे ऐसे बन जाएगा। बस क्लास टू लेवल में और बहुत ज़्यादा कुछ हाई फाई नहीं है। तो ये थी पूरा पैटर्न की कहानी, उम्मीद है आप सीख गए होंगे। किसी को इसमें कोई डाउट है तो मुझे बता दीजिए। अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आप PVR study ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, कम समय में पूरा अच्छे से सीखिए। और अगर आप इसे एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो भैया रेगुलर ईमानदारी से पढ़िए, नोट्स बनाइए, सिखाने की पूरी गारंटी लेते हैं हम, लेकिन तभी जब आप पढ़ोगे। जब आप पढ़ोगे ही नहीं तो कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। नोट्स ज़रूर बनाना है, लिखना एक तरफ से। <clears throat> नाइन फोर वाला नंबर मैंने आपको दिया है, आप लोग उस पर संपर्क करें हमसे डायरेक्ट। पॉइंट आपको दिख रहे हैं ना सारे इधर साइड में, दिख रहा ना भैया? और सब कुछ पहले से एकदम पारदर्शी तरीके से आपको दिखा दिया गया है। इसमें आप पढ़ेंगे नंबर पैटर्न, सबसे बड़ा जो हाईलाइटेड पॉइंट है पैटर्न पढ़ेंगे, और what comes next, shape, number counting, mirror halves, roll and slide and practice question. ये सब मैं हिंदी में पढ़ाऊंगा क्योंकि मुझे इंग्लिश खुद नहीं आती है। ये तो मैं लिखा हूँ मजबूरी में इंग्लिश, टेंशन नहीं लेने का क्योंकि हमारी जनता जो है ना वो सब हिंदी वाली है। चलो पहला क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ध्यान से देखना, देखना मगर प्यार से, और हाँ देखना ही मगर प्यार से मगर पूरा। यहाँ पे देखो मेरे भाई लिखा है तीन पाँच सात और नौ फिर ग्यारह। कह रहा मैं खाली जगह भरिए, मतलब इस पे आप जो है ना कुछ फिल करो, क्या होगा। सिंपल सा ये क्लास थर्ड ग्रेड की मैथ है, कक्षा तीन की मान लो, ठीक है, मान लो वही है। तो अब कक्षा तीन के बच्चे को और ज़्यादा क्या पढ़ाया जाए, मान के चलते हैं कि आपको मैथ नहीं आती, नहीं आती तो कोई बुराई नहीं, आप नहीं सीखते हो इसमें बुराई है, ठीक है। चलिए मेरे भाई यहाँ पे ध्यान समझो, तीन से बाद पाँच है ना, पाँच के बाद सात है। अगर आप देखो तो ये दो दो के जुड़ने के बाद आया है, बोलो आया कि नहीं। तीन के बाद ये पाँच आया कब, जब इसमें दो जुड़ा, फिर इसमें जब दो जुड़ा तो ये सात आया, बोलो हुआ ना। तो भैया जब इसमें दो जुड़ेगा तो क्या आएगा, हाँ सात के बाद जब दो जुड़ेगा तो क्या आएगा, यहाँ नौ आएगा ना, बोलो नौ आएगा ना। ये पैटर्न क्वेश्चन जो था थोड़ा गलत लिखा गया था, ये नौ यहाँ पे लिख भी दिया गया था, ये गलत था, ये नहीं रहना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है। तो ये नौ और ये फिर ग्यारह, बात समझ में आ गई ना आपको। तो ये पैटर्न समझ में आया, यहाँ पे नौ कैसे आया, इनमें सब में क्या है, दो दो का डिफरेंस है, दो दो प्लस होकर के नेक्स्ट नंबर आया है, इसे कहते हैं नंबर पैटर्न। याद रखिए रीजनिंग का शुरुआत यहीं से होता है, जो जाकर के आप ssc में, बैंक में और कोई भी Competitive एग्जाम में रीजनिंग पढ़ते हो ना, रीजनिंग का जन्म यहीं से होता है, समझ रहे हो, बीज यहीं से बोया जाता है रीजनिंग का। तो देखो चलो आगे बढ़े, ठीक है, <clears throat> ये हो जाएगा। अगले में क्या फिल करोगे जरा मुझे कमेंट करके बताओ फट से, और अगर आप इसे एप्लीकेशन में देख पा रहे हो ना तो फट से कॉपी में आंसर नोट करो। पहले क्या आएगा, देखो भाई ये 59 है ना, 59 से ये क्या हो गया, आ, कितना बढ़ा, अरे भैया कम हो गया बाबू चार, कितना? माइनस चार हो गया ना, चार माइनस हो गया ना, इसको अलग कलर में करो तो चार माइनस हो गया ये। अच्छा फिर ए में से चार माइनस करोगे तो क्या आएगा भाई? सिंपल सी बात है, में चार माइनस करोगे फिफ्टी वन आएगा। बोलो आएगा कि नहीं आएगा ना? यानी इसमें क्या भरेंगे? Fifty one. अगला क्या है? अगला क्या भैया? अगला है फोर्टी सेवन। कैसे? फिफ्टी वन से जब आप फोर सब्ट्रैक्ट करोगे, फोर सब्ट्रैक्ट करोगे तो यही आएगा, घटा के देख लो। अच्छा इसका नेक्स्ट नंबर क्या आएगा यहाँ पे, मुझे कमेंट करके बताओ फट से, और फिर नेक्स्ट क्या आएगा गेस करो जल्दी। हो सकता है इसके कुछ पार्ट्स यूट्यूब पर भी आप देख पा रहे हो, हो सकता है आप भाग्यशाली हो। चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट, इसमें देखो भैया बाबू फोर्टीन है, फिर सेवनटीन है, फिर एटीन है। इनकी अगर स्थिति देखो तो फोर्टीन में जब तीन जुड़ा तो सेवनटीन आया, और सेवनटीन में मेरे भाई जब एक जुड़ा बाबू तो कितना आया? एटीन आया। आप यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन में जा रहे होंगे, नहीं कंफ्यूजन में नहीं जाना है। पहले तीन जुड़ा था, फिर एक जुड़ा था ना, फिर इसमें तीन जुड़ेगा। अठारह में तीन जोड़ोगे इक्कीस आएगा, बोलो हाँ यस आएगा ना। अठारह में तीन जोड़ोगे इक्कीस आएगा ना, ट्वेंटी वन आएगा। ये ट्वेंटी वन है याद रखना। इसमें अब सिर्फ एक जोड़ो, अगर पैटर्न बन रहा है तो ठीक है, नहीं बन रहा तो फिर ये गलत है। देखते चलो, पहले तीन जुड़ा सत्रह हुआ, फिर एक जुड़ा अठारह हुआ, फिर उस हिसाब से तीन जुड़ना चाहिए, इक्कीस आया, फिर एक जुड़ेगा, फिर बाईस। ठीक है, जो भी आ रहा है मुझे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या हो रहा है, दो कम हो रहा है, और फिर यहाँ क्या हो रहा है, फिर दो कम हो रहा है। तो ये बताओ क्या इसमें कोई पैटर्न बन रहा है? बोलो। तीन बढ़ा, एक बढ़ा, फिर दो कम हुआ, फिर दो कम हुआ, क्या कोई पैटर्न बना? बताओ कोई पैटर्न बना क्या इसमें? नहीं बना ना, कोई पैटर्न नहीं बना। अच्छा अगले में बताओ इसमें क्या आएगा, एक बार गेस करो। हाँ कमेंट में सबका देख रहा हूँ, परेशान ना रहो, कमेंट के लिए हैरान ना रहो। चलो देखो क्या आएगा इसमें अगले में, बिल्कुल वेरी गुड। चलो भैया जो भी है आपके सामने है, इसमें देखो ग्यारह बढ़ रहा है, प्लस इलेवन, बाबू उन्नीस में जब इलेवन ऐड करोगे तो क्या आएगा, थर्टी आएगा। इसमें फिर इलेवन प्लस हो रहा है तो फिर फोर्टी वन आया, और फिर जब इलेवन प्लस करोगे आप, हाँ, तो फिफ्टी टू आएगा। क्या आएगा मेरे भैया, क्या आएगा मेरे बाबू, फिफ्टी टू। और इसमें फिफ्टी टू में जब आप फिर से इलेवन प्लस करोगे, यहाँ देखो इलेवन प्लस करोगे तो बावन, दस, बासठ और एक तिरसठ, ग्यारह हो रहा है। इसमें फिर ग्यारह जुड़ रहा है। बोलो सही जा रहा है कि नहीं? तो ये क्या होगा, फिफ्टी टू। जिनको ना समझ में आया कमेंट करो, बिल्कुल टेंशन ना लो।
मैं आज बहुत प्यार से पढ़ाऊंगा, जिनको सीखना आज इस क्लास को सिर्फ वही देखेंगे, जिनको नहीं सीखना भाग जाएंगे। इसका पीडीएफ PVR Study के ऑफिशियल टेलीग्राम पे मैं भेज दूंगा, टेंशन नहीं लेने का। चलो आगे, अगला कह रहा है व्हाट कम्स नेक्स्ट। देखो हिंदी मुझे आती, इंग्लिश मुझे नहीं आती है, लेकिन मैं इंग्लिश इसलिए लिखा हूँ क्योंकि हमारे जो श्रोता हैं कुछ हिंदी भाषी राज्य से नहीं हैं, तो उनको आना चाहिए समझ में मेरी भाषा, इसलिए लिखा है, ठीक है। बाकी मैं हिंदी में सब पढ़ाऊंगा, मुझे इंग्लिश खुद नहीं आती है। चलो अगला क्या आएगा भाई, देखो डे नाइट, डे भैया दिन है, फिर रात हुई, फिर दिन है, फिर क्या होगा, है, फिर बिहान हो जाएगा, फिर रात होगी ना। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, नाइट। हम लोग बिहान बोलते थे पहले, छोटे थे। अगले दिन जो आएगा क्या बोलते थे, बिहान। काल जो बीतेगा, बिहान मतलब जो आएगा, ठीक। फिर नाइट के बाद क्या आएगा, डे। सिंपल सा है, सबको पता है, डेज हो गया, डे रहेगा। मंडे के बाद क्या है, ट्यूसडे, ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे। अच्छा वेडनेसडे के बाद क्या आएगा, अरे भैया सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बुधवार के बाद क्या, बृहस्पतिवार, थर्सडे, टी एच आई होगा ना, थर्सडे। फिर फ्राइडे, फ्राइडे मतलब शुक्रवार, कुछ लोग शायद इसी को जुम्मा उम्मा बोलते हैं ना, क्यों सही बोल रहा हूँ ना, वो कुछ और लैंग्वेज होती शायद, जो भी। चलो जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, मार्च के बाद क्या आता है, अप्रैल। इसमें क्या भरेंगे और इसमें दोनों बताना, पक्का कर लोगे ना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का मेरे भैया बाबू। चलो आगे बढ़ो, अठारह उन्नीस बीस, बीस के बाद इक्कीस आएगा, इक्कीस के बाद क्या आएगा आप बताओ, और फिर इसमें बताओ, सभी कर लोगे ना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, आगे बढ़ो खटाखट। निम्नलिखित आकृतियों के नाम बताइए। भैया हो बचपन से सीखे हो बाबू, एकदम शुरू से सीखे हो, इतना बड़ा पिल्ला भर के थे तभी से यही सीख रहे हो, अब तक नाम नहीं आया क्या? आता है ना। आज बड़ा मज़ेदार मज़ेदार चीज़ दिखाऊंगा, आज भी देखो तो भी क्या क्या देखने को मिलेगा आपको। ऐसे देखते चलो, आज बहुत कुछ देखने को मिलेगा, अच्छा अच्छा चीज़ देखने को मिलेगा, बस देखते रहो मेरे साथ। चलो पहले उस पर आ जाओ, कहाँ गया ये देखो, सबसे पहले जो फिगर यहाँ पे आपको दिख रहा है भैया बबुआ देखो, इसे बोलते हैं वर्ग। क्या बोलते हैं, वर्ग। इंग्लिश में इसे स्क्वायर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्क्वायर। ये वृत्त है, ये गोला नहीं, याद रखना, अभी गोला आगे दिखाऊंगा। ये क्या है, वृत्त है, जिसे इंग्लिश में सर्कल बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया, सर्कल। ये मैथमेटिक मैथमेटिकल मतलब फिगर है, इनके बहुत प्रयोग होते हैं आगे। आ, इनको क्या बोलते हैं, आयत। आयत मीन्स रेक्टेंगल। क्या बोलते हैं भैया, रेक्टेंगल। इनकी बहुत सारी खासियत होती है, जैसे वृत्त में एक ही केंद्र पाया जाता है, ओनली वन सेंटर। वृत्त में अनंत त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं।
वृत्त के केंद्र से होते हुए परिधि को जोड़ने वाली रेखा व्यास कहलाती है। बहुत बड़ी कहानी है इनकी, गंदी अच्छी सब पूरा चिट्ठा खोल के रख देंगे जब आगे पढ़ोगे तो। अभी सब्र करो। चलो। आ, नंबर काउंटिंग, इनको भी देख लो, इनको क्या छोड़ दे रहे हो। इनका नाम त्रिभुज है। का नाम है? त्रिभुज नाम है इनका। इनको इंग्लिशिया में ट्रायंगल कहा थे हो, T R I A N G L E. हो सकता है मेरी इंग्लिश की स्पेलिंग थोड़ा बाई मिस्टेक हो जाए, लेकिन हिंदी सही है। चलो, क्या है ट्रायंगल? नंबर काउंटिंग। अब बताओ, आप पढ़ लिख रहे हो काहे लिए? नौकरी वोकरी मिलेगी, नौकरी के बाद छोकरी मिलेगी, छोकरा मिलेगा, लड़का बच्चा पैदा होगा तो उसको पढ़ाना पड़ेगा ना, पढ़ाना पड़ेगा ना, हाँ तो कर्तव्य है ना ये। तो अगर आपको खुद नहीं आएगा तो क्या कहेगा, मम्मी तो बन गई लेकिन मैं तो पढ़ेगा सब ना है, समझ रहे हो? तो इसलिए पढ़ लीजिए ईमानदारी से। अब नंबर काउंटिंग कैसे, ट्वेंटी में क्या ऐड करें कि ट्वेंटी थ्री हो जाए? टेक्नोलॉजी देखो बहुत आगे बढ़ गई है, बहुत मज़ा आ रहा है आज इस क्लास को पढ़ाने में इस बोर्ड पर, नहीं तो बहुत लीपना पोतना पड़ता था। दिखाऊंगा कहानी भी। ट्वेंटी में हम कितना ऐड करेंगे ट्वेंटी थ्री हो जाए, इसको निकालने का एक तरीका बता दे रहा हूँ, आप बड़े हो गए हो। आ, हम्म तरीका बता दूँ, रुको एक तरीका बता देता हूँ, इसको बता फिर इसी पे आ जाऊँगा, टेंशन नहीं लो। चलो आओ, क्वेश्चन ये है कि ट्वेंटी में क्या ऐड करें कि ट्वेंटी थ्री हो जाए। हम्म ये क्वेश्चन है ना। हम मान लेते हैं कि इसमें ए ऐड करें, ठीक है भैया, कुछ भी मान लेते हैं। तो ए को ऐसे छोड़ करके और ट्वेंटी थ्री को उधर वैसे लिख करके इन फलानी काकी को ना उधर भेज देंगे ऐसे, और जब इधर चली जाएंगी तो अपना जुलम दिखाएंगी, ये इधर में से घट जाएंगी, बस हो गया। कितना आ गया, थ्री ना। समझ में आ गया सभी को? तो इस तरीके के जो नंबर होते हैं, अब मैं सब नहीं कराऊंगा उधर साइड में, डायरेक्ट आंसर लिख दूंगा, आप समझ जाना कैसे हुआ है। इस पे कोई भी एक अननोन नंबर मान लेते हैं, मान लो इस पे आप कुछ भी मान लो भैया, जैसे कहा जाए कि चालीस में कितना जोड़ दें कि सत्तर हो जाए, हम मान लिए यक्स, हाँ यक्स मान लिए तो क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, जो होना था वही हुआ। तो यक्स बराबर सत्तर, ये चालीस उधर गया, तो यक्स का मान कितना आएगा वो तीस। समझ में आया? आगे बढ़े, कोई दिक्कत परेशानी हैरानी नहीं ना? चलो हम लोग पेज नंबर कहाँ थे, तीन उन पे ना। तो ऐसे ये क्या हो जाएगा भैया, तीन हो जाएगा बाबू। फोर्टी एट में क्या ऐड करें कि फिफ्टी नाइन हो जाए। देखो सिंपल सा है, अगर हम फोर्टी एट में टेन ऐड करते दस तो फिफ्टी एट होता, लेकिन ये एक कदम और आगे है, यानी इलेवन जोड़ा गया है।
ट्वेंटी सेवन में क्या जोड़ें कि थर्टी टू हो जाए? सिंपल सा है, इसमें से इसको घटा दो चचा। तो थर्टी टू से जब ट्वेंटी सेवन घटाओगे ना बाबू तो दो और तीन पाँच हो जाएगा, बस। फोर्टी नाइन से क्या घटा दें कि थर्टी टू हो जाए? बहुत आसान है यार। हम्म? इसमें से क्या घटा दें कि ये हो जाए? बिना किसी दिमाग के कर लो। अगर आप इसमें फोर्टी नाइन से उन्नीस घटाओगे, उन्नीस घटाओगे तो क्या आएगा? तीस आएगा ना, क्योंकि तीस दस चालीस, दस उनचास ना, उन्नीस घटाओगे तो तीस आएगा, लेकिन हमें बत्तीस लेना है तो मतलब सत्रह घटाओ। क्या घटाओगे? सत्रह। सही जा रहा है ना? अच्छा इसे भी आएगा का? लो बोलो, आ रहा है कि नहीं आ रहा है ना? बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, बस क्लास को एंड तक देखना। अगर मैथ सीखना है, अगर आज आपने इसमें से नहीं सीखा तो याद रखना कभी कहीं से नहीं सीखोगे। मैं नहीं कह रहा सीख नहीं पाओगे, लेकिन नहीं सीखोगे, मैं ये बोल रहा हूँ। क्योंकि ना कुछ करने की कुछ मतलब एक चाहत होती है अंदर से, एक दिल होता है। डॉक्टर भी एक इन, बहुत बड़ा डॉक्टर हो, एक मरीज को जिंदा कर सकता है, वो आधा मरा हो फिर भी, लेकिन उसके अंदर भी थोड़ा सांसें चलती रहनी चाहिए तभी कर सकता है, मर जाएगा एकदम से नहीं कर सकता है। समझ रहे हो ना? तो वैसे आपके अंदर जो सीखने वाली इच्छा है ना, अगर वो थोड़ा भी उसका सोसा चल रहा है तो मैं आपको मैथ सिखा सकता हूँ, लेकिन एकदम से मर चुकी है वो इच्छा तो फिर नहीं। और मुझे उम्मीद है कि अगर आप PVR study app के सब्सक्रिप्शन वाले कोर्स में आए हैं तो आपकी इच्छा सिर्फ सोसा ही नहीं चल रहा है, पूरा जवान हो चुकी एकदम। समझ रहे हो? तो पक्का सीख जाओगे। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट। ठीक है, इसका पीडीएफ PVR study के Telegram channel पर भेज दिया जाएगा। ठीक है भैया। अगला मेक पैटर्न। ए भाई मिटाना नहीं था वो राजा। मेक पैटर्न कैसे बनेगा ये? एप्पल, बुक और पेन और फ्लावर, इनको लेकर के क्या करना है आपको? पैटर्न बनाना है। तो पैटर्न बना लोगे? हाँ बना लोगे ना? यानी इस वर्ड को प्रयोग करके कोई भी पैटर्न बनाना है तो कैसे भी करके बना लोगे, नहीं बना पाओगे? हम्म जैसे मान लो, जैसे अभी नंबर वाला मैं दिया था ना, वैसे बन जाएगा कि नहीं? नहीं बनेगा तो मुझे बताना। थोड़ा सा रीजनिंग का कॉन्सेप्ट है इसमें, बना लेना। अभी लास्ट में इसको बता देंगे अगर नहीं कर पाओगे तो। पैटर्न बनाना है, पेन को लेकर के बना लेना, हाँ बुक को लेकर के, फ्लावर को लेकर के, अब बहुत सारी चीज़ें होंगी आपके पास, बना लेना। ठीक है। अब देखो भैया गजब का दिख रहा है यहाँ पे ना, लेकिन यहाँ पे सिर्फ पढ़ाई वाला चीज़ देखना, बाकी कुछ और मत देखना एक्स्ट्रा, अगर कहीं से दिख गया भूल चूक से तो। देखो ये क्या है, ये बाल है, ये क्या है, बॉक्स है, डिब्बा है, ये पेंसिल है, ये बुक है और ये अपना PVR study है। दिख रहा है ना? अब बाल के बगल ये क्या है ये तो कहने की जरूरत नहीं, तुम्हें खुद ही दिख रहा है, तुम इतने समझदार हो।
तो इसको मैं काहे को लगाया हूँ? रोल और स्लाइड, इसका मतलब जानते हो? फिसलने और सरकने वाली वस्तुएं। आपने देखा होगा आजकल जो लोग शहरों में रहते हैं, दिल्ली या मुंबई वगैरह, मेट्रो में देखे होंगे, मेट्रो गेट कैसे खुलता है, ऐसे स्लाइड होता है ना। या बड़े बड़े जो या छोटे मोटे ऑफिसों में भी आजकल स्लाइड वाले गेट लगने लगे हैं। हम्म? तो क्या होता है, स्लाइड होता है ऐसे। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं ये मोबाइल लिया और मैं मोबाइल को क्या करूँ, रोल होगा कि स्लाइड होगा? अगर मैं इसको फेंका तो क्या होगा? ये ऐसे तो ऐसे घूमता जाएगा नहीं, ये ऐसे जाएगा, मतलब इस क्या हो रहा है, स्लाइड हो रहा है। रोल का मतलब जैसे मान लो कि मैंने ये बॉटल लिया, तो ये रोल और स्लाइड दोनों हो सकता है। पहले फिजिकली सीख लीजिए, फिर ये तो बताऊंगा ही। यानी अगर मैं इसको ऐसे फेंका, रुको कस लेता हूँ, नहीं बिक जाएगा, गिर तो नहीं रहा, पानी नहीं गिरेगा, चलो उतना अच्छा है ये। अगर मैं इसको ऐसे फेंका तो क्या होगा, ये रोल होगा, ऐसे ढनकता जाएगा ना, ऐसे मैं गिराऊंगा नहीं, नहीं तो आगे सिस्टम फूट जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं अगर इसको ऐसे घसीट दिया तीस से तो क्या होगा, ये स्लाइड होगा, समझ गए। अगर मैं इस बॉटल को ऐसे खिसका रहा हूँ तो ये स्लाइड हो रहा है ऐसे, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको ऐसे रख के ऐसे लुढ़का रहा हूँ तो ये रोल हो रहा है, समझ रहे हो। एक सिक्का होता है ना, सिक्का देखो पाँच रुपये दस रुपये, तो सिक्का जिसका गोलगप्पा मिलता है, उसको अगर हम ऐसे फेंकते हैं तो स्लाइड भी हो सकता है, रोल भी हो सकता है, है ना। तो ये बताओ, ये बाल, बाल जो देख रहे हो ना, बाल, ये रोल हो सकता है एक स्लाइड, बताओ क्या हो सकता है? रोल हो सकता है, स्लाइड हो सकता है? ए यार सब नहीं मिटाना था भाई, हाँ देखो भैया ये रोल तो कहीं से हो ही नहीं सकता है बाल, बताओ इसमें क्या रोल होगा? इसको घसीट सकते हो, ऐसे फेंकोगे तो क्या होगा ये, मतलब एक प्रकार से स्लाइड हो सकता है, रोल नहीं हो सकता है, ठीक है, समझ रहे हो। और बाकी ये फोटो काहे को लगी है, ये इसी के साथ में थी, ठीक है, इसका कोई यूज नहीं है, केवल देख रही कहाँ मेरा बाल लगाए हैं, चुरा के तो नहीं लाए। और आप लोग इसको देख रहे हो, बाल तो कोनो देखा नहीं होगा, इसमें क्या लगा है ये नहीं देखा होगा, ये जरूर देखा होगा, सही बोल रहा हूँ ना, मैं भी देखा हूँ तभी तुम्हें दिखा रहा हूँ। चलो देखो अगला क्या डिब्बा, इसमें क्या है, देखो हर चीज़ का मतलब सही रास्ते में सोचना, मतलब सही तरीके से। ये क्या कर सकता है, रोल या स्लाइड, कमेंट करो बताओ। ये डिब्बा रोल कर सकता है या स्लाइड कर सकता है? अच्छा एक बॉल यानी गेंद, गेंद रोल कर सकती है स्लाइड? मेरी बातों को आप समझ पा रहे होंगे, है ना। पेंसिल क्या कर सकती है, रोल की स्लाइड? भैया पेंसिल इतनी पतली है कभी भी स्लाइड तो कर ही नहीं सकती है। ये पेन है कभी स्लाइड करेगी ये? कभी मैं इसको फेंकूं तो क्या ऐसे जाएगी, घड़ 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 ऐसे ऐसे नहीं जाएगी ना, ये फेंकने के बाद ये पट तुरंत गिरेगी। यानी हमेशा ये क्या करेगी, रोल ही करेगी, ऐसे रोल ही करेगी हमेशा, ये स्लाइड नहीं करेगी, है ना। तो बुक क्या होगी, बुक रोल करेगी स्लाइड? अगर मैंने कोई किताब ऐसे फेंका ऐसे फिसलाया तो क्या होगा, वो भी स्लाइड ही करेगी, रोल नहीं करेगी अधिकतर अवस्था में, ठीक है। अब ऐसे फेंक दो नाचते हुए चली जाए तो एक आध बार चाहे घूम जाए, बाकी नहीं।
तो समझ गए? हाँ, एक बहुत अच्छी चीज़, अगर PVR Study का ये लोगो है, अगर इसको मैं फिजिकली आपको दिखा पाता निकाल के बाहर, एकदम गोला है ना ये, अगर इसको फेंकूंगा तो क्या होगा? वैसे जिस रूप में आपको दिख रहा है स्लाइड ही करेगा अगर ऐसे है, लेकिन अगर एक गोला रूप में तो क्या करेगा? रोल करेगा। गोला का मतलब देख लो पहले, एक मिनट रुक जाओ। जैसे देखो ये, इसमें दिख रहा है ना सबको, ये चीज क्या है, दिख रहा है गोला? भैया ये कभी भी स्लाइड नहीं करेगा, हमेशा रोल करेगा ये। यार ये तो लोचा हो जा रहा है, रुको एक मिनट दिखाता हूँ यार, गोला देखना फिर हटा दूंगा। चलो अब गोला दिख रहा है क्लियर, गोला दिख रहा है ना, बाकी चीजें अभी दिखा दूंगा, टेंशन नहीं लेने का है। ये गोला देख पा रहे हो, एकदम गोला गोला ना ये, अब तो दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा है, रुको ना, रुको लो, ए रुक जा एक मिनट, दिखाने दे भैया, दिखाने दे राजा, इधर जा तुम, चल अब आओ, चल देखो, अब देखो, देख लिए, ये रोल करेगा कि स्लाइड करेगा? भैया ये तो खोपड़ी भर का हो गया इतना बड़ा। ये क्या इसे फिसलता जाएगा क्या? इसको कहीं भी अगर लुढ़काओगे इस तरह की वस्तु, जैसे बलून हो गया या फुटबॉल हो गया, तो वो ऐसा ढनकता हुआ जाएगा ना, मतलब रोल करता हुआ, समझ गए ना? हाँ आगे बढ़े, चल भैया तुम अपने असली अवतार में आ जाओ, सब लोगों को जगह दो अपनी अपनी जगह, तुम इधर आ। चलो आगे बढ़े, कोई दिक्कत परेशानी किसी को नहीं ना? ठीक है, अभी इस पेज पे आएंगे तो इसके बारे में भी समझाएंगे, यहाँ पर क्या करना था वो भी बताएंगे, टेंशन नहीं लो। ये कट गया थोड़ा सा, ये तुम हट जा, चलो चलो। इस पे एक मैं और फिगर बनाया था, वो मिट गया गलती से। आप बताओ मुझे क्या है ये, क्या बोलते हैं इस फिगर को, बता लोगे ना सभी? ठीक है, आओ पीछे आते हैं जहाँ पे थे हम लोग। तो ये चीज़ तो हो चुका था और ये आप समझ गए, रोल और स्लाइड समझ गए। इस तरह के आप कम से कम 10-10 एग्जाम्पल सोचोगे कि कौन सी वस्तुएं हैं जो रोल कर सकती हैं, कौन सी वस्तुएं हैं जो स्लाइड कर सकती हैं। ठीक है, अब इन आकृतियों के नाम लिखना है। क्या करना है भैया? इनका नामकरण करना है। बताओ कर लोगे ना? ये गोला आपको नहीं दिख रहा, अभी इसको हम दूसरे कलर में करके दिखा देंगे। अभी यहाँ जो जो दिख रहा है उसको देख लीजिए। ये क्या है, इसके नाम में क्या लिखोगे? ये वृत्ताकार है, आप कह सकते हो वृत्ताकार है। क्या है ये? ये वृत्ताकार गोल है जो लोगो है PVR Study का। ये क्या है, इसको कोई बताएगा एनीवन? क्या है? नहीं दिख रहा है तुम्हें? नहीं दिख रहा है? देखो देखो अब बताओ। ए बड़ा हो जा, बड़ा हो जा भैया, बड़ा हो जा बाबू। अब देखो दिखा क्या है ये?
ये तो कह रहा बक्सा है भाभी जी का ये ना, लग रहा है ऐसा ना। <coughs> इसको क्या बोलते जानते हो? ये है भैया घनाभ। क्या है बाबू? ये घनाभ है, जिसे इंग्लिश में क्यूबाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्यूबाइड बोलते हैं, क्यूबाइड ही बोलते हैं। हाँ, क्यूब, क्यूबाइड। क्यूब क्या होता है जानते हो? क्यूब को घन बोलते हैं। घन में क्या है, उसमें चारों साइड बराबर होती हैं। ये आपको दिख रहा होगा इधर ज्यादा लंबा चौड़ा जा रहा, नीचे कम है ना। यानी जो आयत होता है, आयत मतलब रेक्टेंगल, रेक्टेंगल से मिलके क्या बनता है जानते हो आप भैया? हो, रेक्टेंगल से मिल करके ये घनाभ बनता है और स्क्वायर से मिल करके घन बनता है। ठीक है, समझ गए आप लोग मेरी बात को? कोई तकलीफ नहीं किसी को? नहीं ना? ए यार ये सब मिट गया इसी में। हिंदी इंग्लिश में इनके क्या करना था? नाम लिखना था। ठीक है भैया, क्या करना था इनके? नाम लिखना था। देखो सब मिट गया, गड़बड़ हो गया, लोचा हो गया ना, पुरानी अवस्था में लौटा दे रहा हूँ। ठीक है, समझ गए तो आगे बढ़े हम लोग। आ, कोई दिक्कत नहीं किसी को? नहीं, आगे बढ़े, चलो ठीक है, हो गया काम। नाम लिखिए, ये हो गया था। किसी को कोई परेशानी है तो मुझे बता देना। नाम लिखिए। ये क्या था? ये वर्ग है। क्या है? वर्ग है, जिसको इंग्लिश में स्क्वायर बोलते हैं, शायद अभी दिखाई चुका हूँ। ये गोला है, स्फेयर है। इसको मैं आपको थोड़ा सा परिचय करवा देता हूँ। ये क्या है भैया? ये गोला है बाबू। क्या है ये? गोला है। क्या बोलते हैं इसे? गोला। ठीक है, ये क्या है? गोला है। समझ गए ना? स्फेयर, ये गोला आकार का दिख रहा है ना आपको, कोई इसमें दिक्कत परेशानी नहीं ना। इसको क्या बोलते हैं? स्फेयर। ये क्लास थर्ड की मैथ हो रही, इसलिए इतना खेल हो रहा है यहाँ पर। ये मत समझना मुझको तो उल्लू बनाया, उल्लू बनाया, बड़ा मजा आया, ऐसा नहीं है। ऐ मेरे दिल के चैन, चैन आए दिल को दुआ कीजिए बस, और पढ़ते रहिए आगे। कभी कभी ना खुद को बच्चा भी बना लिया करो, क्योंकि बच्चे बने रहने पे जो आराम है ना, वो कहीं है नहीं। चलो आगे बढ़े फिर। सही बोल रहे हैं ना हम? अरे कभी कभी हम सही भी बोलते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो ये पेज मुझे उम्मीद है कि हो गया, इसका तो छीछा लेदर हो गया, इसको सही करके मुझे बाद में पीडीएफ में देना पड़ेगा। चलो अभी तो आगे बढ़ जाते हैं। आकृतियों में नाम लिखिए, इसको मुझे लिख ही देना पड़ेगा अभी, नहीं तो बाद में यहाँ पे लोचा हो जाएगा, बाद में करेगा कौन। ये गोला यहाँ लिख दिया, ये भी गड़बड़ हो गया। आकृतियों में क्या करना है? इंग्लिश में, हिंदी इंग्लिश में नाम लिखिए। भाई थोड़ा सा रुकना, इंग्लिश में लिखिए। क्या करना है? लिखिए, ठीक है, डन। आ, मैं इस गोले को मिटाने के लिए ये जुगाड़ लगा सकता हूँ, नहीं तो ये जाता पूरा मिट। अबे वो तब वो तो मिट गया भाई, तुम पढ़ा रहा ऐसे पढ़ा रहा। चलो आगे बढ़े। अगला क्या कह रहा है, सप्ताह के प्रथम व अंतिम दिन का नाम लिखिए। इसको तो मुझे लग रहा है हर कोई कर लेगा, क्यों? क्लास थर्ड की मैथ है, लेकिन इतनी तो बुद्धि विकसित हो ही गई है। अगर मैथ सीखना है तो पूरा क्लास को देखना है, इसमें बहुत मजा आएगा, खेल खेल में बहुत कुछ सीखना है। ये मत समझना कि यहाँ ये तो उल्लू बना रहा है, यहाँ बहुत कुछ सीख रहे हो आप। सप्ताह के प्रथम और अंतिम दिन का नाम, तो भैया सप्ताह का प्रथम दिन अलग अलग जगह हमारे हिसाब से शायद लोग अलग अलग हिसाब से शुरू करते हैं। इंडिया में जहाँ तक हम समझते हैं वो सोमवार से शुरू होता है प्रथम दिन, यानी मंडे से ना। क्यों? वर्किंग डे मंडे से ही स्टार्ट होता है, अंतिम दिन संडे। सही बोल रहा हूँ कि नहीं? वैसे आपके क्या विचार हैं जरूर बताना, इस पर थोड़ा असमंजस हो सकता है। कुछ लोगों के कहेंगे कहीं कहीं संडे से शुरू होता है, कहीं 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 मंडे से होता है। जो भी। वर्ष का सबसे छोटा महीना कौन सा है बताओ? साल का सबसे छोटा महीना, अरे वही जिसमें युवाओं के स्पेशल त्योहार आते हैं, चौदह दिन वाले, है ना। वैसे रहते तो इक्कीस दिन है, लेकिन मेन चौदह दिन मनाया जाता है। समझ गए होंगे, काफ़ी लोग तो मुस्कुरा रहे हैं अंदर अंदर, पिछली यादें आ गई, है ना। कुछ लोग रो रहे हैं, हाय तौबा, गड़बड़ हो गया था पिछली बार तो। चलो, तो क्या है वो महीना है फरवरी, क्योंकि फरवरी ही सबसे छोटा महीना होता है अट्ठाईस या उनतीस का। अगला, वर्तमान में भारत में कितना राज्य है? भैया बहुत ही अजीब क्वेश्चन है, अच्छा भी है। अभी बड़ा उथल पुथल हुआ था, जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था, उधर अंडमान निकोबार दादर नगर हवेली में वहां कुल क्या बवाल हुआ था पता है आपको? पहले कितने राज्य थे? अट्ठाईस थे ना, हम्म अट्ठाईस ही तो थे। फिर राज्य बढ़ा दिए गए, कुल राज्य कर दिया गया था जम्मू कश्मीर को, है ना। फिर केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। तो अभी हमारी जानकारी के अकॉर्डिंग जो 2022 में है वो क्या है, अट्ठाईस और आठ। हाँ, उधर जो केंद्र शासित प्रदेश थे सात पहले, तो उनको नौ कर दिया गया था। नौ के बाद क्या हुआ, दोनों को जोड़ करके एक बनाया गया, दमन दीव ऐसे कुछ ना, याद है आप लोगों को नहीं? तो कुल मिला के अट्ठाईस आठ है, ठीक है। अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसमें अगर हमसे कोई भूल चूक हो रही होगी अपडेट में, आप गूगल कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें क्योंकि जी के जी एस से बहुत दूर रहते हैं, फिलहाल इतनी जानकारी तो रहती है नॉर्मली। चलो।
अगला मिरर हाफ्स, इसका मतलब आप समझ रहे हो? इसका मतलब ये है कि एक दूसरे के ऊपर इनको रखें तो पूरा पूरा उसको ढांक लें, कवर कर लें, समझ रहे हो, जकड़ लें, मतलब जैसे कैसे देखो समझो, आ, जैसे ये मेरा हाथ है ना, आपको दिख रहा है? अगर मैं दूसरा हाथ ऐसे लाऊं, कहते हैं ना कहीं कहीं लोग कुछ गलती करते हैं, भैया ताली एक हाथ से नहीं बजती है, दोनों हाथ से बजाना पड़ता है, लेकिन लोग एक हाथ को दोषी सिद्ध कर देते हैं आजकल। आओ पहले मतलब की बात करते हैं। तो अगर हम दोनों हाथ को ऐसे मिलाते हैं ऐसे, तो देखो एक हाथ दूसरे हाथ को पूर्णतः ढक लेता है कि नहीं? क्या मेरे इस हाथ से दूसरे हाथ की तरफ का कुछ दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना? हम्म, नहीं दिख रहा है ना? और अगर आप इधर से देखो तो इधर से भी आपको उधर हाथ का कुछ नहीं दिखेगा, ना अंगूठा दिखेगा ना उंगली दिखेगी, कुछ नहीं दिखेगा, नहीं दिख रहा है ना? हाँ, तो ये क्या है, इसे कह सकते हैं मिरर हॉप्स। मिरर हॉप्स का मतलब एक दूसरे को पूरा पूरा ढक लेना। लेकिन अगर मैं हाथ एक ऐसा करूं एक ऐसा कर दूं तो, तो क्या पूरा पूरा ढक रहा है? सोचो, ये math है, दिमाग यहीं शुरू करना पड़ेगा। क्लास थर्ड के बच्चे यहाँ सीखते हैं। नहीं ढक रहा है ना? क्यों? इधर उंगली दिख रही ना मेरी, इस हाथ की उंगली देखो उधर साइड दिख रही ना, नहीं ढक रहा है ना? तो अगर ऐसी अवस्था पे हम कहेंगे मिरर हाफ्स नहीं है, लेकिन अगर ऐसा हुआ तो ये मिरर हाफ्स है। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? हम्म, जैसे अगर ये फ़ोन है, अगर मैं इस फ़ोन को लिया और दूसरे वाले को खपच्चा को इधर से लगा दिया इसे, तो क्या हुआ, ढक लिया इसको कि नहीं बताओ? क्या आपको पीछे वाला फ़ोन दिख रहा है कहीं से? कहीं से दिख रहा है बताओ नीचे ऊपर? और हाँ इधर से भी देख लो, इसमें क्या पीछे वाला आपको दिख रहा है? एक मिनट, शायद कुछ दिखेगा क्योंकि दूसरा वाला थोड़ा बड़ा है। अगर दिख रहा है तो मिरर हाफ्स नहीं है, और नहीं दिख रहा तो मिरर हाफ्स है। समझ गए ना मेरी बात को कि नहीं? पक्का समझ गए? चलो भैया आगे बढ़े फिर, आओ देखो चलो। तो वैसे इनको अगर ये क्या है, एक त्रिभुज है, अगर इनको आधे से बीच से ऐसे काट दिया जाएगा और काट करके अगर दोनों को एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखेंगे तो ढक लेगा, पक्का है, बोलो ढक लेगा ना? तो क्या बनेगा? मिरर हाफ्स बनेगा। लेकिन इसमें इसमें नहीं बनेगा, काहे? देखो इधर का आकार पतला सा है, इधर का मोटा चौड़ा सा है। अगर इसको बीच से काट के मोड़ के ऐसे रखोगे एक पर तो ये पीछे का चौड़ा वाला दिखेगा। समझ गए ना? जो उन लोगों ने हाथ वाला उदाहरण समझा होगा वो इसको समझ जाएंगे, नहीं समझे हो फिलहाल तो कमेंट करके बताना। अगर यूट्यूब पे देख रहे हो, अगर आप इसको प्रीमियम क्लास के अंदर देख रहे हैं तो प्रीमियम क्लास में तो पूरा आपको पैकेज मिलता है, हमारा पर्सनली आपको नंबर मिलता है। अगर आप प्रीमियम क्लास में होंगे स्पेशली हमसे बात कर सकते हैं, तो आप अपनी डाउट इस पर बताइएगा, हम आपको अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके समझा के भेज देंगे। कोई डाउट रह गया तो ठीक है, और थोड़ा वीडियो को बैक करके फिर से देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ें, नेक्स्ट।
ये बताओ इसमें मिरर हाफ्स है या नहीं है? बोलो यस या नो। भैया हो, ए बाबू सुनो ना, ए में नहीं है, ए में मिरर हाफ्स नहीं है। काहे को? क्योंकि ये यहाँ से काट रहा है, ये यहाँ से काट रहा है। यहाँ पे देखो दूरी कुछ कम है, यहाँ पे कुछ अलग है। तो इसको अगर काट करके ऐसे बीच में ऐसे मोड़ोगे ना तो कभी ढकेगा नहीं एक दूसरे को, यानी ये क्या मिरर हाफ्स नहीं है। और ये भी नहीं है मिरर हाफ्स, काहे को नहीं है? क्योंकि ये भी सीधा सीधा एक दूसरे को नहीं कट कर रहा है। ये मिरर हाफ्स हो सकता था कब? देखो ये मिरर हाफ्स हो सकता था कब? अच्छा ये मतलब है, देखो ये मिरर हाफ्स हो सकता था। ए रुक जा यार भैया, हम्म, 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 हम्म। ये मिरर हाफ तब हो सकता था जब ये ऐसे जाता, यानी उधर से एकदम बीचों बीच से काटता, इधर इस पे काटता, तो इसको काट के ऐसे मोड़ सकते थे, समझ में आया ना। लेकिन यहाँ पे थोड़ा बेईमानी कर गया ये, इसलिए मिरर हाफ नहीं है। ओके डन, कोई डाउट टेंशन तकलीफ नहीं ना भैया? चलो आगे बढ़े। ये मिरर हाफ्स हो सकता है क्योंकि इसमें देखो इधर का भी आकार वैसे इधर का भी वैसे, तो एक दूसरे को कट के ढक ले गए, कोई दिक्कत नहीं। अगला देखो भैया, दिल को तोड़ दिया, यहाँ पे कहते हैं ना दिल मेरा तोड़ दिया उसने, किसने? अरे कोई नहीं तोड़ा, तोड़ दिया होता तो यहाँ बैठे ना होते, अब तक चले गए होते वहाँ जहाँ लोग लास्ट टाइम जाते हैं। फिलहाल हम कुछ नहीं कहेंगे, आप बिल्कुल ना जाओ, ऐसे देखते रहो क्लास में हमारे। चलो ये मिरर हाफ्स है, बना रहा है क्या? नहीं बना रहा है ना, ये नहीं बना रहा है, क्यों? क्योंकि आप पहले सीख गए हो। अगर इसको कट करके एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखोगे बीच में से, जिस पे लाइन खींची, इसका मतलब इस पे से काट के उसको रखना है एक दूसरे पे, तो इधर का आकार अलग है, इधर का अलग है, कभी नहीं ढकेगा। भैया ये हाथ अगर दोनों अंगुली एक जैसे ना होते आकार, ऐसे ढकता थोड़ी है। अब मैं कहूँ अपने खोपड़ी पर रख लूँ, ऐसे ढकेगा? हाँ ढकेगा। क्या मेरा खोपड़ी दिख रही इधर से? नहीं दिख रही, दिख रही ना, क्यों? क्योंकि ये क्या है, मिरर हाफ नहीं बना रहा है। कुछ लोग कहेंगे अच्छा अगर आगे हम कोई ही लगा दें, एक मिनट रुको, कुछ लोग कहेंगे कि हम हाथी के आगे हिरन का बच्चा खड़ा कर दें, कहाँ मिरर हाफ बनेगा। मान लो ये हो गई किताब, हम्म, और इधर ही मैंने टिबुकिया लगा लिया इसे, अब तो दिख नहीं रहा ना, लेकिन कहोगे मिरर हाफ्स है ये, आप कहोगे है नहीं है, क्यों? क्योंकि इधर से नहीं, दोनों तरफ से नहीं दिखना चाहिए। अगर इधर करूंगा दिखेगी, दिख रही ना इधर से, पीछे वाली बुक दिख रही ना, यानी मिरर हाफ्स नहीं है। समझ में आया? बराबर होना चाहिए एकदम। अगर एक तरफ का खूब बड़ा कर दिया, एक तरफ छोटा, तब भी वो मिरर हाफ नहीं बना रहा है।
समझ रहे हो ना? ये माइंड टेस्ट करने के लिए पढ़ाया जा रहा है, जिंदगी में कहीं इसका प्रयोग नहीं होने वाला। ऐसे कहोगे ये का मतलब का चीज़ है। इससे आपका जो खोया सोया हुआ दिमाग है ना, जिसमें जंग लगा है ना, वो थोड़ा थोड़ा प्रेशर पड़ रहा है उस पर सोचने की, और इससे आपकी क्षमता आगे बढ़ेगी सोचने की और पढ़ पाओगे। इसलिए ये छोटेपन में पढ़ाया जाता है, बचपन में। फिलहाल मैं नहीं पढ़ा था, मेरे बचपन में सब नहीं पढ़ाया गया था। ये सी बी एस ई बोर्ड का मैटर है, एन सी ई आर टी का, तब हम लोग जानते नहीं थे इसको। चलो ये क्या है, ये बना रहा है कि नहीं मिरर हाफ्स? ये नहीं बना रहा है, ये बना रहा है। आगे बढ़े फिर नेक्स्ट। इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं ना भैया बाबू? चलो, can you guess these letter from their halves? ए भैया हम बड़ा इंग्लिश मैन नहीं है, कुछ लोग गरिया दिए होंगे, तसुरा इंग्लिश बोल रहा है। नहीं, इंग्लिश नहीं बोल रहा है, हिंदी ही बोल रहा है अपना भाई, क्योंकि इंग्लिश मुझे आता नहीं, तकलीफ और दर्द यही है, थोड़ा बहुत तो आता ही, इतना उल्लू नहीं हूँ। कहने का ये मतलब है कि जो लेटर लिखे हैं ना, ये आधे आधे लेटर हैं। क्या इनका आधा आप पहचान सकते हो? हाँ, तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है, समझ रहे हो? वैसे कंडीशन है इनकी कुछ, बिना इनके आधे के पूरे नहीं, अधूरे हैं ये। तो जैसे एक एग्जांपल देख लो, मान लो मैंने बी लिखा, बी, हाँ बी, रुको भैया, बी बी बी, ए भैया रुक जाना, मैंने बी लिखा ना। अब अगर इस बी को हम आधा आधा इसे काट दें, समझना, इसको आधा से कट कर देते तो ये क्या बनता है ऐसे, और ऐसे ना, ऐसे बनता ना। और अगर इसको इसका आधा इधर कहीं हम ऐसे बना देते तो ऐसे बनता। इसको भी हम अगर आधे के रूप में लें, यहाँ पर अगर ये थोड़ा सा निकला रहे ऐसे, तो हम कह सकते हैं ये क्या है, ये क्या है भैया, ये बी का आधा हो सकता है, ये दोनों बी का आधा ना। तो वैसे ये किसका है, ये ए का आधा है, ए का ही है, कुछ और है भाई, ए का ही है, लगभग बन रहा है ना, ठीक है। ये सी का आधा है, अगर यहाँ तक आप देखो, इसको ऐसे घुमाओ, थोड़ा सा कम सही बना था, बाकी सी का आधा था, ठीक है। ये एच का हाफ था और ये के का था। बोलो सही लिखा मैंने? किसी को एनी तकलीफ, एनी दुख दर्द नहीं ना? अगला क्या है, counting in tens and counting in fifty, यानी इसमें दस दस के अंतराल पे गिरना है, गिनना है, काउंट करना, और पचास पचास के अंतराल पे काउंट करना है। चल भैया, दस के बाद बीस आया, फिर क्या होगा, तीस, चालीस, पचास, साठ, ऐसे गिनते चले जाओ। इसमें पचास पचास के अंतराल पे, पचास के बाद सौ, फिर डेढ़ सौ, फिर क्या आएगा दो सौ, फिर दो सौ पचास, फिर तीन सौ, फिर तीन सौ पचास।
देखो ये क्लास थर्ड लेवल का math है, कक्षा तीन का, इसलिए इतना आसान लग रहा है, नहीं कहोगे क्या हो रहा है। अगर आपको ये सब आ रहा है ना तो आप कक्षा छः से शुरू करिए, छः सात आठ आपको पढ़ना है मेन। जिनको कम समय में अच्छे से पढ़ना है वो छः सात आठ पढ़ें, बाकी ना पढ़ें। लेकिन हाँ, अगर आपको सीखना है तो इसमें बहुत कुछ आपका मिस हो जाएगा, याद रखिएगा, अगर आपने नहीं देखा तो। ये तो अभी क्वेश्चन आया था, दिखाया ही था मैं आपको। मुझे लगता है कहानी ख़त्म हो गई, डन हो गया। किसी को कोई डाउट है, कोई तकलीफ है तो मुझे बता देना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ठीक है भैया। आगे बढ़ें। क्लास थर्ड ग्रेड का ये math है साथियों, इसमें क्या पढ़ना है जरा ध्यान से देखना। इसमें हम लिखे हैं इंग्लिश में, लेकिन इसको करना हिंदी में है, समझाएंगे सब हिंदी में, टेंशन नहीं लेने का। कह रहा है कि ten less than thirty four is, मतलब ये कहने का इनका ये है कि चौंतीस से दस कम, बताओ चौंतीस से दस कम कितना होगा, बस वही निकालना है। तो चौंतीस से दस कम कितना होगा, सबको पता है चौबीस होगा। लेकिन आप कहोगे इतना छोटा काहे को पढ़ा रहे हो, रोज यही जोड़े घटावा, क्योंकि ये जो बैच चल रही, जो अपडेट हो रहा है अभी प्रेजेंट टाइम में, ये आप देखो थर्ड ग्रेड की है, तो थर्ड ग्रेड वालों को हम इससे ज़्यादा हाई लेवल नहीं पढ़ा सकते हैं, ठीक। थर्ड ग्रेड का है मतलब जिनको math सीखना है उनके लिए है, कक्षा तीन वाले बच्चे के लिए नहीं है। लेकिन जो शुरू से सीख रहे हैं उनको डायरेक्टली हम अभी अवकलन समाकलन बताने लगेंगे तो उन्हें नहीं समझ में आएगा, ठीक। अगला 53 से 20 सब्ट्रैक्ट करना है, तो 53 से 20 सब्ट्रैक्ट आप लोग आराम से कर सकते हो, ऐसे लिख के भी कर सकते हो, क्यों भैया सभी कर सकते हो ना। थ्री में से जीरो जाएगा तो थ्री, अब फाइव में से टू जाएगा तो थ्री, ये हो गया। तो यहाँ पर हम थर्टी थ्री लिख सकते हैं। एक और भी तरीका है, वो तरीका कौन सा है, वो ये है कि आप फिफ्टी थ्री माइनस ट्वेंटी कर दीजिए, ऐसे बगल बगल में सब ट्रैक करते हैं, थ्री में से जीरो जाएगा तो थ्री और फाइव में से टू जाएगा तब थ्री, तो ये होता है आपका स्तंभ मेथड। ये एक हो गया कॉलम मेथड ना, स्तंभ कॉलम एक ही है, पंक्ति मेथड हो गया वो, ठीक है, समझ गए। अगला ऐसे मुझे उम्मीद है कि सब आप लोग कर लेंगे। Eleven more than thirty one, मतलब कि थर्टी वन से ग्यारह अधिक कितना होगा। तो भैया यहाँ पे एक चीज़ और आप समझ लीजिए, पता है क्या समझना है, समझाता हूँ। देखिए ये इसको तो सीख लिए, ठीक है, इसको मिटा देता हूँ। आ, ये अगर छोटे बच्चे बन के हम हल करें तो ये चीज़ें हमारे लिए थोड़ी कठिन हो जाती हैं, तो थोड़ा इनका आसान तरीका, जैसे हमें इलेवन सॉरी थर्टी वन में इलेवन ऐड करना है ना, तो इसको सबको आप लोगों को पता हो गया होगा कि यार ये बड़ी बात नहीं है, तो फोर्टी वन होगा, गलत हो गया, फोर्टी वन होगा ही नहीं।
फोर्टी टू होगा। One one two three one four, है ना? इसको करने का एक और आसान तरीका, देखिए जैसे हमें थर्टी वन में इलेवन ऐड करना है ना, करना है ना, तो इसे हम ऐसे ना करके एक और तरीके से कर सकते हैं। वो तरीका कौन सा है? इसे थर्टी प्लस वन कर लीजिए, इसे टेन प्लस वन। ये तरीका ज़्यादा अच्छा रहेगा छोटे बच्चे बन के अगर आप करेंगे। वन में वन एड हो जाएगा, सबको पता है, बीच में प्लस, जीरो में जीरो तो जीरो रहेगा, थ्री वन फोर, यानी फोर जीरो फोर्टी में टू ऐड करोगे तो फोर्टी टू आएगा। ये स्टेप बाय स्टेप आपको सीखने में आएगा। सबको समझ में आ रहा है? जिनको हाई फाई देखना और ज़्यादा आगे लेवल का देखना है ना, लास्ट में अभी वीडियो आप स्किप करके देख लीजिए अगर आपको सिर्फ नंबर लेना है। हम अभी अपना नंबर शेयर करेंगे, उस पर संपर्क करके आप PVR study app में जा करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपको ये सब स्किप करके आगे मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे, अगर सब कुछ सीखना भैया तो स्किप नहीं करना, थोड़ा टाइम दे दीजिए। जितना आप बर्बाद कर देते हैं मोबाइल में, सोशल मीडिया पर, अपने फालतू के कमीने दोस्तों के साथ, उतना यहाँ अगर दे देंगे तो बहुत कुछ मिल जाएगा। चलिए, सिक्सटी सिक्स से इलेवन कम कितना होगा भैया? सिंपल सा है, इसको भी सब्ट्रैक्ट कर लो यार। सिक्सटी सिक्स से इलेवन सब्ट्रैक्ट करो, फिफ्टी फाइव आएगा। इसको करने का एक और तरीका है, अगर आप कहो तो मैं बता दूं, बताऊं? इसको करने का एक और तरीका है, यही चीज़ मैं अगले पेज पे कर रहा हूँ, देखना। सिक्सटी सिक्स से इलेवन, ठीक है। देखो इसका एक तरीका ये है कि भैया सिक्सटी सिक्स को हम साठ धन छः लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। इलेवन को हम दस धन एक लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते हैं ना। हमें क्या करना था, दोनों को घटाना था। हमने क्या किया, हमने सिक्सटी सिक्स को और इलेवन को एक नए नए रूप में लिखा है बस। तो वन सिक्स में से जाएगा तो फाइव और प्लस जीरो से जीरो जाएगा जीरो, सिक्स से वन जाएगा फाइव, यानी फाइव जीरो फिफ्टी में फाइव ऐड करना है तो फिफ्टी फाइव तो आएगा ना, बोलो आएगा ना, आएगा। तो इसमें कौन सी बुराई है? ये मतलब एक है तो है, चाहे इसको करिए ऐसे, हम्म, चाहे ऐसे करिए। सबको समझ में आ रहा है जो मैथ सीख रहे हैं। देखिए ये क्लास हमारे कुछ ऐसे पेरेंट्स भी ज्वाइन करते हैं जो अपने छोटे छोटे नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों को पढ़ाने के लिए करते हैं, और वो खुद से पढ़ते हैं, मम्मियाँ पढ़ती हैं उनकी, चाची चाचा अंकल आंटी बाबा दादा पढ़ के उनको सिखाते हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि बाबा दादा या अंकल आंटी उनको आता नहीं है। आपने अभी देखा होगा एक ट्रेलर कहीं ना, मैथ जानना और मैथ पढ़ाना दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। टीचिंग इज एन आर्ट, है ना। तो इसलिए करते हैं कि यहाँ से सीख करके कैसे क्या करना है वो बच्चों को सिखाते हैं, सिंपल सी है। चलिए आगे बढ़े, इतना हो गया। इस पेज पे कुछ छूटा था पीछे क्या? नहीं, हो गया, ये सब हो गया। आ, आगे क्या है देखिए, कह रहा है can you do another way, क्या आप इसे किसी और तरीके से कर सकते हैं, क्या आप इसे और किसी विधि से कर सकते हैं। आइए, यहाँ पर दो विधि दी गई है, क्या आप कोई तीसरी विधि लगा सकते हैं इनको जोड़ने का? देखो इसमें छः में तीन जोड़ोगे नौ, और भैया ये तीन को पाँच में जोड़ोगे आठ, यानी एट्टी नाइन आएगा। और छः में तीन जोड़ोगे नौ, पाँच तीन आठ, एट्टी नाइन आएगा। इसको कह रहा क्या और कोई तरीका है आपके पास? देखो हम ये तरीका कर सकते हैं, थर्टी थ्री को हम ऐसा लिख सकता हूँ, ठीक है भैया, हम्म, कोई डाउट नहीं। फिफ्टी सिक्स को भैया हम ऐसा लिख सकता हूँ बाबू, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को, जोड़ दीजिए नौ जीरो और ये आठ, यानी अस्सी में नौ जोड़ोगे तो नवासी। बोलो बात वही हुई ना, सब वही आया ना। तो ये आपका फर्स्ट मेथड हो गया, सेकंड मेथड हो गया, और आप इसे कह सकते हो कि भैया हो ये सी मेथड हो गया। किसी को कोई डाउट तकलीफ तो बता देना मेरे भाई, नहीं ना? आगे बढ़ें, चलिए अगला। अब आ गया जोड़ यानी एडिशन। ये बहुत सिंपल सा है, इसमें पहले हम कुछ हासिल वाले जोड़ करेंगे, कुछ बिना हासिल वाले करेंगे, बस आपको एंड तक देखते रहना है। हम मानते हैं कि आपको ये लगभग चीज़ें आ रही होंगी, लेकिन एक बात याद रखना, इसमें अगर मैं दस पॉइंट पढ़ाऊंगा आपको आठ पॉइंट आता होगा, लेकिन बीच में अगर आपको दो भी पॉइंट नहीं आता मेरे भाई ना, मिस कर गए ना, तो आगे की मैथ में आपको मुसीबत हो जाएगी। इसलिए आपको ये देखना जरूरी है, स्पीड डबल करके देखिए, लेकिन देखिए ज़रूर। और अगर आप इसे यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आप बड़े भाग्यशाली हैं, क्योंकि ये कोर्स का सारा कंटेंट सिस्टम बाय सिस्टम सिर्फ PVR study के ऑफिशियल ऐप में मिलता है। यूट्यूब पर बहुत सारे कंटेंट हैं इस तरह के हमारे, लेकिन आपको अगर अच्छा वाला फीलिंग लेना है ना, बढ़िया वाली वीआईपी वाली, आप ऐप में ज़रूर आना एक बार। चलिए इनको जोड़ना है, इनका तरीका सिंपल में है, ऐसे जोड़ लीजिए। सेवन में वन ऐड करेंगे एट, और थ्री में टू ऐड करेंगे थ्री टू फाइव। इसको भी ऐसे कर लीजिए, नाइन में वन ऐड करेंगे टेन, टेन का जीरो याद रखना, कैरी आया वन, और फाइव थ्री एट, एट में वन नाइन। कोई समस्या परेशानी तो बता देना, टेंशन नहीं लेने का। इनको ऐड करिए, देखिए लास्ट के दो डिजिट, तो नाइन फाइव फोर्टीन यानी नौ पाँच चौदह, हासिल आया एक, याद रखना इसे भूलना नहीं। अब ये नौ में जीरो जोड़ोगे तो कितना होगा, नौ ही रहेगा, हासिल एक कितना हो जाएगा फिर दस, दस का जीरो, फिर से हासिल आया एक। अब तीसरा अंक तो यहाँ बचा नहीं, इसमें जोड़ देंगे दो, क्यों सही लिखा है, गलत है यार ये, सही है। ये सौ मान लो, इसको भी सौ मान लो तो दो सौ हो गया, और ये पाँच था, एक इसमें आएगा चार, सही है। अब इधर आ जाइए, सबसे पहले हम ऐसे क्वेश्चन करेंगे जिसमें हासिल नहीं आता है, जैसे चार दो छः, तीन एक चार, आठ तीन ग्यारह, कोई डाउट नहीं ना इसमें। आगे बढ़ें, सात चार ग्यारह, हासिल एक, तीन एक चार, एक पाँच, क्यों भाई सेवन में फोर ऐड किया कितना हुआ इलेवन ना, इलेवन ऐसे लिखते हैं तो इलेवन का एक नंबर यहाँ लिख दिया और एक ये हासिल बच गया था, इसको यहाँ लिख लो। अब थ्री वन फोर और ये वन एड हो गया फाइव, नौ सात नौ छः पंद्रह ना, क्यों सही है, नाइन सिक्स फिफ्टीन। ऐसे इधर आ जाएंगे, सेवन सिक्स थर्टीन, कैरी आया one, three two five one six और नाइन वन टेन। जल्दी लिख लीजिए, कोई डाउट है तो बताइए। मैं बार बार एक ही अनुरोध करूंगा कि आप क्लास को पूरा देखेंगे। अगर आपको मैथ सीखना है, नहीं आती ना, तो पूरा देखें। एक बात याद रखें, कभी-कभी हमें किसी का मोटिवेशन देख के बहुत जुनून चढ़ता है, एकदम जोश इतना चढ़ता है कि हम आसमान से कूद जाएं ज़मीन पे, लेकिन वो जोश एक दो घंटे बाद ठंडा पड़ जाता है। तो ऐसे जोश का कोई मतलब नहीं है। ऐसा जुनून होना चाहिए, वो हमेशा लगा रहना चाहिए। कहते हैं ना, एक आग सीने में धधकनी चाहिए, और वो तब तक जब तक वो मिले ना जिसे आप चाहते हो। मतलब जिसे का मतलब ये जो चाह रहे हो, बाकी तो इंसानों की कोई कदर नहीं दुनिया में आजकल, कोई वैल्यू नहीं है। आगे बढ़ें, कोई डाउट नहीं ना इसमें। ये फालतू की चीज़ें मिटा देनी, अगल बगल में देख करके लोग कंफ्यूज में जाएंगे ना, मतलब कंफ्यूजन में रहेंगे। अब कुछ स्टोरी क्वेश्चन होगा जो इंग्लिश में होगा उसे मैं हिंदी में पढ़ के बताऊंगा। याद रखना इंग्लिश हमें भी नहीं आती है, मजबूरी में इंग्लिश लिखा गया है, क्यों सुन लीजिए। आपने सुना होगा अक्सर भैया ये हमारा क्या है, कमर्शियल गाड़ी है, ये कमर्शियल वाहन है, सुने हो कभी? आ, हमारे यहाँ बिजली का बिल जो है ना दुकान पे कमर्शियल आता है, इंग्लिश शब्द है ना, लेकिन जानते हो ना कमर्शियल को कभी कोई हिंदी में वाणिज्यिक या व्यावसायिक नहीं बोलता है, ऐसे ऐसे कुछ होता ना हिंदी होता है ना। आजकल तो यूपी बिहार वाले गाली भी इंग्लिश में देते हैं यार, वो लोग जो पढ़े लिखे नहीं हैं। कुछ याद आया आपको? तो फिर कुछ चीज़ें होती हैं जो हम सिर्फ इंग्लिश में ही जानते हैं, इंग्लिश में ही सीखते हैं। जैसे ट्रेन आप देख लो, हाँ ट्रेन वगैरह क्या है, इंग्लिश का शब्द तो है ना शायद, तो अक्सर लोग सब ट्रेन ही बोलते हैं ना, छोटा बच्चा भी जानता है ट्रेन किसको बोल रहे हैं। कोई रेलगाड़ी कहता है हम रेलगाड़ी जाएंगे, हाँ अक्सर सुनते हो कहीं रेलगाड़ी? बहुत कम आपको सुनाई पड़ेगा रेलगाड़ी शब्द। ट्रेन से हर कोई बोलता है, किससे आ रहे हैं? ट्रेन से आ रहे हैं, हाँ समझ रहे हो, प्लेन से, फ्लाइट आ रही है, फ्लाइट से।
कभी सुनते हो कि हवाई जहाज़ से जाएंगे? नहीं ना। तो अक्सर बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग सिर्फ इंग्लिश में ही यूज करते हैं, हिंदी में नहीं करते हैं। तो छोटी छोटी चीज़ें इसलिए इनको इंग्लिश में लिखा गया है, बाकी आगे चल के हिंदी में ही रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों मिक्सचर रहेगा। तो हमारे यहाँ ऐसे भी छात्र हैं जो तमिल बोलते हैं, भोजपुरी वगैरह बोलते हैं, या बंगाली वगैरह बोलते हैं, या मराठी बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं, वो हिंदी अगर नहीं समझ पाते अच्छे से, इसलिए दोनों लैंग्वेज मिक्स करके रहता है। लोगों की टेंशन रहती है इंग्लिश का लिख दिया, इसलिए इतना मैं बीच में ज्ञान दे रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ें। क्या कहता है कि a factory made 270 bulbs on the first day and second day कितना बल्ब मेड कर रही 123। How many bulbs did the factory made all together, मतलब फैक्ट्री कुल मिला के टोटल कितने बल्ब बनाई ना, यही ना। आप लिखोगे first day factory made bulbs equal, first day factory made bulbs equal 270, second day factory made bulb equal 123, factory made total bulbs equal, factory made total bulbs equal, इसको ऐड कर देंगे 3729। कोई डाउट नहीं ना। इसको हिंदी में कैसे लिखेंगे? आप ऐसे लिखेंगे, फैक्ट्री मतलब कंपनी, हम्म, यही होता है ना। कंपनी पहले दिन, कंपनी द्वारा, कंपनी द्वारा पहले दिन बनाई गई बल्बों की संख्या बराबर 270। कंपनी द्वारा पहले दिन बनाई गई बल्बों की संख्या बराबर 270। कंपनी द्वारा दूसरे दिन बनाई गई बल्बों की संख्या बराबर 123। नीचे लाइन में लिखेंगे कंपनी द्वारा बनाई गई कुल बल्बों की संख्या बराबर, कुल बल्बों की संख्या बराबर, दोनों जोड़ देंगे, बस हो गया 393। पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। कह रहा a shopkeeper Rafi had 153 candle. बहुत आसान है, इसमें से आपको थोड़ा थोड़ा इंग्लिश का भी ज्ञान हो जाएगा। कह रहा आ शॉपकीपर, शॉपकीपर मतलब होता दुकानदार, रफ़ी मतलब एक लड़के का नाम है, इसने एक सौ तिरपन कैंडल रखा है, इसके पास में एक सौ तिरपन कैंडल है। Paras give him 237 more candle. Paras उसका नालायक दोस्त था एक, जो उसे दो सौ छत्तीस कैंडल और दे दिया, ले बेल रख ले और ले, समझ रहे हो। फिर कह रहा how many candle does Rafi now, अब रफ़ी के पास कितने कैंडल हो गए। कैंडल मतलब मोमबत्ती, दिवाली वगैरह अब देखे हो ना जलती है ना, दिए गायब हो गए आजकल, मोमबत्ती जलने लगी। तो क्या करना है, अब लिखो shopkeeper Rafi has candle equal one fifty three.
Paras give him candle equal to thirty seven. Now Rafi had total candle equal seven three ten, carry आया one, five three eight one nine two one three, बस हो गया। हिंदी में ऐसे लिखेंगे, दुकानदार रफ़ी के पास कुल मोमबत्तियों की संख्या बराबर एक सौ तिरपन, उसके दोस्त पारस के द्वारा दी गई मोमबत्तियों की संख्या बराबर दो सौ सैंतीस। अब रफ़ी के पास कुल मोमबत्तियों की संख्या बराबर कितना? तीन सौ नब्बे। डन, कोई डाउट परेशानी टेंशन नहीं। चलो आगे बढ़ें, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। Any doubt any tension any परेशानी तो बता देना। अगला कह रहा है कि a train compartment is carrying 132 people. एक ट्रेन का कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट मतलब जानते हो आप, डिब्बा मान लो, कहते हैं ना ट्रेन का डिब्बा होता है, हमारा भाई बी वन कोच है, हमारा ए वन कोच है, जनरल कोच है, स्लीपर कोच है। देखे हो ना ट्रेन, रेलगाड़ी अभी जो बोल रहे थे, देखो ट्रेन आया ना, ये भी इंग्लिश वर्ड है, इसको कहीं हिंदी में लिखेंगे उसमें भी ट्रेन लिखते हैं, रेलगाड़ी नहीं लिखते। हम्म, तो कह रहा है कि एक ट्रेन के कंपार्टमेंट में 133 पीपल, मतलब या इंसान, आप लोग हम लोग जैसे यात्रा कर रहे हैं, एंड अनदर कैरिंग 123, दूसरा कितना ले जा रहा है 129। तो पूछ रहा है नीचे how many people are there in both the compartment, तो दोनों कंपार्टमेंट में मिला करके कुल कितने लोग यात्रा कर रहे हैं बताओ, बता लोगे ना आप। लिखो number of people in first compartment equal 132, number of people in first compartment equal 132, number of people in second compartment equal 129। अब लिखो number of total people in both compartment equal nine to eleven, carry आया one three two five one six one one two. समझ में आया ना? हिंदी में लिखेंगे कि ट्रेन के पहले बोगी में, पहले डिब्बे में कुल व्यक्तियों की संख्या बराबर 132, ट्रेन की दूसरी बोगी में या दूसरे डिब्बे में कुल व्यक्तियों की संख्या बराबर एक सौ उनतीस। फिर नीचे लिखेंगे दोनों बोगियों में या दोनों डिब्बों में कुल लोगों की संख्या बराबर दो सौ इकसठ। मैं सामने से बीच बीच में गायब हो जाता हूं जिससे आप लिख सको, ठीक है। क्या क्या पढ़ेंगे इसमें? पहले हम पढ़ेंगे तीन डिजिट का एडिशन, फिर सेंटीमीटर और मीटर में कंपेयर करना है, क्योंकि इस क्लास का जो लेवल है वो थर्ड लेवल है, यानी कक्षा तीन के लेवल का math है। अगर आपको और ज़्यादा हाई फाई चाहिए तो फिर आपके काम का ये क्लास नहीं है, अगला देखना। हाँ, एड्ज एंड कॉर्नर पहचानना, मतलब किनारे और कोना में अंतर निकालना। हो सकता है आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें नहीं पता है, अभी देखोगे समझ में आएगा। छोटी और बड़ी वस्तुओं का ज्ञान, इतनी चीज़ें जो है हम इस सेशन में सीखने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं पहले से। थ्री डिजिट का एडिशन सभी देख रहे हो, ठीक है, देखो मगर प्यार से। पहले का आंसर कितना आएगा? आ, कोई भी एनीवन कमेंट कर सकता है अपने मन से। आओ चलो देखते हैं। चलो भैया, सेवन फाइव कितना होगा? ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू, क्योंकि ऐसे लिखते हैं ना ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का जो ये टू है वो यहाँ पे हो जाएगा और वन ये हो जाएगा, कैरी इसके खोपड़ी पे हो गया। Nine two eleven, eleven one twelve का टू, इसमें भी क्या आया? वन कैरी आया, इसके ऊपर हो गया। थ्री वन फोर और वन ऊपर वाला फाइव, कोई डाउट नहीं। अगला नाइन थ्री कितना होगा भाई? ये भी हो जाएगा वही nine one ten two twelve, तो ट्वेल्व का ये टू जो है यहाँ रहेगा और ये वन यहाँ कैरी हो जाएगा। अब टू वन थ्री और वन कैरी फोर, इसमें कोई कैरी नहीं आया, थ्री थ्री सिक्स। सबको समझ में आ रहा है? कोई डाउट परेशानी होगी तो बता देना, टेंशन नहीं लेने का। इसमें फोर सिक्स टेन यानी छः चार दस का जीरो हासिल आया कितना? एक, और जीरो में जीरो जोड़ोगे तो जीरो ही रहेगा और फिर उसमें हासिल जोड़ दोगे तो वन हो जाएगा। ये चार तीन सात, डन। अगला देखो भैया, ये three six nine five six यानी छः पाँच ग्यारह का एक, हासिल इसमें भी एक आ रहा है, चार तीन सात और एक आठ, कोई डाउट नहीं किसी को। ये क्वेश्चन नेक्स्ट खुद से करना है, पक्का सभी कर लेंगे। चलो देख लो पूरा स्क्रीन, आगे बढ़ें। देखिए इसमें बहुत मज़ेदार है, इंटरेस्टेड है, क्योंकि ये थर्ड क्लास के लेवल का है, तो इसमें बच्चों के लिए मैं बहुत सारी चीज़ें लाया हूँ। केला लाया हूँ, कुआँ लाया हूँ, सिख की पगड़ी लाया हूँ, हाथी लाया हूँ, कंप्यूटर और गन्ना सब लाया हूँ। आइए इसमें क्या करना है, कंपेयर करना है सेंटीमीटर या मीटर। मतलब ये जो यहाँ पर नाम या चित्र दिए गए हैं ये सेंटीमीटर में हो सकते हैं या मीटर में, आप इसे सोच के बताओगे, ठीक है। चलो सेंटीमीटर और मीटर होता क्या है, मैं इसके लिए आपको एक औजार ला के दिखा देता हूँ, रुके रहो। मेरे पास मीटर वाली एक पटरी भी थी, लेकिन अभी इस समय प्रेजेंट में नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत नालायक टाइप के रहते हैं साथी, वो उठा ले जाते हैं। फिलहाल ये मैं इंची टेप ले आया हूँ, आप देख लो। भैया सेंटीमीटर क्या है जानते हो? आ, सेंटीमीटर बाबू आप ऐसे नहीं समझ पा रहे होंगे, काफ़ी दूर है वहाँ से। सेंटीमीटर का मतलब इतना बड़ा, आप आ, जैसे देखो आ, एक मिनट बस दिखा रहा हूँ, देखो समझना टाइम लगेगा। ये जितना ही दिख रहा है ना, ये आपको दिख रहा है कि नहीं? जूम करेगा तो दिखेगा। इतना क्या है, सेंटीमीटर है, इतना एक सेंटीमीटर है। यानी मोटा मोटा आप ये जान लो, मैं नाप के दिखा दूं आपको, तो मेरा जो ये अंगूठा है ना हाथ का, अरे जिसमें नेल पॉलिश लगाते हैं, इतना तो आप सभी जानते हो, नहीं जानते तो आपके घर में भाभी होंगी, मम्मी होंगी, उनसे पूछ लेना कि नेल पॉलिश कहाँ लगाते हैं। हम्म? नाखून पॉलिश बोलते हैं ना शायद ऐसे। तो जिसमें नाखून पॉलिश लगाते हैं ना, ये एक सेंटीमीटर से कम होता है, चाहे वो लेडीज का हो चाहे जेंट्स का हो। सॉरी, एक सेंटीमीटर से कम नहीं यार, ज़्यादा होता है। एक मिनट फिर से नाप लेने दो मेरा, हो सकता है कुछ महिलाओं में और बड़ा होता है। हाँ, एक से दो सेंटीमीटर होता है, मतलब एक सेंटीमीटर से ज़्यादा होता है, दो से कम होता है। तो कोई भी अगर लेडीज होंगी, लड़कियों महिलाओं में ज़्यादा होगा तो दो सेंटीमीटर का होगा, दो से ज़्यादा कभी नहीं होगा, ठीक है। तो यानी जो ये नेल होता है, नाखून जहाँ लगाते हैं नाखून पॉलिश, वो क्या होता है, एक सेंटीमीटर से बड़ा और दो से छोटा। तो आप ये तो समझ गए होंगे कि एक सेंटीमीटर का मतलब क्या होता है, समझ गए ना। अब चलो, अब बताओ, अब width of a computer screen, एक कंप्यूटर स्क्रीन की जो चौड़ाई है वो किसमें हो सकती है, मीट सेंटीमीटर में या मीटर में, किसमें हो सकती है बताओ। ये मिट ना जाए यार, इधर ले आऊँ, नहीं मिटेगा ना, नहीं मिटेगा, ठीक है चलो। एक कंप्यूटर स्क्रीन की जो चौड़ाई है भैया वो क्या हो सकती है बताओ, सेंटीमीटर में हो सकती है कि मीटर में? देखो बहुत सिंपल है, ये कंप्यूटर स्क्रीन है, इसकी ये चौड़ाई है, ये सेंटीमीटर में होगी कि मीटर में? भाई सिंपल सी बात है, बहुत सारे कंप्यूटर आपने देखे होंगे, हमारे पास भी एक दो डिब्बा यहाँ पे रखे हुए हैं, इनकी चौड़ाई देख लो, ये ये क्या है, कंप्यूटर है। मैं पूरा प्रैक्टिकली सब कुछ दिखाऊंगा आपको। इसकी चौड़ाई, ये चौड़ाई जानते हो, हम्म, यही ना, ये तो ऊंचाई हो गई। तो ये मीटर में नहीं है, अगर हम मीटर में नापेंगे तो भैया मीटर का मतलब जानते हो कितना होता है, गिर ना जाए ये, नहीं फुट फाट जाए इसी में। देखो मीटर का मतलब होता है सौ सेंटीमीटर, आ, रुको, आ, मीटर का मतलब इतना होता है, इतना इतना, दिख भी नहीं रहा आपको इसमें, ठीक है। तो अगर इसे हम मीटर से नापेंगे ना भैया तो इतना होता है, पूरा आपको नहीं दिख रहा ना इतना, जितना मैं पकड़ा हूँ, इधर मैं जहाँ पकड़ा हूँ और इधर जो इतना निकला हुआ है, ये इधर नहीं, पूरा पूरा जितना इधर निकल रहा है, तो इतना बड़ा कंप्यूटर की स्क्रीन नहीं होती, यानी मीटर में तो कतई नहीं होती है। कंप्यूटर की जो स्क्रीन होती है वो सेंटीमीटर में, और दुकान पे जब बिकता है तो इंच में कहते हैं, मैकबुक तेरह इंच का है हमारा जो है, हाँ ठीक है, हमारा लैपटॉप, हमारी एलसीडी कहते नहीं, हमारे घर में बत्तीस इंच की टीवी लगी है, तो मीटर में नहीं नापते कभी भी, ठीक है। जो डिजिटल पैनल है जिस पे आप पढ़ रहे हो ना, ये डिजिटल पैनल पचहत्तर इंच का है, ठीक है, कितना है, सेवेंटी फाइव इंच का ये पैनल है। पूरा पूरा अगर हम नापें तो एक बार में हाथ फैला के नहीं नाप सकते हैं, इतना चौड़ा है ये।
समझ रहे हो? तो समझ गए ना? यानी कंप्यूटर स्क्रीन की जो चौड़ाई है भैया वो मीटर में नहीं नापी जाएगी, किसमें नापी जाएगी बाबू? सेंटीमीटर में। समझ गए? तो इस चित्र को मैं यहाँ से हटा दूंगा, अब जिसका काम हो जाएगा उसको हटा दूंगा क्योंकि जगह नहीं मेरे पास। ठीक है, डन। तो पहले का आंसर क्या हो गया? पहले का आंसर हो गया बाबू सेंटीमीटर में। ठीक है, दूसरा, अब देखो ये चीज़ मिटाने के लिए देखता हूँ मिट जाए, ठीक है, हाँ मिट गया, ठीक है, डन, सेंटीमीटर में। ठीक है भैया। लेंथ ऑफ अ पगड़ी वन बाई सिख। सिख जो पगड़ी पहनते हैं इनके लिए बहुत ही सम्मानीय चीज़ होती है ये। ये मीटर में हो सकती है कि सेंटीमीटर में, बताओ। इसका ये मतलब नहीं कि इतनी बड़ी खोपड़ी है तो मीटर सेंटीमीटर किसमें। जो पगड़ी का कपड़ा होता है देखे हो, गमछा देखे हो, क्यों भाई ऐसे ही तो होता है ना जो लोग बांधते हैं, पता होगा ना। हम्म, अक्सर लोग हमारे हरियाणा से भी हैं, केरला कर्नाटका से हैं, दूर दूर से हैं, सब लगभग सब कई तरह के लोग हैं। तो ये कपड़ा तो बड़ा होता है ना जो सिर में बांधते हैं, एक रुमाल थोड़ी होती है। जैसे आपने तौलिया देखा होगा, टॉवल बाथिंग वाला, वो तो बड़ा भारी होता है, मतलब वजन में, बाकी लंबाई उसकी ज़्यादा भारी नहीं होती है। तो मीटर में आप कह सकते हो, ठीक है। पगड़ी को किसमें आप मीटर में कह सकते हो, लेकिन सेंटीमीटर में भी कह सकते हो तो कोई गड़बड़ नहीं है, इसको दोनों में किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन नॉर्मली क्या बोलेंगे, कहते हैं डेढ़, वैसे लगभग फिट में नापते हैं कपड़े वगैरह। इसको भी फिलहाल अगर आप सेंटीमीटर मीटर दोनों कह सकते हो, सिचुएशन पर डिपेंड करता है। छोटा बच्चा है तो छोटी पगड़ी रहेगी, उसका कपड़ा छोटा रहेगा, बड़ा बच्चा है तो बड़ा रहेगा। तो एक मीटर तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा हो जाएगा। हाँ, एक मीटर लंबाई हो सकती पगड़ी की। लो ये नापने वाला है मेरे पास। एक मीटर लंबाई पगड़ी हो सकती ना, इतनी बड़ी हो सकती, कोई बड़ी नहीं। हाँ मीटर में आप कह सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं। इसको क्या कह सकते हो आप, मीटर में कह सकते हो। ठीक है भैया, देख रहे हो ना इनको, पगड़ी वालों को, दद्दा लोग को देख रहे हो ना, ये सभी को समझ में आया ना। ये कपड़ा बड़ा सा होता है तौलिया जैसे जो ना बांधते हैं, ऐसा नहीं होता छोटा सा एकदम। ठीक है, तो इसका काम हो गया इस फिगर का, तो मैं इसको हटा देता हूँ। यार ये तो बहुत कुछ लेके चला गया। ठीक है, डन, आगे बढ़े, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब कह रहा है वन ईयर ओल्ड चाइल्ड, एक साल का छोटा बच्चा क्या मी, एक मीटर लंबा हो जाएगा? हम्म, एक साल का छोटा बच्चा बिल्कुल पिल्ला जैसे रहेगा, जैसे यहाँ पे देखो एक है ना, देखो कितनी प्यारी गुड़िया है ना, खेल रही है। हम्म, मीटर में तो नहीं होगी कभी ये, छोटी सी है ना ये, तो सेंटीमीटर में ही कह सकते हो इसे। क्या? सेंटीमीटर में, समझ गए ना? तो बच्चा क्या हो सकता है? सेंटीमीटर में। अगला बनाना, एक केला। भैया बहुत इंटरेस्टेड चीज़ है ये, बताओ। एप्पल मीटर में हो सकता है? कहीं देखे हो इतना बड़ा केला, इतना बड़ा? हाँ देखे हो कहीं इतना बड़ा केला? नहीं देखे हो ना? तो केला हमेशा आप सिंपल में कह सकते हो सेंटीमीटर में ही हो सकता है। किसमें? सेंटीमीटर में हो सकता है। ठीक है भैया। एन एलिफेंट, एक हाथी। चल भैया हाथी मेरा साथी, आजा आजा राजा, तुम इधर आजा। चलो अब बताओ हाथी क्या हो सकता है? मीटर में हो सकता है कि सेंटीमीटर में? भैया ओ ये हर जगह से मीटर में हो जाएगा। हाथिया की लंबाइया कम से कम दो मीटर होगी इसे। देखे हो हाथी के अगर पास जाके खड़े हो गए तुम ऐसे करके ना, तब वो नहीं पहुंच पाओगे, इतनी बड़ी होती है। अरे गैया भैंसिया इतनी बड़ी बड़ी होती है, हाथी तो बहुत बड़ी होती है। तो ये खतरनाक प्राणी जो आपको दिख रहा है ना, वैसे खतरनाक नहीं होते सभी फिलहाल के लिए। देखो पूरा स्क्रीन में दिखा दूं तो मैं आप तब भी छोटा पड़ जाएगा। ये इतना बड़ा हाथी है ये, इसको हल्के में ले रहे हो का? ये तो मेरा दादा बन गया है ना, कितना बड़ा लग रहा है ना ये। हम्म तो हाथी की लंबाई मीटर में ही होगी, ये सेंटीमीटर में नहीं होगी। चल भैया हाथी मेरे साथी, तुम निकल लो यहाँ से। कुछ मिटाए तो नहीं ना? नहीं, ठीक है। तो हाथी की लंबाई किसमें? मीटर में, कंफर्म है। पगड़ी तो भी मीटर में आप कह सकते हो, ये तो मैं सेंटीमीटर लिख दिया गलती से। ठीक है। शुगर केन, गन्ना, आप कमेंट करके बताओ मुझे गन्ना क्या हो सकता है, मीटर में सेंटीमीटर में? बोलो। गन्ना देखे हो? गन्ने की फसल ईख, गन्ने के शेर में, गन्ने के शेर में नहीं, गन्ने के खेत में घुस गया शेर। चलो बताओ, ऐसा लग रहा है हम गन्ने के खेत में आके हल गए हैं। हम्म तो गन्ना भैया मीटर में हो सकता है, क्योंकि एक मीटर इतने बड़ा होता है, जितना बड़ा मैं खड़ा करा हूँ नीचे दिख रहा है ना आपको? ऐसे नहीं दिख रहा है, एक मिनट रुक जाए यार। ये दोनों तरफ दिख रहा है ना, जितना पकड़ा हूँ इतना एक मीटर होता है। तो गन्ना तो बहुत बड़ा बड़ा होता है यार, गन्ना आप कह सकते हो मीटर में। क्या कह सकते हो इसको? मीटर में कह सकते हो। ठीक है भाई, गन्ना क्या कह सकते हो बाबू? मीटर में कह सकते हो इसको तुम। ये छोटा हो जाए यार, क्या देखो मिट गया ना इधर साइड में, सब चौपट हो गया ना।
रुको, बैक आता हूँ। चलो गैर ना गया अपनी जगह, ठीक है। तो शुगर केन किसमें? मीटर में। इस तरह से बताओ वाल की चौड़ाई, कुआँ, कुआँ की जो डेप्थ होती है इसको क्या बोलते हैं? चौड़ाई को डेप्थ या क्या बोलते हैं भाई? ये क्या हो सकती है? कुआँ देखे हो? वेल, कुआँ की बड़ी इंटरेस्टेड कहानी है, अगर आप सुनना चाहो तो मैं बताऊं। दिख रहा है? लग रहा है कि मैं पूरा कुआं में ही घुस गया हूँ, है ना? गजब का दिख रहा है ना, इतना बड़ा होल, पूरी दुनिया समा जाए इसमें, लग रहा है ऐसा। जानते हो जब हम लोग छोटे थे, अरे यार छोटे क्या, क्लास सिक्स तक कुआं से पानी भर भर के हम लोग ने नहाया है, पिया भी है, यहाँ तक कि भैंस तक धुला है, समझ रहे हो? और हम लोग के जहाँ पे पानी खींच के ले जाते थे ना, बत्तीस फीट की वो रस्सी लगती थी, उबहन बोलते थे उसको, रस्सा, बत्तीस फीट की। उस रस्से का वजन इतना होता था कि उस अवस्था में हम लोग का जितना वजन रहता था ना, उस रस्से का वजन छोटे बच्चों के वजन के बराबर रहता था। हम लोग थोड़े बड़े हो गए थे छः सात में, तो थोड़ा ज़्यादा भारी थे, इतना भारी रस्सा रहता, समझ रहे हो? कभी कभी अगर हाथ से रस्सी छूट जाती थी तो हम लोग उसको छोड़ देते थे। घर वाले सिखाए थे एक बच्चा अगर कबो कबो फिसल गया, जबलटी भागने लगी ना, छोड़ देना, नहीं तुम चले जाओगे उसी में। तो हम लोग छोड़ देते, रस्सी उसी जाके कुआं में गिर जाती थी। फिर पापा लोग आते थे सब, तो एक कांटा आता था लोहे का, उसको उसमें अब सबके यहाँ कुआं हुआ करता था। पड़ोसन के यहाँ जाके दूर से रस्सा मांग के लाते थे उसके कुआं का, तो उसमें बांध के कांटा ऐसे ऐसे घुमाते नचाते तो फंसा के निकलते थे। ये सब मज़ा कुछ और ही था। आजकल तो हैंडपंप है, आप स्विच दबाए पानी बह रहा है, साला इतना पानी बर्बाद होता है, कहना नहीं चाहिए। कोई कुआं से पानी भर भर बर्बाद करता उस समय तो पता चलती कहाँ किसके दम है अंदर। एक भी पानी बर्बाद नहीं होता था गांव में। क्यों बताओ? अगर सौ फीट गहराई से तुम्हें रस्सी से पानी निकालना है तो तुम एक बाल्टी भरोगे, नहाओगे, पियोगे कि उसको फेंकोगे? दूध से ज़्यादा कीमत इसकी होती थी। दूध तो ऊपर मिल जाता था, गैया भैंसिया ऊपर रहती थी, लेकिन पानी अंदर से निकलता था। बहुत ज़्यादा पुरानी बात नहीं, हम 120 साल के नहीं हैं, बस आज के ज़्यादा से ज़्यादा 10-15 साल पहले होती हैं चीज़ें। फ़िलहाल तो इस वीडियो में आ ही गई बात, तो इमोशन है, मैंने आपको दिखाई दिया, बाकी इनको साइड में कर दो। तो कुआं की जो चौड़ाई है वो मीटर में हो सकती है। किसमें? मीटर में हो सकती है कुआं की चौड़ाई, ठीक है। सेंटीमीटर में भी नापने को तो सेंटीमीटर में भी नाप सकते हो, लेकिन जो पॉसिबल है मीटर में उसको मीटर में ही बोलेंगे, सेंटीमीटर में नहीं बोलेंगे, ठीक है। सभी समझ गए? तो कोई डाउट परेशानी नहीं किसी को? आ, चल भैया ठीक है, डन, बात पक्की, कोई दिक्कत नहीं किसी को। ये क्लोन बन गया यार, क्या हो गया ये?
डिलीट नहीं हो रहा, जाने दो, चलो हटाओ। तो ये हो गया, आगे बढ़े नेक्स्ट। चलो ये चैप्टर कंप्लीट। ये सब काहे को था यार, मजा आ रही कि नहीं? देखो अब तक सिर्फ हम बोलते थे, अब हम दिखाएंगे एक एक, अब दिखाएंगे, सिर्फ बोलेंगे नहीं। इतना कर्जा उधारी ये बोर्ड का है करवाया है, इसीलिए तो, इसीलिए तो कहते हैं आप लोग क्लास को ज्वाइन करिए जिससे कुछ कर्जा कम हो सके। अब मैं रो तो नहीं सकता आप लोग के सामने आकर के कि मैं बर्बाद हो गया, मैं लुट गया, भगवान ना करें कैसा हो। इसलिए मैं थोड़ा सम्मान के साथ कहता हूँ आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज्वाइन करें, जिससे सब पूरा हो सके, आपको हम और बेहतर सुविधा दे सकें, है ना। तो उम्मीद है कि आप भावनाओं को समझ रहे होंगे। आगे बढ़ें। इसमें क्या करना था? हाँ, इसमें भी वही बताना था कि कौन सेंटीमीटर में और कौन मीटर में। हम्म, ऐसा ही कुछ था। अ, इसमें कौन सेंटीमीटर में और कौन मीटर में बता लोगे ना पक्का? हम्म, ये क्या है? ये केंचुआ है। अ, इसमें वो लगाना था सही और गलत मैच करवाना था। ये तो सब एक में लिख दिया हूँ, रुको एक मिनट, क्वेश्चन मुझे देखने दो। इसमें मैच करवाना था कि कौन किसकी लंबाई कितना हो सकती है, ठीक है। आप लोग मुझे बताओ कि केचुए की लंबाई कितना हो सकती है? एक किलोमीटर हो सकती है क्या? केचुए की लंबाई वन किलोमीटर हो सकती है? नहीं, एक मीटर केचुए की लंबाई होना बहुत मुश्किल है। एक मीटर केचुआ, इतना लंबा केचुआ होता नहीं, मैं देखा नहीं अपनी ज़िंदगी में। तो एक मीटर बहुत बड़ी बात है। तो अगर केचुए की लंबाई की बात करें तो ये भी क्या होगा भैया, सेंटीमीटर में होगा। हाँ, ये बचवा जो है ये सेंटीमीटर में हो सकता है, ये भी मीटर में नहीं। और ये साड़ी है, ये महिला नहीं है, इसको मत देखो, ये देखो साड़ी, यहाँ पर दिखाया गया सिर्फ साड़ी, एक ही उद्देश्य है साड़ी दिखाना। तो साड़ी जो है वो मीटर में हो सकती है। आपने देखा होगा साड़ी के कपड़े बड़े होते हैं, आपके घर में माताएं बहनें होंगी, भाभी लोग होंगी, कोई होगा तो आपने देखा होगा कि जो साड़ी अगर सुखाने के लिए कहीं डाली गई, आपने देखा होगा तो बहुत बड़ी होती है, है ना, पूरा रस्सी भी जगह ले लेती है पूरा जहाँ पे डालते हैं उसको, अगर आपने उसको फैला रखा है तो। तो क्या है, सेंटीमीटर में हो सकती है? हाँ, सेंटीमीटर में आप नाप सकते हो, लेकिन ये मीटर में नापी जाएगी अगर दोनों ऑप्शन है तो, क्योंकि मीटर में आसानी होगी, ठीक है। तो इसको आप क्या कह सकते हो, सेंटीमीटर में। आपको यहाँ पर यही समझना है कि कौन सा फिगर जो है वो मीटर में हो सकता है, कौन सेंटीमीटर में और कौन किलोमीटर में। तो बताओ रोड, रोड को सेंटीमीटर में नापना आसान है कि किलोमीटर में? बताओ। रोड एक सड़क पाँच पाँच सौ आठ आठ सौ किलोमीटर लंबी होती है, अगर उसको सेंटीमीटर में नापेंगे ना, लड़का बच्चा पापा मौसिया सब आ जाएंगे, भी नाप नहीं पाएंगे, समझ रहे हो? तो रोड को हमेशा क्या करेंगे, किलोमीटर में नापेंगे, क्योंकि बहुत बड़े बड़े रोड होते हैं, इनकी दूरियां बहुत ज़्यादा होती हैं। इसमें आपको एक चीज़ समझना है, एज एंड कॉर्नर, ये एज, एज बोलते हैं इसको, एज नहीं, मुझे इंग्लिशिया थोड़ा कम आती है, इसको एज बोलते हैं। क्यों, मैं सही पढ़ रहा हूँ ना? ये होता क्या है मैं आपको ये सिखाना चाहता हूँ, कॉर्नर क्या होता है समझना। आ, आजा भाई तुम आजा, आजा आजा मेरे राजा, दिख रहा है ना इसमें, अच्छे से दिख रहा है ना, एकदम बढ़िया दिख रहा है ना? ठीक है, इसी में आपको समझा दूंगा आज। चलो आओ। आ, देखो मेरे भैया, यहाँ पे समझने की कोशिश करना आप पूरा भरपूर। सबसे पहले एड्ज की बात करेंगे, किनारे की बाद में। एड्ज मतलब ही किनारा होता है। तो ये जो फिगर है ना, ये क्या एड्ज है, ये दिख रहा है ना इधर, ये जो साइड साइड का पूरा किनारा है, इसी को एड्ज बोलते हैं। सही बोल रहा हूँ ना मैं? बताओ, इसी को तो एज बोलते हैं ना। थोड़ा और कलर कर लो। ये जो है क्या है, एज है, ये जो साइड साइड वाला है। समझ में आया ना? हाँ, सबको समझ में आया? इसको क्या बोलते हैं, एज बोलते हैं। किसको? अरे ये साइडिया को, इसमें सटा ही रहना चाहिए। ये मेरा कहीं कहीं टेढ़ा हो जा रहा, भाग जा रहा, अलग बात है, बाकी सटा होना चाहिए ये। फिर कॉर्नर कहाँ गया? ए रज्जा चच्चा हो, कॉर्नर या कोना ये होता है ये, अगर इसी में मैं दिखाऊं इसमें तो ये होता है ये, इसमें ये है, इसमें ये है, इसमें ये है, यानी कितने कोने हैं अगर इसमें बताऊं। देखो एक कोना ये हो गया, एक कोना ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। इन्हीं को क्या बोलते हैं, कॉर्नर बोलते हैं। समझ रहे हो? इनको क्या बोलते हैं, कॉर्नर बोलते हैं, कोना बोलते हैं। ठीक है, जैसे अगर मैं पूछूं इसमें कितने कॉर्नर हैं, बताओ, बता लोगे इसमें कितने कॉर्नर हैं क्रॉस में? तो देखो एक कॉर्नर इधर है, एक इधर है, दो तीन, यहाँ पर एक चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। कितने कॉर्नर थे? बारह कॉर्नर थे उसमें। इसमें कितने कॉर्नर हैं? एक दो तीन चार। समझ में आया? अगर इसमें किनारों की बात करें A E D G E edge की, तो कितने हैं? एक एज ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, चार है।
समझ में आया ना? बहुत अच्छे समझ रहे हो, कोई डाउट होगा तो बता देना, बिल्कुल तकलीफ नहीं लेना एकदम। क्लास थर्ड लेवल अभी पहुंचे हो, अभी और आगे जाना है। जिनको मैथ सीखना है मैं एक ही अनुरोध करूंगा कि सारा भाग देखेंगे, बीच में छोड़ छोड़ के नहीं जाएंगे, नहीं तो पूरा असली वाला मज़ा नहीं आएगा। हो सकता है कि इसमें से आप बहुत सारे टॉपिक जान रहे होंगे, लेकिन मेरे भाई अगर एक भी टॉपिक मिस हुआ तो सही नहीं है। हम्म क्लास रिकॉर्ड हो रही, रात के एक बज के छब्बीस मिनट हो रहा है और हमारी कोशिश है अब जो बच्चे पढ़ने में सीरियस हैं सिर्फ उनको पढ़ाना, बाकी जो कमेंट में मज़ा लेने आते हैं, हेलो गुड्डू भैया कैसे हो, हेलो पूजा खाना खाई कि नहीं, उनका उद्देश्य वही है, वो कुछ दिन आएंगे बस। ऐसे लोगों का मेरा अब टारगेट नहीं है। अब तक मैं ऐसे लोगों को खुश रखता था चलो आ रहे हैं लोग, नहीं। आगे बढ़ें। तो अब मुझे कमेंट करके बताओगे या फिर आप व्हाट्सएप पे लिख के भेजना, समझ गए हो ना? इस वाले फिगर में कितने एड्ज हैं, कितने कॉर्नर हैं, इसमें बताना, इसमें बताना कितने एड्ज हैं, कितने कॉर्नर हैं, सारे में बताना जितने फिगर हैं, ठीक है। तो ये तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पाँच बीस, कितने हैं कुल? बीस आकृतियां हैं, बीस तो इधर हैं। ए भैया बहुत हैं यार, रुक जा बताऊं कितना है। एक दो तीन चार पाँच, पच्चीस हैं कुल पच्चीस। अब इन पच्चीसों में मुझे आप बताओगे कि कितने एड्ज हैं किसमें, कितने कॉर्नर हैं, बता लोगे ना सभी? इन सब में मुझे बताना, नंबर अभी लास्ट में दिखाऊंगा, उस पर भेजना। जो बच्चे एप्लीकेशन में ज्वाइन किए हैं उनका मैं खुद चेक करूंगा, और जो बच्चे यूट्यूब या कहीं पे डेमो इसे देख रहे हैं उनका हमारी टीम के द्वारा चेक किया जाएगा, वो सिर्फ वीडियो में वहीं कमेंट करेंगे जहाँ पे रहेंगे, ठीक है। मैं कैमरे की बैटरी बदलूंगा, सिर्फ एक मिनट टाइम लगेगा, जाना नहीं कोई भी, उसके बाद मैं तुरंत आ रहा हूँ, ठीक है भैया। जस्ट आ रहा हूँ, मुझे लगता है कैमरा बैटरी चार्ज भी नहीं होगी शायद, कुछ पता नहीं लग रहा है, चार्ज नहीं है, थोड़ा रुक जाना यार, अब तो हो गया धोखा, तो क्या करूँ, बैटरी डिस्चार्ज हो गई है, थोड़ा सा रुक जाना मेरे भाई, मेरे बाबू, मेरे राजा, थोड़ा सा रुक जाना यार, संभल गई बैटरी। चलो आगे बढ़ें। आ, पेन कहाँ रख दिया, इतना हो गया ना, तो आ जाओ आगे। क्या है इसमें, आगे जो चीज़ें थी वो हो चुकी हैं मुझे लग रहा है। आज स्टोरी क्वेश्चन है, इससे आपकी दिमाग की बुद्धि खुलेगी। कहोगे क्या बोल रहे हो, जो भी मैं बोला आप समझ गए, मतलब आपका दिमाग खुलेगा इससे, इस तरह के क्वेश्चन से, बाकी कोई मतलब नहीं। क्लास थर्ड लेवल का ये क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ से आपका खोपड़ी एक्टिवेट होगी, समझ रहे हो। चलो आ, कुछ लोग पहले गरिया रहे होंगे तो इंग्लिश में लिखा है, इंग्लिश हमें खुद नहीं आवत भैया, हम हिंदी में ही पढ़ाएंगे, टेंशन नहीं लेने का। चलो तो क्या कहता है क्वेश्चन पहला, कह रहा है कि Reena noted the electricity meter reading of her house. मैं इसको हिंदी में सब बताऊंगा, टेंशन नहीं लेने का। इसमें कुछ वजह थी इंग्लिश में लिखने की, इसलिए लिखा हूं, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। मैं हिंदी में बताऊंगा एक एक बात। रीना एक नाम है, noted the electricity meter reading of her house. Reena मतलब एक लड़की, एक बच्ची जो अपने घर के बिजली के मीटर की रीडिंग को क्या की, नोट की। भैया घर में बिजली का मीटर लगा होता है ना, कितना यूनिट खर्चा किया। दिल्ली सरकार तो बिजली फ्री दे रही दो सौ यूनिट फ्री, हाँ यूपी में सरकार राशन फ्री दे रही है, काहे को? तुमको बेवकूफ़ बनाना चाहता हर कोई, समझ रहे हो क्यों? क्योंकि तुम पढ़ो लिखोगे तो सवाल पूछोगे, और अगर तुम नहीं पढ़ो लिखोगे लालच में आकर के आप आपके घर वाले परिवार वाले किसी के पार्टी में शामिल हो जाएंगे, सौ रुपये लेकर के, दो किलो चना लेकर के, दो सौ ग्राम मतलब यूनिट बिजली लेकर के, तो सवाल नहीं पूछेंगे, समझ रहे हो। फिलहाल मैं उसकी बात नहीं करना चाहता हूँ, ये पॉइंट पे चलता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, अपना बुद्धि विवेक का प्रयोग करके ही वोट देना चाहिए, वोट जरूर देना चाहिए। चलिए, कह रहा कि रीना ने क्या किया, अपने घर की बिजली के जो मीटर की रीडिंग थी उसको नोट किया। फिर last month reading was 180 unit, पिछले महीना की जो रीडिंग की यूनिट थी, मतलब मान लो नवंबर 2022 की, वो कितना थी, 180 यूनिट थी, ठीक है। कितना थी भैया, 180 यूनिट थी। This month's reading is 193 unit, और इस महीना की यूनिट कितना है, 193 है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि how much electricity did she use in one month, तो एक महीने में उसने कुल कितना बिजली यूज किया। हाँ भैया क्वेश्चन तो थोड़ा मुझे गलत लग रहा है, लेकिन था ऐसे ही कुछ, ठीक है। क्वेश्चन में गलत ज़्यादा कुछ नहीं है। लास्ट में इसमें यह था how much electricity she use in two months, ठीक है, क्योंकि दोनों को जोड़ना है, यहाँ पर एट बन रहा था बस और कुछ नहीं, ठीक है। तो पिछले महीने में कितना था 180, दूसरे में कितना हुआ 193। तो यहाँ पर टू मंथ या टोटल ऐसे कुछ क्वेश्चन था, इसमें थोड़ा सा कुछ टाइपिंग में मिस्टेक है, तो आप इसे टू मंथ मान लो, ठीक है भैया। क्या मान लेते हैं इसे, टू मंथ। समझ रहे ना आप लोग मेरा बात को कि नहीं? तो टू मंथ के लिए क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे बस। अरे क्लास थर्ड का मैथ पढ़ रहे हो महान आत्माओं, ये समझो कोई इसमें बहुत हाई फाई नहीं है, कक्षा तीन की ganit है, और क्या पढ़ोगे तीन वालों में। हाँ ज़्यादा जल्दी है तो क्लास सिक्स सेवन एट पढ़ लीजिए बस। चलिए जोड़ें तो ये क्या हो जाएगा, जोड़ेंगे तो तीन नौ आठ सत्रह के साथ हासिल एक, एक एक दो एक तीन, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, तीन सौ तिहत्तर यूनिट। कितना? तीन सौ तिहत्तर यूनिट। अच्छा क्या ये ऐसे भी कोई क्वेश्चन बन सकता है? कह रहा है कि noted electricity meter of her पिछले महीने 180 नहीं यार, एक मिनट सुनो पहले। इसमें क्वेश्चन बन रहा है वन मंथ वाला भी। इसमें वन मंथ वाला क्वेश्चन भी बन रहा है। इसको दो तरीके से भी कर सकते हो। जैसे ये बताया, एक तो ये ठीक हो गया कि यहाँ पिछला महीना इतना यूनिट था और इस महीना इतना है, तो how much electricity did she use in one month. तो इसमें काम और भी कर सकते हैं। पता है क्या, रियल तो ऐसे ही बन रहा है भाई, जो अब मैं बताने वाला हूँ, ये जो मैं बता दिया आपको, ये तो मैं क्वेश्चन में चेंज करके बता दिया, ठीक है, आसान हो गया। लेकिन अब रियल क्वेश्चन में आते हैं। रियल क्वेश्चन का ये कहना था कि जब रीना ने मीटर देखा तो उसमें ऑलरेडी जो रीडिंग है वो 180 यूनिट हो चुकी थी। समझ रहे हो, 180 यूनिट हो चुकी थी। मान लो आज देखा एक दिसंबर को तो 180 यूनिट हो चुकी थी। अगले महीना में एक जनवरी को जब वो देखी तो एक सौ तिरानवे हो चुकी थी। तो अब ये बताओ इसने इसके बीच में कितनी बिजली का प्रयोग किया? तो ये निकालने के लिए इसमें से सबट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे भैया, इसमें से घटाएंगे, सबट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। या फिर ऐसे मान लो कोई रेंट पे या किराए पे रहने आता है किसी के घर में, और जो वहाँ पे पुराना मीटर लगा है मालिक का, उसमें ऑलरेडी 180 यूनिट दिख रहा है, तो वो एक महीने रहता है और अगले महीने मीटर में एक सौ तिरानवे यूनिट अगर दिखने लगता है तो उसने कितना बिजली प्रयोग किया बताओ। इसके लिए ये थोड़ी कि उसने एक महीना में एक सौ तिरानवे यूज कर लिया, नहीं, इसमें जो है इसको घटाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, समझ रहे हैं ना। तो इसको क्या करेंगे, इसमें से सबट्रैक्ट भी कर सकते हैं, ये दूसरे तरीके के लिए। समझ गए ना आप लोग मेरी बात को भैया? हाँ समझ गए ना। तो ये 180 इसमें से घटाएंगे तो हो जाएगा तीन, नौ में से आठ गए एक, जीरो, यानी तेरह यूनिट। कितना? Thirteen unit. डन। आगे बढ़े, चलिए देखिए पूरा वीडियो देखने का फायदा होता है। मान लो थोड़ा सा देख के भाग गए होते तभी क्वेश्चन जैसे था वैसे का वैसे रह जाता, आप लोग पूरी बात भी नहीं समझ पाते, है ना भैया। इसलिए वीडियो पूरा देखना चाहिए, पूरा एंड तक, बस दस पंद्रह बीस मिनट पढ़ना ही तो है यार। जिंदगी के लिए इन्वेस्ट किया गया टाइम कभी बर्बाद नहीं होता है, और पैसा और टाइम दोनों जिंदगी के लिए, कुछ सीखने के लिए आप कितना भी पैसा खर्चा कर देते हो कुछ सीखने के लिए, उसे खर्चा नहीं माना जाता है। आगे बढ़े, अगला क्या कहता है, कह रहा है Khushboo bought a shirt for rupees one twenty five. मैं हिंदी में ही बता रहा हूं, टेंशन नहीं लेने का भैया, ठीक है। खुशबू ने क्या किया, एक शर्ट खरीदा, कितने का खरीदा भाई? देखो नाम यहाँ पे अगर गर्ल्स का है तो मतलब शॉपिंग की बात जरूर आएगी। हाँ कितने का खरीदा, वन ट्वेंटी फाइव का। And trouser for one sixty five, trouser कितने का, वन सिक्सटी फाइव का। कह रहा how much money did she spend all together.
मुझे इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं आती, इसलिए प्रोनाउंसिएशन मेरा थोड़ा सा गंदा हो रहा होगा बीच बीच में, लेकिन आप समझ जाइएगा बस। मैं हिंदी भाषा में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है? तो <coughs> सिंपल सा है, खुशबू ने क्या किया? शर्ट खरीदा कितने का? 125 रुपया का, और ट्राउज़र खरीदा एक सौ पैंसठ रुपया का। तो कह रहा है कि how much money she spend, उसने कुल कितना रुपया खर्चा किया? भैया सब लोग जान रहे हो ना, तो जोड़ लो, क्या आएगा? पाँच पाँच दस, हासिल एक, छः दो आठ एक नौ, एक एक दो एक तीन। खुशबू ने भैया लगाया तीन सौ नब्बे रुपया। हाँ आगे बढ़े, कोई सवाल, कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं ना? चलें। हम्म तो ठंडी का टाइम है, काफी ठंडा हो रहा है अंदर से। चलिए आगे, तीसरा क्या कह रहा है? कह रहा है कि बेबी, देखो ये इंग्लिश बड़ी कठिन है एक थी जो बगल में है, इसका मतलब होता है कछुआ, ठीक है। Baby tortoise is thirty three years old और mummy tortoise is one fifty year old. अब प्रोनाउंसिएशन तो आप मेरा समझ पा रहे हो ना मैं जो बोल रहा हूँ। टॉर्टॉइज मतलब होता है कछुआ जो पानी में रहता है, अपना घेंची देखते हो ना अंदर की रहता है, कोई खतरा आता है तो छुप जाता है, चाहे उसको खूंदो पटक को, लेकिन बाहर नहीं निकालता है, उसकी कबर इतनी मजबूत होती है, समझ रहे हो? आसान है। कह रहा है कि जो बेबी है, बच्चा है छोटका, वो कितने का है? तैंतीस ईयर ओल्ड का है, और उसकी मम्मी डेढ़ सौ साल की है। आपको पता है कछुआ की उम्र बहुत ज़्यादा होती है, कमेंट करके बताना कितना साल होती है, बताना, ठीक है। तो कह रहा है how much younger is baby tortoise than mummy tortoise, यानी जो मम्मी है उसकी वो उससे कितना छोटा है। तो बहुत सिंपल है, एज ऑफ मम्मी, भैया मम्मी की एज कितना है? डेढ़ सौ साल है, और छोटका बेबी का कितना है? थर्टी थ्री है। तो कह रहा है कि फिर वो मम्मी से अपने कितना छोटा है। भाई बहुत सिंपल है, घटा लो फटाफट, सब ट्रैक कर लो यारा, चलो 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 चलो। दस में से आ, तीन गया सात, इसमें से एक उधार गया था ये चार, चार में से तीन गया एक, यानी कितने का? एक सौ सत्रह साल छोटा है ये। यानी इसकी मम्मी की शादी तब हुई थी जब उसकी मम्मी एक सौ सत्रह साल की हो गई थी, ठीक है। एक सौ सत्रह साल बाद बेबी आ गया, अब बेबी आज हो गया थर्टी थ्री ईयर का। ए भाई सही घटाया हूँ क्या मैं? हाँ इतना गलत थोड़ी रहता है। तो भैया क्या हुआ, बेबी आज थर्टी थ्री ईयर का हो गया, उसकी मम्मी हो गई डेढ़ सौ साल की, समझ रहे हो? हम्म आगे बढ़े, कोई डाउट परेशानी? अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हो तो एक बार कमेंट करके बताओ, हाँ हम देख रहे हैं, हम शुरू से देख रहे थे अब तक देख रहे हैं, देख रहे हो पक्का? अगला पार्ट कब आएगा बीच में बता दूंगा, लास्ट में नहीं बताऊंगा आज।
अगला देखिए क्या कहता है, कह रहा Arvind has read 69 page. Arvind ने क्या किया, देखिए math की शुरुआत यहाँ से हो रही, छोटे छोटे क्वेश्चन से, यहीं से दिमाग खुलता है जो ssc आरआरबी और जाकर के यूपीएससी का math पढ़ोगे। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट आसमान से गिरे तो तुरंत हो गए, हाँ पैदा हुए तो अगले दिन बुलेट नहीं चलाने दौड़ गए, पहले बकैया चले, उठे बैठे, गिरे लोटे, उसी में गीला करे, उसी में लोटे, तब जाके बड़ा हुए ना। तो वैसे स्टेप बाय स्टेप इसको भी सीखना पड़ता है, ऐसा नहीं है कि बस कल सोचा तो आज हम तीर मार लेंगे, नहीं। चलो भैया, कह रहा Arvind has read 69 pages of a story book. Arvind ने एक स्टोरी बुक का क्या किया, 69 पेज को रीड किया, और गौरी 95 रीड की। तो कह रहा है कि who has read more pages, तो किसने ज़्यादा पेज पढ़े। अरे वैसे भी दिख रहा है मैं बकल वाला आदमी कैसा क्वेश्चन पूछ रहा है। 69 है 95 है, किसने ज़्यादा पढ़े? वही सिंपल सी बात है, गौरी ज़्यादा पढ़ी, लड़की वैसे ज़्यादा पढ़ती है, लड़का वैसे कम पढ़ता है, क्योंकि लड़का चाहता है कि लड़की पढ़े बस। हमारे गुरुजी बताते थे, पता है क्या होता है, एक लड़के कहानी बता रहे थे, बीच में बता देता हूँ, यहाँ बात ऐसे आ गई। वो क्या कहते थे, एक लड़का उनके यहाँ पढ़ता था, चार साल लगातार coaching पढ़ा, समझ रहे हो, काहे लिए पता है, क्योंकि वो जब भी coaching पढ़ता था उनके यहाँ, एक आध ना एक आध गर्ल से उसका बड़ा भारी वाला प्यार हो जाता था, और फिर ऐसा हो जाता था कि कॉपी किताब नोट्स सब कुछ उसकी सेवा में लग जाता था, उसी की सेवा दिल से करता था अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ करके। और जब गुरुजी कभी कभी नोट्स वगैरह मंगाते थे ना, तो वो उसी के बैग में मिलता था लड़की के, लड़के के पास नहीं रहता था। तो इसलिए बोल दिया कि लड़के कम पढ़ते हैं, लड़कियां ज़्यादा पढ़ती हैं। लेकिन ये तो मैं मजाक किया, अपनी बेइज्जती थोड़ी कर रहा हूँ, मैं पढ़ता था। चलो आगे बढ़े। तो कह रहा कि कौन ज़्यादा पढ़ा, इसका मतलब सिंपल सा है कि गौरी ने ज़्यादा पढ़े, और कितने पेज ज़्यादा पढ़े, 95 से आपको 69 सब्ट्रैक्ट कर लेना है, कितने पेज ज़्यादा पढ़े आप जान जाओगे। 15 में से 9 गया 6, आठ आठ में से 6 गया 2, 26 पेज ज़्यादा पढ़ा। ठीक है, अब आइए कुछ अलग तरह का थोड़ा सा टेस्ट चेंज करते हैं, है ना, क्योंकि पुराना पुराना टेस्ट हो गया। चलिए इसमें थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा, पूरा आपको दिख रहा है क्लियर दिख रहा ना भैया। ये एक है बर्थ सर्टिफिकेट, इसीलिए कहता हूं ganit पढ़ लो, क्योंकि ganit जो है ना, जब से इंसान इस धरती पे आता है, अगर थोड़ा और बैक में चलें तो जब धरती पे आने की तैयारी शुरू होती है तब से ganit यूज होती है। जैसे मान लो दो, एक कपल है, लड़की और लड़का, ठीक है, उनके घर, दोनों के घर भाई मान लो प्रेमी है प्रेमिका है, अब शादी की बात चल रही है, अब शादी जिस दिन तय होगी उसी दिन डेट फिक्स हो जाएगी, और डेट किस में लिखी जाएगी, math में।
समझ रहे हो? देखो एक बच्चे की तैयारी हो रही है, अब समझो कि एक बच्चे की ज़िंदगी मैथ पे कैसे निर्भर है। शादी की डेट तय हुई तो मैथ की में, हाँ भाई दो अप्रैल को शादी होगी 2023 में, 24 में, जब भी होगी या 18 में, ठीक है, आप सभी समझ रहे हो। जिसकी जब हुई कमेंट करके बताना, अधिकतर लोग की हुई मुझे पता है, सिर्फ मेरी नहीं हुई बस। चलो तो क्या है कि मैथ में क्या हुआ, डेट तय हुई, डेट लिखा गया मैथ में कि हाँ भाई फलाना अप्रैल को होगी, मई में होगी। फिर शादी हुई, हाँ, उसके बाद जिस दिन से अब मम्मी पापा को पता चल गया कि भैया बेबी आने वाला है, अब इसके आगे क्या बोले आप समझ ही गए। हाँ, वो भी मैथ में ही हुआ ना कि हाँ भाई मतलब आज की डेट से उम्मीद है अब। और फिर जब वो धरती पे आएगा, जिस दिन हॉस्पिटल में होगा, घर पे होगा, उस दिन भी मैथ, बर्थ सर्टिफिकेट बनेगा वो भी मैथ में ही कि भाई अप्रैल बोला था ना मैं, अप्रैल से जोड़ लो आगे तो कितना हो जाएगा, जनवरी वगैरह मान लो 10 जनवरी 2024 में बेबी का जन्म हो गया। तो क्या हुआ, मैथ का प्रयोग हुआ हर जगह ना, शादी तय हुई, शादी हुई, जन्म हुआ, वहीं से मैथ का यूज हो रहा है। अब बच्चा बड़ा हुआ, स्कूल जाने लगा, स्कूल में एडमिशन करवाया, वहां भी डेट पड़ेगी मैथ में ही, भैया बच्चा जो आपका 1 जुलाई से आ रहा है गुरुजी, समझ रहे हो। फिर परीक्षा होगी, परीक्षा में भी मैथ का यूज होगा, मतलब लाइफ में हर जगह मैथ का यूज है। नौकरी मिलेगी, फिर बच्चे की शादी होगी, फिर मैथ, फिर अगर भाई सिंपल सा है, लॉजिक है, एकदम सच्चाई है, फिर बच्चे की डेथ भी होगी, फिर डेथ सर्टिफिकेट बनेगा, उसके बच्चे बनवाएंगे, नाती पोता बनवाएंगे, वो भी मैथ में ही। तो मैथ से पीछा छुड़ा पाना आसान काम नहीं है। नमक तेल धनिया खरीदने जाओगे, नहीं कुछ करोगे तब वो मैथ लगेगा। जिंदगी में लाभ हानि लगा रहता है, अनपढ़ गवार रहेंगे फिर भी रुपया पैसा तो चाहिए ना, क्योंकि जिंदगी जीना है, तो इसलिए मैथ थोड़ा बहुत आनी चाहिए। चलिए ये तो हो गई ज्ञान की बात। आइए बर्थ सर्टिफिकेट में क्या है, 2 मई 2022, इसमें क्या है डेट ऑफ बर्थ, आप सभी को दिख रहा है, एक बार कमेंट करके बताओ। मैं इसको जूम नहीं कर सकता, अगर मैं जूम करा तो ये इसका मैटर मिट जाएगा, ठीक है। तो 2 मई 2002 को इसका डेट ऑफ बर्थ क्या है दिया है, मैं पढ़ देता हूं, सुन लो आगे। अगला इसमें सेक्स, सेक्स मतलब क्या है, फीमेल है यानी gender, place of birth Ujjwal hospital प्रयागराज, ठीक है। चलो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 2 मई 2002, रजिस्ट्रेशन नंबर है 852, डेट ऑफ डेट ये सब कब हुआ है, 5 अगस्त 2008 को। चल भैया अब देखो, क्या देखो, क्वेश्चन बनेगा इस पे। पहला कह रहा है कि 2 मई 2002 so that Binsi was born on to, बताओ कि 2 मई 2002 जो है ये क्या शो कर रहा है कि बिंसी क्या 2 मई मतलब कब पैदा हुई? 2 मई 2002 को। ये 2 मई 2002 को क्या हुई? बिंसी पैदा हुई। पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। दूसरा कह रहा है कि how did will Binsi be on 2 मई 2008। बताओ भैया, क्वेश्चन बहुत आसान है, जिनको नहीं इसका समझ में आ रहा मैं इसका मतलब बता दे रहा हूं। आपको एक बात बताएं, हिंदी मीडियम से मैं भी पढ़ा हूं, लेकिन मैं सीबीएसई में हाई स्कूल वालों तक पढ़ाता हूँ। सीबीएसई आईसीएसई, किसी की माँ बाप को कभी खबर नहीं लगी कि ये बंदा हिंदी मीडियम वाला है, समझ रहे हो क्यों? क्योंकि math में ज़्यादा लैंग्वेज का कोई मतलब नहीं होता है, सिर्फ क्वेश्चन समझ में आए बस। हम्म, उतना तो माँ सरस्वती की कृपा है ही है, आ ही जाता है। तो बताओ फट से कमेंट करो कि 2 मई 2002 को पैदा हुई थी तो 2 मई 2008 को कितने साल की हो गई? भाई सिंपल सी बात है यार, 2002 से 2008, 8 में से 2 घटाओ कितना हुआ, 6 ना, या फिर ऐसे जोड़ लो 2002 ना, सेम डेट भी है तो कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है। 2003 में 1 साल हो गया, 4 में 2 साल हो गया, 5 में 3 साल, 6 4 साल, 7 5 साल और 8 6 साल। इसका सिंपल तरीका है, 8 में से 2 को घटा लो 6, यानी कितने साल की हो जाएगी भैया? 6 वर्ष की। कितने की हो जाएगी बिंसी बिटिया? हो जाएगी 6 साल की। समझ गए? आगे, how old will she be in the year of 2052? है भैया 2052 तो पे लगा नहीं, इतना बड़ा। बताओ 2002 को वो पैदा हुई थी, 2052 में कितने साल की हो जाएगी? इसमें कोई डेट नहीं दिया है तो हम 2 मई को मान लेते हैं, आसान रहेगा जोड़ने में। कमेंट करके बता दो भैया राजा, चलो कितने साल की हो जाएगी? सिंपल है, 2002 2052 से घटा लो, सिंपल सी बात है, 50 साल की हो जाएगी वो, उसके भी लड़के बच्चे हो जाएंगे, नाती पोता हो जाएंगे तब तक। अगला कह रहा है on what date will she be 8 years old. बताओ किस डेट पर वो 8 साल की हो जाएगी? इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताओगे कितना डेट पे 8 साल की हो जाएगी। अभी लास्ट में अपना पर्सनल नंबर भी दूंगा, जो लोग स्पेशली हमसे डिस्कशन करना चाहते हैं पढ़ाई के बारे में, जॉब के बारे में, वो कर सकते हैं। वीडियो लास्ट तक देखेंगे, लास्ट में दूंगा अभी। ओके चलो इसका आंसर बताना मुझे, मैं नहीं बताऊंगा। Write in the number. Okay इसके आगे कह रहा है कि इसके बाद पेज नंबर 15 पे देखो। चल भैया पेज नंबर 15 पे आपको एक बात बता दें, काहे बता दें, सब कुछ बता ही देंगे तो बचेगा कहाँ हमारी ज़िंदगी में। इसके बाद कहाँ चलना है, पेज नंबर 15 पे। चलो तो पेज नंबर 15, अजब भैया। चलो क्वेश्चन इसमें और भी है, कह रहा how many months old was Binsi on 2 अगस्त 2002। देखो भाई मई में पैदा हुई थी, अब अगस्त में सेम डेट पर कितने मंथ की हो गई बिंसी? वैसे 2 अगस्त 2022 से मेरी बहुत अच्छी यादें जुड़ी हैं, लेकिन मैं आपको नहीं बताऊंगा यहाँ, कमेंट करना तो बताऊंगा बाद में कौन सी यादें हैं, वो किसके साथ हैं, काहे की हैं, किस टाइप की हैं। 2 अगस्त 2000 दो को कितने साल की? देखो भाई 2002 में ही वो पैदा हुई थी, मई में पैदा हुई थी। मई मतलब पांचवा महीना और आ, अगस्त मतलब आठवां महीना ना। तो भाई सिंपल सी बात है, आठवां महीना पांचवा महीना तीन, यानी कितने की हो जाएगी? तीन महीने की। कितने की? तीन महीने की। देखो कहीं कोई मिस्टेक होगा तो मुझे कमेंट करके बता देना, टेंशन नहीं लेना किसी को। कमेंट नहीं पढ़ूँगा लाइव में, एक को कमेंट नहीं पढ़ूँगा, मुझे पता है लाइव चल रहा है, नहीं पढ़ूँगा एक भी कमेंट, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ पढ़ाना है। अब हमारी कोशिश जो रियल में पढ़ना चाहता है उनको पढ़ाना है, बाकी जो मजा लेने आते हैं वो जाए, निवेदन है उनसे, जिनको मैथ सीख के लाइफ में कुछ करना है उनके लिए। चलो आगे कह रहा how many years old is Binsi now. भैया बिंसी आप कै साल की हो गई बताओ, बिंसी बिटिया कितने साल की हो गई अब? देखो अब कौन सा टाइम लगा है, डेट कौन सा है? हाँ अरे यार 2022 चल रहा है, अगर हम आज के हिसाब से जोड़ें तो बिंसी कितने साल की होगी? 2002 में पैदा हुई थी, 2022 मोटा मोटा मान लो, अगर मई हिसाब ले लें 22 तो 20 साल की हो गई है। कितने की? 20 साल की हो गई। वैसे जब ये आप ये वीडियो देख रहे हो तब बताना कितने साल की हो सकता है वीडियो आप दो साल बाद देख रहे हो, तीन साल बाद देख रहे हो, क्योंकि mathematics है ना ये, इसमें कोई कंटेंट कहीं पुराना नहीं होता। ये कोई रोटी दाल चावल नहीं खराब हो गई सड़ गई, कोई भी ये रूल नहीं चेंज होने वाला है, दुनिया बदल जाएगी। सौ का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो पंद्रह ही आएगा, समझ रहे हो? तो ये मत सोचा करो कि वीडियो पुराना हो गया, एक साल का हो गया, पंद्रह दिन का हो गया, इतना दिन का हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ता वीडियो पुराना होने से, स्पेशली mathematics में। ठीक है, चलें। कह रहा after how many months of her birth was the certificate issued. Issue बोलते हैं ना, इशू कराया कितना दिन बाद? देखो सर्टिफिकेट कब इशू हुआ, उसके जन्म के कितना दिन बाद? आ, देखो मैं चलता हूँ फिर से सर्टिफिकेट पे, तो देखो मेरे भैया पाँच अगस्त को ये सर्टिफिकेट इशू हुआ है, इसमें डेट पड़ी है ना पाँच अगस्त 2008 को, और वो पैदा हुई थी दो अगस्त 2002 को। तो पहले तो अगर इसको दो मान लो डेट को, तो इसका मतलब 2002 में पैदा हुई, आठ में हुआ, यानी छः साल है ना, छः साल। लेकिन दो तारीख के बजाय पाँच तारीख को हुआ, तो छः साल तीन महीने। क्यों सही जोड़ रहा हूं ना मैं? छः साल तीन महीने। कोई डाउट होगा तो बता देना। अब पाँच अगस्त 2000 कब लिख देता हूं, रुको, काहे को हैरानी की बात है भाई। देखो दो मई 2002 को वो पैदा हुई, पाँच आठ दो हज़ार आठ को ये रजिस्टर हुआ है सर्टिफिकेट। इसमें से उल्टा घटा लोगे क्या हो जाएगा, छः साल, इसमें से घटाओ तीन, ठीक है, उल्टा बस, या फिर इसको नीचे ऊपर करके घटा सकते हो, तो छः साल तीन महीने बाद, ठीक है।
अगला कह रहा बाबू, क्या कह रहा मेरे भैया, what is the registration date of certificate, certificate का रजिस्ट्रेशन डेट बताओ। ए चाचा अभी रजिस्ट्रेशन डेट है तो लिखा हूं ना ऊपर 5 अगस्त 2008, ठीक है। तो ये रही पूरी कहानी। इससे आपने क्या सीखा ये बताओ मुझे। देखो एक चीज तो ये समझ लो भैया, इससे आपने बहुत कुछ सीखा। आप भले क्लास थर्ड का math पढ़ रहे हो, लेकिन इससे आपकी थोड़ी थोड़ी बुद्धि खुली कि नहीं। ये जो मैं आंसर बताया इनको सबट्रैक्ट करके ऐसे निकालते हैं, ठीक है। आ, कहो तो इसको थोड़ा बता देता हूँ। जैसे देखो एक चीज़ लोगों के मन में डाउट होगा, भ्रम होगा, कैसे जोड़ जोड़ के रख दिए, मुझे समझाए नहीं ना। मुझे तो लग रहा है कि आप लोग इतने समझदार हैं, समझा दिया हूँ, नहीं तो देख लो फिर बता देता हूँ, कोई जाने का नहीं। देखो ये डेट है 5 अगस्त 2008, इस डेट पर सर्टिफिकेट इशू हुआ है और 2 मई 2002 को वो बच्ची जन्म ली है। चल भैया, तो कितने साल कितने मंथ कितने क्या होंगे, इसके लिए क्या करेंगे बाबू, इनको घटा लेंगे मेरे भाई। क्या करेंगे, इनको घटा लेंगे, सब ट्रैक कर लेंगे। हाँ ऐसे हम घटाओ तो कितना आएगा, छः जीरो जीरो जीरो, ये घटाओगे तीन, इसमें से घटाओगे तो क्या, ए भैया ए भैया ये यार अब जाके क्लियर आया भाई। छः साल तीन महीने तीन दिन, हाँ उधर मैं मुँह जमानी में मैं भी थोड़ा गड़बड़ कर रहा था ना। छः साल तीन महीने तीन दिन, समझ में आया, छः साल तीन महीने तीन दिन बाद में सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन हुआ। तो ये हुई बात आपकी पूरी, इसमें नहीं रही कोई भी गड़बड़ी और अधूरी। और कोई किसी के मन में दिल में सवाल है, कुछ भी क्वेश्चन है तो बता दीजिए। इसमें देख लीजिए math कौन सीख सकता है कौन नहीं सीख सकता है, ये बात हमेशा याद रखना, नोट करके रख लेना अपने दिल और जहान में, ठीक है। कैलेंडर, कैलेंडर जानते हो सभी, जानते हो कैलेंडर? हाँ भैया कैलेंडर पढ़ेंगे आज। कैलेंडर के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस, फैक्ट और भी बहुत सारी चीजें इसमें सीखने वाले हैं। ओके, बात पक्की। तो कैलेंडर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें पढ़ने वाले हैं इसमें कैलेंडर में हम। उसके पहले क्वालिटी बैच के ऑल पार्ट्स के बारे में जान लो, यही चल रहा है, बैच का नाम है जो अभी देख रहे हो। देखिए कैलेंडर हम आपको दिखाएंगे एक 2020 का, और उस कैलेंडर पर आधारित कुछ क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिए गए हैं, ठीक है। ये स्क्रीन तो पूरा क्लियर है ना, इधर ए बी सी डी पड़ा है, बाकी कुछ नहीं है, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है, समझ रहे हो। तो इधर साइड मुझे लग रहा है कि थोड़ा कट रहा है, लेकिन मैं सब खिसकाऊंगा तो उधर सही नहीं है, और सभी में नहीं कट रहा है, ठीक है, अच्छा है, सब है, बढ़िया है, चलो। तो कैलेंडर आप सभी के पास है कि नहीं, पहले कमेंट करके बताओ। कैलेंडर तो रखे होगे आप लोग ना, आ, नहीं रखे हो तो रुको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे कैलेंडर। वैसे आप लोगों के पास कैलेंडर होना चाहिए, आ, तो मैं दिखा देता हूँ कैलेंडर, भाई रुक जाओ थोड़ा सा। कैलेंडर 2020 का कैलेंडर, उसी पर आधारित क्वेश्चन है, 22 लगा है लेकिन ये 20 सर्च कर रहा हूँ समझना का लिए। आ, देखो यहाँ पर आपको कुछ विजिबल हो रहा है? ए भाई दिख जा, दिख जा यार, दिख जा, दिखा है। कौन सा भाषा लिख दिया यार, समझ में नहीं आ रहा है। आ, सिर्फ डेट ही तो चाहिए ना हमें यार, ऐसे तो तीन पाँच करोगे तो बड़ा लंबा हो जाएगा। चलो यहाँ पे ये मैं यही डाउनलोड कर लेता हूँ, दिखा दूंगा, बाकी चीज़ें छोड़ो बाहर में जाए, परेशान करके रख देते हैं ये लोग मेरे को। चलो तो भैया कैलेंडर पर आधारित क्वेश्चन है, जैसे पहले कुछ बात कर लेते हैं, कुछ लोग काफ़ी खौराए हुए हैं। पहला है कि how many months does a year have. देखो पहले तो ये तो अपने धारणा मन से निकाल दो कि सब इंग्लिश में है, कुछ लोग गरिया रहे होंगे मुझे पता है, इंग्लिश हमको खुद नहीं आती, हम खुद शुद्ध देसी इंसान है भैया, तो इंग्लिश के टेंशन नहीं लेने का। इसको हम आपको सब हिंदी में बताएंगे, हाँ सब हिंदी में बताएंगे, बहुत छोटी छोटी बात है, इंग्लिश में लिखने के पीछे मेरी कई मजबूरियां थी, वो मैं बताऊंगा, ठीक है। चलिए पहला है how many months does a year have, यानी एक साल में कुल कितने महीने होते हैं। लिख लो चाहो तो हिंदी में, हाँ एक साल में कुल कितने महीने होते हैं, यही ना। वैसे इसका इंग्लिश का मतलब कुछ और निकल रहा होगा, मैंने बताया ना मुझे इंग्लिश नहीं आती। एक साल में कुल कितने महीने हैं, हाँ या होते हैं। तो भैया ये बात हो रही ईयर की, तो जितने भी जवाब आप दोगे वो 2020 के कैलेंडर को ध्यान में रखते हुए दोगे। तो ऐसा तो है नहीं कि 2020 में 12 महीना था तो 2022 में 18 महीना होगा। कुछ ऐसी फैक्ट हैं जो हर साल हर ईयर पूरी लाइफ में आपके हमारे एक के रहेंगे। जैसे एक साल में 12 महीना होता है, अभी के सदी में यही पता है मुझे, है ना। तो आइए पहले वो कैलेंडर दिखाते हैं, फिर साथ साथ में बात करते रहेंगे। कैलेंडर यहीं साथ में ले लो भैया साइड में। चलो दिखा कैलेंडर, सबको दिखा, पक्का दिखा ना। इधर साइड में इनको रख दो, काम लगेगा तो बगल ला के दिखा दूंगा, फिर इनको साइड में रख दूंगा, ठीक है। चलो तो एक साल में कुल कितने महीने हैं सबको पता है, अच्छे से पता है, कोई बात नहीं है। तो पहला का आंसर हो जाएगा बारह। क्यों, कोई कंफ्यूजन नहीं ना। एक साल में कितने महीने, बारह महीने। कह रहा है list the months which have thirty days, ऐसे महीनों के नाम बताओ जिसमें थर्टी डे होते हैं। एक मैं आपको सूत्र बता दूं, कुछ लोग ऐसे पहले गिने होंगे बचपन में, मुझे बताना अगर ऐसे गिने हो। ऐसे कहते हैं कैसे करके यार ऐसे कर लो तो जितना नीचे पड़ेगा अंगुली जितना ऊपर पड़ेगा वो ऐसा कुछ होता है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा वो। अप्रैल, सितंबर, जून, नवंबर, बस। क्या? अप्रैल, सितंबर, जून, नवंबर, ये चार महीने हैं जो तीस के होते हैं, बाकी सब इकतीस के होते हैं। फरवरी को छोड़ दो बस, समझ रहे हो? यानी चार महीने ये, फरवरी एक पांच महीना छोड़ दो, बाकी के सात महीना इकतीस के होते हैं। देखो कैसे होते हैं, विद प्रूफ देख लो। ए रुक जा, सात महीना इकतीस के होते हैं। देखो सात महीना इकतीस के कौन कौन होते हैं भैया? कैलेंडर आपके घर परिवार में होगा, लेके देख लेना, मिला लेना। चलो ऊपर से पहले दिखाता हूँ। इकतीस के महीनों में जनवरी होती है नंबर एक, इकतीस, ये देखो दो, मार्च भी इकतीस का होता है, मई भी इकतीस की होती है तीन, जुलाई भी इकतीस की होती है चार, और अगस्त भी इकतीस का होता है पाँच। पाँच महीने हो गए ना। मैंने कितने महीने कहा आपको? सात महीने ना। कितना महीने कहा भैया? सात महीने। तो पाँच महीने ये हो गए, दो महीने इसमें से ले लो, एक दिसंबर ले लो और एक अक्टूबर ले लो। तो क्या समझा आपने? वर्ष में सात महीने इकतीस के होते हैं। ठीक है भैया, सात महीने इकतीस के होते हैं। फरवरी आपकी होती है तीस, सॉरी अट्ठाईस या उनतीस की, उसकी क्या कंडीशन है वो भी मैं बताऊंगा। बाकी के सारे मंथ जो होते हैं वो तीस के होते हैं। इसको मैं दोबारा से फिर से काहे को लाया तुम्हें पता है? क्योंकि ये मिटाना था, वैसे मिटाता तो मेरा जो नीचे वाला वो मिट जाता सब। ओके, बात पक्की, डन। आगे बढ़े फिर हम लोग। चल भैया तुम चला जाए यार, मिट तो गया वैसे भी, बहुत खराब आदमी हूँ। देखो अब बैक करना पड़ेगा, अगर हो गया तो अच्छी बात है। आज काफ़ी टाइम आपका इधर उधर हो रहा है ना। बस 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 बस, चलो तो ये हो गया। अगला क्या कह रहा था? List the months which have thirty days. April, September, June, November लिख लो, अप्रैल, सितंबर, जून, नवंबर। अगला list the months which have thirty one days. तब भैया आओ, अप्रैल, सितंबर, जून, नवंबर निकाल दो, फरवरी निकाल दो, बाकी जो बचा वो थर्टी वन डेज। तो हम यहाँ पर इनकी संख्या लिख लेंगे बस, बाकी आप लिख लेना। तो अप्रैल, सितंबर, जून, नवंबर, चार महीने थर्टी वाले हैं, सात महीने थर्टी वन वाले हैं। How many days are there in the months of February this year? 2020 में फरवरी में कितने दिन थे? किस वर्ष में फरवरी में कितने दिन होंगे? ये मैं आपको एक तरीका बता दे रहा हूं, सूत्र बता दे रहा हूं, जुगाड़।
देखो कह रहा है कि 2020 में फरवरी में कितने दिन थे, तो 2021 में कितने दिन थे, अब 22 में कितने दिन होंगे, मैं बता रहा हूँ। देखो इसके पीछे एक लॉजिक होता है, वो क्या है, <clears throat> पहले तो यहाँ देखो इसके फरवरी में उनतीस दिन है ना, उनतीस दिन है ना, उनतीस दिन वाली फरवरी चार साल में एक दिन आ, मतलब एक बार आती है, ठीक है। यानी जिसका बर्थडे जो भूल चूक से <clears throat> जन्म ले लिया फरवरी में उनतीस फरवरी को, उसका बर्थडे चार साल में एक बार मनाया जाता है, क्योंकि वो दिन आता ही नहीं है, बेचारा रह जाता है। जिन लोग की शादी हो गई है उनतीस फरवरी को, उनका का उनकी सालगिरह भी चार साल में एक बार मनाई जाती है, समझ रहे हो। <clears throat> तो जो महीना चार से कट जाता है उसमें फरवरी उनतीस की होती है, बस सिंपल सा लॉजिक जान गए। जैसे दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस चार से डिवाइड होगा ना, काट के देख लो, तो अगली जो फरवरी उनतीस की होगी 2024 में होगी, फिर 2028 में होगी, फिर 2032 में होगी, ठीक है। और 2016 में फरवरी उनतीस की थी, फिर 2012 में भी उनतीस की थी, समझ रहे हो ना, ये चीज जानते हो। कुछ लोग कहेंगे कक्षा तीन की मैथ है, कक्षा तीन में क्या पढ़ेंगे, कक्षा तीन में बहुत कुछ सीखते हैं सीखने वाले, ठीक है। और मैं फिर बोल रहा हूँ एक बार, अगर मैथ सीखना है तो क्लास को पूरा देखना, क्योंकि दस मिनट आपकी ज़िंदगी के अच्छी जगह इन्वेस्ट हो चुके हैं, इससे बहुत अच्छा आपको आउटकम मिलेगा। तो <clears throat> class को पूरा देखना, कच्चा बादाम देखोगे तो सड़ा टमाटर लाइफ बन जाएगी, तो तुम डिसाइड कर सकते हो क्या बनना है आगे। चलो <clears throat> how many does, ए यार डेज है भैया, how many days are there in the month of February this year, तो कितने थे, उनतीस। अगला how many days makes a week, week मतलब कमजोर नहीं, ए भैया इंग्लिशिया ना बड़ी खतरनाक चीज है वो। एक दिन ना मैं अपने साथियों को, हमारे जो सदस्य हैं PVR study के, उनको एक काम दे रहा था प्रोजेक्ट, उसमें मैं लिखा था प्लान, ये ये है ये है, ससुरा प्लान में ना मैं प्लेन लिख दिया, मजा ले लिए वो लोग। होता क्या है, P L A N plan, और पी एल ए एन के बाद ई लगा दिया तो प्लेन हो गया, तो वैसे इसमें लोचा हो जाता है। डब्लू डबल ई के, ये वीक मतलब क्या, सप्ताह, और अगर ए में ना डब्लू ई ए के लगा दिया तो कमजोर होएगा। क्यों, सही बोल रहा हूं ना इंग्लिश वाले मैडम लोग बता दो भैया, सही बोल रहा हूं ना? चलो ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत से हमारे कैंडिडेट हैं जो इंग्लिश के टीचर हैं और मैथ में उनको कुछ नहीं आता है और इंग्लिश में मुझको नहीं आता है। यही तो दुनिया है, सब कुछ नहीं मिलता। एक के मोबाइल में अगर सारे फीचर मिलने लगे तो एप्पल कौन खरीदेगा, है ना। चलें, तो एक सप्ताह में नॉर्मली जो मुझे पता है, मेरी जानकारी के अनुसार सात दिन होते हैं, सात दिन होते हैं। मंडे से शुरू करते हैं हम लोग की संस्कृति सभ्यता में ही जानते हैं, ठीक है। मंडे, ट्यूसडे और डट डट जानते हो तुम लोग सभी, मजाक मत बनाओ। चलो अगला दिख रहा है ना, how many weeks there in July. जुलाई में कुल कितने वीक्स, कितने सप्ताह? देखो भैया सिंपल सा है, सात, सात क्या, सात दिन का एक वीक बनता है। तो जुलाई कितने दिन की होती है पहले तो ये कमेंट करो, फट से करो, जल्दी बताओ। आज बहुत अच्छी बात बताने वाला हूं मैं, बहुत ही अच्छी बात। पता है क्या, आज मैं नहाया हूं। कहोगे ये कौन सी अच्छी बात है, पाँच डिग्री टेम्परेचर में नहाना तुमको आसान काम लग रहा है। सुबेरे से शाम तक सोचा हूँ, फिर शाम को साढ़े सात बजे नहाया हूँ, वो भी पानी गुनगुना करके, गर्म करके नहीं। नहीं इतना मलिच्छ नहीं हूँ यार, कमेंट में देखो लोग इतना गंदा गंदा लिख देते हैं, तुम लोग इतना गंदा साबित कर देते हो कि मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं बन रही है। ऐसा नहीं है, मैं इतना गंदा नहीं हूँ, नहाता हूँ, बस कभी कभी नहीं नहाता। चलो आगे बढ़े, अभी और कुछ सीक्रेट बताऊंगा। पहला सीक्रेट ये था, बोला था ना शुरू में बताऊंगा। तो how many weeks there in July, तो सात चौक अट्ठाईस, यानी चार वीक होंगे पूरा पूरा। वैसे पांच वीक ना किसी भी महीने में नहीं होते हैं, पांच वीक नहीं होते, हर एक महीने में चार सप्ताह होते हैं। अरे अट्ठाईस का महीना होगा तब भी सात चौक अट्ठाईस, इकतीस का होगा तब भी तीन दिन एक्स्ट्रा बच जाता है, तो सप्ताह चार ही बनते हैं, ठीक है। हाँ, दिन एक दिन आगे पीछे हो जाता है। कह रहा है is it true for all months, क्या ये सभी महीनों के लिए सही है? हाँ, यस, हर महीने में चार ही सप्ताह होते हैं, of course yes. In which month did you came to class third? है भैया किस महीने में क्लास थर्ड में आया हो? और कुछ लोगों को पता ही नहीं है, उनका लड़कवा क्लास थर्ड में आ गया है, उनको पता ही नहीं क्लास थर्ड में हम किस साल में थे। तो जोड़ लो पहले हाई स्कूल कब पास किए थे, और हाई स्कूल जब पास किए थे उसी से घटाए लो सात साल। तो कुछ लोग हमारे यहाँ ऐसे कैंडिडेट बैठे हैं जो दो हज़ार में हाई स्कूल पास किए थे, सन दो हज़ार में, आज के बाईस साल पहले, है ना। ठीक है, जो भी है फिलहाल के लिए हम बात कर रहे हैं कब, दो हज़ार बीस के कैलेंडर के बारे में, यानी जो बच्चा पढ़ रहा है जिसके बारे में बात हो रही है वो दो हज़ार बीस में कक्षा तीन में है, ठीक है। तो which month did you come to class third, तो इसके अकॉर्डिंग क्लास थर्ड में ये कब आया होगा, अप्रैल में आया होगा, अगर देखोगे बाईस इक्कीस के मुताबिक। अगर हम लोग अपने ज़माने के मुताबिक देखेंगे तो जुलाई में, क्योंकि हम लोग जुलाई तक जानते नहीं थे कि पढ़ने भी जाना है। जब जुलाई लगती थी जाग जाते थे, हाँ पढ़ने जाना है, ठीक है। तो अगर ये पुराने ज़माना का स्टूडेंट है तो जुलाई, और अगर नए ज़माना का है मॉडर्न इक्कीसवीं शताब्दी का तो अप्रैल में, ठीक है, समझ गए ना। तो कुल मिला के यहाँ पे आपको चीज़ों को समझना है, यहाँ पे इसका आंसर लिख देने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आप क्या बताओगे, नए के अकॉर्डिंग अप्रैल में ये क्लास थर्ड में आया होगा। हाँ, make a circle on these dates in the calendar. Calendar में इन इन दिनों पे सर्कल करो। ए भैया कैलेंडर, चलो तुम ऊपर आओ, कहाँ गए यार? ए, निकल लिए, रुक जा रुक जा, निकल लिए हो चाचा। तो ए आज ना एक चीज़ और दिखाऊंगा मैं अभी, रुकना, आज बहुत ही अच्छा चीज़ दिखाने वाला हूँ, देख लो। आ, कैलेंडर में 26 जनवरी पे सर्कल करना है, और के पे करना हो ये 26 जनवरी, 14 नवंबर, 14 फरवरी पे नहीं करना, कहाँ गया ये, और 31 दिसंबर हो गया सर्कल। अरे मोटकस कर लो चाहे तो, कोई असर नहीं करता है, लो मोटकस कर लो, लो अब दिखा सबको, आंख का चश्मा लगा के देखो, दिखा क्या इन दिनों में कुछ स्पेशल है? 26 जनवरी को, 14 नवंबर को, 31 दिसंबर को क्या कुछ स्पेशल है? कमेंट करके बताओ, जल्दी बताओ। डन, आगे बढ़ चलूं? कोई दिक्कत तकलीफ? यार मिट काहे को जाता है, इससे मिटता भी है का? पता नहीं काहे को मिट जाता है, दिमाग खराब कर। चलो हाँ, तो कुछ स्पेशल है, सही बात है, सिंपल सा है। इन दिनों कुछ स्पेशल है, इसको आप कमेंट करके बताओगे, सभी जानते हो कि 26 जनवरी का होता है, 14 नवंबर, 31 दिसंबर क्या होता है, बताना। चलो आगे कह रहा है fill in the blanks with correct answer. एक पट्टी बनी है, उसके ऊपर भी कुछ लिखा है। देखो भैया, सब मैं हिंदी बोल रहा हूँ, पूरा पूरा हिंदी बोल रहा हूँ। इससे हमारे जो कैंडिडेट महाराष्ट्र वगैरह से हैं, कर्नाटक केरला से हैं, क्योंकि हमारे स्टूडेंट ऑल इंडिया से हैं, पूरे भारत देश से हैं, तो उनकी भाषाएं अलग अलग होती हैं। इंग्लिश लगभग हर कोई जानता है, तो इसलिए मैंने इसको इंग्लिश में लिख दिया, क्योंकि बातें छोटी छोटी हैं। बाकी तो हम खुद हिंदी बोली थी, वो टेंशन नहीं लिया। चलो, which year was it two years back, कह रहा है कि which year मतलब कौन सा साल जो है इट टू इयर्स बैक। तुलना 2020 से हो रही, दिमाग खोपड़ी में बसा लो, फीड कर लो 2020, क्योंकि बात हर जगह 2020 की हो रही है। तो 2020 से दो साल पहले कौन सा था बताओ? 2020 से दो साल बैक क्या होगा?
देखो मुझे जो समझ में आ रहा है इंग्लिश में वही बता रहा हूँ, कुछ को और समझ में आ रहा होगा तो बताना अपना इसका क्या मतलब है। तो 2020 से दो साल पहले 2018 रहा, बात पक्की? देखिए मैं चीज़ों आपको समझा रहा हूँ, अब इसमें 2020 18 या क्या कैसे कुछ और मतलब निकल रहा है तो वो एक अलग चीज़ हो गई, समझ रहे हो ना। हम कोशिश करते हैं आपको 101% सही बताएं, लेकिन कहीं कहीं थोड़ी बहुत मानवीय त्रुटि हो जाती है तो आप उसे ध्यान देंगे, कमेंट करेंगे, हम उसे सुधार करेंगे, ठीक है। आगे कह रहा है in which years were you class second, किस साल आप क्लास सेकेंड में आए थे, मतलब थे, सॉरी यहाँ वर लगा ना, वेयर हम लोग पढ़ते थे इसको पहले। क्लास सेकंड में कब थे? तो बच्चा क्लास थर्ड में 2020 में है, तो क्लास सेकंड में 2019 में रहा होगा, ये आंसर हो गया। ठीक है भैया, ठीक है हो भैया, कहो भैया, ठीक है ना। चलो अगला क्या कह रहा है, कह रहा है which year will be the next year, तो भैया 2020 के बाद आए चच्चू 2021। Which year come after three year, है which year come after three year, कौन सा वर्ष तीन साल बाद आएगा? तो भैया ये 2023 वाला आएगा। समझ गए ना? कोई डाउट किसी के मन में, कोई तकलीफ नहीं? मैंने कहा था कि मैं अपना दो सीक्रेट बताऊंगा आज की क्लास में, पहला आपको बता दिया हूं, दूसरा भी बाकी है। सुनना है तो बताओ एक बार, कमेंट करो फटाफट। बीते हुए साल से मैंने बहुत कुछ सीखा। संसार में मौजूद प्रत्येक जीव जंतु इंसान प्रतिक्षण बदल रहा है। थोड़ा सा बदलाव हमें महसूस नहीं होता है। कृपया इस बदलाव को स्वीकार करें और खुश रहें। हमारे कैंडिडेट जो होते हैं बहुत दिल टूटे वाले होते हैं, उनका दिल ना कोनो तोड़ के गई होती है या कोनो को गया होता है। बहुत सारी लव स्टोरी हमारे पास आती है ब्रेकअप वाली। ये क्लास में काहे को बोल रहा हूँ, क्योंकि इसमें लोग ध्यान से सुनते हैं और मानसिक रूप से मतलब स्टेबल रहना जिसे बोलते हैं ना, बहुत ज़रूरी है, तभी आगे कुछ सीख पाएंगे, कर पाएंगे। होता क्या है युवा अवस्था में आजकल तो हाई स्कूल वाले नाइन्थ वाले कभी टूट जाता है, कहते हैं दिलवर टूट गया, ऐसा कुछ होता नहीं है। देखिए इसमें मैं थोड़ा सा बोलूँगा एक मिनट, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे इसमें अभी और कुछ भी है यार, क्वेश्चन भी अभी है भाई, इस पे मैं बाद में बोलूँगा। चलो पहले इसको पढ़ लेते हैं, फिर बोलूँगा जरूर, बताऊंगा लव स्टोरी के बारे में अभी, अपनी भी तुम्हारी भी सबकी। चलो कह रहा which festivals come first, festival में इनमें कौन पहले आता है। देखो देखो पहले इसको देख लो तब। Given below are some festival we celebrate during the year. Look at the calendar 2020 find the days on which these falls. हमारी इंग्लिश थोड़ी कम अच्छी होगी लेकिन आप समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ। कहने का मतलब ये है कि इनमें जो फेस्टिवल मैं अभी दिखाऊंगा त्यौहार, उनमें सबसे पहले कौन आता है। और गिवन बिलो मतलब नीचे दिए गए हैं कुछ त्योहारों के नाम जो कि प्रतिवर्ष मनाए जाते हैं। Look at the calendar 2020 यानी आपको कैलेंडर 2020 को देखना है और क्या करना है, वो प्राप्त करना है कि कौन सा त्यौहार पहले फल मतलब गिरता है। त्यौहार गिरता नहीं आता है हम लोग कहते हैं, तो मतलब कौन सा त्यौहार पहले आता है, ठीक है। आइए त्योहारों पे चलते हैं। भैया ये त्यौहार हो गए दिवाली। हैप्पी दिवाली कब आती है, जल्दी बताओ कब आती है दिवाली? अरे ठंडी में आती ना सर्दी में? हाँ, तो दिवाली ठंडी में आती, सर्दी में आती है। अगर इसमें आपको सीरियल बनाने को कहा जाए सीरियल से कि कौन सा सबसे पहले आता है तो कौन आता है, बताओ जल्दी फटाफट। यस, इन सभी त्योहारों में सबसे पहले कौन आता है? तो चच्चा हो, सबसे पहले फंगल आता है। हम लोग के यहाँ मकर संक्रांति बोलते हैं चौदह जनवरी को। हाँ, शायद 2020 में पंद्रह जनवरी को आया था। सही बात बोल रहा हूँ कि नहीं? मकर संक्रांति पतंग वतंग उड़ाई जाती है और और क्या क्या होता है वो फलाने लोग। चलो आ, तो जनवरी हो गया, उसके बाद देखो सीधा जाके गिरा कहाँ, अक्टूबर नवंबर। उसके बाद फिर अगस्त है दूसरे नंबर पर, जो इतने में दिए हैं उतने में, ठीक। फिर क्या है, देखो ये दो पार्ट में बंट गया, इसलिए यहाँ पे आप थोड़ा मजा कम आ रही है। वैसे ये इधर और भी त्यौहार थे, ठीक है, समझ रहे हो। तो चलो सभी त्यौहार को एक साथ कंपेयर करते हैं, नहीं तो ऐसे थोड़ा कम मजा आएगी। तो पहले तो जनवरी हो गया, इसके पहले कोई त्यौहार नहीं आता है। अब इस पेज पर अगर हम देखें तो डायरेक्ट अगस्त में है, है ना। तो अगले पेज पे चलो, जनवरी के बाद कोई त्यौहार है? हाँ, जनवरी के बाद अगर कोई त्यौहार है तो इधर है फरवरी, यानी ये त्यौहार दूसरे नंबर पर आता है वर्ष में, जिसका नाम है गुरु रविदास जयंती बर्थडे, समझ रहे हो। आगे बढ़ें, फरवरी के बाद भैया मार्च में कोई भी फेस्टिवल नहीं आता है, इनमें जो दिए गए हैं उनमें से कहीं भी देख लो मार्च में कोई फेस्टिवल नहीं है। अप्रैल में आता है थर्ड नंबर पे, जिसका नाम है पी बिहू। बिहू कब आता है? थर्ड नंबर पे अप्रैल में। इनको सीरियल से करना है बस, जो दिए गए हैं। फिर अप्रैल के बाद डायरेक्ट मई जून में कुछ है, देखो मई जून में है, जुलाई में है, देखो कहीं कुछ नहीं है मई जून जुलाई में कुछ नहीं है, सब सूखा पड़ा एकदम। हाँ, लेकिन मेरा ना जिंदगी में एक त्यौहार आया था जुलाई में, बताऊंगा अभी लास्ट में। चलो अप्रैल के बाद मई जून जुलाई में नहीं, अगस्त में है फिर, तो चार नंबर ये हो गया। पांच नंबर अगस्त के बाद सितंबर में कहीं कुछ नहीं, अक्टूबर में है, ये पांच नंबर हो गया गांधी जी का जयंती। कहो भैया, ए आए है, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, लो अच्छा होएगा थोड़ा सा। ये पांच नंबर नहीं है, ये पांच नंबर नहीं है, अभी अगस्त में एक इधर बच रहा है ना, पांच नंबर ये।
क्यों? फिर सितंबर, सितंबर में कहीं कुछ है? ये दो पेज पे होने की वजह से थोड़ा डिस्टर्ब हो गया। सितंबर में कुछ नहीं है। अक्टूबर में है डायरेक्ट भैया गांधी जी का जयंती, हैप्पी बर्थडे गांधी जी। चलो छः हो गया। आ, और कहीं है अक्टूबर में कुछ? मुझे लग रहा है बहुत चैला फार बोल रहा हूँ का। अक्टूबर में ये मिला मिलाद उल नबी है। आ, ये सात नंबर पे है ना भैया? हाँ सात नंबर पे है, ये सात नंबर पे है। और एक को बचा का हो, इधर एक थी बचा है अभी। ये लास्ट तो वहाँ रही, लास्ट लास्ट, लेकिन उसके पहले आती है नवंबर, गुरु नानक बर्थडे नवंबर। सही जा रहे हैं ना हम? ठीक है, सात हो गया। तो आठ नंबर पे भैया क्या है? गुरु नानक का बर्थडे। ओके, देखो अगर कहीं सीरियल गड़बड़ हुआ होगा तो हमारे देखने में कोई त्रुटि हुई, आपके पास भी दो आंखें हैं तो आप हो सकता है दोनों परानी देख रहे होंगे, तो चार हो गई, तो ध्यान से देखना। तो ये कितना हो गया नवंबर? ए भाई कुछ लोचा हो रहा है, ये पहले दिवाली रहेगी यार। हाँ कुछ लोग कमेंट कर रहे थे, मुझे पता है, मुझे पता है कि तुमको दिख रहा है। ये आठ नंबर, अब ये नौ नंबर है, और फिर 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 क्या बचा है? दस नंबर पर आ गया अपना क्रिसमस, यानी तुलसी पूजन। हमने सुना है कुछ सालों से, काफी चर्चा में है, अच्छा चीज है, तुलसी पूजन करना चाहिए, पेड़ पौधों की सेवा करनी चाहिए, पेड़ पौधों की, सॉरी। चलो आगे बढ़े। तुलसी जी को माता जी भी माना जाता है हम लोग के यहाँ। वक्त, वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त हुजूर को भी फकीर बना देता है। और वक्त की कदर करना सीख ले बंदे, वक्त की कदर करना सीख ले बंदे, क्योंकि वक्त ही है जो कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। और आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, वक्त पर। वक्त पर बात करेंगे और वक्त पर आप लोग मेरे साथ जुड़ जाओ, जिससे कि वक्त के साथ साथ चल सकें। आज का टॉपिक क्या है? घड़ी। आ, घड़ी एक बहुत ही अलग चीज है, आपको पता है। आ, घड़ी सौ रुपए की भी मिलती है, लाख रुपए की भी मिलती है, लेकिन वक्त की कीमत सब में वही रहती है, दोनों में। एक और चीज, क्लास तो मैं शुरू करने चल रहा हूं, जितना टाइम आपके पास है ना, उतना टाइम आप इंडिया से अधिकतर सब लोग हैं, अंबानी जी के पास भी है, अडानी जी के पास भी है, है ना। लेकिन एक नॉर्मल इंसान जितना अपनी पूरी जिंदगी में कमाता है, उतना अंबानी अडानी एक दिन में कमा रहे हैं। हाँ, टेस्ला के ऑनर को देखे हो, क्या नाम है, कमेंट करके बताओ। मालूम है? उसके पास भी उतना ही वक्त है, 24 घंटे का टाइम उसके पास भी है, उससे ज़्यादा नहीं है। यानी आपके पास इतना टाइम है जितना एक करोड़पति के पास है, और टाइम से ही सब कुछ होता है। लेकिन आप क्या करते हैं, वो क्या करता है, उस पर डिपेंड करता है। आप कच्चा पक्का बादाम देखते दिन भर ऐसे स्लाइड कर करके, हाँ, और वो क्या करता है, वो सोचता है कि इसके बाद तुमको क्या दिखाना है। समझ रहे हो? देखो ट्विटर खरीद लिया ना वो, क्या नाम है उसका, ट्विटर ऑनर का, याद है आपको? टॉपिक पे चलेंगे, लेकिन आज टाइम का ये टॉपिक ही कुछ ऐसा है तो इसलिए आपको इसके बारे में जानना जरूरी है। समझ रहे हो? घड़ी देखना सीखेंगे स्पेशली, ठीक है, सुई वाली घड़ी, और उसके बारे में और भी बहुत चीज़ें हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। आ, तो बस शुरू कर रहे हैं, सभी बच्चे आ जाएं जल्दी से। चलें। आ, मुझे इसका नाम नहीं यार याद आ रहा था यार, आ, इसका नाम नहीं याद आ रहा था। आ, ये अभी जो नया नया सीईओ बना है एलन मस्क, वो ये एलन मस्क, इस बंदे को आप जानते हो कि नहीं? चलिए इसके बारे में लास्ट में चर्चा करेंगे, नहीं कुछ लोग नाराज होने लगेंगे। तो आज क्या क्या पढ़ना है? आज पढ़ना है कि घड़ी कैसे देखेंगे। उसके पहले आप हमें टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन किए तो फटाफट कर लीजिए, जिससे कि आपको सारी क्लासें ढंग से मिल सके और आप आराम से सिर्फ और सिर्फ पढ़ सकें, बाकी कोई टेंशन ना रहे, ठीक है। इस पे सब कुछ शेयर वेयर किया जाता है और आप पढ़ सकते हो। आगे बढ़ चलें। चलिए आज क्या क्या पढ़ेंगे ये सभी चीज़ें यहाँ पर ध्यान में आपको रखते हुए चलना है। आपकी चल रही है क्वालिटी बैच। वक्त देखो कैसे घूम रहा है, मैं चिल्ला रहा हूँ फिर भी ये वक्त चल रहा है, रुक नहीं रहा ये। आए वक्त रुक जा, थम जा, संभल जा, लौट आ तू जरा पीछे। सुने हो ना ये? कभी आता नहीं, वो केवल फिल्मों में आता है बस, तो पीछे नहीं आने वाला है। ये जो पढ़ेंगे कंटेंट वो सबके लिए है। किसके लिए? कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो भैया, एनसीईआरटी भारत देश में हो तो सबके लिए है सिलेबस एनसीईआरटी, ठीक है। और एनसीईआरटी हम पढ़ा रहे हैं। तो आज क्या पढ़ेंगे? वक्त के बारे में, घड़ी देखना सीखेंगे और घड़ी पर आधारित कुछ क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पे नीचे टॉपिक क्या है और भी अभी हम लिखेंगे विस्तार से, अभी आगे बढ़ चलिए पहले, चले आगे नेक्स्ट। हाँ अब चलो बताओ, घड़ी देखना सीखना है यहाँ पर भैया। पहले कुछ एग्जाम्पल कर लेते हैं, फिर आगे इसको हम विस्तार से आपको बताएंगे। ये मत भूलना कि ये क्लास थर्ड लेवल की मैथ है, तो क्लास थर्ड लेवल में भैया इससे ज़्यादा हाई फाई और कुछ नहीं पढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो कुछ लोग जो परेशान हैरान होंगे वो ये जान लें बाबू कि क्लास थर्ड में इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ाया जा सकता है, ठीक है। बताओ पंकज सो के उठा कितने बजे? घड़ी दिख रही है, बोलो जल्दी फट से, कितने बजे सो के उठा? देखो कुछ लोगों को इसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, तो सबसे पहले मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करके तब आगे बढ़ता हूं। चलो ठीक है, पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं। आज हम देखेंगे घड़ी सीख, मतलब घड़ी, ठीक है।
तो आ जाओ भैया, पहले एक घड़ी बना लेते हैं अच्छी वाली आ, सुंदर वाली। आ गए हो सभी? चलो लो, एक घड़ी मैं बना लेता हूँ, इसको फिलअप कर लेता हूँ, मान लो अच्छा कलर पे, ठीक है। इसमें क्या बनाएंगे? घड़ी। घड़ी बनाने के लिए एक अच्छा जुगाड़ यहाँ पे देखना कैसे बनाते हैं। ऊपर बारह लिखते हैं, नीचे छः लिखते हैं, ठीक है मेरे भैया। इधर तीन लिखते हैं, इधर नौ लिखते हैं। अब इधर वन लिखेंगे, इधर टू, इधर थ्री हो ही गया है तो फोर एंड फाइव। ये थोड़ा थोड़ा हैंग कर रहा है आज सिस्टम। ये सेवन और एट, ये टेन है और ये क्या है इलेवन। समझना क्या करना है, इसमें घड़ी बनाना है। घड़िया के लिए भैया एक सुइया भी रहेगी यहीं बीच में से, हाँ एक सेकेंड वाली सुई रहेगी जो सबसे बड़ी रहेगी। ए भाई हैंग ना कर यार, तू का को परेशान कर रहा है। एक मिनट वाली रहेगी जो उससे मोटी रहेगी, और एक चच्चा रहेगी घंटा वाली सुई। घंटा वाली सुई रहेगी बड़ी मोटकी सी, लेकिन ये छोटी रहती इससे, ठीक है। हमारे में थोड़ी बड़ी हो गई हो अलग बात है, उतना हम लोग के पास चल जाता है ना। आगे बढ़े, अब चलो बताओ इस घड़ी में कितना बज रहा है, बताओ। घड़ी पहले अच्छी बनी कि नहीं? बढ़िया बनी ना एकदम ओरिजिनल वाली? पता नहीं। चलो इसमें आ, सबसे पहले हम बात करते हैं मेन मेन टॉपिक की, आ, क्योंकि हम मैथ सिखा रहे हैं जीरो से। तो भैया ये जो सुई है मुटकी वाली, ये बताती है घंटे को, आवर इससे मापते हैं, ठीक है, कि कितने घंटे हुए। और ये जो दूसर की छोटी और मोटकी होती है, ये सुई बताती है मिनट को। पैनल हैंग कर रहा है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। तो मैं ये ब्राउजर बंद कर देता हूँ बैकग्राउंड में जो खुला है, नहीं तो ये सब गुड़ गोबर कर देगा। ये बंद हो जा भैया, बंद हो जा राजा, काहे को हैंग कर रहा है तू? हाँ चलो, और अगला क्या है, ये बताती है सेकेंड। वैसे इस बड़की घड़ी में सेकेंड का कोई ज़्यादा की, कीमत नहीं होती है, समझ गए। आगे बढ़े, अब इसमें कितना बज रहा है इसको समझने के लिए थोड़ा फंडा समझिए। इसको तो आप देख लिए ना, ओके। आगे बढ़े, चलो इसको स्क्रीनशॉट ले लो जिनको लेना जल्दी से। भैया स्क्रीनशॉट ले लो जिनको लेना, मैं कुछ चीज़ें मिटाऊंगा क्योंकि मैं बार बार घड़ी नहीं बनाऊंगा। हम्म डन, चले तो ठीक है। अब देखिए जो कोई भी दो लेटर लिखे होते हैं, मतलब जो नंबर लिखे हैं ना इस पे, इनके बीच में एक चीज है, वो का है तो का नहीं दिखत भाई, पता है। इनके बीच में पांच मिनट माना जाता है भैया, एक और ये दो और ये तीन, ये हो गया। देखो यहाँ पे समझो पहले, जैसे अगर कोई सुई इस पे है ना, इस पे ही है, और इससे हल्का सा अगर बगल गई तो एक मिनट बोलते हैं। अगर आप घड़ी वाली सुई मतलब दीवार वाली देखे हो या हाथ में पहनने वहनने वाली, उसमें पतली पतली लाइन होती है ना, होती है ना, हाँ। तो मतलब आप ये समझ लो कि इसके बीच में इसको खिसकने का यहाँ से यहाँ तक क्या होता है, पाँच मिनट आप मान लो, ठीक है, समझ रहे हो कितना होता है, पाँच मिनट। लेकिन कहोगे क्या पांचों लाइनियां इसके बीच में रहती है? नहीं, ऐसा नहीं है। देखो मतलब समझो पहले थोड़ा सा भाई, अगर इस पे सीधा सीधा सुई है तो क्या होगा, मतलब पूरा पूरा मान लो बारह बज रहा है, जैसे मैं एक बजा ही देता हूँ, पहले एक टाइम बजा देता हूँ तो आपको समझ में आएगा ना। हम्म, चलो बैक हो भाई, चल बारह बजा, चल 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 बारह बजा, बारह बजा। देखो यहाँ पे समझो, अगर यहाँ पर एक सुई है तो ये क्या है, बारह, और यहाँ पर और भी देखना अभी, ये सुइया यहाँ पे है तो कितना बजा आप, ये सुई बारह पे, इसका मतलब बारह बजा पूरा पूरा, ठीक है। लेकिन ये कितने डिजिट पार होके यहाँ आई है, ये चच्ची कहाँ से आई, ये यहाँ से इसे घूम के आई है, इसे इसे ना आई है ना। तो जब ये यहाँ से यहाँ पहुंची मतलब पाँच मिनट, ठीक है, और फिर यहाँ से यहाँ आई मतलब पाँच मिनट, यानी बारह बजकर दस मिनट, समझ रहे हो, बारह बजकर दस मिनट। आप कहोगे बारह बजकर नौ मिनट होगा तो कैसे जानेंगे, बारह बजकर सात मिनट कैसे जानेंगे, हाँ कैसे जानेंगे बताओ। आ, देखो यहाँ पे समझो पहले, ए भाई काटना मत इसको, नहीं धोखा हो जाएगा। आज ना पूरी फ्लाइट बनाया था दो बार, फिर पूरा कट गया। रुको, देखो यहाँ पे कुछ घड़ी आपको दिख रहा है, यहाँ पे आओ, इसमें दिख रहा है कुछ, यहाँ पे समझो मैं जो बताना चाहता हूँ। ये रुक जा घड़ी, रुक जा भाई, मैं तुम्ही को देख रहा हूँ, दिख रहा है ना क्लियर? मैं इसको थोड़ा जूम करूँ तो आपको क्लियर हो पाएगा। क्लियर हो रहा है, इससे ज़्यादा और क्या चाहते हो? हाँ हो रहा है ना। देखो इसमें मैं बताना क्या चाहता था, पहले समझो भैया, समझो भैया, भैया भैया समझो। देखो यहाँ पे तेरह लिखा है, ए यार ये गजब की घड़ी है भाई, इसमें तेरह भी लिखा है। <laughs> ये घड़ी थोड़ा लोचा है इसमें, ये घड़ी गड़बड़ है थोड़ा फिलहाल, मतलब समझ लो तेरह नहीं होता नॉर्मल हम लोग इंडिया की घड़ी में, ठीक है। पहले मतलब समझ लीजिए, बताऊंगा आगे। हाँ इनके बीच में देखो कितनी लाइन है, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। ये हर किसी के बीच में होगा। हम लोग अपने यहाँ इंडिया के अकॉर्डिंग इसको अगर लेते हैं, ये कहीं की भी घड़ी होगी, हमारे इंडिया में कहीं ऐसे तेरह नहीं लिखा होता है। तेरह पंद्रह कब बजता है उसके बारे में बताऊंगा बाद में। ये मान लेते हैं क्या है, बारह है, मैंने बना लिया, क्या बारह है, ठीक है भैया। हम्म आ, ये बारह है। तो अब समझो पहले मतलब बाकी छोड़ो। तो यहाँ पर अगर है तो क्या है बारह बज रहा पूरा पूरा। मतलब कोई मिनट नहीं हो रहा है। अगर दोनों सुई इसी पर ऐसे आ जाए ऐसे ऐसे दोनों इसी पे आ जाए छोटकी बड़की तो कितना है बारह बज रहा है। कोई मिनट नहीं हो रहा सिर्फ़ बारह बज रहा है। लेकिन अगर ये एक हल्का सा बाहर गई तो मतलब बारह बजकर कितना मिनट? पाँच एक मिनट सॉरी। फिर बारह बजकर दो मिनट फिर तीन मिनट। समझ रहे हो कि नहीं? फिर आप कहोगे क्या जब ए पे आ जाएगी तो चार मिनट होगा? नहीं ऐसा नहीं है। इसमें आपने नहीं देखा मैं ये लाइन जो यहाँ खींचा ये थोड़ा गलत हुआ इसको यहाँ से करना था। ये इसके बाद में एक डंडा है ना और दिख रहा है ना एक यहाँ पर और भी था ना ठीक है? तो कितना है? चार है ना इसके बीच में? चार है ना? हाँ? तो पांचवा मिनट किस पे होगा? पांचवा आके इस पे गिरेगा पूरा पूरा तब पांच मिनट हो जाएगा। समझ गए ना? तो कुल मिलाकर के ये जान लो भैया कि जब एक चक्कर ये चलती है एक चक्कर जब ये चलती है पूरा पूरा एक गिनती से दूसरे गिनती पर जाती है तब ये पांच मिनट आगे बढ़ती है ठीक है? समझ गए सभी? किसी को कोई तकलीफ नहीं ना? ये चीज आप समझ गए तो अब आप समझ सकते हो। चलो उम्मीद है कि आप इसको समझ गए तो फिर मैं आगे बढ़ सकता हूँ। दस बारह मिनट हो गए इतना देर में, जाने दो। अब इसमें आपको आंसर देना है, क्वेश्चन आपके सामने है। क्या कह रहा है? मनु बाजार गई, वो कितने बजे बाजार गई बताओ, फट से कमेंट करो कितने बजे बाजार गई बताओ भैया। क्या कुछ गड़बड़ है क्या इसमें? चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह एक दो तीन, हाँ इसमें तेरह लिखा है घड़ी में, इसको देख के घबराना नहीं, सिर्फ आप अपने अकॉर्डिंग नॉर्मली देखो बस। ये घड़ी थोड़ी गंदी सी है, खराब सी है, रियल वाली ये नीचे वाली है, ठीक है। तो कितने बजे गई ये? देखो यहाँ तीन बजे रहना है, अगर इसको हम तीन ही मान के चलते हैं और ये अगर आप एक चीज़ ध्यान दीजिए, नॉर्मल वाली घड़ी के अकॉर्डिंग हम लोग लेंगे तो ये बारह पे पूरा पूरा है नहीं, हम्म बारह पे पूरा पूरा नहीं है। यार मैं इस घड़ी का यूज करूं या ना करूं, कर सकता हूं कि नहीं? नहीं, मत यूज करो इसको, हटाओ, क्योंकि इसमें तेरह और बज रहा है, कुछ लोग कंफ्यूजन में रहेंगे। रुक जा यार, मैं अपनी घड़ी बना लेता हूँ। अड़तालीस था ना उसमें, ठीक है, बस बस थोड़ा सा टाइम दो, थोड़ा सा दो, थोड़ा सा लो लो, मैं अपनी घड़ी दिखा दे रहा हूँ तुम्हें। बारह छः तीन नौ आठ सात पाँच चार एक दो ग्यारह दस, हाँ ठीक है, ये मोटकी सुई यहाँ पे है भैया, सबसे मोटकी वाली, और ये वाली जो है यहाँ पे है, यहाँ बीच में, ठीक है, एक ही पीछे है ये, दो तीन चार मैंने बना दिया, ठीक है, क्लियर हो रहा है सब कुछ। तो कितना बज रहा है बोलो? हम्म, अगर ये बारह से एक आई तो इसका मतलब पाँच मिनट, फिर दो आई मतलब दस मिनट, तीन पे आई मतलब पंद्रह मिनट, चार पे आई बीस मिनट, पाँच पे आई तो पच्चीस मिनट, ऐसे जोड़ लो तीस पैंतीस चालीस पैंतालीस पचास, पचास मिनट। अगर ये ग्यारह पे आ जाए तो पचपन मिनट, ग्यारह पे आ जाए तो क्या कहेंगे? कहेंगे पचपन मिनट। कितना बज के, कितना बज के पचपन मिनट? ये जितने पे सुई आने वाली है, यहाँ पे दिख रहा कि तीन पे है, रियल में तीन पे है नहीं। क्यों? क्योंकि ये वाली सुई भी देखते हैं, ये देखो यहाँ पहुंचने वाली थोड़ा करीब बारह पे पहुंचने वाली है ना, जब ये पूरा पूरा बारह पे पहुंच जाएगी तब हम कहेंगे तीन बजा है। अभी ये दो बजकर इसमें कितना मिनट हो रहा है? पचपन मिनट कह सकते हो, लेकिन वो थोड़ा और पीछे है तो चौवन मिनट, फिफ्टी फोर मिनट, ठीक है, दिख रहा ना जैसा कि आकृति में। तो कितना बज रहा भैया, कितना बज रहा है इसमें? दो बजकर चौवन मिनट। हाँ, इस वाली घड़ी में ए एम पी एम टाइम नहीं होता सुबह रात का, वो इंसान अपना दिन देख के जान जाता है सुबह हो रही रात हो रही, इसमें ए एम पी एम नहीं होता, डिजिटल घड़ी नहीं है, ठीक है। सूरज खेलने गया, यानी ये मनु जो है बाजार कब गई? दो बज के चौवन मिनट पर। अब जाहिर सी बात है रात के दो बजे तो कोई बाजार जाएगा नहीं, दिन में जाएगी। हम्म, सूरज खेलने गया कितना बजे? चार बज रहा है ना इसमें, पूरा पूरा कि नहीं भाई? सिंपल है, चार बज रहा है ना। देखिए ये सिर्फ सिखाने वाली क्लास है, जो मैथ सीखना चाहते हैं वो पूरा एंड तक देखेंगे और सीखेंगे प्यार से। हम्म, आगे बढ़े, थोड़ा टाइम मुझे लगता है ज़्यादा लग गया इस क्लास में, चीज़ें बतानी पड़ती हैं। पापा ऑफिस गए कितने बजे बताओ जल्दी से। पापा ऑफिस गए कितने बजे गए ये बताओ। उसके बाद मम्मी पार्लर गई भैया, ये देखो, देख रहे हो, पापा ऑफिस गए तो मम्मी पार्लर गई, कितना बजे? कमेंट करके बताओ। सबको दिख रहा है? और जो कमेंट नहीं करेगा फिर, फिर जान लो पढ़ नहीं रहा हो, और कुछ नहीं कहूंगा। इस घड़ी में देखो और बताओ कि पापा ऑफिस कितने बजे गए। ए भाई पार्लर तुम इधर आ जा। दस बजे ना? नहीं, पूरा पूरा दस बजे नहीं, पूरा पूरा दस बजे नहीं। देखो दस बजने में यहां पर अभी एक दो मिनट बचा है। क्या है? दस बजने में एक दो मिनट, क्या यार दिमाग कहाँ चल रहा, सॉरी, दस बजकर दस मिनट में एक दो मिनट बचा है, यानी हम कह सकते हैं कि पापा जो ऑफिस गए वो दस बजकर लगभग में आठ मिनट हो रहा है, ठीक है। और तुरंत जस्ट दस बजकर आठ मिनट पर पापा ऑफिस गए और जस्ट पूरा पूरा दस बजकर कितने मिनट, दस मिनट पर। क्यों?
ये घड़ी थोड़ा अलग तरह से है नीचे वाली, इसमें आपको कम समझ में आएगा ना। हम्म? आ, अगर मैं क्लियर करूं तो क्या नीचे वाले में दिख रहा है? शायद थोड़ा कम समझ में आ रहा होगा ना। इसमें देखो कुछ लाइनें मोटी है, कुछ पतली है। सॉरी, इसमें दस बजकर दस मिनट नहीं हो रहा है, समझने दीजिए, आप लोग भी समझिए। देखिए ये जो मोटी मोटी लाइनें हैं थोड़ा ब्लैक में, वो मेन है, यानी इस पे बारह बजेगा, इस पर एक बजेगा, इस पर दो, इस पर तीन, इस पर चार, ऐसे है, ठीक है। तो ये एक वाली है, एक, जैसे यहाँ पे एक है ना, वैसे यहाँ पे एक है। तो यानी ये क्या दस वाली ना, दस बजकर पाँच मिनट। मम्मी दस बजकर पाँच मिनट पर कहाँ चली गई? पार्लर। और पापा दस बजकर आठ मिनट पे गए ऑफिस। समझ में आया? हम्म, इसको काहे को लिखा हूँ मम्मी पापा ऑफिस पार्लर जा रहे हैं, ये टाइम देखने के लिए, सिर्फ और सिर्फ समय देखना सीखना इसमें बस, और कुछ नहीं, और ज्यादा कुछ इसमें से नहीं सीखना रे भैया, ठीक है। समझ गए ना? ये थोड़ा हैंग कर रहा है आज, फिर ये लेट भी हो रहा है। कि टेलीग्राम पर अगर अभी तक हमें कनेक्ट नहीं किया बाबू तो कर लीजिए फटाफट, क्योंकि आपको सारी अपडेट यहीं पर मिलती है। कोई भी क्लास कब होती है, कोई सूचना कभी क्लास लेट हुई, कुछ भी जानकारी हो यहीं पर भेजा जाता है। तो फिर आप कहीं बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास मिस ना कर दो, इसलिए आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन करना ना भूलना, ठीक है। आइए इसमें बताइए कौन भारी है। सबसे पहले तो मुझे नाम बता दो इनका, देख करके, ठंडी का महीना है, सभी को याद होगा। हम्म, बताओ। ठीक है भाई, पूनम सिंह बहुत अच्छा, सबसे पहला जवाब है आ, पंचाल कुमार, ठीक है, वेरी गुड। इनके नाम तो आपको सबको पता है, खाया भी होगा कभी कभी, क्यों? कौन कौन खाया है? ठीक है, सभी खाया, मुझे पता है। इसे मूंगफली बोलते हैं, मूंगफली, आ, शायद इसे ग्राउंडनट बोलते हैं इंग्लिश में, क्या? आप मुझे कमेंट करके बताना इसे क्या बोलते हैं इंग्लिश में, क्या बोलते हैं? जगीरी बोलते हैं क्या? गुड़, हिंदी में बोलते हैं इसको गुड़। आ, देखो मेरा हिंदी थोड़ा सा ना गड़बड़ हो, है ना, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छा। आशीष रामपाल, लवकुश मोटिवेशन जी, शिरोमणि शर्मा, सभी खाए हो ना? अंकिता, हम्म, ठीक है। इन दोनों में कौन भारी है? अच्छा एक बात बताओ, अगर आपको समान आकार में, मान लो एक छोटा सा डिब्बा है, आ, रुको, ये मान लो डलिया है ना, इसमें आपको एक डलिया भर के गुड़ दिया जाए जो उधर वाला है, और एक डलिया मूंगफली, मतलब पूरा पूरा इसमें भरा रहे बस, उसका वजन से नहीं मतलब, तो ये बताओ किसका वजन ज्यादा होगा, ए, जिस डलिया में गुड़ भरा होगा उसका कि जिस डलिया में मूंगफली होगी? कमेंट करके बताओ। अगर इसका आप लोग कहना चाहते हो तो आप लोग मुझे ए लिख के कमेंट करो, अगर इसका भारी आप कहना चाहते हो तो बी। सिर्फ ए और बी लिखो, बाकी कुछ मत लिखो।
ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। सबसे पहला जवाब है पंकज सिंह का, ठीक है। डिम्पल राय सेकंड नंबर पर आइए। तो भैया देखिए, ये ठोस होता है एकदम पूरा पूरा, इसमें कोई भी गड़बड़ चीज नहीं होता है, कुछ फेंकने वाला छिलका भी नहीं होता है। गुड़, चीनी शरीर के लिए खतरनाक होती है, लेकिन गुड़ बहुत ही फायदेमंद होता है। एक बात बताएं, जो लोग गांव से बिलोंग करते होंगे बहुत अच्छे से पता है, जब गर्मी में गेहूं की मड़ाई होती है ना, कान में, आंख में, नकुना में और पता नहीं कहाँ कहाँ बहुत सारी धूल जम जाती है, तो गुड़ खाया जाता है, उससे क्या है, सारी गंदगी बाहर निकल जाती है, सफाई का काम करता है। बहुत ही अच्छी चीज़, इतना लार बनाता है मुंह में, उससे सब क्लियर हो जाता है। इनके पहले नाम बताओ और फिर इनका काम बताओ। काम तो सबको पता है। बहुत मजेदार इंटरेस्टेड क्लास है, ग्रेड थर्ड की मैथ है, ये मत सोचना ये कौन सा खेल हो रहा है यहाँ पे, ठीक है भैया। ये ग्रेड थर्ड की मैथ है, तो थर्ड ग्रेड में इससे आगे कुछ नहीं पढ़ सकते हो, यही बस यहीं तक रहेगा। राजू कुमार, हाँ जा रहा है तुम्हारा मैसेज, जा रहा बेटा, जा रहा बाबू, बस पढ़ लो चुपचाप, चुप पे पढ़ लो। चलो, तो इनके नाम क्या है बाबू भैया? ये पहला आलू है, क्या है ये? ये आलू है, पोटैटो बोलते हैं इसको। और ये आपका सोया है, मुझे नहीं पता ये सोयाबीन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, आप मुझे कमेंट करके बता देना। सोयाबीन फिगर देख के तो पहचान ही गए हो, इसकी इंग्लिश बताना, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, डलिया आज लेके रखेंगे साथ में, क्योंकि आज ये डलिया बड़ी काम आने वाली है। एक बात बताओ, अगर एक डलिया में आपको आलू भर के दे दिया और एक इसी आकार की डलिया में ये वाला सोयाबीन, एक सोयाबीन खरी वाला है जो पीसने के बाद निकलता है क्या करके, वो दाना नहीं सोयाबीन का ये, तो बताओ दोनों में कौन भारी रहेगा? दोनों में कौन भारी होगा? अगर ये भारी होगा तो आप लोग मुझे इसके लिए यफ लिख के कमेंट करो, अगर ये भारी होगा तो पी। कौन भारी होगा भैया? कौन डलिया भारी होगी, सोयाबीन वाली या फिर आलू वाली? इसका करेक्ट आंसर दिया है सबसे पहले अंकिता यादव ने, आ, इसका आंसर है पी। आलू ज्यादा मजबूत हो जाएगी, ये सोखा सोखा टाइप की होती है ना, भिगोने पानी सोखती है। थर्ड ग्रेड की मैथ पढ़ रहे हो, ये मत सोचना कि ये सब बवाल हो रहा है, ये बहुत अच्छी चीज़ है, स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को सीखना चाहिए। अभी भूसा भी दिखाएंगे, आपने देखा होगा जो लोग गांव से बिलोंग करते हैं, वैसे भी हो तो धरती से, हाँ, जब गेहूं मड़ाई होती है ना, जो भूसा निकलता है वो एक स्टेप बाय स्टेप बैठ जाता है। तो जहां पर गेहूं की मड़ाई होती है, जिसे थ्रेसर बोलते हैं देसी भाषा में, वहां पर जो भूसा जम जाता है ना, अगर उसको किसान ढो करके अपने कमरे में रखता है तो उसका आकार इतना ज़्यादा हो जाता है कि वहां आता नहीं फिर आसानी से। मतलब खोदो मत उसे, छेड़ो मत, स्टेप बाय स्टेप बैठा रहता है, वैसे कोई बैठा नहीं सकता फिर, समझ रहे हो? फिर या तो मशीन से हाइड्रोलिक से दबाना पड़ेगा। तो उसी तरह ये मैथ जो है ना, आपके माइंड में स्टेप बाय स्टेप बैठ जाएगी उसी भूसे के जैसे, अगर आप एक तरफ से पढ़ोगे तो। और अगर आप कहोगे नहीं ये सब तो मज़ा नहीं आ रही, हम एक के बार में ले लेंगे, तो फिर वही होगा, फिर अमाएगा नहीं।
प्रशांत जायसवाल, रागिनी सिंह, बहुत अच्छा, ठीक है, वेरी गुड। अगला भैया, ये पहचान रहे हो? ये वही भूसा है जिसकी हम बात कर रहे थे। अच्छा, कितने लोगों ने देखा है इसको? जो लोग देखे हैं वो यस लिख के कमेंट करें। अरे कुछ मंगल ग्रह से भी आते हैं ना, कहते हैं ओ my God इसका तो मैं नहीं देखी। चाहे खोपड़ी पे बोरियम भर भर ढोए हो दोपहरिया में, मुंह करिया खपरी होएगा, ओके बाद भुलाई गई। अरे तो यही लोग का कहा था। चल, इसको क्या बोलते हैं? आलू। आलू बोलते हैं, दिमाग भी आलू हो गई आज। इसे बोलते हैं गेहूं, वीट ना। इसे बोलते हैं भूसा। ये एक दूसरे से संबंधित है। ये भैंस का चारा है, ये भैंस चराने वाले का। अब गलत मत समझना। चलो लालचंद, ठीक है, देवनाथ, वेरी गुड। भैया अब एक बात बताओ, अगर इनका हम कोड दे दें आपको, इसका कोड दे दिया यक्स और इसका वाई, अब की ये बताओ कौन हल्का है इन दोनों में? भारी नहीं, कौन हल्का है, किसका वेट जो है वो मतलब कम है? हम्म, जल्दी कमेंट करो, ठीक है, बहुत अच्छा। सबसे पहला जवाब कोई दिया तो गोपाल, ठीक है गोपाल जी, वेरी गुड। तो भैया इसमें हल्का की बात करें तो भूसा हल्का होता है, आपने देखा होगा, देखा तो होगा ही नहीं, ढोया भी होगा, हम भी ढोए हैं, ऐसा नहीं है हम आसमान से नहीं गिरे हैं, धरती से ही निकले हैं। तो होता क्या है पता है, अगर आप एक बोरी, बोरी जानते हो जिसमें ये भर के रखा है बोरा, अगर एक बोरा भूसा भरोगे तो खोपड़ी पर रख के लेके जा सकते हो आराम से तुम, उसका वजन दस किलो होगा, बारह किलो, पंद्रह किलो बहुत ज़्यादा। लेकिन अगर एक किलो गेहूं रख लोगे ना, ओ सॉरी एक बोरा इसे, तो नीचे बैठ जाओगे भाई, नहीं जाएगा सबसे, मुझसे तो नहीं जाएगा, बाकी आपसे चला जाए अलग बात है, क्योंकि मेरे खोपड़ी पे ज़्यादा वजन नहीं चलता है। चलें, ठीक है। इसका किसी ने आंसर दिया तो उनका नाम है आ, किसान मुंडे और मीनाक्षी वर्मा, ठीक है। ये सब पहले नंबर पे आने वाले हैं, निराश मत हो अगर आप पीछे हो तो, कोई बात नहीं। चलो इनमें क्या भारी है भैया, पहले तो इनका नाम बताओ आप लोग, दिख तो रहा है ना, इसमें कौन भारी है और कौन हल्का है बताओ, कौन भारी है कौन हल्का है बोलो, दिख तो रहा है तुम्हें, शर्माओ नहीं, ठीक है, वेरी गुड। ये सरिया है भाई, लोहा है, ये लोहा है, लोहा, लोहा मतलब नामी लोहा है इसका, आयरन है ये। अगर इतना लोहा उठाना पड़े ना तो अंदर घुस जाओगे जमीन के जितना है ये, पता है कितना है, जितना दिख रहा है इतनी सरिया अगर इनको गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस है ना ये, ये दस है। अगर इनकी लंबाई बीस फीट भी होगी, जो भी हो दस बारह हो सकता है, कुछ मिसमैच हुआ हो, अगर इनकी लंबाई बीस फीट भी है ना तो जहाँ तक मेरी उम्मीद है कम से कम पाँच कुंटल होगी, यानी पाँच सौ किलो। और इतनी लकड़ी हम्म, इन दोनों में कौन बड़ा है, मतलब भारी है कौन? कौन भारी है भाई? सिंपल सी बात है, लोहा भारी है, लकड़ी हल्की है। लकड़ी क्या है? हल्की है, लोहा भारी है। इन चीज़ों का मैं आपको कंपेयर करना सिखा रहा हूँ क्योंकि थर्ड ग्रेड की मैथ पढ़ रहे हो आप, बहुत हाई फाई नहीं पढ़ रहे हो। ए भैया ये तो लड़कियों का फेवरेट पॉपकॉर्न, पॉपकॉर्न। देखो देसी लोग में यही अंतर होता है। देसी लोग क्या करता है पता है, गांव में भुट्टा पेड़ से तोड़ के खाता है, और शहर वालों और गांव वालों में अंतर होता है। देखो देखो दिखा देता हूँ थोड़ा सा पहले, फिर बाद में बेइज्जती थोड़ा सा कर दें इन लोग की। देखो यहाँ पे क्या है ना, ए भुट्टा कहाँ गया, आजा। देखो ये क्या है ना, गांव वाला ये खाता है, ये जब ये तैयार होता है ना, पहले इसका ये भूजा जाता है, उबाला जाता है। हम लोग बचपन में छोटे थे ना, इसको उबाल करके इसमें नमक वमक लगा के खाया जाता था। भूजने में टाइम लगता है। और भूजने के लिए स्पेशली मैं जहाँ जो लोग पीटते हैं लोहा ना, उनको क्या बोलते हैं, लोहार। उन लोग के यहाँ से मैं राड कमानी बनवा के लाया था। हमारी कमानी जो लेता था नहीं देता था, अगर गायब कर देता है बहुत गरियाता था, सच्ची बता रहा हूँ, अपनी बेइज्जती अपने मुंह से बस। लेकिन मैं बहुत छोटा था तब की बात है। तो ये क्या है, ये देसी आदमी खाता है, ये ठोस होता है। ये, ये पॉपकॉर्न ये शहरी आदमी खाता है, समझ रहे हो? अब बताओ इन दोनों में कौन भारी है फिर? इन दोनों में कौन भारी है? ये पॉपकॉर्न है, इसे हम लोग आ, क्या बोला थे और लोकुश भैया, लोकुश जी ये का क्या बोला जाता है? शिवम राजपूत, ठीक है, पल्लवी कुमारी, परमिला, वेरी गुड, राम सिंह। ये पॉपकॉर्न है, ये भुट्टा है, दिख ही रहा तुम्हें। इन दोनों में कौन भारी है भैया? हो अगर मैं इसका कोड दे दूं तुम्हें, ए रुक जा भाई, अगर मैं इसका कोड दे दूं आपको ए, चलो फिर से, और इसका कोड मैंने दे दिया आपको डी, तो ए और डी में कौन भारी है? चीनी तो हटा दिया, गायब हो गई। बहुत अच्छा भाई लवकुश जी, वेरी गुड। और जित्या ओरान, राजू कुमार, बहुत अच्छा, वेरी गुड। तो इन दोनों में भारी क्या होगा? अबे गधा, एक भुट्टा से इतना पॉपकॉर्न बन जाएगा, एक भुट्टा से। तो एक देसी आदमी अगर एक थप्पड़ मार दे तो एक परदेसी आदमी उठ नहीं सकता है, समझ रहे हो? क्या समझा? सही बोल रहा हूँ, गाली मत देना। देसी और परदेसी का अंतर समझ गए ना? चलो अब, चलो अब देख लिए, अब थोड़ा कल्पना करो, इमेजिन करो। जैसे लोग कहते हैं ना आजकल दोस्ती प्यार में कि मेरी महबूबा होगी, बाहों में बाहें होंगी, कंधे पे हाथ होगा, हम लोग की पता नहीं क्या क्या होगी, ऐसे ही इमेजिन में रह जाते हैं, होता लास्ट में कुछ नहीं है, समझ रहे हो? टीवी में देखते हैं जैसे, सीरियल में जैसे देखते हैं वैसा कुछ लाइफ में होता है तो लात पड़ जाता है। तो अब तक क्या था, अब तक रियल में देख रहे थे, अब इमेजिन करो वो जो मैं बताया उस तरह का। जैसे देखो ये दोनों जगह लागू होती है। ये बताओ इनमें कौन भारी होगा? एक भुट्टा सात टमाटर के बराबर होगा या कम? डिम्पल राय, शिवम, राम प्रताप, शंकर यादव, कौन भारी होगा भैया? हम्म? आ, एक भुट्टा सात टमाटर। भैया टमाटर में ना वैसे रस भरा रहा था, जूस। आपको पता है एक बात बताऊं, अपने यहाँ पर ना बहुत सारी फीलिंग आपको सुनाने का मौका मिल जाता है। जब हम लोग छोटे थे, हम लोग गैया भैंसिया चराने जाते थे ना, तो वहाँ पर गर्मी के टाइम में ना, अब तो इतना चीज़ें बदल चुकी हैं, किसी के टिब्बुल पे खेत में ऐसा नहीं रहता टमाटर ना रहे। टमाटर का तो बात छोड़ो, उसका जो पेड़ है ना उसकी महक कितनी अच्छी लगती थी, हरा हरा रहता था तो वही गजब का रहता था। अगर ज़्यादा पक गया, पेड़ से गिर गया तो कोई छूता नहीं था उसको, ये सड़ गया, खराब हो गया टमाटर, समझ रहे हो। आज साला वही टमाटर मार्केट से सब्जी मंडी जाके लेके आते हैं, उसका जो ऊपर रहता ना हरा हरा, उसका पता नहीं रहता कब निकाल के फेंक दिया गया। एक महीना, दो महीना, तीन तीन महीना का रहता है, फिर भी वो बहुत अच्छा रहता है। तब की बात ही कुछ अलग थी, जो पेड़ से तोड़ के लाते थे, समझ रहे हो। होता ना ऐसा, जो लोग गांव से होंगे वो लोग समझ पा रहे होंगे। तो एक टमाटर ही एक भुट्टा के जो है बराबर तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी मुझे जहां तक लग रहा है सात हो गया तो ये भारी होगा, है ना, सात वाला भारी होगा। पच्चीस टमाटर और अठारह आलू, चल भैया आप बताओ, पच्चीस टमाटर अठारह आलू। देखिए इसमें कुछ कंडीशन भी है, टर्म एंड कंडीशन अप्लाई ये है कि साइज पर भी डिपेंड करता है। मान लो टमाटर तुम इतना बड़ा बड़ा रख दिए बटेरी बराबर, और भुट्टा रख दिए मोटका वाला, तो हो सकता है उल्टा भी हो जाए, लेकिन नॉर्मली अगर कंपेयर करें तो ये बड़ा हो, भारी होगा। पच्चीस टमाटर, ए भैया भैया हो, मान लो ना कि तुम पच्चीस ना रखो इनको, चलो अठारह टमाटर रखो और अठारह आलू रखो, अब कौन ज़्यादा होगा? हम्म ठीक है, वेरी गुड। तो अठारह टमाटर में मुझे लगता है टमाटर ही भारी होगा, क्योंकि टमाटर में जूस भी होता है ना, पानी भी होता है एक प्रकार से, और इसमें केवल मटेरियल मटेरियल होता है, तो टमाटर ज़्यादा भारी होगा हमारे हिसाब से। वैसे आपका क्या कहना है? लेकिन साइज इक्वल होनी चाहिए, अगर इतना बड़ा आलू है तो इतना बड़ा टमाटर चाहिए, नहीं कि आलू इतना इतना रख दिया टमाटर इतना इतना, तब गड़बड़ हो जाएगा। फूल गोभी और पत्ता गोभी, कॉलीफ्लावर है, इसको पता नहीं कौन फ्लावर बोलते हैं, पता नहीं, कंपेयर करके बताना, लगभग जो भी होगा हमें लगता है बराबर होगा ना। सात लड़के और सात लड़कियां, भैया ये देखो यहाँ लड़के लड़कियां की बात हो रही है, जेसीबी और ई रिक्शा की नहीं, समझ रहे हो ना? कुछ लोग समझ गए होंगे, कुछ लोग नहीं।
ठीक है, इसमें आप लोग क्या कहते हो? आ, अगर आपको लगता है कि गर्ल्स का वजन ज़्यादा होता है, लेकिन यहाँ पर कुछ कंडीशन अप्लाई है, वो मैं बता देता हूँ, सुन लेना अभी, फिर मुझे बताना, साइंस की दृष्टि से बताना, ये नहीं कि कोई मोटा तगड़ा है, इसे भारी वाला चौड़ा वाला और कोनो हमारी जैसे सुटुक्की है तो उसकी कंपेयर करने को नहीं बोल रहा हूँ, नहीं। आ, इसका अगर मैं बी से दिखाऊं इसको जी से, तो बी और जी में कौन भारी होगा? हम्म बताओ। फूल गोभी भारी होगा, डिम्पल राय बोल रही। अब बारे कैबेज, वेरी गुड भाई, बरे करें कैबेज, कॉलीफ्लावर, ओके ठीक है, बहुत अच्छा, थैंक यू इंग्लिश बताने के लिए। हाँ इसको कॉलीफ्लावर बोलते हैं, इसको कैबेज बोलते हैं। नहीं नहीं उल्टा हो गया, ये कॉलीफ्लावर है, ये कैबेज है। बॉयज भारी होंगे, सिंपल सी बात है। क्यों पता है? मैं बॉयज की बात कर रहा हूँ और गर्ल्स की बात कर रहा हूँ, आंटी वंटी की नहीं, नहीं तो पता चला तराजू टूट जाती कभी कभी। मैं ऐसी बात नहीं कर रहा हूँ। चलो तो सिंपल सी बात क्या है कि बॉयज की जो अगर वैसे देखोगे तो हड्डियां भी ज़्यादा होती संख्या में, पता है आपको? हम्म वजन भी भारी होता है, हाइट भी जो है ज़्यादा होती है नॉर्मली अगर गर्ल्स की कंपेयर में। वॉइस की जो वजन है, साउंड जो है वो भी ज़्यादा होता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं नॉर्मली कंपेयर करें तब, ठीक है। अब मैं सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स की बात किया हूँ, बाकी और नहीं। चलो चल भैया इनमें बताओ, तीन टमाटर और तीन आलू, इनमें कौन भारी है? नहीं नहीं मैं जो बोल रहा हूँ एग्जाम्पल देखा हूँ मैं, तारा जो टूटने वाला है, ऐसा बात नॉर्मली नहीं बोल रहा हूँ। दुकान वाला बार बार मना कर रहा था, अरे भाभी जी मत बैठिए आप, तराजू खराब हो जाएगी। नहीं सबका तौल रहे हो, मेरा कहने तौलोगे, मैं जरूर बैठूंगी। और बैठ गई, तराजू बेचारे चली गई। उसमें लिखा था कि इसका जो लिमिट है वो केवल हंड्रेड के जी तक है, अब वो डबल हो गई तो क्या होगा। तीन टमाटर, भाई टमाटर हर जगह आ जा रहा है, क्या बात है। मूली गाजर इनमें तो मुझे नहीं पता है, आप तुम ही लोग बताओ इनको, कौन भारी होगा इनमें, किसका वजन ज्यादा होगा इसमें ये बताना है, कौन भारी। अब मैं सभी बताऊं, आंवला सुपारी, सुपारी कौन कौन खाया भैया? आंवला और सुपारी में कौन भारी है? हम्म अभिषेक, सोहन सिंह, ठीक है, वेरी गुड सोहन, बहुत अच्छे भैया बाबू, बहुत अच्छा। चलो अगला विकल्प क्या कह रहा है? अगला विकल्प कह रहा है चाचा कि इनमें सही विकल्प मिलाओ। दस केजी इनमें से क्या हो सकता है? जल्दी फटाफट फटाफट देखो, खटाखट बताओ। दस केजी क्या हो सकता है? एक किलो, एक बोरी गेहूं हो सकता है, या दस किलो का एक हाथी हो सकता है, या दस किलो की एक गैया हो सकती है, या फिर एक डॉगी हो सकता है, डीओजी, कुत्ता जिसे बोलते हैं। आजकल प्यार मोहब्बत में कुत्ता वर्ड बहुत ज़्यादा चलता है, मैं कमेंट में कभी कभी देखता हूँ, कभी कभी मैं भी सुना हूँ। कुछ भी हुआ नॉर्मली लोग हंस के बोलते थे कुत्ता, बड़ी मज़ा आती है। लेकिन अगर उसी का अपोजिट उसको कुत्तिया बोल दिया तो अबे गाली हो गई तब तो, ये बड़ी गंदी वाली है ना।
अरे मैं देखा हूँ अभी कमेंट में एक लाइव चल रहा है ना इस समय चौबीस घंटे, उसमें देखो क्या मस्त मस्त बातें होती हैं, कभी कभी हम भी रुख कर लेते हैं उन चैटिंग का। जिनको चैटिंग करना अभी लास्ट में दे देंगे लिंक, जाके अपना सेटिंग वोटिंग कर लेना, कोई दिक्कत नहीं। हर समय इस समय चल रहा है। हो गया तो भैया दस केजी इसमें से आम, सूटकेस, गाय, हाथी, देखो बोरी गेहूं तो होगा नहीं, ये दस केजी का ही पप्पी हो सकता है। क्यों? यही हो सकता है हमारे हिसाब से। बाकी आपका क्या कहना है बताना। हाँ दस किलो मैंगो भी हो सकता है, लेकिन दस किलो काहे को होगा यार? लेकिन दस किलो का पप्पी यानी डॉग, यार डॉग की बात हो रही, पप्पी हटा दो उसमें से। पप्पी मतलब पिल्ला के लिए कहा गया था, वो वाला पप्पी नहीं जो तुम सोच रहे हो। नहीं नहीं नहीं, चलो डॉग। चार सौ किलो इसमें से क्या हो सकता भैया, इतना खतरनाक? अब यहाँ तो कोई आंटी भी नहीं है कि लगा दोगे चार सौ किलो, तो क्या होगा इसमें से? चार सौ किलो क्या हो सकता है? सिंपल सा बात है, हाथी दादा है ना इसमें चार सौ किलो वाले में, तो चार सौ किलो इसमें हाथी हो सकता है सिर्फ और सिर्फ। आ, एक बोरी गेहूं चार सौ किलो कभी नहीं हो सकता है। अरे यार गैया भी तो हो सकती है। हाँ एक गाय भी चार सौ किलो हो सकती है। आ, गाय को यहाँ पे भी लगा सकते हैं सौ किलो से अधिक, दोनों हो सकता है। चाहे तो आप चार सौ के जी में गाय भी लगा सकते हो, सौ के जी से अधिक हाथी पे भी लगा सकते हो। एक के जी से कम और दो के जी, दो के जी का सूटकेस लगा सकते हो, अच्छा खासा होगा तो। एक के जी जो एक बोरी जो गेहूं है वो अस्सी के जी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। एक एक कुंटल का बोरी आती है, है ना। अपने अकॉर्डिंग आप कुछ भी कर सकते हो, मतलब इनमें आपको सेलेक्ट करना है। अगर लिमिटेड ऑप्शन दिए गए हैं तब आप समझ सकते हो, ऑप्शन ढेर सारे हैं, काफ़ी एक दूसरे से कंफ्यूजन वाले हैं, तो इनमें एक से अधिक ऑप्शन मैच हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि सौ किलो से अधिक हाथी भी हो सकती है, सौ किलो से अधिक गाय भी हो सकती है। भाई सौ किलो से कम तो होगी नहीं। यहाँ पे गाय की बात हो रही, गाय के बच्चे की नहीं। गाय का बच्चा जो तुरंत भी पैदा होता है ना, वो भी दस बारह किलो का होता है कम से कम। ठीक है शिरोमणि, बहुत अच्छे। सुभान रजा, ठीक है सुबन, आशीष यादव, बहुत अच्छा। तो सब लग गया भैया। एक केजी से कम क्या होगा आम? हाँ हम जैसे गरीब लोग आम खरीदेंगे तो कहाँ, सौ ग्राम का ले लिया, ठीक बस हो गया, चलो हो गया डन। आगे। अच्छा अच्छा अच्छा, आप वहीं के तो असली वाला दिखान हो। अब बताओ एम से वन के जी से अधिक कौन कौन है? अगर मैं इनकी नंबरिंग कर दूं, तुम ध्यान देना, सिर्फ ध्यान देना और कुछ मत देना। चलो मान लो इसको मैं एक नंबर डाल दिया, चल भैया इसको दो नंबर डाल दिया, इसको तीन नंबर डाल दिया, इसको चार नंबर, एक का पांच नंबर और एक का छह नंबर। तो ये बताओ इसमें कौन कौन वन के जी से अधिक होगा? आप ऐसे लिख दो one comma two comma three comma four comma five, ऐसे जो भी हो वन के जी से अधिक।
ठीक है, सबसे पहला आंसर रोशन सिंह, किसान मुंडे, वेरी गुड। वारेक, बहुत अच्छा। वाटरमेलन वन के जी से अधिक होगा, वेरी वेरी गुड, बहुत अच्छा। कितने अच्छे हो तुम लोग यार, मुझे पता नहीं था कि तुम इतने अच्छे पैदा हो गए हो। ठीक है, तो पहला नंबर है वन के जी से अधिक ये होगा। आजकल का बचवा का बैग तुम्हें वन के जी लग रहा है, आजकल का बचवा का बैग दस दस किलो का होता है। मैडम ना बहुत मारती है, कहती ना सारी किताब लेके आ, सारी कॉपी लेके आ, दिन भर होमवर्क कर। तो सीबीएसई बोर्ड वाला अगर बच्चा होगा तो उसका बैग दस किलो का होगा। यूपी बोर्ड वाला होगा तो साला का बोरिया एक निकलेगी खाली खाली बैग में और कुछ नहीं होगा। जैसे हम लोग पढ़ते थे, हम लोग के बैग में पता क्या होता था, कक्षा तीन चार तक, पाँच पाँच तक बैग में एक बोरी होती थी बिछाने वाली, खाद वाली। बैग होता ही नहीं था, बैग पता ही नहीं था क्या होता, जो टांगते वांगते हैं, बोरी का ही बना होता था वो झोला भी जिसमें ले जाते थे, उसमें एक बोरी और होती थी अंदर में, उसको बिछा के बैठते निकली और उसमें एक कॉपी होती थी, उसकी दफ्ती वफ्ती कहाँ उड़ गई कुछ नहीं पता रहता था। एक पेंसिल वेंसिल रहती थी, वो दोनों तरफ से छीली रहती थी, और अगर टूट टूट गया नोको तो मुंह से भी छील लेते थे खींच खाँच के, और घर पे आते तो मार भी पड़ती थी, पेंसिल क्या खराब करा, समझ रहे हो ना। लेकिन सीबीएसई वाले का होगा तो इसका वजन होगा, काफ़ी वजन होगा इसका। ये तो भैया एक और ढाई ढाई किलो का होगा कम से कम, ये नहीं होगा एक किलो ज़्यादा। जूता अगर अच्छी क्वालिटी का होगा बहुत ज़्यादा तो फिर और हल्का होगा, जितनी अच्छी क्वालिटी उतने हल्का, जितनी अच्छी क्वालिटी का कपड़ा उतने छोटा, है ना, समझ रहे हो, कुछ लोग समझ रहे हैं। तो ये वन के जी ज़्यादा नहीं होगा, अच्छा होगा तो। ये ये चच्ची तो और छोटी होंगी। तो बस हमारे समझ से यही हुआ है ना। सभी को समझ में आया मेरी बात? ओके डन। भैया आओ, आज कंटेंट में ये आपने ये सब पढ़ा, इतना क्या क्या पढ़ा, कौन भारी है कौन हल्का है, ये पढ़ा आपने, ये कंटेंट था आज का। इस बैच का नाम है क्वालिटी बैच, जिसमें आप ये सब देख रहे हो। बिल्कुल क्लास वन से जोड़ घटाना से मैंने शुरू किया है, यहाँ तक पहुंचे हैं। Sine cos sec cosec mensuration percentage profit loss और जो भी चीज़ें हैं छोटी मोटी सब पढ़ाएंगे इसमें, ठीक है। और प्यार से पढ़ाएंगे, कहीं जाने का नहीं किसी को, इसलिए इस बैच का सारा पार्ट देखना, कहीं कोई जाएगा नहीं, छोड़ के ना जाना, ठीक है। ओके, आपको तस्वीरें दिख रही, दिख रही ना? क्या क्या पढ़ना है इसमें पता है आपको? एक बार मुझे कमेंट करके बता दो, सभी आ गए हो।
अपने में ही बहुत कुछ है।
अश्वनी, शिरोमणि शर्मा, अंजलि वर्मा, मोहित कुमार, पूजा सिंह, लवकुश कुमार, साठ वीडियो एमओ, रंजना कुमारी, पूनम, साधना कुमारी और श्वेता, सबाना परवीन, सबका कमेंट आ रहा है। चलिए, आज हमारा जो टॉपिक होगा वो इसी बेटिंग स्केल से रिलेटेड होगा। इसका बड़ा अजीब टाइप का इंग्लिश है भैया, देखो क्या है, इसको बोल, पहले इनकी पहचान करवाएंगे। आपने इनको देखा होगा अक्सर अपनी जिंदगी में। एक बार सभी कमेंट कर दो, क्या ये चीजें देखा आपने कभी लाइफ में देखा है? बिल्कुल मैथ सीख रहे हो आप, मैथ का संबंध डायरेक्ट दिल से होता है, पूरी जिंदगी काम आती है। ये सब देखोगे पूरी लाइफ, जो नहीं देखा वो देखेगा, और जो देख लिया उसकी तो बात ही अलग है। देखे हो इसको तो बहुत कम बच्चे देखे होंगे, क्योंकि आजकल तो ये चल रहा है, है ना। मुझे कमेंट करके बताया जाना फटाफट कि देखे हो कि नहीं ये सब चीज। आइए बात करते हैं इन सब के बारे में विस्तार से। साथियों आज का टॉपिक है बेटिंग स्केल। बेटिंग स्केल के बारे में जानेंगे कि किस तरह का बेटिंग स्केल जो है वो कहाँ पर यूज किया जाता है, और कुछ सामान्य जानकारी, क्योंकि क्लास थर्ड ग्रेड की मैथ आप पढ़ रहे हैं तो कक्षा तीन में बच्चों वाली क्लास है तो और क्या पढ़ेंगे। अभी स्टार्ट कर रहे हैं ना हम, जीरो लेवल से सिखा रहे हैं। ये सब आपने तस्वीरें देखा है कभी? इसी में पूरा बचपन गुजरा है अपना तो, बेचने में नहीं खरीदने में। जब हम लोग छोटे थे ना, कोई भी खर्चा लगता था तो इनको हम लोग के यहाँ बनिया बोला जाता था, बुरा नहीं मानिएगा कोई, सेठ साहूकार जी ने बोलते हैं। आज ही लोग बोलती थी जा फलनवा के यहाँ ले ले जा, जाने के बाद जितना पैसा चाहो ले लो, हज़ार दो हज़ार चार हज़ार। वैसे हम लोग छोटे थे तो बीस रुपया बहुत बड़ी बात होती थी, सौ पचास दे देता था, हिसाब रखता था, आता था घर से गेहूं चावल दाल जो भी चीज़ें ले जाता था। कक्षा आठ तक, उसके बाद तक की पढ़ाई इसी में ऐसे ही चली है, ठीक है। तो ये सब बहुत पुरानी चीज़ें हो चुकी हैं, लेकिन अभी अपने लिए तो नहीं है, मतलब वैसे ही है जैसे थी। तो ये लोग क्या करते हैं, गांव से जाते हैं किसानों के यहाँ से सस्ते सस्ते अनाज लेके आते हैं और उन्हें महंगे दामों पर मंडियों में भेजते हैं और बेचते हैं। ये है कहानी जो आपके काम की ज़्यादा नहीं रही होगी। आइए मतलब की बात करते हैं। सबसे पहले ये वाली तराजू आती थी, इस मॉडल वाली, आपने देखा होगा। ये वाली तो नहीं रहती थी यार, ये वाली रहती थी। एक मिनट, सबसे पहले ये तराजू रहती थी। क्या आपको तराजू दिख रही? एक बार मुझे हाँ बोल दीजिए, यस। ये हाथ में पकड़ के बैठा है ना तराजू, ये तराजू हुआ करती थी सबसे पहले। कोई चीज तौलने के लिए अगर पाँच किलो तौलना है तो हमें दस किलो हाथ से उठाना पड़ता था। तो वो हाथ की कलाई पहले वाली जो ना ढाई किलो का हाथ, वो उठा लेती थी। आजकल के कोमल कोमल हाथ होने लगे हैं, वो वेट नहीं उठा पाते हैं। मतलब इस मुट्ठी से, इसी मुट्ठी से पचास पचास सौ सौ किलो ऐसे उठाते थे लोग। बहुत बड़ी बड़ी भी इसमें तराजू आती थी ऐसे उठा उठा के तौलने वाली, लेकिन अब नहीं उठता है। तो अब लोगों को होने लगी तकलीफ। अब तो हाथ ही टूट जाए अगर इसको उठा लें तो, बीस किलो इधर रख के बीस किलो इधर रख के ऐसे उठाना हो। आजकल तो जो बीस किलो उठाता है उसका ग्रुप डी में भर्ती हो जाती है, है ना। देखे होंगे ट्रेनिंग के दौरान बीस किलो वजन लेके चलना होता है। तो हम बात सिर्फ इतना करने वाले हैं कि इन वेटिंग स्केल के बारे में थोड़ा बहुत, और क्योंकि क्लास थर्ड लेवल का मैथ है तो बहुत हाई फाई तो कुछ होगा नहीं। और इनको कौन सा तराजू बोलते हैं क्या आप जानते हो? माहिर सिद्दीकी, आर्यन म्यूजिक, अंकिता जी हाँ कमेंट आ रहा है। इनका नाम जानते हैं? ये ओल्ड ट्रेडिशनल वेट इसे बोला जाता था, शायद ऐसे ही कुछ नाम है। हम्म फिर नेक्स्ट जनरेशन क्या आई, ये उठाने में मुसीबत होने लगी। जब एक बाल्टी पानी नहीं उठता है तो ये सब कब उठेगा? पहले कुआं से पानी भी खींचा जाता था, अभी भी हमारे यहाँ कुआं है, आपको तस्वीर दिखाएंगे, आप वेट करोगे तो। इसके बाद फिर ये तराजू आई, ये वाली, इसमें भी ऐसा ही कुछ होता था। आप देखोगे तो ये सोना चांदी वाला बहुत छोटी छोटी चीज़ें तोलने वाला है, लेकिन बड़ा वालों के लिए भी ऐसे आती है। जहाँ चक्की वगैरह होती है, पिसाई उसाई होती है, वहाँ पर भी ऐसे तराजू यूज होती है ना, कांटा लगा रहता बड़ा सा, उसमें वेट होता था ऐसे बीस बीस किलो का, इतना बड़ा बड़ा। पहले हम लोग छोटे थे, हमारे यहाँ चक्की थी, आ, लोग दूर दूर से लाते थे गेहूँ पिसाने। हम लोग कभी उसको उतरवाते करते नहीं थे क्योंकि हम लोग से संभालता नहीं था, गिर जाता था खोपड़ी पे, समझ रहे हो? तो जब उसके बाद फिर इसका सेकंड जनरेशन में ये आया, जहाँ तक मेरा मानना है इस तरह वाले में, इसमें हाथ पे वजन नहीं रहता था, एक यहाँ पर खंभा टाइप का कुछ रहता था, उस पे वजन रहता था, तो इंसान का जो है थोड़ा थोड़ा तसल्ली मिलने लगी। जैसे जैसे और तरक्की होती गई, लोगों ने कहा नहीं इसमें भी गड़बड़ है, इसमें भी गड़बड़ है, उठा उतारना रखना पड़ता है, लुच पुच होता रहता है, तो ये सही नहीं है। उसके बाद फिर ये, इसका नाम जानते हैं? नहीं, इसका उससे संबंध नहीं है। आ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा ये वाला। लेकिन एक चीज़ है यहाँ पर, इन सभी का अपना अपना जगह अलग अलग मतलब है, अलग अलग यूज है। जैसे जो वो मैंने आपको अब तक दोनों दिखाया, वो एक सबसे पहले वाली जो, वो तो बहुत पुरानी थी, ये तो बहुत पुरानी है, बहुत पहले ज़माने में यूज होती थी तराजू। कुछ लोग परेशान हो रहे होंगे, तो आज का यही टॉपिक है। आज हमें वेटिंग स्केल के बारे में ही पढ़ना है कि किस टाइप की वस्तु के लिए कौन सा स्केल का प्रयोग करते हैं। इसकी इंग्लिश बड़ी अजीब टाइप की होती है, अभी पढ़ के सुनाऊंगा। वेटिंग स्केल नहीं बोलते इसको, विंग ऐसे कुछ अजीब टाइप का इंग्लिश होती है। हम्म तो सबसे पहले ये होता था जिसमें हाथ से वजन तोला जाता था। इसका यूज लगभग जो लोग घर घर जाते थे राशन, मतलब कोई चीज़ खरीदने लाने, पहले आपने देखा होगा पहले गांव में क्या आता था, आ, यार मुझे याद था, लाइन भूल गया। आ, रद्दी लोहा टीना खप्पर ठप्पर से नॉन बुंदिया ले लियो, सुने हो कोई?
सुने हो कि नहीं? ऐसा होता था, आता था तो हम लोग क्या करते थे पता है, जो काम का चीज भी होता था घर में, लोहे का, प्लास्टिक का या वैसे, बुंदिया नाम सुने हो कि नहीं, उसके लिए दौड़ के ले जा करके उसको दे आते थे। कभी कभी मार भी पड़ती थी, मतलब सामान एक रुपए का देता था, और कभी कभी नट बोल्ट वगैरह हम लोग के यहाँ चक्की थी तो बड़ा बड़ा मतलब महंगा दस बीस चालीस पचास वाला ले जाके दे आते थे, और वो भी खुश होता था, गजब आया बच्चा तुम रोज आना। मैंने ये बोला बुंदिया, ऐसे पहले बोलते थे हम लोग के यहाँ गाँव में, आप लोग पता नहीं क्या बोलते हो भाई, सुने हो कि नहीं? तो ये वाला तराजू लेकर के वो आता था, मैं ये काहे को बता रहा हूँ, ये तराजू लेके आता था बोरी में रख करके, फिर उसमें तौलता था कितना है, जितना वो रहता था उतना ही उसी के हिसाब अपना कुछ देता था। नमक देता था तो दो बार देता था, जैसे मान लो आपने लोहा ले गए या टीना लेके गए आप, तो एक पलड़े में उसको रखेगा, एक पलड़े में नमक, उसके बराबर एक बार पलटेगा, फिर एक बार, दो बार, डबल। तो ये तराजू का उपयोग मैंने वहां देखा था। बीनू यादव, हम उठा लेते हैं। रूहानी, आप लोगों ने देखा है ये सब कि नहीं? अच्छा चलिए, देखिए पढ़ाई हो रही है यहाँ, फालतू का बकैती नहीं हो रही, ये सब काम की ही चीज़ है, जिंदगी से जुड़े हुए चीज़ें हैं जो कुछ लोग नहीं देखे, अभी नए नए ज़माने के हैं, नई नई मम्मियाँ नए नए पापा जो बने उन लोग को नहीं पता, हम लोग पुराने ज़माने के हैं, है ना। शरीर नई है लेकिन दिल दिमाग पुराना वाला है। आइए उसके बाद ये वाला बेटिंग स्केल जो है भैया, ये क्या चीज़ है, इसका अपना अलग यूज है। ये काउंटर इसको बोला जाता है, शायद मैं कहीं लिख के रखा था, काउंटर स्केल है ये। मतलब अक्सर आप देखोगे तो ये किराना की दुकानों पे मिल जाएगी। इसमें भी हाथ पर नहीं उठाना पड़ता है, इसमें भी एक तरफ यहाँ इधर बाट रखा जाता है, इधर इसमें सामान भरा जाता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा वजन के लिए प्रयोग नहीं की जा सकती। जैसे अगर किसी को दो चार कुंटल तौलना है। अच्छा एक बात बताओ, एक कुंटल में कितना किलो होता है? एक कुंटल में कितना किलो होता है? हम्म भूपेश चतुर्वेदी जानते हो? अधिकतर हमारे ही समकक्ष होंगे लोग, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस साल वाले सब जानते होंगे। जो बच्चे अभी नए नए होंगे बारह चौदह साल में, वो लोग कुछ चीज़ें नहीं देख पाएंगे, बहुत सारी चीज़ें नहीं देख पाएंगे। सबसे बड़ी बात तो माँ का आंचल नहीं देख पाएंगे, है ना। और एक सबसे बड़ी बात आपको बताएं, बहुत ही मतलब यूनिक बात है, आने वाली जो जनरेशन है उनकी लास्ट पीढ़ियां हम लोग हैं जिनकी माता पिता अनपढ़ होते हुए भी उनके लिए बहुत कुछ करते थे। अब कोई पीढ़ी अनपढ़ नहीं रहेगी, मतलब उनके गार्जियन, है ना। जो लोग उन्नीस सौ नब्बे के से लेकर के 2000 के आसपास के पैदा होंगे, उनके माँ बाप अनपढ़ रहे होंगे। मतलब समझ रहे हो? जा मतलब अनपढ़ मतलब ज़्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं होती थी तब के ज़माने में। यानी पाँच कोई पढ़ा रहता था, कोई आठ पढ़ा रहता था। जो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते थे वो पाँच आठ पढ़े रहते थे, बाकी एक को नहीं पढ़े रहते थे, स्कूल तक नहीं जाए रहते थे, समझ रहे हो? लेकिन अब अब के जो बच्चे हैं, अब स्मार्टफोन वाली मम्मी है, स्मार्टफोन वाले पापा हैं, मम्मी उधर मोबाइल में देख रही, पापा उधर देख रहे हैं, बेटा अपना देख रहा है, वो कुछ और देख रहा है, वो कुछ और देख रहे हैं, कोई मतलब नहीं। पहले इतना मतलब हुआ करता था कि अगर घर से बाहर भी निकल गए, दादी भी बैठी दरवाजे के पार के लाठी है, लौंडे यहाँ कहाँ उधर जाता, क्या करे जाता, बताए जाए पड़ता रहा, यहाँ जाता ही फलाने के लगे ई करे बया होता ही। आजकल बिटिया शहर में पढ़ रही, बेटवा भी शहर में पढ़ रहा है, कमरा अलग कहीं किराए पे लिया है, रात कहीं और बीत रही है, कुछ और हो रहा है, रिजल्ट आ जाता है तब हाहाकार मच जाता है। समझ रहे हो ना आप लोग? आजकल की बात अलग है। वैसे ठीक है, फिलहाल वक्त के साथ बदलना जरूरी है, लेकिन कुछ ज़्यादा बदलना नहीं सही है। आइए आगे बढ़ें। तो ये वेटिंग स्केल आप जान ही गए, आगे बढ़ते हैं। क्लास थर्ड में और कितना पढ़ेंगे, वैसे थर्ड वाले हैं नहीं इसमें, नहीं तो ये सब ना समझ पाते। हाँ, इसका उपयोग कहाँ होता है? इसको बोलते हैं टेबल टॉप, यहाँ पर मैंने नाम लिखा है टेबल टॉप वेटिंग स्केल, है ना। इसका उपयोग लगभग मैं सब्जी की दुकानों पर देखता हूँ, हमारे पंडित जी हैं, सब्जी और फल वाले जो हैं वो इसका अधिकतर उपयोग करते हैं। इसका अपना अलग यूज है। जो अभी दिखाया था वो किराना की दुकानों पर अक्सर यूज होती है, ये सब्जी या फलों की दुकानों पर अक्सर यूज होती है, दोनों का अदली बदली हो जाती है। इसको भी किराना की दुकान पर भी यूज करते हैं, है ना। अगला इसको बोलते हैं कॉस्ट आयरन वेट। कितने लोग इसको देखें एक बार बताओ, क्या आप में से कोई कास्ट आयरन वेट देखा था? ये ये वजन वाला, ये 50 ग्राम से लेकर के 20 किलो तक का मैं देखा हूं, और 20 किलो में जल्दी उठाता नहीं था। कभी एक बार मेरा अंगूठा अंगूठा टूट गया था, तब से मैंने छूता था, क्योंकि उठता था तो ये गिर जाता था। जब मैं 20 किलो उठाता था तब मैं 8 8 10 साल का था, तब ट्राई करता था, उठता नहीं था, समझ रहे हो। इसको कॉस्ट आयरन वेट बोलते हैं। इसका उपयोग बहुत कम हो गया है, अधिकतर जगह आपको नहीं मिलेगा। अब इसका धीरे धीरे प्रचलन कम हो रहा है, क्योंकि लोग शारीरिक इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, शरीर इसलिए अपंग बन रहा है। सही बात है, गड़बड़ नहीं। मैं अपनी एक हालत बताऊं, अभी यहाँ पर अगर लोकल में भी हमें 200 मीटर जाना पड़ता है तो गाड़ी से चले जाते हैं। अब एक दिन ऐसे कुछ मौसी जी आई थी, दवा वाला आना था, गए थे हॉस्पिटल, इधर से उधर इधर से उधर, थोड़ा बहुत पैदल सीढ़ी चढ़े उतरे। रात में आने के बाद लग रहा था भैया खेत गोड़ के आए, इतना दर्द हो रहा था हाथ पैर की मतलब पूछो ना।
मतलब नॉर्मल थोड़ा सा चलने पे ये हाल है। तो पहले के ज़माने के लोग अपने ससुराली भी पैदल जात रहे नो, मेहरारू लेके पैदल आवत रहे। तो पहले की बात अलग थी, अब लोगों के पास टाइम नहीं है, लोग शरीर का यूज नहीं करना चाहते हैं, इसलिए शरीर गड़बड़ हो रही है, उम्र कम हो रही है। पहले कोई चीज़ जो किराना की दुकान पे भी रहता था उसकी अच्छी खासी एक्सरसाइज हो जाती थी। दस दस किलो के बाट रहते थे, पाँच पाँच किलो के कुछ तौलना हुआ, उठाना हुआ, रखता था, उठाता था, निकालता था, हम्म इनको सबको रखने उठाने में हाथ, ये सब एक्सरसाइज हो जाती थी। अब अब डिजिटल वाला आ गया है, डिजिटल, उस पर रखो, उतारो, रखो, बस कोई लफड़ा नहीं है ना। तो इसका क्या नाम है भैया? ये है हुक हैंगिंग बे, हुक हैंगिंग इसका इंग्लिश है, ये वाली है। इन्हें बोलते हैं विंग, विंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विंग। ये इसका नाम है विंग, यानी डिजिटल विंग स्केल। ये क्या है? डिजिटल विंग स्केल है। ये अक्सर आपको भारी वजन तौलने के लिए मिल जाती है, सौ से दो सौ किलो तक तौलती है, ठीक है। तो डिजिटल विंग स्केल के बाद ये आपका है काउंटर विंग स्केल। क्या है? काउंटर विंग स्केल। और ये है आपका हुक या हैंगिंग विंग स्केल। इसका इस्तेमाल कहीं देखे हो? बोलो। अंकित दुबे, मनीष, इसका यूज देखे हो? इसका यूज गैस सिलेंडर के तौलने में होता है। इसके पीछे भी बड़ी इंटरेस्टेड कहानी है। आ, हम लोग पहले स्टार्टिंग में जब पढ़ते थे तो दुकानों पे गैस भरवाते थे थोड़ा थोड़ा। तो मेरी ना छोटी छोटी चीज़ों में दिमाग घुसाने की बड़ी पुरानी आदत है। तो मैं देखता था यार कहीं कम देता था, कहीं पानी भर देता था, गैस चलती कम थी, वजन वैसे लगता था। फिर ये सब देखते देखते मुझे नहीं रहा गया, मैंने बड़ा सिलेंडर ले लिया। अब उसमें लोचा ये होता था कि जो गैस वाला आता है ना, एक अच्छी बात बताएं, अपना इंडिया पूरे जुगाड़ से चल रहा है, जुगाड़ से ही हर चीज़ चल रहा है। तो वो लोग क्या करते थे, जो गैस लेके आता था, अगर उसमें गैस का वजन कितना रहता है जानते हो, चौदह किलो ना, चौदह किलो दो सौ ग्राम, तो उसमें वो घोचला निकाल लेता था। चौदह किलो दो सौ ग्राम की जगह पे तेरह किलो या बारह किलो ऐसे देता था, सिलेंडर जल्दी ख़त्म हो जाता था। तो मेरे दिमाग में कुछ खुरापात मची, मैं एक बार लिया सिलेंडर, तो मैं इसको मांग के लेके आया दुकान से जा करके, इसको तौला, फिर देखा कम था तो उसको बताया, दिखाया, तो कह रहा अरे यार वो सिलेंडर अच्छा भूल हो गया, अदली बदली हो गई, फिर दूसरा दिया। ऐसे समझ रहे हो, ऐसे होते होते एक बार और हुआ तो मैंने इंडियन ऑयल में कंप्लेन किया, फिर उसके बाद उसकी शिकायत हुई, उसको हटाया गया। ऐसे ऐसे बहुत कुछ होता है जिसको मैं खरीद के ले आया। इसका अधिकतर उपयोग अच्छा खासा गैस सिलेंडर के वेट में करते हैं, ठीक है। लेकिन आपके कल्ला में दम होना चाहिए, हाथ में, अंगुली में, ये दो ही अंगुली से उठती है ऐसे। तीस किलो लगभग वजन होता है ना सिलेंडर का, तीस किलो के आसपास, तो तीस किलो ऐसे उठाना पड़ता है, हम तो ऐसे उठाते हैं पूरा हाथ से पकड़ के। तो इससे और भी चीज़ें टांग के उठाई जा सकती हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा भारी होंगी तो नहीं टंगने वाली, नहीं उठने वाली। ये भी बिल्कुल तराजू की तरह ही काम करती है।
ठीक है, सविता कुमारी समझ में आ रहा है भाई? इस लाइव सेशन में बातचीत ना करो ज्यादा, तुम लोग मजा ले रहे हो खूब। हम्म, ये भी तराजू ही है एक प्रकार से। क्या पढ़ेंगे यहाँ पर? उद्देश्य है मल्टीपल पढ़ना, गुणा। ठीक है, पूजा यादव कमेंट आ रहा है, ए बी पासवान, छाया छाया, काव्या पंडित, मुकेश कुमार, राजकुमारी यादव, लौकुश कुमार, शोभित कुमार, सुरेंद्र, विपिन। ओके ठीक है, चलो आगे बढ़े। ठीक है, क्वेश्चन देख करके आप कहेंगे ये बहुत छोटा सा सवाल ऐसा काहे को पूछ रहे हैं। बिल्कुल, यहां पर दो बकरियां हैं, there are two goats, how many legs, है ना, ऐसे करके पूछेंगे ना, आर टोटल, यानी यहां पर क्या है, दो बकरियां हैं, इनके कुल मिलाकर के कुल कितने पैर हैं, आप बताओ। पहले तो आपको फिगर दिख रहा है, अब मुझे ये बताओ कि इसमें एक बकरी का कितना पैर है भैया। देखो सिंपल सी बात है, हर किसी को पता है, बकरी बकरी सभी देखे हो, कुछ लोग घास खिवाए होंगे, कुछ लोग बकरी खाए होंगे। अब क्या कहें उनके बारे में, कुछ नहीं कहेंगे फिलहाल, हम तो यही कहेंगे कि नहीं खाना चाहिए, जीवों को नहीं खाना चाहिए। बाकी चलिए आपकी इच्छा। फिलहाल एक बकरी के चार पैर होता है, कितना होता है? चार पैर। तो दो बकरी के कितना होगा? आठ, यानी चार और प्लस चार बराबर कितना होगा? आठ। इस आठ को लिखने का एक और तरीका है और वही इस क्लास का उद्देश्य भी है। मैं बताऊं क्या है वो तरीका? देखो थोड़ा सब्र करो, बता रहा हूं, सब्र करो, बता रहा हूं। देखो यहां पे सुनो, दो बकरी का कितना पैर? आठ पैर। इसका एक और तरीका यह है, ए रुक जा यार, देखो एक बकरी का कितना पैर? चार, टोटल कितना बकरी है? दो, तो उसको दो से गुणा करेंगे। इस क्लास का उद्देश्य आपको गुणा सिखाना है, मल्टीपल सिखाना है। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए बहुत कम टाइम है आज इस क्लास के लिए। ठीक है, अब इसमें देखो चित्र में दिख रहे इस जीव का, इस प्राणी का नाम बताओ, क्या नाम है? इसका नाम पंकज है क्या? पंकज देखो बहुत कमेंट कर रहा है फालतू का, वही है का ही? हाँ कौन है ये? पंकज है कि छाया है ये? कौन है भैया? हम्म, इंग्लिश में क्या बोलेंगे इनको? स्पाइडरमैन। हम्म, ये है मकड़ी। ठीक है, बहुत अच्छा, राधा सिंह वेरी गुड। ये क्या है भैया? ये है मकड़ी। ये क्या है? मकड़ी है, मकड़ी। आ, मकड़ी के कितना पैर है? हम्म, इसके कुल कितने पैर हैं, कोई बता पाएगा? एनीवन? कितने पैर हैं इसके भैया?
देखो मोटा मोटा अगर तुम्हें दिख रहा हो तो इसका ये पिछल्ला वाला एक पैर ये है कि ये है दो है, हमें लग रहा है चार ही पैर है, क्यों? बाकी आगे की उसकी पूंछ होती है जिससे चलती है ना, चार ही पैर होता है जहां तक मुझे लग रहा है। यदि इस तरह के सात जीव हैं तो कुल कितने पैर होंगे बताओ? अगर इस तरह के सात जीव हैं तो कुल कितने पैर होंगे? एक बार आप ट्राई करके देख लो, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूं कुछ और जो आपने सोचा भी नहीं होगा। चल भैया तुम साइड हो जा, बाद में दिखा दूंगा इनको। हाँ ये साइड हो जाए। क्या कह रहा है, यदि इसी तरह के सात जीव हैं, देखो भैया सात जीव हैं तो मतलब ऐसे होगा ना, ये सात मतलब, ए रुक जा, ऐसे नहीं, सात जीव बोल रहा है चाचा। और एक ठौरे के अगर चार पैर है तो इसको सात बार जोड़ा जाएगा ना। देखो कितना बार हो गया, पांच छह सात, क्योंकि एक के चार पैर हैं तो सात के कितने होंगे? कुलदीप कितने होंगे भाई, कितने? जोड़ लो, चार चार आठ, चार बारह, चार सोलह, चार बीस, चार चौबीस, चार अट्ठाईस, टोटल कितना? अट्ठाईस पैर होंगे अगर सात मकड़ी होगी। लेकिन ये बताओ, ऐसे जोड़ना क्या तुम्हें अच्छा लग रहा है क्या? आजकल इतना स्मार्ट जमाना हो गया है कि बटन दबाने से सब कुछ हो जाता है, मोबाइल खोलने से सब कुछ दिख जाता है। जो तुम्हारे दिल में वो मोबाइल में, हम्म, जो तुमने दिमाग में सोचा वो मोबाइल में आया। कैसे? सर्च करो कुछ भी चीज, अच्छे से अच्छा बुरे से बुरा, जो चाहो वो देखो इसमें, है ना। तो फिर इतना लंबा चौड़ा करने का क्या जरूरत है? कुछ तरीका मोबाइल से देखो, इसमें छोटा वाला बताएं। हम्म, आज क्लास का उद्देश्य आपको मल्टीपल सिखाना है, गुणा सिखाना है। तो भैया छोटका तरीका ये है बाबू कि इनको इतना बड़ा ओझाई नहीं करने का है। बताएं क्या करना है। देखो एक मकड़िया के कितने पैर है? चार। टोटल कितने मकड़ी है? सात ना। तो सात ऐसे इनका करते हैं गुणा, सात चौका अट्ठाईस। ये हो गया आंसर। ये हो गया छोटका जमाना, मतलब छोटका हो गया आंसर नए जमाने के अकॉर्डिंग। ठीक है, सभी को समझ में आ गया? एक बार यस बोल दो सभी। डन। हम्म, ठीक है। प्रियंका सैनी समझ में आ रहा है, ज्योति वर्मा, बंटी चौहान, सबको आ रहा है। वेरी गुड, बहुत अच्छे बाबू, बहुत अच्छे। सिर्फ तीन मिनट में क्लास ये बंद होके अगली क्लास शुरू होगी, समर्पण बैच। ठीक है, तो जाना नहीं कहीं, लिंक भेज दूंगा इसमें अगर कंफ्यूजन में हो, नहीं तो टेलीग्राम पे ज्वाइन हो तो उसमें तो लिंक भेजा गया है। ठीक है बाबू, चलो तो ये हो गया। इस जीव का नाम बताओ फटाफट क्या है? एनीवन? शोभित कुमार, बहुत अच्छा। अंजलि, मोहित, ठीक है, वेरी गुड। इस जीव का नाम क्या? ये है भैया केकड़ा, ऑक्टोपस। क्या है ये? ऑक्टोपस है। इसके कुल कितना पैर है?
इसके कुल कितना पैर है? How many legs भैया है चाचा, एक ना आठ पैर है, आठ है देखो, एक दो तीन चार पाँच छ, ऐसा ही लिखना यार, ये छः और ये सात और ये मोटका वाला एक थी आठ, कितना है? अरे पैरे है वो क्या, वो कुछ नहीं है, ठीक है। वेरी गुड भाई शत्रुघ्न, खुश हो एकदम मस्त। चलो तो एक बता बताओ बाबू कि अगर एक ठौरे के आठ पैर है और इस तरह के अगर सात आठ जानवर आ गए तो कितने पैर बताओ? एक के आठ पैर हैं, अगर इस तरह के कुल बारह जीव मिल जाएं तो कुल कितने पैर? कमेंट करके बताओ, ट्वेल्व के कुल कितने लेग होंगे? इस जीव के कितने पैर हैं? इसका आंसर तो तुम पहले जान गए हो, पहले जमाना में ही, आठ पैर। इसी प्रकार के पांच जीव के कुल कितने पैर? तो भैया पांच जीव के चचा ऐसे ऐसे इनको पांच बार जोड़ना पड़ेगा हो। हाँ, आठ आठ सोलह, आठ चौबीस, आठ बत्तीस, आठ चालीस। लेकिन ये तरीका गड़बड़ है, ये बेसिक तरीका हो गया। आज आपको math में गुणा सिखाने का उद्देश्य है, तो एक के अगर आठ पैर है, पांच जानवर है, तो पांच से गुणा होगा चालीस। ये गुणा क्या है? जोड़ने का अपडेटेड फॉर्म है, ये न्यू वर्जन है। हम्म, समझ रहे हो ना सभी? तो जिनको math सीखना है भैया मेरे बाबू, पूरा क्लास को देखना है। मैं बहुत फास्ट बोलूंगा आज क्योंकि टाइम बहुत कम है। हम्म, चलो इनके आंसर फटाफट बताओ। सबसे पहला जवाब कोई दिया है तो लवकुश कुमार, वेरी गुड लवकुश, ठीक है। दस बिल्ली के कुल कितने पैर होंगे? ए चचा, एक बिल्ली के चार पैर होते ना, नहीं इनके घरे जो है के पंद्रह पैर है, तो एक ठोरे के चार पैर है तो दस बिल्ली के कितना? चालीस पैर। सात भालू के कितने पैर? पांच लड़की के कितने पैर? लकड़ी नहीं लड़की है, गर्ल्स। दो चिड़िया के कितने पैर? एक चींटी के कितने पैर? ये बड़ा कंफ्यूजन वाला है, कोई बताएगा? हम छुपा ले रहे हैं, चलो। एक चींटी के कितने पैर होते हैं? अगर आज बता लोगे तो हम जान जाएंगे कि तुम इस धरती पे हो, सही मतलब उद्देश्य से हो, नहीं तो जान जाएंगे वैसे तुम सिर्फ जनगणना के लिए ही पैदा हुए हो। संदीप, राधा सिंह, अमित, राजकुमारी, वेरी गुड, शत्रुघ्न, मिथुन, कितने पैर? कौन कह रहा है अट्ठाईस पैर? अरे भगवान अवतार लो जल्दी। चलिए, एक चींटी के छह पैर होता है, ये ये बहुत नई चीज है ना। एक चींटी के कितना पैर होता भैया? छह पैर होता, देख लो, सुंदर लग रही ना, बहुत गलत जगह पकड़ के लटकती थी, छोटे थे हम तो। <laughs> समझ रहे हो ना, चिल्लाते थे, कोई समझ नहीं पाता था काहे को रो रहा है। बाद में मम्मी को पता चलता था, अरे देख देख इसके ओ में पकड़े हुए, समझ रहे हो। चींटी बड़ी खतरनाक होती है। किसके कितने पैर, इसका जवाब देना। आज की क्लास में बहुत अच्छा चीज टॉपिक आप पढ़ेंगे, पैटर्न।
और एक बेसिक पैटर्न जो आपको दिखता है लाइफ में वो यही है, रेलवे ट्रैक सबसे अच्छा पैटर्न है। ठीक है, तो सभी जुड़ जाएं, फिर हम बात करते हैं आगे टॉपिक पे बात बढ़ाते हैं। बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो देखो बाबू, पहले सिंपल में बात आगे बढ़ाते हैं। आज पढ़ना क्या क्या बिना टाइम कमाए हुए, थोड़ा ये हैंग कर रहा है सिस्टम मेरा, वो अलग बात है। इन सारी चीज़ों के बारे में बहुत ही विस्तार से आपको बताने वाले हैं, क्योंकि टॉपिक आज चलेगा पैटर्न। क्वालिटी बैच में इसी कंसेप्ट पढ़ेंगे, एक एक नियम पढ़ेंगे, ठीक है, और पैटर्न का जो मूलभूत सिद्धांत है उसको पढ़ेंगे, एक प्रकार से बेसिक रीजनिंग पढ़ेंगे बाबू, ठीक है। हाँ, कमेंट सबका आ रहा है, अंकिता यादव कमेंट आ रहा है, और विद्या पटेल, परवेश raj आपका कमेंट आ रहा है, बिट्टू पासवान आपका भी आ रहा है, सबका आ रहा है। तो ये हो गया कंटेंट जो पढ़ेंगे। आइए अब बात स्टार्ट कर देते हैं बिना टाइम गंवाए। फटाफट जवाब दीजिए। फर्स्ट में अगर ए सही है तो आप बोलेंगे वन ए, अगर बी सही है तो वन बी, और सी सही है तो वन सी। चलो बाबू जल्दी से जवाब दे दो, तो क्या सही है, वन ए या वन बी या वन सी? ठीक है, बहुत अच्छा। सबसे पहला जवाब जो दिया है उनका नाम है भाई Rinku Yadav. Very good Rinku, very good. चलो, तो यदि एक किताब का मूल्य नौ रुपए है तो तीन किताब का मूल्य बताइए। बहुत सिंपल है, एक किताब का मूल्य दिया है। देखो इसको हल करने का मैं बिल्कुल बेसिक सिद्धांत बताऊंगा, क्योंकि आपको मैं जीरो से सिखा रहा हूं, तो हमारा कर्तव्य है आपको सब बताना। यहां तक दिख रहा है? थोड़ा पैनल हैंग कर रहा है ये। देखो क्वेश्चन क्या है कि एक किताब का मूल्य नौ रुपए है तो तीन किताब का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो हम यहां पर पहले लिखेंगे चूंकि एक किताब का मूल्य बराबर, एक किताब का मूल्य बराबर आ, यार बहुत हैंग कर रहा है, नौ रुपया, तो तीन का मूल्य क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। देखो अगर ज्यादा का पूछा है तो हमेशा मल्टीपल करते हैं ऐसी कंडीशन में, ठीक है। कितना हो जाएगा, सत्ताईस रुपए ना। वेरी गुड भाई, आ, कैलाश गहलोत बहुत अच्छा, कितना, सत्ताईस रुपए। बहुत आसान है, सिंपल है, बच्चों वाला है, क्योंकि थर्ड ग्रेड का ये लेवल भी तो है, क्योंकि हम जीरो से स्टार्ट किए हैं, है ना, हम जीरो से स्टार्ट किए हैं, ये नियम है, मैं सिखा रहा हूं, लिख लो इसलिए। तीन किताब का मूल्य शॉर्टकट में लिख दिया हूं, बराबर नौ गुणा तीन बराबर सत्ताईस रुपया। देखो हैंग कर रहा है यार, ये बहुत लेट में रिस्पॉन्स कर रहा है। हो गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाब दो फटाफट सभी। केशव समझ में आ रहा है? विनोद इंटरटेनमेंट, ठीक है। जिनको math नहीं आती बाबू उनके लिए है। math और रीजनिंग का बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे हो रहा है आज। आज रीजनिंग भी इसी में रहेगा क्योंकि पैटर्न जो है वो रीजनिंग का अभिन्न हिस्सा है। सेकंड में सबसे पहले कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है जेके, वेरी गुड। राजिया, बहुत अच्छे। चलो देखो बहुत सिंपल है, ये थोड़ा हैंग कर रहा है इसलिए नहीं हट रहा है एक गधा। कह रहा है कि वन के जी चावल का दाम बारह रुपए है तो सेवन के जी का मूल्य बताइए। बहुत ही सिंपल है बाबू, कैसे करेंगे? जैसे अभी उसको किया था वैसे इसको भी करेंगे। आप लिखोगे चूंकि वन के जी चावल का मूल्य बराबर सो ट्वेल्व रुपीज, इसलिए नीचे लिखोगे इसलिए सेवन के जी चावल का मूल्य बराबर twelve into seven equal eighty four रुपए। ठीक है, इसका पीडीएफ मैं अच्छी तरह से हल करके दे दूंगा PVR study Telegram channel में। चलो भैया लड्डू दिख गया, मुंह में पानी आ रहा है पहले से, पहले पानी संभालो। चलो अब तुम्हारे नहीं आ रहा है तो क्या करें। यदि वन के जी मिठाई का मूल्य दो सौ नब्बे रुपया है तो पाँच के जी स्वीट्स यानी मिठाई का मूल्य कितना होगा? इसका जवाब जो बता देगा मैं जान जाऊंगा कि बड़ा महान हो। चलो निर्मल समझ में आ रहा है? हम्म रिंकू बच्चा सिर्फ पढ़ाई कर लो बाबू, पढ़ाई कर लो। जब शिक्षा का आगमन होता है ना तो ये सारी जो आपके अंदर उमड़ रही चीजें हैं वो किनारे हो जाती हैं। चलो बहुत सिंपल है। लो मैं हटा दिया आई वाला। चलो अब बढ़िया दिखा। और वन के जी लड्डू का मूल्य आप लिखोगे चूंकि वन के जी का मूल्य बराबर टू नाइन जीरो, तो फाइव के जी लड्डू का मूल्य equal five into two nine zero. सही जवाब दिया कोई?
अनूप कुमार बहुत अच्छे, अनूप वेरी गुड। तो बाबू पाँच का जीरो में गुणा जीरो, पाँच नौ पैंतालीस हासिल चार, पाँच दूना दस, चार चौदह, चौदह सौ पचास रुपए, यानी आपका ऑप्शन नंबर हो गया सी वाला सही। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जिनको नहीं समझ में आया रुके रहना, लास्ट में सब बताऊंगा। चलो कह रहा कि दो गायों के आठ पैर हैं भैया, तो सत्रह गायों के कितने पैर होंगे? इसको कैसे निकालोगे? थोड़ा सा अलग है ये, थोड़ा सा अलग है ये, थोड़ा सा अलग है भैया बाबू, ये थोड़ा सा अलग है ये। देखो पहले इसमें एक गाय के कितने पैर होते हैं ये निकालोगे, और सबको पता है कि एक गाय के कितने पैर होते हैं। ए यार रुक जाना, ये गाय को उसको छोड़ दिया गधा। अबे यार ये तो हैंग कर रहा है, गजब का हैंग कर रहा है भाई, एकदम परेशान कर दिया मेरे को इसने, उसको छोड़ दे रहा है। जाने दो, छोड़ो इसको, मैं छोटा नहीं करूंगा। वाह वहां पे भी मोचा कोचा कर दिया ना, गलत कर दिया। ठीक है, इसका सही जवाब कितना होगा भैया? एक गाय के चार पैर होंगे तो सत्रह चौका अड़सठ, सिक्सटी एट इसका आंसर आएगा। अंजलि बिल्कुल सही, वेरी गुड। ठीक है, very good. Ashish, Kamal very good, बहुत अच्छा। अच्छा एक और बता दीजिए, अगर मैं कहूं कि यदि दो गायों के, अरे बे उल्टा हो जा रहा भैया, एक मिनट, अब सही हो गया ना, ये हैंग कर रहा पैनल यार आज। अब समझ लो कि अगर ढाई तीन लाख रुपए आप लगाओ उसके बाद भी ये सब झेलना पड़े तो कितना अंदर में ना गाली निकलती मुंह से और कुछ नहीं, क्या करें, लेकिन करना पड़ता है। पूरा सिस्टम है इसमें, सब कुछ है, कुछ यूज नहीं हो रहा फिर भी हैंग कर रहा है ये, पता नहीं क्या चाहिए इसको। देख रहे हो मैं ये चला अब रहा हूँ, चलता है दो सेकंड बाद, ये अब चल रहा है, ये जस्ट होना चाहिए तुरंत। देखो दो गायों के आठ पैर हैं तो कह रहा है कि फिर सत्रह गायों के कितने पैर होंगे। चलो इसको मैं दूसरे सॉफ्टवेयर में हल कर देता हूं, इसमें तेज चलेगा। दो गायों के कितना पैर हैं भैया, यहाँ पे हल कर लेंगे, ये चलेगा, फास्ट चलेगा। लिखो यहाँ पे लिखो, चूंकि दो गायों के पैर बराबर आठ, इसलिए एक गाय के पैर, देखो मैं नियम से बता रहा हूं, तो कितना हो जाएगा आठ बटा दो बराबर चार। हमें निकालना कितने का था, सत्रह का, इसलिए सत्रह गायों के पैर कुल पैर लिखोगे ना तो सत्रह गुणा चार बराबर अड़सठ। देखो ये कितना तेज चल रहा है, ये दूसरा ओपन किया हूं मैं। समझ में आ गया सबको भैया? हिमांचल, राम मगन, ठीक है, परमिला यादव, वेरी गुड। चलो तो ये हो गया क्लियर, डन, इसका हो गया। इसमें आ जाओ भैया, गजब का तस्वीर भी दिख रही है इलाहाबादी अमरूद वाली। चलो बताओ, हम्म, इसका कोई जवाब देगा एनीवन? ठीक है, सबसे पहला जवाब इसका संजीत सिंह ने बताया है, ज्योति कुमारी, और कोई एनीवन? पांच केजी अमरूद का मूल्य बारह, ए भैया सत्तर रुपया है ओ। पांच केजी अमरूद का मूल्य सत्तर रुपए है तो बारह केजी का मूल्य बताइए। कौन कौन अमरूद खाया है बताओ। महिलाओं और पुरुषों की सभी बीमारियों का समाधान होता है अमरूद में। इसको मैं थोड़ा एडवर्टीजमेंट कर देता हूं, देख लो बड़ा करके। ये फायदे होते हैं अमरूद खाने के। मुझे कहीं से पैसा नहीं मिला इसको प्रचार करने का, बस ऐसे ही मिल गया था, बाय डिफॉल्ट दिखा देता हूँ। मुंह की दुर्गंध भी दूर हो जाती है, समझ रहे हो ना? वैलेंटाइन आ रहा तुम लोग का। चलो इसका सही जवाब कोई दिया? राजिया, वेरी गुड। अब्दुल रहमान, ठीक है, भूमिका, वेरी गुड। चलो तो भैया वन के जी का मूल्य पहले निकालोगे, चलो आ जाओ। वन के जी का मूल्य निकालना है, पाँच का सत्तर दिया है तो बारह का निकालना है, पाँच का सत्तर दिया है। चल भैया एक खुल जा यार, अबे तुम ही हैंग करेगा। पाँच का सत्तर दिया है, अरे खुल जा रे दादा। चल लिखो, लिखो, चूंकि पाँच केजी अमरूद का मूल्य बराबर सत्तर रुपया, पाँच केजी का सत्तर रुपया, इसलिए वन केजी का मूल्य बराबर, साठ कर दे रहा हूं थोड़ा सा, ठीक है, आप लिखोगे वन केजी अमरूद का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा भैया? बाबू सत्तर को पांच से भाग करोगे तो चौदह रुपया किलो अमरूद हो गया, इसलिए बारह केजी अमरूद का मूल्य बराबर, मुंह से बोल रहा हूं सही सही उसको सुनो, बारह के जी का निकालना था ना, तो बारह चौक अड़तालीस, हाँ फिर चार बारह एकम बारह चार सोलह, एक सौ अड़सठ रुपया, एक सौ अड़सठ रुपया ना, एक सौ चौवालीस कोई आठ सौ चालीस, क्या क्या भाई ये सब क्या हो रहा है? हाँ काय को उल्टा पुल्टा जा रहा है तुम लोग? एक बार मैं फिर चेक कर लेता हूँ। पाँच के जी का मूल्य सत्तर रुपया है, तो चौदह पंचे सत्तर होता ना बाबू, वन के जी का चौदह रुपया हो गया, तो बारह के जी का था निकालना ना, देखो बारह का निकालना था। अगर एक के जी का चौदह रुपया है तो बारह का निकालने के लिए बारह का चौदह में गुणा करोगे, ठीक है, तुम लोग गलत बता रहे हो, गधा कहीं का। चौदह दूना अट्ठाईस हासिल है दुई, चौदह एक कम चौदह दुई सोलह, हाँ पंद्रह सोलह, ठीक है, एक सौ अड़सठ रुपये। चलो अनामिका कुमारी वेरी गुड। तो ये हो गया खत्म। अब एक दूसरा टॉपिक, दूसरा टॉपिक, इसका नाम है पैटर्न। क्या बोलते हैं भैया? पैटर्न बोलते हैं बाबू इसको। पहले इस तस्वीर को देखो प्यार से, फिर बोलना आगे कुछ। चलो इसमें क्या दिख रहा है आपको? ये हमारे गांव सुल्तानपुर जाए वाला रोड है भैया, रेलवे ट्रैक प्रयागराज से सुल्तानपुर अयोध्या। दिख रहा है तुम्हें नहीं? बताओ है कि नहीं? फाफा मऊ से गुजरे हो, इसमें कौन कौन गुजरा है? कोई इलाहाबाद से है यहाँ पे प्रेजेंट जो अयोध्या रूट पे गया हो कभी? हम्म, सीमा शर्मा, नीचे नंबर चल रहा है स्क्रीन पर, जिनको कोई इंक्वायरी करना है उस पर मैसेज करेंगे। चलो देखो ये क्या है, हमें पैटर्न के बारे में बात करनी है। पैटर्न, तो ये जो रेलवे का ट्रैक है ना भैया बाबू, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है पैटर्न का। पता है क्या? क्योंकि ये आपस में बराबर बराबर दूरी हर जगह एडजस्ट करता है एक दूसरे से, कभी मिलता नहीं है और कभी साथ भी नहीं छोड़ता है। बहुत प्यार होता है इन दोनों में एक दूसरे में, और अगर कभी साथ छोड़ दिए ना या कहीं मिल गए ना तो कईयों की जान चली जाती है। इनकी मुलाकात इतनी खतरनाक होती है, समझ रहे हो ना? तो ये पैटर्न का एक, एक अच्छा खासा एग्जाम्पल है रेलवे ट्रैक। तो ये क्या कहते हैं, छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ वो साथी अगले स्टेशन तक, ठीक। तो ये आइए इनको साइड करिए पहले, मतलब की बात समझिए, नहीं कहेंगे फालतू बकलोली कर रहा है इसी में। ए भाई नीचे हो जा तुम, अबे नीचे हो जा रहे फोटो, ये जा ही नहीं रहा है, इसको मैं दबा रहा हूँ, पकड़ रहा हूँ, फिर वो नहीं कर रहा है। तो आप पैटर्न जानते हो आप? पहले हम पिक्चर का पैटर्न बताएंगे, फिर नंबर पैटर्न। पहले पिक्चर पैटर्न देखेंगे फिर नंबर का। रुको भाई थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया, एक मिनट मैं सही कर रहा हूँ।
ठीक है, क्या आप लोगों ने इनके जो बैच चल रहा है अभी इसका सारे भाग देख लिया पीछे का? बता दो एक बार भैया, इसका सारा भाग देख लियो कि नहीं अब तक, ये बता दो मुझे। मैं फंस गया हूँ बहुत बुरा इसमें, इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ। मैं चल रहा हूँ वहीं तक, धीरे धीरे बैक हो रहा हूँ एक एक। ये लो, ये लो, मैं आ गया अपनी वास्तविक स्थिति पे। बेटा अब तो तुमको हम खींच खांच के नीचे कर देंगे। चलो ये आ गई ना नीचे, आ गई ना लाइन पे। अच्छी अच्छी आ जाती हैं, तुम काहे नहीं आओगी। चलो तो आइए जल्दी जल्दी मतलब की बात करते हैं। ये सीढ़ी देखे हो आप सभी, ये भी पैटर्न का एक एग्जाम्पल है। आप कहोगे ये सब का दिखा रहे हैं, सबका मतलब है, मतलब है सर। देखिए तो ये भी पैटर्न का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। इनके जो डंडे होते हैं ना सीढ़ी के, कितने लोग देखे हो पहले मुझे ये बताओ। इनके डंडे आपस में बराबर होते हैं, एक दूसरे से ये बराबर बराबर दूरी पे लगाए जाते हैं। अगर वो लगाने वाला मिस्त्री हमारे जैसे खतरनाक नहीं है तब, नहीं तो हम बीच में एक ठीना लगाएंगे तो चढ़ नहीं पाएगा कोनो। ये इनकी दूरियां आपस में बराबर होती हैं, समान होती हैं। पैटर्न देखे हो कि नहीं इसको? सचिन गोस्वामी, ज्ञानचंद पांडे, महेंद्र सिंह। हम्म, छोड़ेंगे न हम। अब भाई आई इधर ही मिट गया यार। चलो इसको बैक कर लो एक बार। दो तीन चार पाँच, ठीक है। ये इधर साइड वाला सीढ़ी क्लियर हो रहा है कि नहीं, ये पहले बताओ। वैसे ही सब आप लोग देखे होंगे, तस्वीर दिखाने से मतलब नहीं, सीधे टॉपिक पे चले, नहीं तो कुछ लोग गरिया रहे हैं, फालतू काम कर रहे हैं ना। तो ए भाई तुम नीचे जा यार, तुम नीचे जा, तुम्हारा काम हो गया, तुम्हारा काम हो गया, तुम जाना, तुम आना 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 मेरे भाई, आना आना। ये दिख रहा है कि नहीं? देखो ये जो घर में हमारे सीढ़ियाँ होती हैं वहां पे क्लियर दिख रहा है क्या यार? हम ही को नहीं दिख रहा है इसमें नजदीक से। अच्छा मैं पास से देख रहा हूँ इसलिए मुझे बहुत ब्लर दिख रहा है, आ, कैमरे में बहुत बढ़िया दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो ये सीढ़ियां भी क्या होती हैं, बराबर बराबर दूरी पे बनाई जाती हैं। ये भी पैटर्न का एक एग्जाम्पल है। लाइफ में मैथ हर जगह घुसी है, जब से पैदा हुए जो जो कर रहे हो ना चुप्पे से या सबके सामने भी, वो सब पैटर्न पे ही चल रहा है, मैथ के रूल पे। देखो कैसे इनकी दूरियां आपस में हर जगह बराबर बराबर होती है। नीचे से दिख रहा है तुम्हें, ऊपर से नहीं दिख रहा है, ये नीचे का हिस्सा है। हम्म, हाँ, ये सभी क्या थे? मानव निर्मित पैटर्न थे अब तक। सीढ़ी भी मानव ने बनाया था, इसको भी मानव मतलब इंसान ने बनाया है, रेलवे का ट्रैक को भी इंसान ने ही बिछाया है। लेकिन अब कुछ ऐसे पैटर्न है जो प्रकृति ने बना रखा है, मानव ने नहीं बनाया है। जैसे देखो यहाँ पर ये नेचुरल पैटर्न है बाबू, इनको देखे हो कि नहीं? बोलो एक बार सभी यस या नो। इसमें देखो कितना प्यार से प्रकृति ने बराबर बराबर दूरी पर इन दानों को रखा है। देखो इनकी दूरियां आपस में उतना ही है जितना इसकी है, नाप लो चाहे टेप लेकर के, इंची टेप या कोई भी मात्रक। देखो बराबर बराबर दूरी पे बिल्कुल, बोलो बराबर है कि नहीं, है ना? ये मानव निर्मित नहीं, ये नेचुरल बना हुआ है, प्राकृतिक है। इनके दाने देखो आपस में बराबर बराबर दूरी पर हैं, एकदम बीच में उतनी ही जगह है जितनी एक दूसरे के है। एक बार सभी बोलो यस कि नहीं, है ना? ये क्या है? ये नेचुरली पैटर्न बना है, प्राकृतिक पैटर्न है ये। ये mathematics चल रही है, यहाँ भी मैथ लागू होती है, समझ रहे हो ना? जो तुम खा रहे हो और निकाल रहे हो उसमें भी पैटर्न ही बनता है। अब इससे ज्यादा क्या बोलें, यानी अब मैथ से भाग के नहीं जा सकते हो, हर जगह पैटर्न है लाइफ में, और pattern means math means reasoning. चलो आगे बढ़े। अभी मैं सिर्फ दिखा रहा हूं, अभी तो मैं तुमसे कुछ पूछा ही नहीं, अभी तो तुम्हारा दिमाग यूज नहीं हो रहा है, अभी तो तुम केवल खेल रहे हो। निम्न संख्याओं को ध्यान से देखिए, मतलब ध्यान दीजिए। चल भैया आ जाओ सभी, रेडी हो? हम्म, चलो यहाँ पे देखो, दो और चार, चार और छह, इनमें अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बताओ मेरे भैया यहां पर कौन सी संख्या आएगी तो बता लोगे? सभी एक बार बोलो यस। अच्छा बता लोगे तो हिया का संख्या आएगी ये बता दो फिर, जल्दी करो। आ, अंजलि वर्मा वेरी गुड, कुलदीप ठीक है, ज्योति वेरी गुड। देखो देखो मैं बताता हूं अब मेन पॉइंट क्या है। देखिए दो से जब चार हुआ मेरे भाई तो यहां पर दो जुड़ा बाबू, बोलो जुड़ा कि नहीं? दो से चार होने में दो प्लस हुआ, चार से छह हुआ तब भी दो प्लस हुआ, ठीक है। और भैया हो ए बाबू जब छह से आठ हुआ ना तब भी तो दो जुड़ा ना, हम्म। यानी यहां पर क्या है, यहां पर भी एक पैटर्न है जो कि अगली संख्या प्लस प्लस दो दो अधिक है अगली से पिछली से, समझ रहे हो ना, पिछली से दो अधिक है। जैसे हम लोग की जनरेशन क्या है, पिछले जनरेशन के जो लोग थे वो लोग थोड़ा सभ्य तरीके के थे, है ना, मतलब उसके और पिछले। फिर उससे जो आए वो थोड़ा नालायक टाइप के हुए, हम लोग में उससे ज़्यादा नालायक। और अब जो जनरेशन आ रही है ना वो बेशरम टाइप की हो रही है। कुछ लोग कहेंगे ये इतना गंदा बोल रहा है, सच्ची बात बता रहे हैं। अब देखो यहाँ पर क्या आएगा, बोलो मैं सही बोला कि नहीं, सही सही बताओ। कितने लोग कह रहे हो कि सही बोल रहा हूँ? फोर्टीन। अरे मतलब ना मॉडर्न बोलते हैं उन्हें। इसमें देखो भैया सात दूना चौदह, सात तरीके इक्कीस, इसमें सात सात बढ़ रहा है, सात सात बढ़ रहा है ना इसमें, तो सिंपल सी बात है। देखो यहाँ पर सात अधिक हो रहा है, सात अधिक हो रहा है सब में, सब में सात अधिक हो रहा है, तो कितना हो जाएगा, फोर्टी टू हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा, फोर्टी टू। अरे फोर्टी टू यार, ये चल नहीं रही, मन करता ना मैं इसको इसी में घुसाड़ दूंगा, हैंग कर रहा है ये गधा। चलो इसमें बता दो फिर, जब तुम लोग बता ही रहे हो तो। चलो आशीष यादव, और कुछ आ रहा है कि नहीं? यहाँ कितना आएगा भैया, जल्दी करो फटाफट। राजिया, कुलदीप, इनको बताओ क्या यहाँ से रही हो, जल्दी बताओ इनको भाई, बताना इनका ना निकलने वाला है। देखो यहाँ पर भाई समझो सभी पैटर्न पढ़ रहे हो तुम, ये मजाक नहीं हो रहा है, अभी कठिन हो रहा है, स्टेप बाय स्टेप बढ़ता जा रहा है। अभी तुम्हें लग रहा हो कि सब आसान है ना, तो अभी देखना स्टेप बाय स्टेप बढ़ता जाएगा। इनको देखो मगर प्यार से, इनको देखो मगर प्यार से, अरे वो दूसरा वाला प्यार। ठीक है भाई, छब्बीस आ रहा है। देखो ये दो प्लस हुआ है, ये भी दो प्लस हुआ बाबू, ये भी दो प्लस हुआ है, तो इसमें भी जब तुम दो प्लस कर दोगी ना तो ट्वेंटी सिक्स हो जाएगी ना, कितना हो जाएगा, छब्बीस। अच्छा फिर हिया बता दो क्या होगा, हिया बता दो क्या होगा। अगर दूसर के में जो बता दिया ना, हम मान लेंगे कि तुम्हें आ रहा है गुरु। चलो डी वाले में कौन कौन बताएगा बोलो, ऐसे करके इसका आंसर दोगे, मैं बता रहा हूं कैसे, रुको रुको ना थोड़ा सा, इसका आंसर तुम अलग तरीके से दोगे डी वाले का, कैसे पता है? आ, डी बीस या डी इक्कीस ऐसे करके कुछ लिखो जो भी आए। देखो ये समझने लायक है, ये डी वाला समझने लायक है, थोड़ा सा आपका दिमाग यूज करेगा ये। देखो कैसे, मैं बहुत जल्दी जल्दी तो नहीं बोल रहा हूं, मुझे थोड़ा रुकना चाहिए ना, सांस लेना चाहिए।
देखो भैया यहाँ से बाबू ये चार प्लस हुआ है तो बीस आया है, ठीक है, और फिर ये दो माइनस हो गया बाबू, समझना, चार प्लस हुआ फिर दो माइनस हुआ और फिर इसमें चार प्लस हुआ, ठीक, और फिर इसमें से दो माइनस हुआ है, याद रखना। तो क्या होगा, पैटर्न के अकॉर्डिंग चलना है। मैंने कहा कि आपको बेसिक रीजनिंग सिखाएंगे आज यहाँ पे। तो क्या होगा, अब फिर फोर जो है प्लस होगा, तो फोर प्लस होगा तो ये ट्वेंटी फोर होगा ना दादा। महेंद्र सिंह आ रहा समझ में? Himachal Ahirwar very good, Vinod entertainment. चलो हम सांस ले लेते तब तक। हाँ गिर जा, फुट जा। अगले में बता दो, अगले में बता दो क्या आएगा। इसमें ना दिमाग का भेजा लगाना पड़ेगा, सब तब आएगा। चलो बताओ। कुलदीप बाबू पढ़ लो, पढ़बा लिखबा तो अच्छा रहे हैं, नहीं तो भक्त अंधभक्त चमचा और क्या बोलते हैं उन्हें यार, बहुत सारा नाम आजकल फेमस होता है, उसी में से बनोगे कोई ना कोई, ठीक है। तो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी वाले ना बनो, रियल की पढ़ाई कर लो, अच्छी बात है। चलो पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, अच्छा है। देखो भैया ये क्या है, ये क्या है, इसमें आप करोगे माइनस फोर हुआ है, इसमें भी माइनस फोर हुआ है, इसमें भी माइनस फोर, सब माइनस फोर फोर हो रहा है, मतलब चार चार घट रहा है, तो बीस आएगा, चार घट जाएगा। चलो नेक्स्ट भाई रोहित, इनको थोड़ा देर के लिए होल्ड करो तो, दांत चिहार रहे हैं। अच्छा इसको कौन बताएगा, इसका जवाब जो देगा ना, आ, मैं कोड बता रहा हूं, सुनो। चलो इसका जवाब देने के लिए आप सबसे पहले ए लिखोगे, ए लिखोगे फिर आंसर लिखोगे, तो मैं जानूंगा कि आप इसी का जवाब दे रहे हो। जैसे ए 135 या ए 20 या ए 31, क्या होगा इसका आंसर बताओ। चलो क्या आएगा चच्चा, इसमें दिमाग खोपड़ी सब लगेगी एकदम, हाँ जितना दिमाग ना तुम्हारा, तुम्हारी वाली से झूठ बोलने में लगता है ना, उतना दिमाग यहाँ लगेगा, और तुम्हारे वाले से भी लगता है, क्योंकि झूठ ना वो ज़्यादा बोलती है, आप लोग तो कम ही बोलते हैं, सीधे साधे हो ना। चलो Razia very good. K S gaming Himachal, Mahendra का महेंद्र भले आना, ठीक है एकदम जियत आहा खुशहाल आहा। <coughs> चल ये सब हमारे दोस्त लोग के हाल चाल ऐसे होत। अब पता नहीं वो महेंद्र है कौन दूसरा है, नहीं गरिया रहे होंगे कहीं का बोल रहा है। देखिए इसमें थोड़ा सा ना आपको समझना है, 105 से 120 हुआ है, फिर 117 हुआ है, फिर 132 हुआ है। भैया ये 15 बढ़ा बाबू, हाँ, और फिर ये 3 कम हो गया है, और फिर ये 15 बढ़ा है। बोलो सही बोल रहा हूं, 15 बढ़ा है ना? और भैया चाचा फिर 3 कम होएगा ओ, और फिर 15 बढ़ाना है। तो अगर 130 होता 15 बढ़ता तो 145 हो जाता, यानी 144 आएगा, 144 आएगा ए भैया, 144 आएगा ए दादा। चलो पूजा यादव बिल्कुल सही है, राजिया का गलत है, महेंद्रवा का एकदम गलत है, और ये फलनिया का भी गलत है। हम्म, क्या करता है तुम लोगों? देखो यहाँ पर दिमाग लगाना पड़ेगा, ये क्लास थर्ड की मैथ है, कक्षा 3 की ganit है। अगर तुम्हें अब भी गर्व है कि मुझे मैथ आती है, घमंड गुरूर है ना, तो आपसे जान लो कि नहीं आती है, सीखना शुरू कर दो। समझ रहे हो ना? दुनिया में सबसे बड़ा मूर्ख वही है जिसे लगता है कि मुझे सब आता है। और अधिकतर इनमें से ना कुछ गुण हमारे अंदर पाए जाते हैं, आपके अंदर पाए जाते हैं, वो हम लोग को गड़बड़ कर जाते हैं। देखो ये 3 बार 2 है जो कि बिल्कुल ग्रीन ब्लू कलर का है जो भी। ये देखो आपका भगवा कलर का 4 बार है, ये भी 4 बार है, ये क्या है 5 बार है। क्या आप ये पैटर्न समझ पा रहे हो? एक बार बोलो यस या नो, समझ पा रहे हो कि नहीं? देखो बिल्कुल समझ पाओगे। ये जो ग्रीन कलर का है अगर हम बात करें 3 बार है, फिर क्या है बाबू ये 4 बार हो गया। इनको देखो ये पहले 4 बार थे, फिर ये 5 बार हो गए, इसका मतलब इनकी संख्या एक एक बढ़ रही बस, और कुछ नहीं। हम्म, जितना हमें यहां पर इनपुट मिल रहा है उसके अनुसार एक एक बढ़ रही संख्या। तो क्या करेंगे फिर हम, ये 4 बार था, अब ये नीचे उसके आगे जाएगा, आगे जगह तो है नहीं तो मैं यहां लिखूंगा, एक बार लिख सकता हूं, चलो 5 बार हो जाएगा अब, 1 2 3 4 5, कितनी बार, 5 बार, ठीक है। ये 5 बार था, अब ये 6 बार हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे 6 बार। ए रुक ना, रुक ना, फला नहीं है, रुक ना, हाँ हम्म। एक मिनट यार, ये यहाँ तो थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे जो चार है ये दो होना चाहिए, कलर है कलर देख रहे हैं कहाँ हम लोग। एक मिनट, ये क्वेश्चन में गलत था, ये हम लोग कलर देखते रह गए, संख्या तो वो लोल हो गई भैया। रुक जाओ, क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक था। अ, पांच बार यहाँ फोर रहेगा, अब सही है ना, वो फोर की जगह पे टू लिखा गया था, बाकी सब सही था। ठीक है, अब छह बार यहाँ पर फोर रहेगा, one two three four five six, ठीक है। फिर वैसे आगे बढ़ेंगे, एक एक बढ़ती जाएगी, ये संख्या जो है पांच बार है, जो दो ग्रीन कलर वाली वो छह बार हो जाएगी। ये क्या एक पैटर्न है, एक बराबर बराबर दूरी पे आगे बढ़ रहा है, ठीक है। सभी को समझ में आ रहा था बाबू? सेशन को लाइक कर दो फटाफट, और जो नए साथी हमारे हैं चैनल को सब्सक्राइब बिना किए नहीं जाएंगे। ये वस्तुओं को बांटना, अच्छा एक बात बताओ, ऐसे कभी लड्डू वड्डू पाए हो बैठ के लाइन में? हम लोग छोटे थे ना, हमारे स्कूल में ढाई बाई तीन तीन सौ बच्चे रहते थे, गांव का स्कूल था छोटा सा, और गुरुजी की कोई गलती नहीं थी, उनको मैं प्रणाम करता हूँ, गुरुजी बहुत अच्छे थे। पंद्रह अगस्त पे सब लोग पंद्रह पंद्रह रुपए जमा करते थे, दस दस रुपए मिठाई उठाई के लिए, समझ रहे हो? होता क्या था, स्कूल की फीस ही दस रुपये महीना थी। किसी को यकीन होगा इसमें से कोई है जो कक्षा आठ तक दस रुपया या पंद्रह रुपया पर महीने के हिसाब से पढ़ा हो? कुछ लोग कहेंगे ये तो पुराने दादा के जमाने का आदमी है तब ऐसा बोल रहा है। ऐसा नहीं है, हम भी पच्चीस से छब्बीस साल के हैं, बुढ़ा नहीं हुए हैं, तुम्हें लग रहा है वो अलग बात है। हम्म, तो बात मैं क्या बोल रहा हूँ, ये बोल रहा हूँ कि आज के जो है हम लोग का स्कूल जो था उसमें पंद्रह बीस रुपये महीना फीस लगता था। स्कूलों में बच्चों की संख्या होती थी दो ढाई सौ। तो जब पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी आता था तो गुरुजी ना सौ दो सौ लड्डू लेके आते थे, बच्चे होते थे तीन चार सौ, उससे मतलब डबल ही होते थे। तो फोड़ के एक कम सब मिला के घोंच घांच के ना फिर दिया जाता था जुगाड़ करके, ऐसे होता था, मज़ा आती थी लेकिन बहुत। आजकल तो चाहे लड्डू की दुकान खरीद लो लेकिन वो मज़ा नहीं है। होता है ना, कोई चीज़ के अभाव में ही उसकी वास्तविक जो है ना वो मज़ा आती है। अच्छा एक चीज़ है, ये फोटो पास से मुझे बड़ी गंदी दिख रही है, कैमरे में अच्छी दिख रही है। कोमल बिल्कुल फ्री पढ़ाया जाता है। किसी चीज़ की निरंतरता में ना उसकी मज़ा नहीं रह जाती है। जैसे अगर देखो आप बिजली, जो लोग शहर से हैं, अगर हर समय लाइट है ना तो लाइट कोई बड़ी बात नहीं है। गाँव वाँव में ना लाइट वाइट, हम लोग के गाँव में ना अगर चार पाँच घंटा चली गई, कभी दो दिन चार दिन चली गई, आंधी पानी आई गिर गया, फिर आई ना बहुत खुशी होती है अंदर से, अरे लाइट आई है, लाइट आई है। तो थोड़ा सा बीच में गैप होना चाहिए, थोड़ा सा बीच में गैप होना चाहिए, फिर मज़ा आती है।
आगे बढ़े। आप कहेंगे हम लोग का गांव कौन सा दूसरे देश का है? भैया है, आज चांद पे जाना आसान है लेकिन हमारे गांव में हमारे घर तक पहुंचना आसान नहीं है, इतना समझ लो तुम बस। और आगे क्या कहें, क्या सुना आपने? चांद पे जाना आसान है लेकिन हमारे गांव में हमारे घर पे पहुंचना आसान नहीं। चलो तो ये मैंने आपको दिखाया, काहे को अभी इसमें कुछ सिखाना है, बांटना, डिस्ट्रीब्यूटन सिखाएंगे इसमें, डिस्ट्रीब्यूशन। ये क्या देख रहे हो कितने खुश हैं लल्लू लोग, ये कुछ यहाँ पे बांटा जा रहा है, बंटवारा हो रहा है, कोई फंक्शन टाइप का, देख रहे हो? मैं वही सिखाने वाला हूं, बांटने वाला। अरे वो बांटना नहीं जो तुम सोच रहे हो। चलो बताओ, किसी का कोई नाम यहां से मिलजुल जाए तो एक संयोग मात्र माना जाएगा। सबिता के चार बच्चे हैं, यदि उनके पास बारह आम है तो प्रत्येक बच्चे को बराबर बराबर कितने आम मिलेंगे बताओ। विनोद बाबू पूरा क्लास देखो, समझ में आएगा, कभी कभार भूल चूक से आओगे तो नहीं आएगा। ठीक है, मैं अब आपको डिस्ट्रीब्यूटन, सॉरी यार डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं इंग्लिश में, इंग्लिश थोड़ा कम आवा था यार। देखो सबिता एक कोई महिला है जिसके चार बच्चे हैं, चिल्ड्रन हैं, और उनके पास में ट्वेल्व आम है, बारह मैंगो है, और बराबर बराबर बच्चों में बांटना है कि कितने कितने आम दें कि बराबर बराबर आए, नहीं मार हो जाएगी, महाभारत हो जाएगा। सही बोल रहे हैं कि नहीं? सोचिए, अगर चार भाई बहन है, तीन भाई बहन है, कोई चीज मम्मी या पापा दे रहे हैं, एक थोड़े को ज्यादा दे दिए, एक थोड़े कम दे दिए, तो अगर बच्चे छोटे छोटे हैं और थोड़ा सा अभाव में जीने वाले हैं तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा, है ना? बाकी हर जगह नहीं। तो तीन तीन, वेरी गुड। सोनू भग, सोनू बिदावत, हिमाचल, महेंद्र, अनामिका कुमारी, ठीक है, वेरी गुड। चलिए, तो सविता के पास चार बच्चे हैं, यदि उनके पास कुल ट्वेल्व आम है। देखो इस तरह के सवाल में सिंपल सी बात है, जितना प्रोडक्ट है पहले उसको लिखोगे, बाकी ज्यादा कुछ बिना किए वैसे बता देता हूं। जितने इसमें खाने वाले हैं भैया, लेने वाले हैं, उनसे भाग कर देंगे ऐसे फोर से, तो फोर से भाग करोगे तीन आएगा बस, तीन तीन आम पा जाएंगे सब। चलो, पंकज की मम्मी के पास बीस संतरे हैं, यदि वो इसे चार बच्चों में बांटना चाहे तो प्रत्येक बच्चे को बराबर बराबर कितने संतरे मिलेंगे बताओ।
आसान है, बहुत आसान है। चल भैया, पंकज की मम्मी के पास बीस संतरे हैं, बहुत सिंपल है बाबू, जितने संतरे हैं और जितने में बांटना है इनसे भाग कर देंगे, तो पांच चौका बीस, तो आज निकरी खीस। हम्म, खीस मतलब जानते हो क्या होता है? कौन कौन नहीं जानता है? खीस मतलब ये ऐसे करते हैं ना, कहते का खीस काढ़ दिया, कुछ लोग नहीं जान रहे होंगे, चलो जान गए। एक स्कूल में पंद्रह अगस्त पर बांटने के लिए तीन सौ लड्डू है, मतलब लाया गया है। यदि स्कूल में कुल सौ बच्चे हैं तो प्रत्येक बच्चों को कितने कितने लड्डू मिलेंगे बताओ। मधु सिंह वेरी गुड, ज्योति ठीक है, हिमांचल, साधना, कोई कह रहा हंसी, खीस मतलब हंसी, अच्छा कितने समझदार हो आप लोग, समझदार पैदा हुए थे बाद में आ गए, PVR Study की क्लास में जुड़ के समझदार बन गए। हम्म चलो, तो पंद्रह अगस्त पर बांटने के लिए भैया तीन सौ लड्डू हैं, यहाँ पर भी वही कंडीशन है, और टोटल बच्चा पार्टी सौ है, तो इसको सौ से भाग कर देंगे, ठीक है, तो जीरो से जीरो निपट जाएगा, बराबर तीन आएगा, यानी तीन तीन लड्डू मिलेगा। काश हमारा स्कूल भी ऐसा रहा होता। हाँ ए भाई क्या हुआ, आवाज बंद हो गई का? यस,
आएगा बराबर तीन आएगा।
आवाज आ रही? ठीक है। जिसे दादा बाबा ने देखा नदियों में, ध्यान से देखना, दिल थाम के देखना, जिसे दादा बाबा ने देखा नदियों में और पापा ने तालाबों में, हमने कुएं व नलों में, हमने कुएं व नलों में, हमारे बच क्या क्या भैया, हमारे बच्चे बोतलों में, तो ये बताओ इनके बच्चे इसे किस में देखेंगे? रुको अभी पूरी कहानी समझाता हूं, इसके पीछे क्या मतलब है, थोड़ा सा रुक जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। ए भाई बहुत हैंग कर रहा है यार, नीचे नहीं आ रहा। ऊपर मैंने लिखा है इनके बच्चे किस में देखेंगे, जवाब दीजिए फटाफट, जो बता लिया वही सिकंदर आज। चलो मैं बात किसकी कर रहा हूं? महेंद्र सिंह, बिल्कुल कमेंट आ रहा है आपका, बताओ भैया क्या कह रहे हो आप लोग? यार ये बहुत हैंग कर रहा है गधा। अबे नीचे आ जा रे।
इसकी माँ को प्रणाम करूं कैसे बोलते हैं यार, एक कॉमेडी में बोला था ना। हाँ प्रणाम मतलब नमस्कार। चलो देखो नीचे नहीं आ रहा यार, ये जो लिखा जाने तो हैंग कर रहा है वो। देखिए तो मेरा यही कहना था, सिंपल सी बात है कि पानी बचाइए, सेव वाटर सेव लाइफ, है ना। यानी पहले के जमाने में जो पानी पीने योग्य हुआ करता था वो नदियों का भी हुआ करता था, फिर तालाबों में सिमट गया और फिर कुओं और नलों में सिमट गया, आज बोतलों में सिमट गया। आने वाले दिनों में क्या होगा? ऐसा नहीं कि पानी नहीं है, पानी इस धरती पे बहुत सारा है, बहुत सारा है, लेकिन मुसीबत यह है कि पानी पीने योग्य वाला नहीं है। क्या है भैया? पीने योग्य वाला पानी नहीं है। जो पानी है वो बिल्कुल रद्दी टाइप का है, खराब टाइप का है। पीने योग्य पानी का प्रतिशत बहुत कम है। और बहुत से ऐसे शहर हैं, आप लोग सुने होंगे न्यूज वगैरह में, न्यूज में दिखाते ही नहीं इसको। क्यों? उसका कारण ये है कि न्यूज में तुम इसको देखना नहीं चाहते हो, समझ रहे हो ना। तो ये बहुत बुरी हाल है। हम अपने यहाँ का कुआं दिखाएं जिसमें हम लोग खींचते थे, ये देख लो मेरा घर है, आज तुम लोग देख ही लो, देख रहे हो, ये हमारे लोग का कुआं है जिसमें हम लोग बचपन में पानी खींचते थे। दिख रहा है कि नहीं तुम्हें? पहले कुआं दिखाता हूं फिर बाकी कुछ बाद में देखना। आज इसकी ये हाल हो गई है, आ, जगह काफी घेर के रखा है, ये जगह का ना दुआरे काफी जगह रोकाए हैं। इसको हम लोग हटाने वाले थे, लेकिन दादी आजी थी, बोलती थी नहीं रहने तो निशानी है, ये वो होता नहीं जो भी, तो इसलिए ये अभी ऐसे ही बना हुआ है, जर्जर हो गया काफी। पूरा दिखाएं, ये गांव की तस्वीर है, दिख रहा है तो एक बार बता दो। हाँ दिख रहा है, दिख रहा है। ये वो कुआं है, यहाँ से हम लोग रस्सी बांध के पानी खींचते थे। आगे एक नीम का पेड़ था, उसमें जाके फंसाते थे। कभी कभी वहां से रस्सी छूट जाती थी तो जाके सब कुआं में चला जाता था। फिर शाम को पंचायत होती थी घर में, बड़े बुजुर्ग बुलाते थे, करे यहाँ कौन कौन आज रहा पानी मतलब कुआं में रस्सी लटकाए रहन, और फिर कौन छोड़ी जौन गिर गए। फिर सारा न्याय हो जाता था आजी के पास में, फिर अगले दिन बाल्टी निकाली जाती थी कुआं से। ये है हम लोग का मतलब हमारा मतलब मतलब हमारे पिताजी का घर जिसे बोलते हैं। भाई हमने तो कुछ नहीं बनाया अभी, है ना। दिख रहा सभी को? तो ये गांव की तस्वीर है। परवीन कुमार, हाँ जी कमेंट आ रहा है परवीन कुमार जी।
तो बस आज का क्लास खत्म हो गया, यहीं तक था, बस इतना ही था। दबंग पंडित रिंकू शुक्ला, हाँ कमेंट आ रहा है पंडित जी, तो किसी को कुछ कहना है? नहीं कहना है तो जाओ सभी अपने अपने घरे, आज होगी छुट्टी। फिर अगली क्लास कब चलेगी सुन लो पहले, रुक जाओ एक मिनट, एक मिनट सुन लो सुन लो सुन लो। अगली क्लास कब चलेगी सुन लो तब जाओ। ये पेड़ पर चढ़ के फोटो खींची गई, आपको लग रहा है कि नहीं? हमारे एक क्या बोलें, जो भी फैमिली के सदस्य लोग हैं वो पेड़ पे छिनगार है जिसे बोलते हैं ना, पेड़ काट, वो मतलब टहनियाँ काटी थी ठंडी में ना चढ़ के, तो वहां से ये फोटो खींचा था, पेड़ की फोटो खींची हुई है ये, देख रहे हो पेड़ की चुरकी आ रही, ये कोई ड्रोन की तस्वीर नहीं है। लवकुश हो सकता है इसमें होंगे कमेंट में, तो ये लवकुश जी खींचे थे इसको। ये नल है भैया हम लोग के घर गांव के, अब तो बहुत कम ही दिखते हैं ना, ये सब गायब हो रहे हैं धीरे धीरे, इनका टाइम ओवर हो रहा है, अब बोतल आ रहे हैं फिल्टर वाले। चलो तो इस बैच का अगला पार्ट कब होगा? अगर आप एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो कल ही होगा, कल ही देखेंगे आप। और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो बाबू इस बैच का अगला जो नेक्स्ट भाग आएगा वो पंद्रह फरवरी को आएगा, अगर सब कुछ बेहतर रहा, अच्छा रहा तो ठीक है। सब कुछ अगर अच्छा रहा तो इसका अगला भाग पंद्रह फरवरी को यूट्यूब पर आएगा। और अगर आप हमें PVR study ऐप में देख रहे हैं तो फिर एप्लीकेशन में तो अगला भाग कल ही आएगा, कोई गैप नहीं है। क्योंकि भैया वो एप्लीकेशन में इतने सारे बैच हैं, इतनी सारी क्लास है, मुझे टाइम नहीं मिल पाता बाबू, ठीक है। तो जिन्हें रेगुलर पढ़ना है वो PVR study ऐप डाउनलोड करके इनरोल कर लें, जिससे कि वह बिना किसी गैप के रेगुलर पढ़ पाएँ, क्योंकि एप्लीकेशन के अंदर रेगुलर क्लास होती है बिना किसी गैप के, ठीक है, बिना किसी झीम झाम के क्लास होती है एप्लीकेशन के अंदर। तो चलते हैं फिर आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you. नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, जिनको कोई इंक्वायरी करना है उस पर संपर्क करिए, आपकी जो भी इंक्वायरी होगी उसका समाधान किया जाएगा, आपकी बातों को सुना जाएगा। कुछ कहना है किसी को तो बोलो। हाँ बोलो, ठीक है। चंदन raj गुड नाइट। राजिया जी, साधना, रोज क्लास नहीं होती साधना जी, क्योंकि रोज क्लास एप्लीकेशन में जो होती है वहाँ से मुझे टाइम नहीं मिल पाता। एप्लीकेशन के अंदर आठ क्लास चलती है रोज, ठीक है। तो मैं भी इंसान हूँ, हमारे अंदर भी एक आत्मा निवास करती है जो मुझे रोज गाली देती है, कहती है कि तुम इतना काम ही करना था तो पैदा काहे को हुआ, हाँ समझ रहे हो ना। तो इसलिए टाइम नहीं मिल पाता है भैया, टाइम निकालने की कोशिश मैं करता हूँ लेकिन हो नहीं पाता है। तो एप्लीकेशन में रेगुलर होती है, यूट्यूब पर हम टाइम निकाल के आते हैं बीच बीच में।
क्योंकि यूट्यूब पर ये क्लास लोगों की ना मतलब इसको उतना प्यार नहीं देते हैं। अभी सौ लोग, पचास लोग, अस्सी लोग देख रहे हैं। सेम क्लास एप्लीकेशन में जब चलती है ना, उसमें 500, 800, 1200, 1500 लोग देखते हैं एक बार में। क्यों? क्योंकि वो ज्वाइन किए होते हैं, उनके अंदर कुछ होता है कुछ करने का, है ना। हाँ, अभी इस समय एक नया बैच लॉन्च हो रहा है आपके वैलेंटाइन डे पर। ज़्यादा जानकारी के लिए संपर्क करें, चाहे तो इनरोल कर सकते हैं। अभी आपको इसमें भारी डिस्काउंट मिलेगा सत्तर परसेंट तक। तो नंबर स्क्रीन पर चल रहे हैं, संपर्क करें। हमसे कोई बात करना है स्पेशली नीचे नंबर है, इस पर संपर्क करिए, हम आपको कॉल रिसीव करके आपकी बात का जवाब देंगे। तो बहुत बहुत थैंक यू।